हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम विशाल सिंग है आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल स्टडी फॉर जुडिशियल सव्चिस में आज हम लोग कॉंस्ट्यूशन स्टार्ट करने वाले हैं ठीक है क्योंकि यूपी जुडिसरी की वेकेंसी आ गई है इसकी होजा से प्री पॉइंट और व्यू से केबल रिकॉर्ड किया जा रहा है ठीक है प्रिलिम्री में जितने भी कोश्चंस आएंगे ठीक वो सारे कबर किये जाएंगे कोशिस यह रहेगी वो तो एक्जाम देने कवाद आप लोग खुद बताएंगे अगर आपने पहले हमारी वीडियो देखी है तो मुझे इतना सब बताने की भी जरूरत नहीं है मुझे ऐसा लगता है ठीक है कि की सी आल पीसी टीपी ए एविडेंस आई पीसी यह सब आप लोगो ने देखी है बहुत प्यार भी दिया अरे लाइट क्यों बंद हो रही अभी इसे ही बंद हुए जा रहे है अभी तो स्टार्ट नहीं हुए कि हम चलिए आज से क्या स्टार्ट करने वाले हैं कॉंस्टिट्यूशन भारत का सम्भिधान अगर नहीं है अरे आप लोग तो यार ऐसा तो नहीं होगा है है चलो बिना किसी टाइम वेस्ट किये हुए क्योंकि इसका पता नहीं किया पूरी एक पूरी वीडियो मतलब एक वार्ण रिकॉर्ड तो होना पॉसिबल नहीं है पूरा एक से लेके एक से क्या मतलब से ही स्टार्ट करेंगे ठीक है रेगलेटिंग एक से स्टार्ट करेंगे 1773 से और पूरे कॉंस्ट्यूशन के 395 तक महुंचेंगे ठीक अ अ इने जरा रख लें वाई कब दूबर पढ़ जाए है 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 मजा आ जाएगा मुझे कुछ अंदाजा नहीं लग पड़ा कि कितने घंटे की वीडियों होगी जाके यह चलो कोई बात नहीं टिक सबसे पहले कॉंस्ट्यूशन से पहले हम लोग इसके कॉंस्ट्यूशन हिस्ट्री बिजरा जाते हैं ठीक है थोड़ा इसकी इसकी चलो कि यह कैसे इसकी स्ट्री पेश्ट्री पर पढ़ेंगे थो उसी में आपको पढ़ने को मिल जाएगा ठीक है लेकिन फिर भी थोड़ा यह कॉस्चन्स इसमें से पूछ जाते हैं ठीक या तो आप में इंडियन पॉलिटिव निया जाएगा या निया बीचा-टी कैस्ट इंडिया कंपनीका सोला तरिजिंट सो में ही ठीक है यह केबल ठेट के परपस के लिए तो सब लोगों पता ही है ठीक है ऑब इंडिया आये कैसे कैसे क्या हुआ 1600 से फिर वो वो समय जब मुगलों के साथ उनका हुआ ठीक है वो सब हम लोग पता है यह मान के चलते हैं पता नहीं पता है तो हिस्ट्री पढ़ लीजिए पता चल जाएगा ठीक है यहां से आओ जहां से यह एक्ट पास होना चालू हुए ठीक है अब इन्हों ने पूरी इनकी मोनोपॉली हो गई ती इस इंडिया कंपनिंग इंडिया में समझेगा नहीं जब मोनोपॉली हो गई तब वहां पर यू करने के करने के लिए का कंट्रूल करने के लिए इसका मेन परपस यह था तू रेगुलेट एंड कंट्रोल तू रेगुलेट एंड कंट्रोल इस्ट इंडिया कंपनी ठीक है और यह बीज़ी साल की गैप में पास होते रहा है ठीक है इसी में 1773 के एक्ट में ही क्या हुआ तो दो दो चीज़े होई थी इसमें क्या है गवर्नर और है तेजिसी रेगुलेट करने के लिए नोगने घुर्ण एक कि है कहां कहां तीन जगहां बॉंभे मदरास है और कॉलकाता ठीक है जिसमें कलकत्ता को ता उसको गवर्नर जनल याल बोलते थे कटखना बंगाल लिक्को ना बॉंभे मदराशंड बंगाल तो जो बंगाल का घ गंगाल फरस्ट sacrifice संब्सक्राइब रपास को फॉर्यूरर गवंगाल वर्य गोड हर्स्टिंग ठीक पूछा जाता है बहुत जाधा ठीक व्रने ऐस्टे एक पैसे क्वेश्टन है ठीक उसी समय क्या हुआ । सुप्रिम कोटर फ्क आपämäल कथा कयुत है ठीक सुप्रीम कोर्ट उन्होंने कॉलकता मिसलेश की और कौन थे इसके पहले लॉर्ड इंपे ठीक फस्ट चीफ जस्टिस आफ सुप्रीम कोर्ट कह सकते हो ठीक जब कोड़ एफ जस्टिस आफ सुप्रीम कोर्ट आफ कलकता बोल सकते हो एक कौर्ट थे सर इंपे चलो अब क्या सोना इतना था सब चीज़ें यहां से इतनी थी जिए इतने उफिसर्स थे ना उनकी वाइफ जो वहाँ पर थी उनके पास इतना एसेट में लगा इतनी एसलमा सुना इस पहुचने लगा कि वहाँ पर जो उफिछ थे उनकी बाइफ कंप्लेंट करने लगी हकीकत आइस अपने बाकित नहीं था तरो यह नहीं संप और DOUG रहा था वाई जो यहां पर आपके जोब इसाएथ अब क्या हुआ इसके लिए इन्होंने क्या पिट्स इंडिया एक्ट एक पास किया था इस इंडिया एक्ट इसका सिर्फ इतना परपस था कि इन दोनों को रिकॉल करना बापस बुलाना किसको वार्न हैस्टिंग को और सर इंपे को सर इंपे को इन दोनों को वापस बुलाना क्योंकि यही दोनों आदमी थे मिलवगत के अपना सब को चल ला था ठीक है इसके बाद महां पर उनका इंपेच्मेंट भी वहा था ठीक है लेकिन वारन हैस्टिंग ने पूरा हाउस ऑफ लॉट्स खरीद लिया था इंपीच्मेंट वही नहीं पाए था इंपीच्मेंट पर बाद में दूसरा इंपॉर्टर इसका चार्टर आने लगे है ठीक है रेगुलेटिंग एक्ट जो क्या है तो लेक्षिक स्टार्ट नहीं पर यह इसके बीच में और भी आये लेकिन वह इंपॉर्टर नहीं है हम लोग से इंपॉर्टर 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 देखके और सीधे इस इंडिया कंपनी की मोनोपोली खत्म की खिए इसमें दो बाते हैं और जोड़ी गई कि एक लाग रुपया उस समय एक लाग रुपया आपको पर मंत वह पर यह रहे ठीक है पर मन तो बहुत हो जाएगा मतलब कमपनी को वन लैक पर इयर इंडियन एजुकेशन पर खर्च करना पड़ेगा ठीक है यहां कि एजुकेशन पर दूसरा किस्चियन म अपनी एजुकेशन और सब चीज़ें जो जो करना था सब उन्होंने स्टार्ट किया ठीक उसके बाद में चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में क्या हुआ इन्होंने अब क्या हो रहा था ना यह दोनों ही फंक्शन परफॉर्म कर रहे थे इस इंडिया कंपनी क्या है दोनों ही फंक क्या पर अभी तक क्या था गौर्नर जनर्र anál ऑफ बंगाल था तो इन्होंने गवर्यन जनर्र ऑफ बंगाल से गया खना मिन अइसके जन ओंडिया कर दिया रहे जो इसार्टर ऑफ रहा-फ यथि ठीक बने धे तर गवर्यन गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन थे विलियम बेंटिक सर विलियम बेंटिक बैएस लिए् टीनीए ध्यान रखना टीक है फर्स जन जनर्र के पूछा जाए तब वारं अस्टिंग डूसरा जनौन आव इंडिया कौन था विल्यम बैंटिघ्ष सी maior काउन्दे घर्ण और इसके बाद दूसरा एक law member जोड़ा गया ठीक है इसके साथ इसके साथ council और हुआ करते है तो इनको एडवाइस करने के लिए ठीक है अब इन फॉर council members में एक मेंबर law member भी होगा यह चार्टर एक अफटार थेते बोला गया था ठीक है लॉर्ड मेंबर कौन थे लॉर्ड मैकूले इसा लग रहा हिस्ट्री क्लास चल नहीं नहीं भाई यह कोंस्टिशनल V governments है तो लगिन कांस्टिश्चनल व जायगा तो लॉड मेकूले साब की खाय सित क्या थी nor बहूत काम किया इंडिया म he आई पीसी नो ने बनाई चाफी काम किया चलो और इसके बाद में और कुछ इसके बाद में यह तर जब गवर्नर जनल अफ इंडिया हुआ ना तो जो गवर्नर बॉम्बे मद्रास पे इनकी पावर खतम कर दी गई ठीक अब इनके पास कोई पावर नहीं रही सब गवर्नर ज इसमें क्या है ना कॉंस्टिशन ऐसा है कि इसे टाइम देखे पड़ना पड़ता है ठीक है लेकिन क्या करें कभी कबाद जो है इसको सिर्फ मार्क्स के उपर देखा जाता है ठीक है तन्दा नंबर के त्री कोशन्स आते हैं तो उसी इसाफ से ही उसी मैनत में कर लो और करन इसे लिए, चलो चार्टर एक्ट ओफ कौन सा देख रहे हैं लोग 1853 1853 ना यह लास्ट था चार्टर एक ठीक है इसके बाद ने कोई चार्टर एक नहीं आया फिर गवर्मेंट आप इंडिया एक्ट पास्वने चालू हुए ठीक है क्योंकि उसके बाद से इसके बाद से कि एटीन फिटीस कंपनी से पावल लेके खुद के अपने कंट्रोल में ले ली ठीक है अब तुम नहीं करोगे अब सीधे यहां से डारेक्ट चलेगा तो 1853 में क्या हुआ था कुछ ऐसा खास नहीं हुआ था हुआ था अपने काम का कुछ भी नहीं है लेकिन इन्होंने यह इंडियंस के इन इंडियंस के लिए अलाउट किया थे यसके बाद ने क्या हुआ फिर आया Government of India एक्ट चुथ 1858 आया इसमें क्या हुआ इसमें क्याह मिनर्जनल ऑफ खूए त comment video called the band Master इस्ट इंडिया कंपनी रही पापल ले ले लिए गए अब डारेक्टि यह कंट्रोल किस्से हो गा हमें डारेक्पली House of Lord से कंट्रोल की जाएगी ठीक है अब इस्ट इंडिया कंपनी है पर कुछ नहीं आ हम्ँ चलो और क्यों वह आई解 underneathcare क्झा कि यह गया तो वाइसरा फिंडिया वी फस्ट यही रहे है तिक कि और कुछ है कि कुछ रही है चाला उसके बाद आया है, यह सब कोई काम को नहीं, ठीक है, 1909 पर आओ, ठीक, इंडियन कांशिल अप, पापलिय नोवन आज, मिलो मंटे रिफॉर्म, मौलले मिन्टो रिफॉर्म, पहले मौले शाह आएंगे, मौरले मिल्टो रिफॉर्म ठीक है कोशन ये भी आता है कि मौरले मिल्टो रिफॉर्म कौन से एक्ट को बोला जाता है तो इंडियन कौन से एक्ट उनिस सो नो को बोला जाता है मौरले साब कौन थे ये सेक्रेटरी जनरल थे ठीक और ये उस समय वाइस रवायत है ठीक है चला सबसे इंपॉर्टन जो इसकी बात जो पूछी आती है 1909 में ये मॉल्ले में जे फॉर्म में क्या हुआ था इन्होंने सेपरेट एलक्स जा तो इसको बंदी कर दूँ फिर एक मिनट जला रुकना क्यों परिशान कर रहा है भाई क्या हुआ था सेपरेट इलक्टरेट की बात की थी फॉर मुस्लिम कॉपी पैन ले लो और चुपचाब नोट्स बना लो ठीक है सेपरेट इलक्टरेट नोट की अलक्टरेट और मुस्लिम के लिए मदलब communal harmony यहां से start हुआ था ठीक है यह पूछा भी बहुत जाता है ठीक है history में भी और constitution में भी कि यह कहां से separate electorate सबसे पहले कहां पर बात हुई थी तो इंडियन council है उन्ने सनौ में उन्होंने muslims के लिए separate electorate की बात की थी ठीक है उसके इलाबा क्या हुआ था उसके इलाबा जो इसमें council of viceroy मैंने बताया था starting में की चार council होते थे भी बड़के बड़के यहां तक आते आते लगवक साट हो गए थे ठीक है साट council members हो गए थे council of viceroy से बुलते थे इसमें इंडियन को भी एलाउट कर दिया गया कि ठीक है अगर को इंडियन है अगर वह भी लेक्टोप के आता है तो वह भी council of viceroy में पहुंच जाएगा ठीक है सबसे पहले first executive member of executive council of viceroy कौन थे स्पी सिना सत्यंद्र प्रसाद सिना ठीक है स्पी सिना कौन थे first member of executive council of viceroy ठीक है कहां पे 1909 के टाइम पे ठीक कि 1909 में ही किया गया था इंडियन को कि वह एग्रिकुटिव council के viceroy के member बन सको उससे पहले allowed ही नहीं थे तो बन कहां से जाते है ठीक उसके बाद में आया गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट उनिस सो उनिस गवर्मेंट ऑफ गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट उनिस सो इनिस ठीक है इसकी खास बात क्या थी इसको पॉप्लरली नोन एस मॉन्टेग्यू जैंस पॉर्ड कि इसके नाम ध्यान रखिए कि पूछे जाते हैं तो क्या है इसमें क्या है डायर्की की बात की गईती अब यह यह चीजे जो हम लोग देखते हैं ना इंडिन कॉंसिजन में लोएर आउस है अपर आउस है यह बस development हो रहा है ठीक है development of constitution बोल सकते हैं कि कैसे चीजें चीजें नहीं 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 आती गई और फिर बाद में हम लोगों सब constitution में हमें देखने को मिलती है ठीक है तो इसमें डार की लिख लो government of India Act 1912 में इसमें जब यह पास हुआ था इसमें 301 सेक्शन थे और 10 कुछ नहीं उसके बाद में कुछ टाइम बाद साइमन कमीशन अपॉइंट हुआ ठीक है साइमन कमीशन क्या है कि इसको रिव्यू करने के लिए कि हमने जो government of India Act 1919 पास किया था जाओ साइमन तुम देख जाओ साइमन तुम देख के आओ ठीक है कि कैसा उस सब्सक्राइक का कैसा रहा सब कु और साइमन साइमन आभ रहा तीक हैं ओन्हों देखा उन वन ब草न बता लाए कि पता नहीं इतने कम टाइम में क्या ही अब देखें टीक मतलब इतने तने कम अभी हुआ है पास किये हुए तो हम कुछ ज़्यादा काई नियुक्त है उस समय अर्विंदो घोष और यह सावर कर विद्धस ठीक है यह सब लोग जेतेन सिंग बग्गा यह सब कितने लोग काम करने वाले उधम काटे हुए थे तो इसी लिए वहाँ पर इंग्लینड में ड्रामा हो रहा था यह कि अध्यार यह वहां पर बार बार इन्पर एक पास हुआ तिक लो यार इसमें क्या हुआ इसमें तीन बात हैं लिख लो सबसे पहले तो इसी एक के अंडर यह तो सब चीजें कंटिन्यू होती जा रही है जो है वो सब होई रही है उसमें ठीक है तीन चीजें सबसे पहले तो आर्बीया एस्टिबलेस्वी ठीक है पूछा जाता है कि आर्बीयाई कब एस्टिबलेस्वी ते रिदर्ट बैंक ऑफ इंडिया एक अपरेल 1935 कहां पे कलकत्ता में ठीक दू सब पचास के बाद उसको सुप्रिम कोट बोलने लगे ठीक है तो फेडल कोट कब है स्ब्सवी नाइटीन ठीटी सेविन में ठीक है जह बताओ मालूम ही होगा कि फर्स चीफ जस्टिस अप सुप्रिम कोट कौन थे अं है एस जे कानिया ठीक है और फर्स चीफ जश्टिस अ सुप्रिंग कोट कि फर्स चीफ जस्टिस ऑफ इंडिपेंडेंडेंट इंडिया एज जे कानिया है फर्स चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे लॉड इंपे ठीक ध्यान रखना चलो तो फीडियल को एस्टबिश भी नैटेंटेंटी सैविन में और पॉब्लिक सर्विस कम कमिशन की भी यहीं से स्थापना हुई इसी एक के अंदर कि वाई इंडिया के लिए पूब्लिक सर्विस कमिशन होना चाहिए दो चीजिए तो इस्पेशली ध्यान रखना खूब पूचा जाता है ठीक क्या कि आर्बियाई का वेस्टिस वी और दूसरा फिड्डल कोट का श्री नाइटिन धर्टी सेविन में तिक उसके बाद में क्या हुआ उसके बाद में अब हिस्ट्री के साथ अगर इसको लेकर चले कि बहुत साथ चीजे हमें पढ़नी पढ़ेंगे ना कि बहुत ज्यादा ट्रामा उस समय हो रहा था नहरू जी आ गय थे मोग मुतिलाल अल अगास्त आफर, इनकी डेट याद रखना, डेट खुब पूछा राता है, हिस्ट्री में भी और वैसे भी, आप कुछ डेटें याद कर लो आप, मैं लगता है कि उसका ये इतना ज्यादा वो नहीं है, लेकिन फिर भी, क्योंकि डबलमेंट आप कॉंस्ट्रीशन या कॉंस् इंपोर्टेंट है, जल्दी हम लोग आर्टिकल बन पे आते हैं, तैयारी जो सो से करना दोस्ट, ठीक है, ऐसा नहीं कि हो जाएगा, तो हो जाएगा, नहीं होगा, तो नहीं होगा, अरे भाई, सबसे कीम्ती चीज़ चली जाएगी समय आपका, वैसे भी, यहाँ पर 4-4 सा जा रही है, हम, और कोई डिमांड हो, आप लोग की में बताईएगा, ठीक, कि और क्या इंप्रूब्मेंट किया जाए, क्या चीज़ और लाई लाई है, चलो, अगस्त ओफर, अगस्त ओफर क्या था, कब आया था, उन्निस सो चालिस में, ठीक है, कौन थे, वाइसरोई थे, लिलिन्टो, लिलिन्टो, ठीक, ये, उस समय वाइसरोई थे, इनका ये कहना था, कि जैसे ही, वर्ल्ड वाउर सेकिंड खतम होगा, ठीक, है, वहाँ पर मार ड्रामा चल ला था, हम आजादी दो, आजादी दो, और तो इन्हों बोलाता, कि भाईया, हमने बात कर ली है, जैसे ही वर्ल वाउर सेकिंड खतम होगा, जैसे ही एंड होगा, हम आपको डॉमीनियन स्टेटस दे देंगे, ठीक, क्योंकि स्टार्डिंग में 1906 के आसपास, ठीक है, दो चीजें कमेंट करके बताना, सूरत स्प्लेट कब हुआ था, ठीक, और दूसरा, पा लाहूर सेसन जब हुआ, लाहूर सेशन हुआ उन்ने सो नदिस में, नंतिस में हितो हुआ हाँ, ठीक, लाहूर सेसन जब हुआ न, अब ये साथ थोड़े चलेगा, कि में डॉमीनियन स्टेटस ना, दिया भी नहीं होगा यार दिमाग में आही गया लाहूर सेशन लाहूर सेशन 1929 होगा ना तब इसमें प्रेज़ेंट बने ते जवालाल नहरू तो जवालाल नहरू यह यंग एच के थे उस समय ठीक है उससे पहले तो पिताजी उनके एड़ जैते थे मोतिला नहरू और सब लोग तो उस समय करना कुछ नहीं होता हमें पूर्ण सराथ चाहिए समझेंगे नहीं तो यहां पर आग सब्सक्राइब कर दिया जाएगा तुरांट दिनाय कर दिया गया कि ऐसा कुछ नहीं है भाई यह उसके बाद में भाई साब क्रिप्स मिशन आया कुछ नहीं है इसे लिख लो ठीक है इस्टीफर्ट क्रिप्स नाम से एक आदमी थे यह इस्ट्री में पढ़ना कब तुर्गीज़यंट कर दिया डिय तो नहीं है उसके बाद में सिम्ला नौफरेंस भ्यात कर लेजन ना सिम्ला कॉंफरेंस का बुई थी वैख着 ठीक है उसके बाद में लॉड क्लीमेंट एटली ठीक है लॉड प्राइम वॉल्ह ए मारान आनौसमेंन कर दे थिया ठीक है अम में आप sustainability deja extraordin ज़ींगे और इन्डिया को इंडिपेंडेन्ट स्टेट बना देंगे ठीक कब उन्हों ने बॉला था 1946ator में उसके बाद में उन्हों का ट्रांसफर newsletter पावर कैसे हो तो cabinet mission cabinet mission cabinet mission cabinet mission कब आया यह 1946 1946 में इसके तीन मेंबर थे कौन-कौन एक तो यही साफ थे क्रिप्स अलक्जेंडर और लॉरेंस यह तीन मेंबर थे इसमें यह सिर्फ इसलिए आये थे कि कैसे transfer of power की जाए ठीक है भाईया तुम जो है कोई constitution assembly अपनी बनाओ constitution assembly यही से इसमें बनने चालो हुई थे ठीक है कि तुम अपनी transfer of power तब ही तो होगी किसको हम देखे जाएंगे यहां पर तो तुम अपनी constitution assembly बनाओ उससे आपसे हम जो है transfer कर देंगे और उसके बाद में लेकिन transfer of power के बीच में एक वही पर अगल दूसरी ओर देखा जाए तो वहाँ पर Congress में और Muslim League में बहुत ड्रामा चलना था वही आखी काउन power में आएगा मुस्लिम लीग आएगी कि Congress में आएगी बहुत कतले आम चलना था बंगाल में पंजाब में अजराबाद में बहुत लोग मारे गए उसी में ठीक है तो यह क्या हुआ तो ट्रांसफर अब पावर के बीच में मांट बेटन साब को आना पड़ा मांट बेटन का बाए मांट बेटन अपने बोई मांट बेटन प्लैन बोलते हैं 1947 ठीक यह क्या इन्होंने partition की बात की बाद पार्टीशन तो कराना ही पड़ेगा अब दोनों 1947 पास हुआ जिसमें 15 अगस्त को हमने जो है आजादी पारी ठीक दो चीज़ा ध्यान रखना गवर्नर जन्नल अफ्री इंडिया काउन थे फर्स्ट गवर्नर जन्नल अफ्री इंडिया थे मांट बेटन ठीक है फर्स्ट इंडियन गवर्नर जन्नल अफ्री इंडिया ठीक फर्स्ट एंड लास्ट इंडियन गवर्नर अफ्री इंडिया यह थे हमारे सी राजगोपाल चारी ठीक दियान रखोगे वेरी गुट चलो अब क्या है अब इसके बीच में एक चीज आओ देख लो एक कॉंस्टिशनल असेंबली क्या होती है कुछ छूटा उटा तो नहीं है एक तो इतने ज्यादा नोट्स हैं यारी मैं सोच रहा होगा कैसे या कंप् और मैंने तो कॉंस्टिशन जाने कितने दिन बाद उठाया होगा जहां पेपर दिये हैं में सेंज वहां आता नहीं था चलो आंगे बड़ें कि देरका हो गया एक चली में अब तो सर्दिया इतना हीट नहीं करता गर्मिया में तो फिर फोन हीट करके बंद हो आता है कि जड़ा कॉंस्टिशन असेम्बली की बात कर लेते हैं कि मजा आए तो लाइक करते रहा करो या लाइक करते रहा करो या लाइक करते करते रहा करो कमेंड करते रहा करो इतनी मैनत करते हैं कर दिया करो हम लोग किसकी बात कर रहे हैं कंस्टिशनल असेम्बली की बात कर रहे हैं थोड़ी राइटिंग पे मत जाना जल्दी जल्दी करना पड़ेगा ठीक है अरे बाई तो लिखी लोगे चलना बंद होगे दूसरा कहां हुँँ कॉंस्ट्रीशन से सबसे पहले कब मिले फर्स्ट मीटिंग कब वही थी इनकी नौ देसंबर सच्चिदानन सिना को बना दिया गया सच्चिदानन सिना ठीक है दो कोई दोई दिन बाद एलक्षन हुआ और मनला भी एलक्षन हुआ और ग्यारत दिसंबर को ग्यारत दिसंबर को डॉक्टर राजेंद प्रिसाद प्रेसिडेंट हो गए किसके कॉंस्ट्यूशन असेम्बली के ठीक है उसके अलावा किते मेंबर्स थे 389 थे ठीक है लेकिन बीच में पार्टीशन क्योंकि में तो इसलिए पार्टीशन के बाद किते रहे गए थे जब स्टार्डिंग में जब असेम्बली बनी थी तब 389 थे पार्टीशन के बाद सबसे पहले लिखो इस्टेरिंग कमिटी जिसके हैड थे राजे इंत परसाथ दूसरी कि ड्राफ्टिंग कमिटी वेरी इंपोर्टन ड्र बी आरम बेटकर ड्राफ्टिंग कमिटी का काम क्या था कि भाई एक तो कॉंस्ट्टिशन ड्राफ्ट करना है दूसरा अधर लॉस जो इंडिया में प्लाई होंगे ठीक है अधर लॉस जो चाहिए हमें तुरंद वो वह अधर थी जिसका काम जिसके हैड थे पंडिय जवालन नहरू ठीक और स्टेरिंग कमिटी तो लिखी लिए डॉक्टर राजयंत परसाद कमिटी ओन फंडामेंटल राइट्स और मैंडरिटी इस के हैड थे साजदार बल्लब बाई पटेल डारेक्ट मूस दिया जाता है कि स् परसाद कमिटी ओन फंडामेंटल राइट्स के हैड कौन थे सादार बल्लब बाई पटेल ठीक है यूनियन स्टेट के आपने देखी लिए जर्वालन नहरू है और फाइनेंस और स्टाफ कमिटी थी जिसके डॉक्टर राजयंत परसाद ही थे ठीक और उसके बाद में तो पर और तो कुछ हाइए नहीं और जो डाश्रिंग कमेटी तियो सके टोटल साथ मेंबस थे साथ मेंबस के याद करना जलूरी जो दे समबर से दो साल 11 में अठारा दिन और यह पास कब हो गया था है ट्विटीश डे ओफ नॉमबर एड़ाप्ट जो ने अब पूछा या कब एड़ाप्ट किया गया या इने किया गया यह प्रेमबल में दिया हुआ है ठीक एड़ाप्ट एने इस दौरान ही इन्होंने बहुत सारी चीजें बहुत सारी चीजें जो है पास की थी ठीक है तो उसमें लिख लो कुछ डेट लिख लो सबसे पहले तो नौ देसंबर को क्या हुआ था पहली मीटिंग वी थी नौ देसंबर और 23 दिसंबर को ऑप्जेक्टिव रेजलूुशन पास किया था जवादलहाल नहरू कि हमारा उब्जेक्टिप सब्सक्राइब क्या क्याया काम करेंगे ठीक है 22 जुलाई को कौ्स्ट्टूशन असाम्भी ने नेशनल फ्लैग नेशनल फ्लैग जो है 22 जुलाई 1947 देख लो पूछी जाती है ठीक नेशनल फ्लैग हम लोगों ने कब अडॉप्ट किया 22 जुलाई 1947 को ठीक है ट्रांसफर ऑफ पावर हमें कब मिली या पार्टीशन कब हुआ था इंडिया पकिस्तान का 15 अगस 1947 को ठीक और कॉंस्ट्रीशन कब अडॉप्ट एंडिया 26 डे ऑफ नॉवंबर 1949 ठीक है 24 जन्वरी 1950 को हम लोगों ने नेशनल सॉंग और नेशनल एंथम यह यह दोनों चीज़ें लिए थिंग ठीक है है कि नहीं और कुछ है इसमें पॉर्टन और कुछ नहीं है हाँ बस और गया 26 जन्वरी को तो कॉंस्ट्रीशन फोर्स में आया था हम और तो कुछ है नहीं हाँ यह लेगो नेशनल कलेंडर नेशनल कलेंडर जो साका कलेंडर है उसको मने माना था 22 मार्च उन्निस सो को सैंतालिस को सैंतालिस ही है क्या था कि देख लेना ठीक है नेशनल कलेंडर गूगल पर साच मान लेना अभी हम तो कुछ है नहीं नेशनल एंथम जो था वो तो जब इना टैगोर साब ने लिख खई है नेशनल सॉंग बंकिम चंद चटर जी की जो आनन्दमट थी उसमें से हम लोगों ने लिया थी और कुछ इसमें हो सकता है और कुछ नहीं है चला बिहार एपियों में पूछा या बिहार जुडिसरी में बिहार एपियों में लास्ट टाइम पूछा गया था कि यह फर्स मीटिंग कब होई थी ठीक है कॉस्ट्विशन के इसम्बर नैटीन फोटी शिक्स आपको मालूम होई गया ठीक है चलो इतना हम एक प्याट के रहें से हमने क्या क्या उठाया है पार्लेमेंटरी गवर्मेंट रूल आफ लॉव ओ शिट कि यह प्लेंट मोट पर डालना भूल गया था पून हां तो हम लोग लेकर सोसे से कोश्चन आता है खूप पूछा जाता है लोग गलत भी करके आते उन्हें लगता है कि मालूम हम कर लेंगे लेकिन नहीं कर पाते खलत हो जाता है लिखलो जल्दी से लिखे हुए है तो मैच कल लो अपने मेंसे ठीक कि बेटेस कांसिजन से हमने क्या कह लिया पारलेमेंटरी गवर्मेंट्रूफ लो अशिलेटिव प्रोसीजर सिंगल सिटीजन्सिप कैबिनेट सिस्टम रेट्स पारलेमें judicial review impeachment of president removal of Supreme Court and High Court judges and the post of Vice President. एरेस constitution से हमने क्या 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 लिया? Directive Principal of State Policy. एरेस constitution से हमने क्या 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 लिया? Directive Principal of State Policy. Nomination of members of Raas Abha. जो तैन जो nominated members होते है उसके. method of election of president यह हमने एरेस से लिया था. Canadian से क्या क्या लिया? Federation with a strong center और जो wasting of residual power in center, appointment of governor by the center, central government और advisory jurisdiction of Supreme Court. ठीक है? Australia से क्या क्ये लिया है? Australian constitution से concurrent list, freedom of trade and commerce और joint sitting of two houses of parliament यह हमने Australia से लिया था जो जर्मणी से क्या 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 लिया जर्मोनी से हमने suspension of सब्सक्राइब करके आ सकता है वहां से क्या के लिए फंडामेंटल ड्यूटीज एंड आइडियल ओफ जस्टेशिन प्रियेंबल तीक है कि जसी असे क्या कôn सब्रेंश को प्रेंश कोंस्टेशन से लिए ज़े और आइडियल से लिबर्टीय। जो प्रेंबल में लिखे हुए है वो हमने कहां से लिए है फ्रेंज से लिए है ठीक है अभी प्रेंबल पढ़ेंगे तो इसमें देख लेंगे और डिटेल में साइथ आफिरीका से क्या क्या लिया प्रोशीजर फॉर वर अमेंडमेंड की स्क्राइट ूर्ट प्रोशीजर आफिसे अंतलँ इसमे यह फे लिया ए और फ़्यान दाज़ प्रोशेशं अस्पपड ї centralized प्रेंबल से ही चालू करेंगे पहले प्रेंबल फिर सेक्षन बना वह आर्टिकल बन से ठीक है चल यह तो आंगे देखते हैं हम लोग ने क्या क्या देख लिया अभी तर एक तो इतो क्हुंसरी देखी ही कि कैसे अगरी से लेकर कैसे चुश कॉंसरेटीशन दीरि में बना ठीक है उसके बाद में हम लोग ने इसेम्बली देख लिए है कि सभी आ रहा है सब कुछ हुम चलिए है तो हम लोग प्रेंबल से स्टार्ट करते हैं ठीक है प्रेम्बल से पहले प्रेम्बल सबसे लास्ट में जब पूरा इसलिए प्रेम्बल को लेकर ये भी पहले रहा था कि प्रेम्बल इसे पार्ट और बाते बोली गहीं थी तो ऐसा करते हैं पहले ओबर ले लेते हैं ठीक है की कान्सिक्विशन कैसे बना ठीक प्रेम्बल को भी रोग देते हैं तो कैसे बना कॉंस्ट्यूशन अब आपको पता है कि थ्री नैंटिफाइव आटिकल्स हैं बाइस पार्ट पर बाटा गया है ठीक है जैसा हम लोग का बनके त्यार हुआ उसके बाद में उसमें अमेंडमेंट होते रहे हैं ठीक है अमेंडमेंड होने बाद जैसी जो चीजें नीड हुई उस साफ से उसमें चीजें एड करते गए हैं ओवर्व्यू से भी पहले अगर हम लोग थोड़ा यह देखिंग मान लोग लेकर सपोस्टीक कि कॉंस्ट्यूशन असेंब्ली जब बनी थी फस्ट मीटिंग कब हुई थी नौ देसंबर 1946 में ठीक है मान लोग उसी फस्ट असेंब्ली में हम लोग को काम दे दिया जाता कि यह कॉंस्ट्यूशन बनाओ ठीक है हम लोग के दिमाग में क्या था हम लोग के पास पहले वाले एक्ट थे गवर्मेंट ऑप इंडियाग नाइटीन ठीफाइव उसमें बाई कैमिलिजम और यह सब डॉयल गवर्मेंट थी यह सब चीजें अपर हाउस लोग को पहले से पता था उसके बाद में हमें हालत भी पता थी बाई अब देश को आजात किया जा रहा है तो एक नया स्टेट बन चुका है ठीक अब उस नया स्टेट में अब उसके लिए हमें बनाना है यह लोग को मिलकर क्या करना कॉंस्ट्टूशन बनाना है हम लोग क्योंकि लोग बैंग्राउंड से हैं लौव वाला ही गारं और कोई इसे एक हम लोग के दिमाग में क्या बस यह यह आजादी मिली हमारे पास कुछ है नहीं वहें अमगया है तो leading बनाने के लिए सबसे पहले State की बात होती है कि आप वी स्टेट मानेंगी रीड़ होने क्या है सबसे पहला क्या है कोई कोई भी स्टेट है कि नहीं है कि क्या होना चाहिए चाहिए कि कोई भी अगर स्टेट है कि नहीं है कनट्री कोई मानें गर नहीं मानें कैसे वानें गर सर्थी ट्रेटरी होने चाहिए दूसरा पोपलेशन होना चाहिए मदलब उसके शीदीजयन होने चाहिए थीक तीसरा लोगों के पास भी राइट्स हों ठीक है तो राइट्स है दो तरीके से हम लोग एक तो फंडमेंटल राइट्स और नॉन इंपॉर्सिबल राइट्स और नॉन इंपॉर्सिबल राइट्स और इस्टेट पॉलिसी बोलते हैं बेसिक अभी है यह कुछ नहीं बलोग देख रहे हैं कि एक समिधान कैसे बनाया जाए पांच मै ребा क्या होना चाहिए सबसे वह क्या डोल बętल डोल हैं कि चाहिए कि एश सबसे मैं होना चाहिए मैं टीक है कि यूनिन लें न होगा याAH हम लोग क्या लेंगे इस टेट भी है पिक इन वह एक हैं लोग क्या ट्र发 वाइस प्रेजडेंट होगा पार्लेमेंट होगी मेंबर ऑफ पार्लेमेंट होंगे पार्लेमेंट में भी दो होंगे रास सवा होगा लोग सवा होगा अपर हाउस लोवर हाउस ठीक है उसके बाद में और सब चीज़े होंगी ठीक है हमारे पास सुप्रीम कोर्ट होगा यह पंचायद भी हम लोग रखेंगे ठीक है ये सब क्या है गौर्णमेंट केंद पाट है कि वाई यूनियन लेविल पे चे लेविल पे पंचायद में भी हम लोग और क्या कहलेंगे मुनसिपलेट्ीजाइब्टांफ कहतु हो एंगे को कॉपरेटिफ स reduction लेंगे है कि नहीं समझ में आ रहे कि नहीं आ रहे ठीक उसके इलावा भी कुछ आपसे हम लोग पास एरियास हैं है कि नहीं कैसे एरियास कि स्ट्राइबल एरियास स्ट्राइबल एरियास ठीक है उनको भी ले लिया अब इसके बाद में और क्या क्या ले सकते हैं हम लोग और कैसे और लोग एक चीज़ और ले लो जिलेशन ठीक है फाइनेंस प्रोपर्टी कॉंट्रेक्च्टुवल त्रेड गॉम्स ये ये इस अपते दिलेशन होंगे किसके बीच में कि ट्रेड कैसे होगा पहले तो फाइनेंस कौन पईसा किसके पास आएगा प्रोपर्टी कैसे होगी कॉंट्रेक्ट आपस में कैसे होंगे ट्रेड एंड कॉमर्स कैसे होगा बिट्वीन दा स्टेट है की नहीं और उसके लावब आप क्या रहे गया और भी कुल जालनेक रहे जाएगा चलो यह जो यूनियन है इसमें जो गोवर्मेंट होगी कहने का मतलब है प्रेसिडेंट होगा एंपी होंगे उनका एलेक्शन कैसे होगा लेक्शन नहीं चौदा में लोग ले लेंगे पहली तो इन सब को रन कराने के लिए इन सब को रन कराने के लिए हमें क्या चाहिए होगे सर्वेंट्स चाहिए होंगे तो सर्विसेज सर्विसेज या जिसे हम लोग पब्लि कराने के लिए किसका यूनियन में बहुत सारी चीजिय आएंगी प्रेजडेंट आएगा वाइस प्रेजडेंट आएगा एंपी आएगे पार्लेमन आएगी सुप्रिम कोट आएगा तो इन लों का एलक्षन कराने के लिए हमें एलक्षन कमिशन बनाना पड़ेगा तो एलक्षन की बात हम यह भी जोड़ देते हैं ठीक अब कुछ लोगों को हमें स्पेशल प्रोविजन्स भी देने पड़ेंगे ठीक किन लोगों को देख राए कि नहीं अब इसाफ समझ में आ जाएगा ठी लेकिन हम लोग अपने पड़ाई के साफ से उसको और आसान बनाने के लिए यह आपको इस पेशल प्रोविजन्स सोलमा दिख नहीं रहा है कैमरे में ठीक है सिक्स्टीन में यहां पर मैंने इस पेशल प्रोविजन्स डाला है ठीक इतना हो गया और कुछ रहे गया अब मान लेंग्वेज सत्मा पॉइंट दैते हैँ ठीक ऐिप STEP ऐसे लेंग्वेज में क्या है कि मोगा ओफिसल लेंग्वेज है लेंगेज होगा तो भाय गली गलाउच भी गला थिस भी गाली गलाउच होगी तो अठारा में इमर्जेंसी डाल दो ख़ए कि नहीं कोई तुक नहीं बनता लेकिन याद करने के तरीका है ठीक अठारा के बाद अब क्या रह गया कुछ रह गया अब उन्हें बोला भाईया अगर कुछ रह गया वो तो मिसलेनियस डाल देना ठीक है मिसलेनियस उसमें डाल देंगा अगर कुछ भी रह जाता है तो एक चैप्टर मिसलेनियस बना दो ठीक भईया मिसलेनियस बना दिया ठीक है लो लगबक कॉंस्ट्विशन कंप्लीट ही हो गया उन्हें से एक भाई बोला विसाल भाई अगर मान लो दस बीस साल में हमें कभी इसमें अमेंड करना पड़े फिर तो भाईया बीस में अमेंडमेंड मेंड डाल देते हैं के अमेंडमेंड कैसे होगा अब तो कंप्लीट हो ही गया अब क्या है और इनमें बोला विसाल भाई आप एक चीत भूली गए है कसमीर का इसू क्या करें कसमीर के लिए और जो नौहा क्या Second area उनके लिए क्या करें जैसे सिख्किम है अनाच्फ्र अच्प्डेश थी मिजोरम माई इसके न फिस स्चिन नहीं अन ओनौब ब्रीश ए स्पेशल प्र इस्प देस है है अब तो complete हो गया देखो वाई कितना वड़ा लग रहा है कि एक आदमी बोला वही है नाम तो देना भूली गया इसको हम लोग बोलेंगे क्या चालो वही है इसका नाम यहाँ पर रख लेते हैं सबसे लास्ट में ठीक है तो टाइटल नाम करन इसका आखरी में कर लेंगे ठीक समझ में आरा कि नहीं आरा यहीं बस 22 पार्ट है कॉंस्टिशन के ठीक कितने पार्ट में बाटा क्या हमारा कॉंस्टिशन 22 पार्ट में और 395 आर्टिकल्स में ठीक समझ में आई बात की नहीं आई कितना बड़ा लग रहा है देखो फिर से क्या है चाल चीजे होनी चाहिए किसी भी स्टेट को स्टेट मानने के लिए उसके पास कोई भी अगर अधर कंट्री कोई भी अधर स्टेट उसे स्टेट त तो उनी चाल चीजों पर यह पूरा बेस्ट है ठीक है उनी चाल के चीजों पर सभी लोग जितनी भी कंट्री ने कॉंस्टिजन बनाएं अपने इनी चाल चीजों को देखके बनाएं बनाने ही पड़ेंगे कि इंटरनेशनल लो में यही चाल चीजों को मानते हैं अगर यह चार्ट चीर आपके पास नहीं है तो आप स्टेट नहीं माने जा हुए सबसे पहला आपकी खुद की जमीन होने चाहिए ठीक है तो पार्ट वन में हमने ठीरिटरी रख दिया ठीक है यूनियन एंड इस territory part one का हम लोग की heading यही है दूसरा citizenship तो दूसरी हम citizenship कैसे देंगे यह हमने part two में रखा sovereignty अपनी दिखाने के लिए हम क्या करते हैं हम सबको fundamental rights देते हैं और rights जो हमारे होंगे वो दो तरीके से होंगे या तो enforceable होगा एक non enforceable होगा क्योंकि सारे rights some enforce नहीं करा सकते हैं बहुत सारी countries है जिन्होंने अपने constitution में right to education सबके लिए free right to health सबके लिए free और और क्या-क्या right to food सबके लिए free अरे बाई कर तो दोगे क्या आपकी अवकाद है इतनी देने की क्या education सबको free में दे सकते हो सबको health free में दे सकते हो आपके ओपर obligation है लेकिन काम तो वही करोगे जितनी आपकी जेब में है समझेगे नहीं जब सबको खिलाने के लिए है ही नहीं तो लिखने से क्या होगा तो इसलिए हम लोगोंने क्या किया जो main है right to life हम दे सकते हैं उसमे कोई पैसा ख़ल तोड़े हो रहा समझे कि freedom of speech and expression दे सकते हैं उसमें कोई पैसा ख़ल तोड़े हो गया right to equality वह हम दे सकते हैं यह सब तो जो है राइट टू है यह सब हम लोग टीपीएसपी में डाल दिये ठीक है कि जब हमारी ओकाद होगी तब हम देंगे अभी के लिए आप हमें नहीं कर सकते हैं फोर्स नहीं कर सकते हैं यह राइट हमें दो ठीक है तो चार में हमने डीपीएसपी डाल दिया चैप्टर पांस वह सौरी पार्ट फाइव में हमने इससे के साथ-साथ एक एमेंडमेंट में डवर हुआ था फोरे जोड़ा गया था ठीक है फोरे फुर्टी सेकेंड में में क्या जोड़ा गया था फंडमेंटल ड्यूटीज चलो on the article भी लिखी लो साथ मां आर्टिकम वन्टु बेरेक निकाल लो चैक करते रहां ठीक है 1 2 4 ऊनल से चार तक इसकी बात की है सिटेंसिप में पांस से लेके ग्यारह तक हमने सिटेंसिप की बात की है फंडमेंटल राइट्स पार्ट थैर्ड कहां से बारह से लेके 35 तक DPSP 36 से लेके एक क्याउन तक यह 51A टिक उसके बाद में Union Union कहां से कहां तक चलता है 52 से 52 में President है 52 से लेके 151 तक नई 152 तक 52 से लेके 151 तक टिक उसके बाद में 152 से 152 से 237 तक ठीक Union territory 230 से लुको 230 तो ही नहीं यह देखना यहाँ पर मैंने साथ नहीं लिखा था ठीक है क्योंकि मेरी calculation बिगड़ जाती है अगर मैं साथ लिख देता यह मैंने पहले अपने टाइम पर जब त्यारी कर जा था था तब यह ट्रेट मनाई थी याद करने के 7 रिपील हो चुका है चैप्टर 7 क्या था अट्रेट में आर्टिकल 238 ठीक है तो 239 यहाँ पर आएगा 239 से 241 242 पंचायद में 243 और 243 यह से लेके कितना है यह सब मिला के जेट टी तक है साइड ठीक देख लेना उसके बाद में SCST एरियाज 244 और 244 यह ठीक जिलेशन 245 से लेके 263 ठीक फाइनेंस 264 से लेके 300 तक 300 यह तक है 300 यह तक उसके बाद ट्रेड एंड कॉमर्स 301 से 307 तक उसके बाद इस सर्विसिस UPSC, State, PCS, Public Service Commission यह सब है 308 से 323, 322 323 उसके बाद में इलक्षन है 14 में इस पॉब्लिक सर्विस कमिशन है ठीक है इलक्षन है 326 से 327 तक 329 तक 29 तक है ठीक उसके बाद इस्पेशल प्रोविजन्स है इस्पेशल प्रोविजन्स 330 से लेके और 342 तक 342 उसके बाद नो ओफिस्चल लेंग्विज है 343 से 351 इमर्जेंसी आपको पता ही है 352 से लेके और 360 तक है मिस्लेनियस में अमेंडमन हमें पता है 368 में है तो मिस्लेनियस 301 से लेके 367 तक हो गया ठीक short title में पता है 393 से लेके 395 है तो temporary provision कहा तक हो गया 369 से 392 तक यह हमारे सारे आर्टिकल हो गए आसानी से याद हो जाते है कोई इसू नहीं मान लो हमें मान लो हमें कि किस में दिक्कत हुई मान लो हमें Public Service Commission का नहीं पता कि कहां से कहां तक है लेकिन हमें इलक्सन मालूम है 324 से इलक्सन चलो हो जाता है और यह भी मालूम है ट्रेड एंड कॉमस 307 पे खतम हो जाता है तो यह अपने आपी हमारा हमें अंदाजा लग गया इससे क्या होता एकाथ तो अगर हमें सारे पार्ट के से कहां तक कौन सा दिया हुआ है तो बहुत आसानी हो जाती उसको गैस करने में मालूम हमें याद नहीं है डारेक्ट लेकिन फिर भी हम उसको कर ले जाएंगे तो इसलिए आप इससे आसानी से ऐसे याद कर लें क्या हुआ फिर सर पहर किस ने कीती कि मैड़ेवली ने की रूरी डारानी किस ने दिया तीग है निकूलास मैड़ेवली साइट दी तो उन्हों ने क्यार इसमें और चार स्टेट के एजेंशेल्स होते हैं ठीक एजेंशेल्स ऑफ स्टेट अगर पूर दिया जा इंटर्नेर्शनल लोग में ध्यान रखना क्या क्या है सबसे पहले तो टेरिक्टरी होनी चाहिए फिर के प्यूपल होने चाहिए या से टीजन होने चाहिए दूसरा सो मिल्की होनी चाहिए चौ्ठा गवर्मेंट होनी चाहिए क्या किया हम लोग के किस लेवि力 का य Mumbai होती हम लोग की ओए उनियू होती है पंचायत में हमने बताया कि union in state में कैसे काम होगा कैसे relation होगे जिसमें हम लोग ने loss के बारे में बात की कैसे जो है कैसे कौन किस बनाइगा क्या है इस सब की हम लोगों ने बात की चलो ठीक है और loss में हम लोग सेडील भी है हम लोग के कि उसके बाद में प्रॉपर्टी कॉंट्रेक्ट को लेके कैसे काम होगा उसके इलावा इनको रन कराने के लिए हमें ऑफिसर्स चाहिए होंगे तो हम लोग ने पर्विस सर्विस पब्लिक सर्विस कमिशन की बात की ठीक है जो पीसी एस पीसी एस और ऑल इंडिया जुडिश सर्विस की बात कर रहे हैं हम लोग वह भी इसी में हो रही है ठीक हम उसके बाद में आप इसे में डाला उसके बाद में अगर इमरेडेंसी के प्रोविजन कहां है 18 में डाला ठीक है उसके बाद कुछ भी बस जाता है तो मिसलेनियस में डाल दिया कि इसमें भी हमने प्रेजडेंट के बारे हम बात की है कि प्रेजडेंड को पर कोई केस नहीं रहा है जो सकता है डाला था अब तो जम्हुन कश्मीर हड गया है कमेंट करके बताना कौनसे एमेंडमेंट से यह यह टाएगा ठीक है और 22 में शौट टाइटल है 22 में शौट टाइटल इसका नाम लिखना बूल गया इसलिए मैं लास्ट में इसका नाम डालना पुढ़ा ठीक चलो अब हम लोग प्रियंबल के आते हैं प्रियंबल को लेके सबसे पहले तो प्रियंबल है क्या ठीक है बहुत सारे ये पॉर्शन उसे दे कि प्रियंबल क्या पार्ट है कि केबल उसका इंट्रोडक्टरी है इसे इंट्रोडक्षन बताता है कि नहीं समझें प्रियंबल को लेके मेंस में भी पॉस्टर इंप्रॉट्टर आते हैं और प्रियंबल आपको याद भी होना चाहिए यार क्या मतलब दो चार बार पढ़ लोगे याद तो वह हुई जाएगा इसके केसिस और इंपर्टन है इसके केसिस और इंपर्टन है जो भी पिरी में आता है और सब देखेंगे क्या है बाई कि डही टो क्षोर्ट अंतो खिजिशन झाहिं पांज पीठिटिक श्सोर्ति श कौक झ crateos कुशन में ऽॉस पटीजड ऌॉटन liberty of thought expression belief faith and worship equality of status and of opportunity and to promote among them all fraternity assuring the identity of the individual and the unity and integrity of the nation in our constant assembly this consa 26 day of November 1949 do hereby adopt in act and to give our self this constitution okay that's it okay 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 it's my the case is important okay the first thing to do is that we are the people we are the people we are the people we are the people इसमें दो चीज़ें निकाल दो उसी इसाब से उसमें लिखते रहो जस्टिस का जो आइडिया है वो हम लोगों ने लिए था ठीक है और लिबर्टी एक्वैलिटी एंड फेटलिटी जस्टिस का आइडिया हम लोगों ने कहा लिया सब्सक्राइड में लिखवाया है जस्टिस का कहा से लिए बलूइसे और लिवलिटी एक्वैलिटी एंड थे हम लोगों ने फ्रेंच टूषड सब्सक्राइब तेट पहुर्चा गार्था कि फ्रेंच रेवलीशन कभ से कभ तक रहा था थिक है 1779 से 1789 तक रहा था था कहां पूचा गया था यह साइफ बिहार में पूचा गया था थिक 1789 से थिंची वह लोग जानेंगे वीदर पीपल कहां से लिया यह लोगों ने जाहसे लिया यह लिबर्टी एक्वैलिटी और फ्रेंश रेविजिटन रिया ठीक है उसके लाबा इसमें एक अमेडमेंट हुआ है ठीक उसमें सोसलिस्स शैपुलर और इंटीर्टी यह पीनों तर्म ओंकों से तुसलीस और इंतिटी कि यह तीन वह लोग ने एक ही एमेंडमेंट इसमें वहा है फोटि जोगा था कि इंदरागा दींटे के टाइन के कि यह बहुत सारी बात यह हैं कि हमें सोचलिस्ट की के बाद जोड़ना था और सेक्लर इंटिवेटी तो ऐसे इक जोड़ दी आ गया थे एक गार हो जया गया इसका फुर्टी सेंड अमेंड्मन की इंपोर्स्मेंड डेट कमन कर जबता तो जल्दी चाहिए ठीक है कि याद में आ रही है चलो इसमें केशेस है कुछ ठीक कौन से केशेस देख लो एक केश था कौन कौन से केश पढ़ना है सब्जन सिंग ठीक जी बिरूरी केशन अंदर बाते इसार बोमें लाइशी हो पर दिया जी बिरूरी को लेकर बात होगे इस प्रेमबल क्या है लेकिन इसमें ये बात नहीं पूर्टिशन अंदर थीक है ये सब इसमें जस्टिस मादोल का साफ थे उन्हों ने बोला था कि प्रेमबल इस दा सोल और स्प्रेट ऑफ दी एंटार कॉंस्टिशन अप इंडिया ठीक याद रहेगा कि नहीं जिबेलो वरी ए प्रेमबल इस दा सब्सक्राइब नहीं बहुत पूछ कि आपको मालूम ओना चाहिए एंड़ी इस दूसरा लेकिन इसकी इंपर्टेंस ये बता री थी कि प्रेमबल इसले में की बोला था थे कि ये वी लान बहुत पूछी आती आती है सब्सक्राइब कर लिब कें और सबस्कंदास उसके पाथ में था है डिस्ताइब केला नाइटीन सब्सक्राइब कि इसकी जद्मेंट डेट और जाक प्लेना ठीक कप पास हुआ था बलब कभी आया था के शांद अब बढ़ी चीज़ है भाई तो माईकी नहीं लगाया आवास तो आई देयोगी फिल भी देखना पड़ेगा माईक लगाया कि नहीं लगाया आवा जा रही होगी पान यानी पीने के लिए जाओ चलो ठीक केस अंदर बाती केस में जस्टिस सीकरी साब थे ये भी ध्यान रखना 1973 में का केस है एक अप्रेल या 1973 है साइड ठीक है चैक कर लेना मैसे ओर नहीं उन्हा में सामने लिए लिखा हुआ ये दिमाग में आ रहा है इसलिए मैं बोल रहा हूं ठीक इसमें क्या बोला गया था इसमें सबसे पहली बात यह है कि यह बोला गया था प्रेंबल इसको ओवर रूल कर दिया गा था री बेरिवरी केस को इसकेस में ओवर रूल करके यह बोल दिया था प्रेंबल इसकी पूछी जाती है कि यह किस केस में बोला गया था कि प्रेंबल ओ our constitution लिख लो प्रेंबल of our constitution is of extreme importance and constitution should be read and interpreted in the light of the ground and novel vision of expressed in the preamble ठीक लिख लोगे रिख लिख लोगे बस जैसे इंटर्परेट की प्रेंबल जैसे constitution should be interpreted in the light of the in the light of the preamble बस इसे हमें याद रहा जाता है कि ये बाद तो खिर अन्द बालती इंबॉली गई थी हमें पूरी थोड़े लिखनी है कहीं पर फिर उसके बाद में एसार बोमाई केस आया सैसार बोमी में क्या बोला गया था कि सेकले इस बेसिक सब्सक्राइब तो नहीं बहुन नहीं है तो आप केशए ह Northeast माल दो के견 बहुर्य वाहती में ढूल दी समझेंट कैक रहोकी क सिस्ट्रेटर अतिसरथ उप्सटिफर नहीं होगा कि दोना को कर देके मालना हा तो चल्हां को ऐसा अर्बोमेटिक मालना है ठीक चलो अब LIC of India versus consumer education and research center LIC of India versus consumer education and research center इसमें बोला गया था प्रेंबल is the integral part of the constitution ठीक क्या है प्रेंबल is the integral part of the constitution और कोई case है और कोई case नहीं है इसमें और कुछ बताने के लिए है इसे टाइम बहुत लग जाए गया लेकिन क्या करें यह important fundamental rights तक तो हमें धीमे धीमे ही चलना पड़ेगा थोड़ा देखना भी पड़ेगा कि को छूटे ना आप लोग का हाँ गोलगनाद वसे state of Punjab और डाल लो ठीक है गोलगनाद वसे state of Punjab में यह बोला गया था कि preamble contains in a nutshell its ideals and aspirations ठीक preamble contains in a nutshell its ideals and aspirations और तो कुछ है नहीं चलो उसके बाद मैं लोग बागी सब को देखी लिया एक ही amendment हुआ है इसमें प्रेमबल में ठीक है यही तीन वर्ट जोड़े गए थे कौन-कौन से कहा गया है सोचलिस सेक्लर और इंटिगर्टी ठीक एक amendment हुआ है उसके लावत पूछा जाएगा प्रेमबल में कितने हैं पूचा जाएगा प्रेमिल में हो सकता है बिल्कुल हो सकता है लेकिन उसका बेसे इस्ट्रक्चर को आप ड़ेश्य करें नहीं कर सकते हैं ठीक और क्या पूछा जाएगा और कुछ नहीं और यहीं सब बातें जो इसमें बोली गई है वह आपका मालूम होनी चाहिए ठीक एक और था गोलकनाथ केस आइसी गोलकनाथ चलो अब आर्टिकल वन से चालो करते हैं और दड़िले से पढ़ते हैं जोड़े रहे बस को एक मुट चैक करें आप आज गई थी की नहीं चाहिए तो फिर आर्टिकल वन से स्टार्ट करते हैं अब आज उसमें सही आई थी मतब काम आई थी लेकिन ठीक है काम चल जाएगा समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आर्टिकल वन क्या बोलता है देखो हम लोग को क्या क्या पढ़ना है हम लोग को 395 आर्टिकल पढ़ने हैं जो की 22 पार्ट में डिवाड़ीड है ठीक है और 12 से डियूल है फिसमों और इजनली किते थे और इजनली आर्ट ते उसके बाद में चार जोड़े गए थे चलो पार्टिकल वन क्या कहता है इंडिया डैट इस भारत सेल विदा यूनियन ओफ इस्टेट ठीक है क्या है इस इंडिया जो है उसको भारत भी कहते हैं जो की यूनियन ओफ हमें पता चलता है कि इस country का जिस country के लिए constitution बनाए गया उसका नाम जिसमें हम लोग रहते हैं इसका नाम क्या है इंडिया है या भारत है ठीक यही दो नाम से यह जाना जाएगा बाकी सब हिंदुस्तान और सोने की चुडिया यह सब अब कोई माहिने नहीं रखता ठीक ऑफि लेके धूल लाते कि यह इंडिया में रहती होने की नाम है चलता क्या है उनके यूनियन से यह बना हुआ है रखेंगा इंडिया बारस यूनिओ ऑफ इस्टेट आर्टिकल बन एक आप या वन में जो जोडा गया था उसना शहां रखिएगा आर्टिकल बन में शहीं थे ना शहांट ब्रक निकाल लो यह पूरा खेला है आप समझें कि नहीं बेरेक्ट और केसिस बास दो चीजें देखते रहेंगे और मज़ा आ जाएगा पहला वन नेम टरेटरी पार्ट वन का पहला पार्ट यह भी लिख लेते हैं पार्ट वन है आर्टिकल एक से लेके चार है इसमें ठीक सबसे पहला आर्टिकल वन बात करता इंड तन का मतलब यह यह पर जो हुआ है और पूरा चैलिटरी आ ठीक है तो कहा पार दिया हुआ है फ़स्स शीडियूल में फीड एक स्वीडूल सारे या दोने चाहिए बारह का बारह एक ट्रिक है कि एक दो तीन है चार इस करनी की क्या है प से territory E से एमोल्मेंट, A से आफर्मेशन, R से राजसवा, S से स्टेट, स्टेट थ्यान आ रहा था schedule areas, other schedule areas, F say federalism, federal, O say official language, L say land loss, B say defection, anti defection loss जो होते हैं, P से पंचायत, M से municipality, last में पढ़ेंगे हम लोग, लेकिन अभी यह जान लोग कि बारा में, क्या क्या है, है, कौन से schedule में क्या है, first schedule में क्या है, territory के बारे में बात की है, यहां पर देखाना हम लोग क्या है, कि territory या state वो वो होंगी, जो first schedule में दी हुई है, ठीक, first schedule में जो दी हुई है, इसे emulment, कि जितने भी officers हैं, supreme court के judges, और president, vice president, governor, ठीक है, उनको salaries, उनकी facilities, क्या क्या होंगे, यह, schedule two में दिया हुआ है, तीन में, affirmation है, ठीक है, oath है, affirmation, ठीक है, कि oath कैसे ली जाएगी, उसका format क्या होगा, यह सब, schedule three में दिया हुआ है, और four में, schedule four में, member of राश्वा, कहां से कितने members of राश्वा होंगे, यह four में दिया हुआ है, पांच में, schedule areas, ठीक है, schedule areas कौन कौन से, उसकी बात की गई है, छे में, अदर schedule areas, अदर schedule areas में, चार लिए गए हैं, इसकी ट्रेक है, ATM में, ठीक है, आसाम, तिरुपुरा, मिजोरम में गाल है, ठीक है, आसाम, तिरुपुरा, मिजोरम में गाल है, देख लें, यह हैं कि कोई और है, देखो जड़ा, पीछे schedule देखो, आप लोग भी देखो, साथ में, का आँ गया, ठीक, आसाम, तिरुपुरा, मिजोरम और में गाल है, ATM में, पूछा जाता है, यह प्री का question है, है, कि schedule six में, other schedule areas में, कौन-कौन से है state, तो आपको पता है, ट्रेक हमारी है, ATM में, आसाम, तिरुपुरा, मिजोरम और में गाल है, वेरी गूट, माइक लगा हुआ है, ठीक, अब federal seven में क्या है, federal में क्या-क्या होता है, इसमें list दिए हुई है, list one, union list, list second, state list, list third, concurrent list, ठीक है, आंगे हम लोग detail में पढ़ेंगे, अभी यह देख लो, ठीक है, आठ में क्या है, official language आए, ठीक है, कि official language कौन-कौन सी, किस में डाला गया है, eight schedule में डाला गया है, nine में land laws है, यहां तक initially पूल दिया जाए कि at the time जब constitution commencement में आया था, यह इनक किया गया, तो समय कितने schedule थे, इसमें, आर्थ थे, अब कितने हैं, बारह, यह सब बाद में जोड़े गया, यह बाद में सब जोड़े गया, ठीक है, सब पढ़ेंगे कोई बाद नहीं, ठीक, nine में land laws है, ten में anti-defection laws है, ठीक है, कि कोई भी नेता को कब हटा दिया जाएगा, eleven में पंचायत है, बारह में municipality है, ठीक, इतना समझ में आ गया, चलो, article one में आ जाओ, ठीक, article one में क्या क्या है, सबसे पहले यह है कि union and territory क्या क्या हों है, तीन में, the territory of India shall comprise of, ठीक है, कौन-कौन territory of India में क्या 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 आएगा, सबसे पहले तो state आएंगे, B में unit territories आएंगी, C, other territories as may be acquired, अगर बाद में कोई और, ठीक है, voluntary, अगर कोई state, अगर मर्ज होना चाहता है, इंडिया साथ, या कोई भी, कोई भी मर्ज होना चाहता है तो वो भी इसमें आ जाएंगी, लेकिन, अचली में होता है, कि आज के time पे कोई भी state, मतलब कोई भी country, किसी दूसरी country का acquire नहीं कर सकते, ठीक है, अटेक करके उसका area पर अंदर ले ले, ठीक है, आज के time पे ये possible नहीं है, तो such other territories as may be acquired, acquired का मतलब यह नहीं कि हम attack करके acquire कर ल खलूमी है, कि कितने state है, 28 state है, कितने unit trees है, आठ unit trees है, है, और सबसे last में जो है, ये दो, जम्मु इंट कस्मीर को तोड़के, क्या बना दिया गया, दो, जम्मु इंट कस्मीर and जम्मु इंट कस्मीर and लगधाक, दोनो unit tree है, ठीक, और उसके इलावा, जे, दामने इंट दि सब्सक्राइब दोनों 2019 में हुए थे सब मिला कि पित्ते हो गए अठाइज स्टेट और आठी हो गई हम चलो कि अब देखो अब यही से यूनियन एंट ट्री से एक चीज़े होता है कॉंसेप्ट जनरेट होता फैडलिज्म का ठीक है अब फैडलिज्म क्या है देखो दोब होते हैं या तो कोई भी कंट्री अगर कहा पे पूरा जो है सेंटर के पास पावर होगी ठीक है सब कुछ सेंटर के कंट्रोल में होगा तो उसको अम लोग क्या कहेंगे इनिटरी डुक यहाँ पर यूनिटरी फार्म ऑफ गiãoουμεं है टिक सारी पावर सेंटरल पास है ठीक है जैसे इसका एक्जाम्पल है USA अब हमारी कंट्रीज पर क्या है है तो दो के पास पावर यूनियन एंड स्टेट तो इसलिए इनिसली तो हम इसे फेडरल ही मानते थे लेकिन आपको पता है कि इमर्जेंसी के टाइम पर क्या होता है स्टेट की पाव़र खतम हो जाती सारी यूनियन के पास आजयते हैं सारी हम चैसे हैं अगर धूर स्टेट है लो hypothetical जो इसे लिए अलग-अलग cases में राल है अलग-अलग authors ने ठीक है scholars ने इंडियन constitutional को क्या बताया है क्वेसी डी कैसी इआरे साप थे कैसी वेब हिन्होंने प्रॉफेसर कैसी बेरे ने इसको क्वेजाइट ओड़र कटी है को इंडियन को की नहीं ये फेडरल है यह यह फेडर Keyape लिख वह Kim Cal entire TagL snipp circus चाहथ कि हाँ है कैसि बेरे साफ ने क्वेजाइट बोला था ठीक जैंनिंग साफ या यह जैंनिंग साफ ने बोला था कि इंडिया is a federation with strong centralized tendency लिखते चलो ठीक आस्टिन साब ने बोला था इसके co-operative federation और उसके बाद में कुछ cases भी हुए थे इसको कि एक जानने के लिए कि फेडरल है कि नहीं है ठीक है तो लिख लो दो तीन केस के नाम जो इंपॉर्टेंट है स्टेट ऑफ वेस्ट पंगॉल वसी यूनिन ऑफ इंडिया में क्या है सुप्रिंग कोड नहीं पहले तो यह वोला था कि देखो हाँ कि इंडियन कॉंस्टेश्टेशन नॉट ट्रूली फेडरल ठीक कि टूली फेडरल तो नहीं है टूली फेडरल होता तो यूके की तरह होता यूनिटरी होता ठीक है तो यूएसे की तरह होता है दोनों पास हमेसा पावर रहती है दूसरी बात यह यह है कि हमारे पास यह कंट्रीज जो है महलब स्टेट जो है वह यूनिंफ इस्टेट तो है यह मस्त हो सकती है लेकिन इन अलग होने का लाइड नहीं है समझें कि यह चाहें तो अलग हो जाएं ना कोई भी स्टेट कहें कि नहीं यूपी बोल दे यह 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 जिनाद बोलें ऐसा है हम जो यूपी को अलग कंट्री बनाएंगे हमारा खुद और लेडी बहुत बड़ा नहीं बना सकते आप अलग नहीं हो सकते थी कि आपके पास पर कि यस्टेट अभर्याना परससे स्टेट अवप पंजाब यह दो ज़ाद दो कह उसमें सेमी फैरेल सिस्टम बोला था शुप्रीम कोट ने से साह्मी शैमी खैरल स्ट कुल्दीप स्ट कुल्द ने निए और बासि इंडिया जो है इंडिया में जो फेडरल जो है फेडरल से युनिटरी हो जाता है at the time of national emergency ठीक है क्या बोला था कि ये फेडरल से युनिटरी form of government हो जाती है फेडरल फेडरल form से युनिटरी form हो जाती है at the time of national emergency ठीक है कुलदीब नायर वसिस union of इंडिया तो ध्यान रखना कौन कौन से केश है स्टेट वेस्ट वंगाल स्टेट ऊंजाब और कुल्दीब नायर वसिस यून ऑफ इंडिया ठीक है भस उसके लाभा केशीवेस सब ने से क्या बताया तो कैजिध कुछ इंदेल बताया तो लॉड जॉनिंग साब ने से इफ ए होजो देखो डो में क्या है सेक्षण वो आर्टिकल आंटिकल टू वह आ आर्टिकल और टू य्याğan पॉलता है कि कोई एगए वेगवर स्टेट है कोई नियू केट आना चाहता है तो कैसे माझ होगा होगा और हम धाउटर है he उसे अपने साथ ले ले ठीक है कोई न्यू स्टेट मतलब और लेड़ी वो पार्ट नहीं था इंडिया का लेकिन फिर भी अगराना चाहता है तो आर्टिकल टू में पार्लिमेंट पावर एक उसे मर्च कर सकता आर्टिकल थ्री में यह है कि कोई एक्जिस्टिंग स्टेट है उसकी बांडरी मतलब उसकौ नाम चेंज करना एरिया चेंज करना है जैसे यूपी उत्तरा खंड हुए थे बियार और जार खंड हुआ था थीidd participating में यह उता है यह आर्टिकल 3 में यह होता है मला existing state की boundary change करना नाम चेंज करना या स्टेट को दो स्टेट में बाठना यह सब आर्टिकल 3 के साथ आर्टिकल 3 में पावर आती है ठीक है लेकिन आर्टिकल 3 में ऐसा नहीं है कि वो खुदी कर सकते आर्टिकल 3 में ही होंगे लेकिन ऐसा नहीं कर सकती ठीक है ऐसे नहीं कर सकती पर्लेमेंट कब करेगी on the recommendation of the president यह इसका प्रोवीदों बोलता है ठीक है उनका व्यू लिया जाएगा उसके बात जो है 1 में क्या है 2 में क्या है 3 में क्या है 4 में यह बोलता है कि अगर कोई भी इसमें amendment होता है 2 या 3 में कोई भी changes होते हैं तो article schedule 1 और schedule 4 में भी change होंगे क्योंकि यहां पर allocation of seats of राजसभा राजसभा की seat है कैसे होती है ठीक है राजसभा की seat है area wise होती है तो उसी हिसाफसे यहां पर change हो जाएगा और यहां पर भी change हो जाएगा एक बात जरूर ध्यान रखिएगा इसके जो amendment होते है ना इसमें जो changes होंगे article 2 में अगर parliament कुछ करता है या article 3 में करता है इसको constitutional amendment नहीं माना जाएगा क्यों क्योंकि 368 कंदर नहीं आता है 368 कंदर अलग procedure दिया हुआ है amendment बहुत सारे तरीके से होते हैं बहुत सारे क्या मतलब तीन तरीके हैं या तो special majority special majority में क्या होता है special majority में क्या होता है special majority में 2 3rd कम से कम 2 3rd लोग उसे क्या करें 2 3rd MP उसे पास करें बहुता है दिए चिता है हुआ हम होँ यह ठीक छोड़ों थोड़ी दोस्नी काम हो गई होगी चलो और नहीं ज़ेस कल देना लोग अंदेरे में पढ़ देते हैं है तो अंदेरे में लेक्चर रिकॉड नहीं हो सकते हैं चलो तो क्या है या तो special 368 जब पढ़ेंगे तो उसमें हो जाएगा अब यह जान लो कि क्या है special majority से होता है special majority मतलब कम से कम लोग चित्ते भी MPs हैं उनमें से लोग उसे पास करें एक होता है special with ratification टू थार्ड प्लस state का ratification चाहिए होता है ठीक उसके लावा एक simple majority होती है simple majority 50 प्लस ठीक है 50% से प्लस अगर जो है हां बोल दें तो simple majority से होता है ठीक यह जो होते हैं सारे simple majority से होते हैं ठीक है इसमें अभी यह 368 वो दिया हो ना power and procedure कैसे amendment होगा amendment में amendment का जल्दी से comment करें बता दो कौन सा पार्ट है 20 कहीं 10-20 साल में amendment करना पड़े तो 20 है ना यहाँ पर ठीक है पैसे भी कोई वीची जोती परमानेट नहीं होती है असा नहीं है पहले कर प्रहले जब राजा महरा राजा थे तो उन्हें तो ऐसा लगता था कि अब मेरे बाद थोड़े कुछ होगा आप तो हम ऴुर्टे रहें गया गयाद पहले चीज़ चलती रहें लेंगे मेरी बच्चे रहा जा रहेंगे उनके बच्चे रहेंगे उनके बच्चे चीज़ चलती रहेंगी नहीं को इस पर्मनेन नहीं होती पर्मानेंट नहीं है सो साल सो साल कोंस्ट्रिए सब्सक thirty जाना बहुत बड़ी बात होती है समझेगे यह तो च्हों इतना स्ट्रॉंग बनाये था इतना मजबूत बनाये था की अभी तक है समझेगे निए बहुत सारी सारी कंट्रिज ऐसी एं जिन पाकिस्तान खुद 1973 में अपना पाया साउथ अफ्रीका जैसी कंट्री जाने किते कंट्रीजन बहां पर बान चुके हैं बनते हैं इंफोर्समेंट नहीं पाती मतलब सही से काम नहीं करते बेकार दूसरा बनाएंगे बेकार दूसरा बनाएंगे अभी उनने जी सेंडली 1997 में एक नया कंट्रीजन अपना पर बनाया तो इसे बहुत सारी कंट्रीज हैं समझेगे नहीं वह तो इतना काईदे से अपना बनाए गया इतनी मतलब आंगे कि सूच लेकर बनाए गया कि कि मूल तो क्या हो गया आठिकल 3 हो गया और फोर भी हो गया और यसमय देखो मौख को आई तूए देखलो शिक्किम जो-खिन है सबसे पहले जो है इसमें जब इंडी के मैं मोर्ज़ हुआ क्योंकि ये बहुुत हां अंडिपेंडे Scout था तो जब यह मर्ज हुआ थाटीफ फिफटीफ एमेंटमेंट में से जोड़ा गया और थाटीफ एमेंटमेंट में से हटा दिया गया तो जोड़ा गया था ठीक है क्या बोलते थे कि जोड़ा गया तो कई पूल दिया था करके यहां से लट उवे इस लिए इस लिए इंसलिय कि या दर्ल जोड़ा था ठीक है और इसमें प्रोभी तो जो है वो जोड़ा गया था और कुछ है नहीं इसमें इसमें दो केस हैं एक तो जी बेरुबेरी यूनियन एक्सचेंज ऑफ एनकलेफ्स लिख लो जी बेरुबेरी यूनियन एक्सचेंज ऑफ एनकलेफ्स इसमें क्या हुआ था इंडिया पाकिस्तान के बीच में कुछ एरिया था उसका एक्सचेंज हुआ था ठीक है तो उसका एक्सचेंज हुआ था तो उसके बाद में मतब इंडि के पास सब्सक्राइक नहीं कि अपनी ट्री किसी और कंट्री को दे लें उन्हें का विल्कुल शही बात है इंडिया का पावर नहीं। लेकिन वह थे ट्री एक 100 अमेंडमेंट और हुआ था इंडिया बांगलेदेस के बीच में अमेंडमेंट अभी तरह कित्ते हो चुके हैं 105 ठीक है कि 105 में यही बोला गया था यह 105 2019 में हुआ था इसमें क्या बोला गया था इसमें 105 में बोला गया था कि जो पावर इस्टेट खुद अपनी बनाएगी क्यों यह बोलना पड़ा था क्योंकि सुप्रीम कोड ने एक केस में यह बोल दिया था कि यह सेंट्रल पावर है कि ओवी सी में कौन-कौन आएगा ठीक है स्टेट के लिए भी लेकिन बाद में काउन लॉज और ले समझेगे ने से पावर है कि ओवी सी में कौन-कौन आएगा स्टेट खुद अपना डिसाइड करें यह एक सब्सक्राइब क्या है इंडिया बांगलादेश के बीच में कुछ टेरिक्टोरियल एक्षेंज हुआ था ठीक है उसके लिए यह पास किया गया था क्या है ज्यान रखना अंडेट बढ़ेगी हमें ऐसे तो भाइया देखो 15 से 20 कोशन आते हैं ठीक है यूपी जुडी स्री में इसके किस ऐसा नहीं है बना जरूर यूपी जुडी स्री को ध्यान में रखके रहा हूं लेकिन किसी भी स्टेट का डड़िले से देखो दोस्कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है खुद आगे बताना पेपर में आये था कि नहीं आये था किसी ने कमेंड भी गया रसारी है हैंके हैंकी मुद्धिस्तमाल किया और डस्टर लो यह बहुत अनाईजैनिक होता है यह डस्टर से हम पे तो और नहीं हो पाता है यार अब हम लोग दूसरा बात करें पार्ट तू कहां तक है पांच से लेके ग्यारा तक अब भगवान हाँ पांच से ग्यारा क्या इसमें सिटीजन सिप कौन कौन भारत का नागरिक माना जाएगा सिटीजन सिप टिक इसमें सबसे पहले आर्टिकल फाइव क्या क्या बोलता है पांच आर्टिकल फाइव यह बोलता है है क्या है आर्टिकल फाइब में तीन बाते दियो हूंए कि कौन-कौन भारत का नागरिक माना जाएगा तो वह पैदा यहां हुआ हो बाइब या उसके पेरेंट्स यहां हो अगर पेरेंट्स यहां के है तो वह पैदा उओ तो वह तो माने जाएगा ठीक है या जब से यह सम्मिदान बना कमेंसमेंट 1950 उससे पांस साल पहले से यहां पर रह रहा हो ठीक है सिटीजन से प्रक्वायर करने के तीन चार तरीके होते हैं पहला बाई बर्थ दूसरा बाई डिसेंट मतलब माबाप यहां पर हो तीसरा रेजिस्ट्रेशन यह आप अप्लाई करें और आपको मिल जा है और चौथा नेच्रलाइजेशन ठीक यह तरीके हैं सिटीजन सिटीजन सिट एक्क्वायर करने के और जाने के क्या तरीके है ठीक है जिनसीयशन या कोई वी वॉलेंटरी किसी और कंट्री के क्वायर कर रहा हो या डेप्रिवेशन ठीक है जिनसीयशन डेप्रिवेशन और किसी ने वॉलेंटरी किसी और कंट्री के अक्वायर कर ली है वॉलेंटरी समझे कि नीएं रहा हिए किस holding क्यों है कि इन सब कर दिया अगर आप कि सेथ ले ले लेते हैं तो फिर आप यहां के सब मिलेंगे वोट डालने का राइट होगा हर सारी ही राइट होंगे समझे की नहीं है चलो पाकिस्तान जो यहां से माइगरेट हो गए उनके राइट वह आप सिटीजन नहीं माने जाएंगे साथ में जो नहीं छे में यह है इंडिया जो आगए पाकिस्तान से वह यहां के माने जाएंगे साथ में जो पाकिस्तान चले गए वह यहां के नहीं माने जाएंगे यह कोई काम के नहीं है बाइसाब वह जब उस समय पार्टिशन हो रहा तब कि यह बात ती है अब क्या काम के सब्सक्राइब कोई काम का नहीं है आप कोई काम का नहीं रहा है अगर कोई भी आदमी कहीं और के क्वाइर कर ले रहा है तो यहां का नहीं सब्सक्राइब कोई भी एक वार यहां का सेटीजन हो गया तो वह कंटिन्यू यहीं का रहेगा अनलेस एंटिल किसी और लौ द्वारा उसे अठाए ना जा रहा हो ग्यारा वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन 11 पार्लेमेंट टू रेगुलेट दा राइट ऑफ शिटेजन से बा पाकिस्तान से इंडिया आया पाकिस्तान चला गया वह नहीं माना जाएक आठाब मे जो किसी और है समय में कि continue रहेगी एक वास सिटिजन से मिल गई ग्यारा में पार्लेमेंट पावर टुमेक लॉस ठीक है ग्यारा जो है पार्लेमेंट को पावर देता है कि भाई आप सिटिजनशिप को लेकर लोव बनाओ समझेगी नहीं तो पार्लेमेंट क्या सिटिजनस एक्ट बनाया दोजार उननेस बहुत बवाल कटा था भी इसमें रिसेंटली ठीक है कौण साथ तो इसी के लिए यह बहुत ड्रामा हुआ था इसमें यह वा था इसमें जो नॉन मुसलिम सोंगे मौन मुसलिम में नॉन मुसलिम में क्या मुसलिम को छोड़ के कोई भी ओ चाहिए इंदू हो सिख हो पार्सी हो कोई भी हो अगर वह यहां मालब आफगानिस्टान पाकिस्तान या बांगलादेस ठीक है यहां से इंडिया आ गया है कब दिसंबल 2014 से पहले तो उनको citizenship देने की बात की गई थी कि उनको citizenship कैसे देनी है समझेगी ने लेकिन बात क्या हुआ था कि यहां से Muslims को भगाई दे रहे हैं ठीक है Muslims को कौन भगा सकता है भाई आजादी से लेके आज तक कोई ऐसा थोड़े है यह सेकुलर स्टेट है बाई है चलो कहां हम लोग बात हों भाई से बहुत पढ़ने का है ठीक है इतियात हो गई कोई दिक्कत कोई केस है डेट थी तेरा वो 31 दिसंबर 2014 ठीक है 31 दिसंबर 2014 से पहले जो आगे आ है मतलब जो यहां पर रह रहा है उसको सिटेशिव देने की बात की गई थी नॉन मुस्लिम होना चाहिए कहां से अगवानिस्तान पागिस्तान और बंगलादेश और कुछ नहीं चलो पार्ट कर्ट फंडामेंटल राइट मज़ा आएगा जरूरा आएगा एक तो पेट कोस वाला है ठीक है हम लोगों ने एक पेट कोस चालू किया है ठीक है यूपी जुडीसरी को लेके इसमें हम सारे माइनर लॉस सारे माइनर लॉस जो ग्यारा जो नौ के नौ जो इसमें आ रहे हैं जीएस के पेपर में ठीक है उनको कंप्लीट कर रहे हैं जिर्स्पुडेंस कर रहे हैं इंटरनेशनल लॉग कर रहे हैं और कॉंस्ट्यूशन तो खेर सबके साथ ही कर रहे हैं और उसके इलावा जो है व चंगुन पे मैसेज कर सकता है ठीक है चलो कहां पर पार्ट थैर्ड वेरी इंपॉर्टेंट ठीक है क्या बताता है फंडामेंटल राइट्स ठीक यह एक में लिए थे से लोग ने फंडामेंटल राइट्स यूएस कॉंस्टिशन से ठीक है अभी बहुत कुस्ट फंडामेंटल राइट्स में देखना है पहले दो चीजें है ठीक कॉंसे सिर्फ इंडियांस के लिए कॉंसे दोनों के लिए भी हैं यह सब लोग चौदा के आसपास देखेंगे पहले दो पढ़ लो ठीक है सबसे पहले इस्टेट ठीक फंडमेंटल राइट्स काहां से लिए थे यूएस कॉंस्टिशन से ठीक इसमें लोग किसी के पास पाबर नहीं है इसको छीनने की समझे घने के सिर्फ इमर्जेंसी के टाइम पर भी इससे प्रडंज जो है कर सकता लेकिन उस समय भी बीस और एककेस तो तब भी नहीं जाएंगे समझेंगे बीस और एककेस तब भी रहते हैं बीस और एककेस में क्या है राइट टू लाइफ है ठीक नो पसाइब देप्राइब समझें कि नहीं तो अरे भाइसाफ यह फंडमेंटल से हैं समझें फंडमेंटल राइट्स हैं इसे खुद लाइड जो इंडिया उसने प्रोवाइड किया है किसी के पास पावर नहीं इसको छीनने की इविन दा स्टेट कोई भी लो ऐसा नहीं बना सकता जो हमारे राइट यह चीन ले समझें कि नहीं अगर ऐसा लौ बनाता है तो वो ना लेंड वॉइड माना जाएगा है कि नहीं पढ़ लो इस पर आप बोलने को मिलता है क्या मजा आता है इसमें थोड़ा डिसकर्शन करके लंबा खीशते एकदम लेकिन अपना टाइम का थोड़ा इसू है आर्ट स्टेट हैं बिल्कुल है इंडिया स्टेट कैसे हैं अगा सबस्यखको क्यूば और झौड़ा है तो फॉपकि क्या है तो सबगो पता है लेकिन फिर कराने का जिवम्मेदारी इस टेट की है ठीक, समझेंगे नहीं, आगर इसका violation जो होगा, कोई करता है, मुलब इसका fundamental rights का violation state को नहीं करना है, ठीक है, आप state ऐसा कोई law नहीं बना सकता, या ऐसा कोई act नहीं कर सकता, जो rights का violation कर रहा हो, ठीक है, तो इसलिए तो, क्योंकि भाई, अगर मान लो, for example, मेरे दो दोस्त आए मेरे दो स्टुडेंट आए, एक को तो हमने कुर्सी बठाला, एक को तो हमने cold ring दी, दूसरे को हमने पानी पूछा, समझेंगे सिर्फ पानी दिया, या उसे नहीं दिया, कुछ नहीं दिया, एक को cold ring प्ला रहा है, एक को इसलिए बढ़ा दिया, बैटा रहा है, तो आप ब बाकी सब डेफिनिशन में कहा दी हुई है, वो सब 367 में दी हुई है, वो सब 367 में दी हुई है, तो इस बहुत टाइम से रिवाइस नहीं किया, या, 366, नहीं 366, सॉरी 366 में दी हुई हुई है, बाकी सब डेफिनिशन्स की, हाई कोड क्या होगा, है, ऐसी कौन होगे, एस्टी कौन होगे, और क्या क्या था, सब कुछ, फिडर्राल कोड कौन था, यह सब चीज है, उसमें देखने हैं, उसमें देखने हैं, यहां पर बारा में केवल डेफिनिशन्स दी हुई है, टिक क्या पड़ता हुई है, in this part, unless the contest otherwise is required, the state include the government and parliament of India, पहला, government and parliament of India, state government and legislature of state, these are local and authorities, here, all local and other authorities, other authorities within the territory of India, और within the territory of India, और under the control of the government of India, ठीक है, आप क्या क्या यह साफ सा बोलता है कि state में कौन कौन आएगा, एक तो government and parliament of India, ठीक है, कि भही यहां, central government और parliament of India, इस्टेट है, state government and legislature of the state, legislature of such state, सारी state government, उनके legislature भी क्या है, इस्टेट माने जाएंगे, all local authorities और other authorities, ठीक है, कोई भी local authority है, पंचायत है, municipality है, यह सब भी क्या माने जाएंगे, इस्टेट माने जाएंगे, बात यहां आ जाती है, यह था, other authorities क्या लिख दिया है, other authorities में क्या होगा, other authorities पर ही तो पूरा debate चल रही है, समय समय पर कोड़ बताती रहते है, other authorities में क्या क्या आएगा, ठीक है, सबसे पहले case आए था, राजस्थान electricity board, राजस्थान electricity board, इसमें क्या बोला था, इसमें यह बोला था, कि भाईया electricity board जो होगा, वो क्या होगा, other authorities के अंडर state आएगा, हमें जानने क्यों जरूरत है कि कौन नहीं है, very good, क्योंकि जो state होगा, उसके ओपर जिम्मेदारी है कि fundamental lights को protect करें, उसका violation ना करें, ठीक, जो state नहीं होगा, उसके ओपर यह सब liability ही नहीं, ठीक है, तो कौन अपने ओपर liability लेना चाहेगा, कोई नहीं लेना चाहता, ठीक है, यह तो बचना चाहते हैं, लेकिन supreme code बैठी तो है, जो यह देखेगी, supreme code बैठी तो है, जो देखेगी, कि भाईया, तुम्हारी responsibility है, तो यहाँ पर राइस्तान electricity board में क्या बोला था, electricity board state है, शुखदेब, सुखदेब में क्या बोला था, सुखदेब का क्या पूरा नाम था, चलो भी देख लेंगे, सुखदेब में यह बोला था, L.I.C., O.N.G.C., यह सब क्या है, यह सब state है, ठीक, उसके बाद में यह, हाँ, RD 70 versus Airport Authority of India, RD 70 versus Airport Authority of India, इसमें क्या बोला गया था, इसमें साफ साफ उनों यह बाद बोल दी थी, कि कोई भी चीज, कोई भी, कोई भी authority है, वो अगर constitution के अंडर, या कोई act के अंडर, अगर गवर्न हो रही है, ठीक है, समझेंक ने, समझ रहे हो कि ने, कोई भी authority, जो constitution से, या क state मानी जाएगी, ठीक है, कोई भी authority, क्या क्या, अगर वो constitution के अंडर आती है, या वो इसके अंडर आती है, किसी, statute के थूँ है, ठीक है, किसी, Act, statute के थूँ है, तो वो क्या माना जाएगा, तो वो state माना जाएगा, इसके बाद, landmark case, आजा हासीया, कि अजा हासीया, इसमें क् कुई भी कोई भी में अंस्ट कर ले चैक कर लेना यह जानने के लिए कि सबसे पहले वह से से कि किसी एक्ट के दूसरा उसका क्या ही पुब्लिक है कि प्राइबेट तीसरा वो कर दुम में काँ से हो रही है पुब्लिक है ठीक है आगर या común सिप यह से पहता हो तो फिर वो अगर कोई state law है तो फिर वो पहली category यह हो जाएगी, function क्या है, public है कि private है, अगर public function है तो दूसरी category हो जाएगी, तीसरा funding, state funding private है कि public है, अगर state funding कर रही है, अगर ये तीनों चीज़े match हो रही है, तो कोई भी agency instrumentality है, कोई भी agency instrumentality है, तो उसे हम क्या मानेंगे, उसे state मानेंगे, ठीक, विदिकत, बस इतना ही है, मैं जानने है ज़रूरत है, और ज़्यादा कुछ है नहीं, चलो देख लेते हैं, राइस्तान इलेक्रिक्रिटी बोर्ड वर्सेज मोहनलाल, सुगदेव सिंग वर्सेज भगत राम, आजाए हासिया वर्सेज खाली मुझीद, यह लिखो, NCRT state है की नहीं है, एक case था, चंदर मोहन खन्ना वर्सेज नेशनल काउंसिल आफ एजुकेशन, NCRT, प्रदीप कुमार विश्वास वर्सेज इंडियन इंस्ट्यूट आफ केमिकल बायलोजी, इसमें यह बोला गया था, कि CSIR, Council of Scientific and Industrial Research State माना जाएगा, ठीक, एक case था, जी टेली फिल्म लिम्टेड वर्सेज उनियन आफ इंडिया, इसमें यह बोला गया था, BCCI State नहीं है, ठीक है, BCCI is not a state, Board of Cricket Council of India, ठीक है, और Judiciary, Judiciary is a state or not, ठीक है, question यह उठता है, Judiciary State है की नहीं है, तो इसके लिए दो case थे, एक तो नरेश कुमार वस्षिस, Union of India ही होगा, ठीक है, मालूम नहीं, इसमें, यह important नहीं है, बस ध्यान रखना की यह भी उसी का ही है, कि जुडीसरी इस स्टेट है की नहीं है, रस ना, रस नाइक वस्षिस एर अन्तुले, रस नाइक, रस नाइक, इसमें क्या बोला गया था, इसमें ये बोला गया था कि भाईया अगर अगर कोड जो है जुडिसियल पंक्शन परफॉर्म कर रही है तो वो इस्टेट नहीं है ठीक है अगर वो एड्मिस्टेटिफ फंक्शन परफॉर्म कर रही है तो वो इस्टेट है क्यों नहीं है भाई अब आप कहेंगे जुडिसि रिष्रीक स्टेट क्यों नहीं माना रहे है कि कोट ने किसी एक को मडर केस में उसके पीछे हम जूडिसियल फंक्शन परफॉर्म कर रहा है में स्टेट नहीं हो सकते ठीक लेकिन अगर दूर आप्ष्पाइब फंक्शन पर फंक्शन कर रहा है जैसे एपोइंटमेंट ऑफ जजेस या और भी कोछ ठीक कुछ भी किसी का मतलब किसी के जॉइनिंग को लेके या कोई भी फंक्शन हो तो उसमें हम स्टेट है ठीक है वह इतनी इसी बात है चलो इस यादर लेखते बड़ा होई नहीं सकता है इसमें रिकॉर्डिंग ही नहीं हो पाती इसको मिटाई देता पहले चलो हम लोग का अर्टिकल ट्वाइल तक हो गया था हूँ कि फंडामेंटल लाइट्स पे आगए हम लोग ठीक फंडामेंटल लाइट्स में ही ज्यादा टाइम लगेगा ठीक है बाकी तो फिर ज्यादा केसिस नहीं होंगे तो सिर्फ सेक्स आर्टिकल पढ़ने में कितना ही टाइम लगेगा लेकिन फेवी अंदा आ जाए दस्वारा घंटे की तो हुई जाएगी बात यह नहीं होता है सिर्फ हम में यह थोड़े इंडेक्स रीडिंग माल दें हमने हमने अरे भाई जहां जहां से कोश्टन स्प्री के आते है वह सारा एरिया कबर करना होता है है वरना क्या ही फाइदा है जब तक बच्चा एक्जाम देने के बाद ना कमेंट करें आके कि विशाल भाई फसा तब तक क्या ही फाइदा है एक बहुत बीडियो पढ़ी होंगी यूटूब पर लेकिन भाई सभी अपने अपने हिसाफ से अच्छा ही पढ़ाते हैं चलो कि दूख सब्सक्राइब कि लाना पुरेगा कहां तक हो गया था बारा तक हम लोग देखने हैं आर्टिकल तेरा तेरा में तीन बाते हैं ठीक है पहला थार्टीन का वन प्री कॉंस्ट्यूशनल लोग की बात करता है प्री कॉंस्ट्यूशनल लोग दूसरा कोस्ट कॉंस्ट्यूशनल लोग की बात करता है थीए तीसरा लॉग क्या होगा इसकी बात करता है लॉग क्या होगा ठीक जूरीसियल रिवियू का कॉंसेप्ट ठीक पर फूर्ट से ही आर्टिकल थार्टीन से एक एक न्यूरियू जानते ही होंगे कि क्या होता जुडिसियल रिव्यू पहले जानों आर्टिकल थैटीन यह बोलता है कि कॉंस्ट्टुूसन के आने के बास से जितने भी इस से पहले कोई भी प्री माने प्री कॉंस्टुूशनल लौ अने से पहले जितने भी लौज है अगर वह इसको वाइलेट कर रहा है ठीक है अगर इन तो जहां तक इनकंसिस्टेंट होगा ठीक है जितना जितना कर रहा है तो वह वाइड वह भी वाइड हो जाएगा ठीक अनल एंड वाइड तीसरे बताता है लोग क्या होगा वह सारी चीजें और डिनेंस है रेगुलेशन है ठीक है एक्ट है नोटिफिकेशन है सीक कस्टम एंड यूसेज है कस्टम एंड यूसेज जिसका फोर्स ओफ लो है ठीक है और क्या-क्या देख लेते हैं अभी को लो भाई आर्टिकल टर्टीन कहा है तेरा लोटिकल कोई साल कि पालेमिंट को एस लो इसको इनकंसिस्टेंट हो ठीक तीसरे में लॉग का मतलब क्या है लोट इंक्लूट्स एनी, ordinance, order, bylaws, rule, regulation, notification, custom and usage having in the territory of India, ठीक है, ध्यान रखना ही है, अगर मानलो ध्यान रखना, law में क्या क्या आता है, यहाँ पर मानलो personal law लिख दिया, objective type question में पूंच दिया, कि law क्या क्या है, एक था ordinance, एक था regulation, एक था act, एक था personal law, इसमें पूछा गया कि, article 13 के clause 3 में law क्या include नहीं करता, तो आपको पता है, भाईया, personal law include, नहीं करता, है कि नहीं, इसका चार important है, कब जोड़ा गया था, 24th, 25th, 24th, ठीक है, 24th amendment act में, जोड़ा गया था, इसमें यह बोला था, कि यह article 13 किस पे apply नहीं होगा, अगर 368 में कोई amendment होता है, ठीक, पाप, कोई भी amendment अगर इ amendment अगर constitution में करना होगा, तो वो दो तरीके से होगा, या तो फिर 368 में होगा, ठीक, 368 में, chapter 20, 368, इसमें बताए गया है, कि अगर constitution में amendment करना है, तो कैसे करना है, इसमें दो, इसमें दो procedure दिये हुए है, एक तो, special majority, special majority, जिसमें 2-3 वाला concept होता है, कि कोई भी law है, वो special majority से पास किया जा सकता है, ठीक, majority उसमें बोलते हैं, जहां 50 प्लस हो जाए, special majority उसे बोलते हैं, जहां 2-3 हो, दूसरा, इसी में concept 268 में ही, कि कुछ laws ऐसे हैं, जैसे, मानलों में power of president, या allocation of seats of रास्वा, इन में कोई changes करना हो, तो भाईया, special majority तो चाहिए ही, चाहिए, इसके साथ-साथ, क्या चाहिए, state का ratification चाहिए, ठीक है, state का ratification 50 प्लस, मनलब समझे की नहीं, इसके साथ-साथ, and, and लगाओ, special majority के साथ-साथ, पार्लेमेंट की तो special majority होई हो, उसके साथ-साथ, जिस state को affect कर रहा है, या सारे ही state, अगर कोई ऐसा law जैसे, हमें power of president change करना है, ठीक है, तो उसमें दूसरा वाला method apply करना पड़ेगा, special majority with state, उसमें साथ-साथ-साथ, पड़े ही, उसमें दिया हुआ है, कि कौन-कौन से amendment में special majority चाहिए, ठीक, एक होता है, जहां पर अलग-अलग दिया होता है, जैसे हम लोग ने अभी article 3 पड़ा था, कि 3 या 4 में कोई amendment, 2 या 3 में कोई amendment करना हो, 2-3 में, तो कैसे होगा, तो भाई या वो parliament करेगी, लेकिन जो थोड़ा concept था तीन में कि वह on the recommendation of the president वह सा अलग चीज़ है, ठीक है, वैसे जैसे इन जन्नल अम लोग देख रहे हैं, दो, तीन, ग्यारा, या और भी आंगे दिया, वो 33, पढ़ेंगे हम लोग अभी, ठीक है, यह सारे वो हैं, जहां पर स्वेव पार्लेमेंट करती है, ठीक, तो वो अलग से हैं, यहां पर क्या दिया हुआ है, यहां पर फिर से बापस आ जाओ, 368, वो अर्टिकल 13 के कलाउस 4, यह बोलता है कि, आर्टिकल 13 के वालेशन नहीं माना जाएगा, अगर कोई अमेंटमेंट 368 के थ्रू होता है, ठीक है, यहां पर प्रोसीजर, पावर और प्रोसीजर ओफ परलेमेंट दिया हुआ है, कि वो कैसे कॉंसिजरन कर सकती है, ठीक, इसकी वैलिटी चेक की गई थी, केसर अन्दा भारती, केसर अन्दा भारती केस में, जिससे इसे, केसर अन्दा भारती बस इस्टेट अफ खिला, जिसमें इसे वैलिट बोल दियेगा था, ठीक है, यह बढ़े आ है, इसके साथ साथ, जब यह 24 अमेंटमेंट में इसके साथ लेकिन वहाँ पर है 368 के साथ 368 का तीन जोड़ा गया था आर्टिकल 368 का तीन भी जोड़ा गया था ठीक अच्छाथ में वहाँ पर भी यही बात लिखे गई देखो लो एक बाद 368 लगाओ याद दिक्कत कर रहा है जल्दी 368 पर यह वह इसमें 368 में क्या है पावर और पार्लेमेंट टू अमेंड दे का शेशन एट प्रोसीजर देर रहा हूफ पहले यह की हैडिंग भी अलग थी पहले दिया होता अव था प्रोसीजर औफ इंश्य और आमेंड मेंट ठीक है पहले ऐसे हैडिंग थी हुं उसके बद में यह यह मंद्मट बत करेंगे अभी एकदम इधा नहीं भागना होता है सिक्वेंस में चलो जैसी जो चीज़े दिए है अरे बाई बनाने वाले ने जब ऐसा बनाया है सिक्वेंस में पढ़ लो आप इतने वड़े वो तो हम यह प्रिजूम करके चलते हैं कि आप नए हैं ठीक है इसे लिए वीडियो देख रहे होंगे अगा सब आता हो तो क्यों देखते हैं यहां पर अपनी होसयारी थोड़े जाड़ेंगे कि अरथ 363 पर यह पहुंच जाएगा यहां वह जाएगा चलो ठीक तो इसमें क्या ह क्योंकि गोलगनाथ केस में अभी बता रहें क्यों जोड़ा गया था इसके बाद है 368 का 4 और 5 बहुत देख लेना 4 और 5 जोड़ा गया था यह आपका 42 मेंट में जिससे अन कॉंस्ट्यूशनल कर दिया गया था मिनिम्रा मिल्स केस में ठीक लिख लेना ठीक बापस आजाओ अब वापस आगए है चलो इसमें तीन चीजें देख लिए आपने पहला प्री कॉंस्ट्यूशनल और तीसरा लॉग क्या होगा चौथा आपने देखी लिए कब जोड़ा यह याद रखना अमेंडमेंट्मेंट्मेंट्स फंडमेंटल लाइट से जित्ते भी जोड़ा गया आपको मालूम होना चाहिए चलो जुदिशल रिव्यू की बात कर रहेते हैं देखो एक केस था जुदिशल रिव्यू का कॉंसेप्ट आये था एक जुदिशल रिव्यू का कॉंसेप्ट आये था एक अमेरिकन केस था मैडबरी वरसेस मैडबरी वरसेस से कॉंसेट जुडिसएल लीविव cat spite क्या होता था जुडिसयल लीवा दो काइगा यह कौन बताइगा कि कोई ऐसा आने से पहले कि वह जुडियु कर रहा है कि नहीं कर रहे हैना कॉडिया और लेमटalta को यह जुडिशयल लीविव दैंगी कि ये बताएं वॉलेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है ठीक इसमें ये एक केस है एल चंद्रकुमार इसमें ये बोला गया था कि जो पावर ऑफ जुडिशल जिव्यू ऑफ कोर्ट है वो क्या है वो बेसिक इस्टेक्चर है ठीक है 32 और 226 के अंडर जुडिशल लिव्यू हाई कोट और सुप्रिंग कोट दोनों ही कर सकती है ठीक है तो 32 या 226 में जो पावर दी हुई है जुडिशल लिव्यू की ठीक है वो क्या है का है कि भुला लो हुप हुप बॉला लो तो इसमे क्या है यह क्या है यह आप का हुद्व नहीं कर सकते हैं क्यूं यह बेशिक 스क्ट हुआ हैं ठीक हुद्व पर है अब अधीस्में इस में दो- tror influences इस्ट्रक्चर का पार्ट है, ठीक, बेसिक इस्ट्रक्चर का पार्ट है, इसमें दो-तीन ये है, आप क्या है, दो-तीन डॉक्ट्राइन जन्जे ठुईती इसमें, तो यार, मिटाने इटाने में दिख्कत होती है, देखो, एक है, डॉक्ट्राइन ओप, सेबरेविल्टी, या सेपरेविल्टी, जैसा नाम है, वैसे इसका काम है, ठीक, इसका क्या है, कि ये बोलता है, कि अगर कोई भी लॉव इनकंसिस्टेंट हो रहा है, ठीक है, अगर वो सेपरेट किया जाता है, फॉर एक्जाम्पल कोई लॉव है, जिसमें, उसके केबल दो ही सेक्षन, जैसे, एक केस था, एक ही गोपालन, इंपोर्टन है, इसका कटी, इसी से, इसके एक्जाम्पल से, समझ में आ जाएगा, एक ही गोपालन वोसिस, स्टेट ओ मद्रास, देखो, अगर आपका केस का नाम मालो, मेन सेंस में लिख रहे हैं, तो, स्टेट का नाम ना याद है, त खाली स्टेट डाल दिया करो, ठीक है, गलत मत रिखा करो, मालो, एक गोपालन वोसिस, यूनिन आप इंडिया कर दिया नहीं, अगर आपको ध्यान ही कुछ स्टेट करके था, तो, खाली स्टेट डाल दो, इसमें क्या हो रहा था, प्रिवेंटिव एक्शन एक्ट था, प्र स्टेटीन चैलेंज किया गया था, ठीक, इसका स्टेट पूर्टीन जो है, फट्नेमेडल राट को गया रहता है, तो केवल स्टेटिन वोर्टीन सेपरेड कर दिया जाएगा, और इसको अन कॉंसितियोशन बोल दिया जाएगा, बाकी एक्ट इन फोस्में रहेगा, ठीक है सम्झाए डॉक्ट्राइन और सेवरिटी क्या बोलता कि अगर कोई पूरे एक्ट में कोई एक प्रोवीजन या दो तीन प्रोवीजन आपकर वॉयलेट कर रहे हैं कॉंस्टिशन को इनकंसिस्टेंट हैं अगर उनको सेपरेट किया जा सकता है और बाकी एक्ट इनफोस में आ स है तो तो इसको सेपरेट कर देंगे ठीक तो पूरे एक्ट को उनकोंसिटिशनल नहीं कहें गे बस यह डॉक्तरा है डॉक्ट्राइन ओफ कि अगर पहले तो यह बोला गया कि केवल यह प्री कॉंस्टिूशनल लौपे ही अप्लाई होगा ठीक है कैसे प्रीकॉंस्टिूशनल लौपे एक केस है विकाजी वर्सिस चल लपान विकाजी वर्सिस कि अगि क्या था स्टेट ऑव अधरhras कर एंपर स्टेट ऑफेंपी ट इसम्हें ये ठीकल यह कि आयों पॉस्टब्रों लौपे तो प्री प्री्ठ ट है कईए एक कॉम्ट्रेप्ट यह समझति कोई भी लोक ह starters आने से पहले कोई हुआ है कि यह पंचाय लग गए कोई नहीं है विकाजी वर्से स्टेट आफ एंपी में क्या बोला गया था समझ लो कि कोई क्या होगा इसके उपर एकलिफ लग जाएगा यह ऐसा नहीं कि कोई वह किया जाएगा इंफोर्स में नहीं रहेगा लेकिन मान लो कि बाद में कोई इसमें आ रही थी तो फिर यह दुवारा फोर्स में आ जाएगा नहीं थोड़े टाइम के लिए ढग गया था ठीक है अब जिसकी वजह से वह ठाग गया था वह प्रोविजनी कोई चेंज हो गया यह कुछ भी ऐसा हो गया तो फिर वह बाद में फिर से इन फोर्स में आ जा गया था कौन सा था हाँ स्टेट अफ गुजरात वर्सेश अम्बिका मील इसमें यह बोला गया था कि वही ऐसा नहीं है यह दोनों में ही प्री और पोस्ट दोनों कॉंस्ट्विशन लाव में दॉक्तरा अफ एकलिप्स एपलाई हो जाता है एक केस है वो सॉर्छी एक ड़ क्या बोलता है क्या किसी के पास राइट है कि अपने को वेब कर सकता है कि मैं नहीं चाहिए ठीक है तो एक बसीर बस बसे में था बसीर किस में था बसीर हमें लगता उसका केस है कारी पीची का कहीं है बसे सर बी एस एच एच एस टे आफ बी ए एच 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 ए बासे सर परसिस इसमें क्या बोला गया था इसमें सुप्रीम कोड साफ साफ ही बोला था कि भाहिया इंडिया में ऐसा कोई कॉइव नहीं कर सब्सक्राइब है चलो और तो कुछ इसमें रहा नहीं कि अ कि यार आर्टिकल फूटीन राइट विए में स्टाट करते हैं हुआ है अ हुआ है हुआ है हुआ है आर्टिकल थार्टीन तक हो गया था आर्टिकल फूटीन ठीक है फंडमेंटल लाइट्स में दीए वूए है तो जान लो कि इतने लिए वूए हैं छे टाइप के ठीक है श्कॉट् राइट टू इक्वैलिटी कहां से कहां तक चौदा से अठारा तक ठीक दूसरा राइट टू फ्रीडम कहां से कहां तक उननेश से बाईस तक तीसरा राइट अगेंस्ट एक्पोराइटेशन कहां से 23 से 24 ठीक है चौथा राइट टू फ्रीडम अफ रिलीजियन 25 से 28 ठीक पाँचमा कुल्चरल और एजुकेशनल राइट 29 तीस चटा राइट टू कॉंस्ट्टिशनल रेमिडीज ठीक है पूछा जाता है दोस्त ध्यान होना चाहिए माध्यान क्या मालूम होना चाहिए इसमें क्या छे टाइप के राइट एविलेबिल है ठीक है आर्टिकल बत्तिस ठीक इसमें क्या है हम लोग पढ़ने जाएग रहे हैं राइट टू एक्वालिटी तो राय साफ साफ थोड़ी ब्राइटनेस ज्यादा आ रही है हम सबसे पहले आर्टिकल 14 देख लो किसकी बात करता है राइट टू क्वालिटी की तो अधिकर क्या है इसमें दो कॉंचेप्ट हैं ठीक है एकवालिटी भी फूर लोग और एकॉल प्रोटेक्शन ओफ लॉग यह इंग्लिज लॉसे लिया गया यह इंग्लिश लॉसे लिया गया यह इसमें क्या है एक रूल ओफ लॉफ लॉफ लोग क्या बोलता है कि एवरी बन इस इस एक्वल ओफ लॉफ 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 का सब्सक्राइब कर सकते हैं क्यों करेगा अरे और इस्टेट करेगी और कुन करेगा रिजनेवल क्लासिफिकेशन कर सकते हैं ठीक है और क्या-क्या है बहुत सारे इसके लेंडमार्क केसिज है ठीक है जैसे की नर्गिस वर्सेस यह पर अथाल्टी आफ इंडिया नर्गिस यह ना नर्गिस देखो एक वाक जैसे इसमें दिया एक्वलिटी बिफोर लौ आर्टिकल फूर्टीन इसमें दा स्टेट सेल नोट डिनाई टू एनी पर्सन जैसे जहां-जहां ध्यान देना ठीक है कोश्चन यह आएगा कि कौन-कौन से आर्टिकल जो है कौन-कौन से फंडमेंटल राइट् केवल इंडियन सिटीजन कोई अलाउड है ठीक है सबके लिए नहीं है केवल सिटीजन के लिए हैं और कौन-कौन से हैं जो सबके लिए हैं तो यह बात ध्यान देना कि जहां पर भी एनी पर्सन इस्तमाल हुआ हो जैसे यहां पर आर्टिकल फूर्टीन में क्या है अगर ए अगर आर्टिकल फूर्टीन कर रहे होंगे तो फिर वह अन्कॉंस्टिशनल हो जाते हैं ठीक बहुत सारे केसे हम लोग अभी देखेंगे इसमें इनके जो रूल से उसमें यह था कि भाईया जैसे कुछ ऐसे था कि एक तो तीस साल तक साधी नहीं कर सकती एक्जेक नहीं पता है मुझे ध्यान नहीं है ठीक है वह मैंटर नहीं करता उसमें रूल से कि वह तीस साल तक साधी नहीं कर सकती अगर वह तीस के बाद साधी भी करती है तो वह पास साल तक प्रेइंग नहीं हो सकती अगर और उसके बाद में अगर वहां का मैनेजर चाहेगा या जो भी कोई डिरेक्टर हैड है वो चाहेगा तो उनकी जो रिटार्मेंट एज है वो 35 से 40 साल भी कर सकता है ठीक है लेकिन कोई गाइडलाइंस नहीं दी गई थी कि किस विहाब पे वो उसकी रिटार्मेंट एक 35 से 40 साल करेगा ठीक है तो कोड ने बोला कि देखो पहली बात वह तीस साल तक शादी नहीं करेंगी यह तो हम मान सकते हैं लेकिन बाकि जो दोनों आपके जो इसमें रूल से हैं कि अगर साधी कर ले तो पांस साल तक प्रेग्नेंट नहीं हो ना इतना अपने हाथ में थोड कि इसके बाद भी जॉब करनी जाए तो इसका मिस्यूज होगा ठीक है क्योंकि कोई आपने गाड्लाइंस दी नहीं है कि कि किस विहाब पे 35 से 40 कर रहे हो ठीक है तो आदमी जो है इसका मिस्यूज हो सकता है तो इसलिए इसे इन दोनों पॉइंट को अनकॉस्टिशल भोल अधी आ गया था ठीक और ए lot love Associationत ड़ीमला केस था सब्सक्राइब आटिकल फोटीन का ही सब्सक्री माला केस में भी आर्टिकल फूलामंहीर म मोर्हा था यंजूर आइसका मैं है चख कर लेना ठीक है साब भी बता दो अरे बाई ऐसे ही केस के नाम याद रखे जाते हैं और पहुत सारे केसिस है यार इसमें ऐसे एक दम नहीं एप पावर्से स्टेट ऑफ तमिलाडू ठीक है और ट्रिपल तलाक का था जो साहरावानों वर्सीर इन्डिया वोगी ओवव भी एक फौर्टीन का ही और यह सब नालसा वाला जो था जो टाजेंडर को राइट के वाले वो भी इसी का ही वोजेशन है ठीक है का वा और बस और जो सब सब्सक्ता है यह जो सब आडल्टीमेंड अटाए गया वो भी आडिकल 14 की उस सब्सक्राइब मालुम है लेकिन मुझा मौजा होगा सब्सक्राइब मेरा एक्षुद का ओपी नहीं आ ऐसा नहीं है तो ठीकी कुछ दो जब तक है वुमेन की तब तक वो उस टेम्पिल में जा नहीं सकती तो यह कुछ रिच्वेल्स ऐसे हैं वैसे ऐसा नहीं है मैं गारंटी इक साथ बोलता हूं 90% फिर भी नहीं जाएंगी अलाउड होने के बाद भी क्योंकि वो रिच्वेल्स को फॉलो करते हैं उसकी कुछ ऐसी थी मंदिल में जाने से पहले वह ऐसा होता है कि 40 दिन का आपको रखना पड़ता है तो 40 दिन तक आपको वैसे तो और तो नहीं सकती 40 दिन तक तो इसलिए वह था कि वह जब तक आपका मैंशुरेशन करने होगा तब तक आप मत जाएं ठीक है अगर सुप्रिम कोड ने बोला है कि अलाउड है तो अलाउड है बाकि हमारे पसनल भी है ठीक है हम खुद जाना चाहें ना जाना चाहें सुप्रिम कोड करने को आइए अलो आर्टिकल फोर्टिंग पर आर्टिकल फिफ्टीन अर्टिकल फिफ्टीन क्या बोलता है वो वी सन ओफ डिस्क्रिमिनेशन ओन दी बेसेशन अफ लीजियन जीस का सेस्ट प्लेस अफ बार्ट और एनी ओफ देम आर्टिकल फिफ्टीन ठीकर क्या है प्रोइबीशन ओफ डिस्क्रिमिशन ओफ क्या लिख हुआ ही बात है ठीक बेरेक्ट पे नजर रखनी चाहिए बस सुनते मेरा रहा करो और मैं कुछ लिख रहा हूं तु देखा करो वहना बेरेक्ट पे ही नजर आपकी होनी चाहिए क् करण वेलिशन ओप रिख जान लखना है इसमें 14 ओ 15 में जैसे इसमें क्या है जैसे से ट्रास है अ पर्थ है ठीक है उसमें इसके और एनी अब देम ठीक कभीकवारी अब्जेक्टिट पर के बन जाते हैं आर्टिकल 16 में क्या है आर्टिकल यह तो है इसके इलावा डी सेंट है और रेसिटेंस है देखें इसके इलावा यह यह तो है इस रिलीजन रेस कास्ट रिलीजन रेस कास्ट सेक्स प्लेस ऑफ वर्ट तो है है और एनी अब देम इसके इलावा दो चीज़े और डी सेंट और रेसिडेंस ठीक है कि इन इन ग्राउंड पे आर्टिकल फूर्ट फिप्टीन एंट 16 16 क्या बोलता है एकुआलिटी ऐफॉफ ऑफॉजटी सिटीज टी करे एकुटै hierarch इंसेशन इंस्ट्यूशन सब की बात करता कि सबको एकुएल पॉजिटी दी जाएगी 16 ठीक है फंदा यह इ sixth नहीं होगा किस टाइप का पहले अगर यह सूद रहे तो यह मंदिर में नहीं जा सकता तो कास के बेसिस पर था ठीक है जिलीजन के बेसिस पर बहुत सारे डिस्क्रिशन थे कि भाई या उस एरिया में ही नहीं आ सकता सरकारी गाट है कोई प्लेस है वहाँ पर कोई जा रहा है उसे रोक नहीं सकते है ठीक पढ़ लो रीडिंग बाद लो कोई रेस्टुरेंट में नहीं जा सकते हैं यहां पर सिर्फ ठाकोशा भी जाएंगे यहां पर सिर्फ पंडित जी सकते हैं और कोई नहीं जा सकता है यह सब डिस्कमेशन नहीं चलेगा तीसरा इसका पॉइंट ये बोलता है कि भीया इस पेसर प्रोविजन बना सकती है गवर्मेंट पार्लेमेंट किसके लिए वुमेंट की फेवर में और चिल्टरन के फेवर में ठीक है कोई दिक्कत नहीं है ये तीन तो इनिसली जब कॉंस्ट्रेशन आया था तभी थ क्या केस का नाम है स्टेट और मुद्रावं युव राजन छांपांसर ख स हटीके बनें करिस देज्ट कर दिया था तो उसको जो है चमपाकम दुराई राजन के वज़ासे फर्स्ट अमेंडमेंडमेंट में क्या हुआ सबसे पहले तो ये जोड़ा गया पंदरा का चार ठीक पंदरा के तो इसमें क्या है कि भाईया जो सोचली और एजुकेशनली बैगवर्ड क्लासे से स्टी उनके लिए स्पेशल प्रोविजन बना सकते हैं इसमें यह जोड़ा गया ठीक चंपाकम दुराई-राजन में यही बोला गया था यही कि वो जिजर्वेशन दिया था और इसमें जो है चंपाकम दुराई-राजन की केस में उस जर्वेशन को ओड़ा दिया गया कि आप नहीं कर सकते तो भाईया फ्रस्ट अमेंट्मेंट में 15 का चार्ज जोड़ा गया जिसमें यह लिखा गया कि भाईया हम कर सकते हैं और ठीक फिसके बाद में पांच पांच जोड़ा गया कि यह जो भाई उनके आशोसलिय और एजुकेस्टनल इंस्ट्यूशन में एड्मीसिंट इड्मीशन इजुकेस्टनल इंस्ट्यूशन में हम उसके लिए भी स्पेशल पर्विजन बना सकते हैं कि यह से ना दोस्ति कम से कम फंडमेंटल राइस के तो एमेंडमेंटısı क्या है 5 숨 दोड़ा गया नाइटी थैर्ड एमेंडमेंड में चेक अप जोड़ा गया एक सो तीन एमेंडमेंड में ठीक है यह दस परसंट कोटा की बात करता है एड़ूए एकनॉमिकली वीकर सेक्षन को जो इन में से जो अलग है ठीक है उपर कौन है उपर है सीस्टी है नीचे जनल आ गया और गया तो नाइटी थैर्ड एमेंडमेंड में यह कि एड्यूकेशनल इंस्ट्यूशन में एड्मिशन के लेके रिजर्वेशन हम दे सकते हैं बस यह पांच है इसमें हम इसमें केस चंपाई चंपाई कम दोदोराई राजन याद रखना बाकी और केस हैं और ओबीसी का यूनियन ओफ इंडिया इसमें जो है इसमें क्या है इसमें रिजर्वेशन 27 परसंट जो भी सीकूर्स की वैलिटी चेक की गई तो बोला गया था हाँ वह वैलेड है चलो सोल आपके आजाओ सबसे पहली बात तो यह है कि जितने भी सिहान रखना 15 और 16 में दोनों में सिटीजन इस्तमाल हुआ है तो सिटीजन का मतलब क्या हो सिटीजन ओफ इंडिया तो इसका मतलब जहां पे सिटीजन इस्तमाल हुआ है तो वह आर्टिकल फ़विडनस पे मतलब उनको उसमें कोई राइट नहीं मिल रा है सिफ इंडियन को ही मिल रा है तो यह क्या बोलता है तो यह क्या बोलता है इस ग्राउंड पे decent or place of residence इस ग्राउंड पर डिस्कमेशन नहीं होगा ठीक नाथिं इन अरिकर से प्रेंट पर्लिमेंट में अगर किसी उसको जो है किसी का नाम नहीं रहा है लेकिन यह साफ साफ यह दिया हुआ है तीन में कि जो है पार्लिमेंट को किसी भी क्लास या क्लास अप पर संड या कोई की सेवेंट अमेंड में पूर बी जोड़ा निए टीक फर्स्टमेंड में और सिक्स्ट जादा को फंदरा का च्छटा 15 जोड़े गएते एडवलू को जोड़ेशन की बात की अधि और क्या प्यूंसे इस पर केस बीचल ला सब्सक्राइब बताओंगा बाद में जब दिहाना आएगा ठीक चलो शोला भी अटाओ 17 पर आजाओ केसे सब्सक्राइब बहुत हैं लेकिन आप पूछे नहीं जाते यार केसे पहले पूछे जाते थे सब्सक्राइब बहुत हैं ऐसे कि सबसे पहले लोगे देखा था कि स्टेट है ठीक है स्टेट समझ में आये ता तो किसकी responsibility है और किसकी responsibility है कि भाई fundamental rights का infringement ना करें state की ठीक है अगर कोई भी state ऐसा काम करता है तो state के खिलाफ हम उसमें जा सकते हैं तो क्या मैंने यह बताया था starting में कि भाई यह individuals के उपर apply नहीं होते मतलब individuals की responsibility नहीं है कि fundamental rights का enforce करा या इनका वालेशन ना यह वो टिए आर्टिकल 14 जो मेरे पर apply नहीं हो पत्रमें दो दोस्तों मुझसे उधार पैसे मागे मैंने को देदी एक को नहीं दिये तो कि आर्टिकल 14 जा सकता है कि इन्हों यह यह कॉलिटी का वालेशन करना है चौधा का यह इन्फोस करा हो नहीं भाई नहीं करा सकते क्यों मैं स्टेट थोड़े हूं मेरी तोड़े है लेकिन एक किसमें आर्टिकल आर्टिकल 17 जो इंडिविजन के वी उपर एप्लाई होता है ठीक है केस का नाम है प्यूपल यूनियन फॉर डैमोक्रेटिक राइड वर्सिस जूनिन ऑफ इंडिया एक ने कहा था सारा पैसे मत खड़े हुआ क्या कोई बोलता सारा आप हिलाव ज्यादा मत करो अरे भाईया हम कोई प्रोफेशनल टीचर ठोड़े हैं नहीं क्वालिफिकेशन के साफ से तो हम प्रोफेशनल हैं हम असे सटन प्रोफेशन हैं ठीक है कि भाई नेट एट है हमारा सब कुछ जो चाहिए होता है यूजी सी के नॉम्स के साफ से कहीं पर किसी भी उनिवस्ट पड़ा रहा हूँ चलो यह मुझे कप्ले धियान देने पड़ेंगे अब यह ध्यान देना पड़ेंगा चलो चौदा क्यों सब्सक्राइब अब उसके लिए नहीं नहीं है दा प्रोटेक्शन ओफ शिविल राइट एक टेक पास किया था दी प्रोटेक्शन ओफ इसी में पनिश्मेंट दी जाती थी अगर कोई बाती और बहुत सारे आया है एक्ट आया है ठीक यह सब आए हैं तो आटिकल सत्रा जो है वही उन्हीं को रोकता है और रोकने की बात करता और यह इंडिविजल पे भी अप्लाई होता है कौन से के बोला गया था प्यूपल इस अप्यूपल आप यह जैसे को यह से महाराजा ठीक है कुमार यह सब जो टाइटल पहले थे कौन कुमार देवेन प्रताप सिंग राना यह जो थे टाइटल जो पहले राजा महारा आगते वह सब अटाने के बाद की गई है कि वहीं कोई टाइटल एटल कोई नहीं रखेगा और नहीं कोई टाइटल फॉरेंड स्टेट से लेगा ठीक आर्टिकल एटीन एक ऐसा आर्टिकल है जिसके अभी तक को इन्फोर्समेंट के लिए कोई लौ नहीं बनाए गया अरे बाई यह आर्टिकल अपने आप में थोड़े यह सफिसेंट होते हैं यहां से सिर्फ पार्लेमेंट पावर ड्राइब करती है कि ऐसे हमें लौ बनाने हैं फॉर एक्जामपल आर्टिकल सेवेंटीन कि भाई है ठीक है अगर वो कोई फिर भी अगर कोई करता है तो क्या करना है तो आर्टिकल सत्रा थोड़े बताएगा उसके अंडर उसकी पाव को वहां से पावर पार्लेमेंट ड्राइब करके अब इसमें पनिस्मेंट दी जाएगी उसे ऐसे ही आर्टिकल एटीन को अफ टाइटल इसको लेके कोई लौई नहीं बनाया तो आप ने सारुक खान को वहां से उस युनिवर्स्टी से नाइट हूड का टाइटल मिला है य क्यों है कि पहले जो है कि टाइटल डलाली बहुत की गई समझेंगे नहीं कि फॉरेंस की मलब फॉरेंस जाके उनकी चाट चाट को रिता कर रहे हो ठीक है और यहां पर यहां के राज उगल्ले हो वहां पर जाकि इसलिए अर्टिकलेटिन मेरा यह मानना है ठीक होगा जोग पर अब 나타司रुये यह सब यह सब यह सब टाइटल इसमें वह प्रॉन ऐहीं माने जाएंगि धीक है कि जैसे वील चक्रे प्रॉसम वह इसमें प्रॉलै सना है उननिस प्रॉनिस तो आपको मालूम है भाट國 मिल्तम कमेंट करते रहा ना ठीक है आर्टिकल 19 क्या है उसकी बात करता है राइट टू फ्रीडम टीक है काई काई गी फ्रीडम सबसे पहला ए बी टी डी ए ए फ तो खतम हो गया जी टीक है इसमें था राइट-उ प्रोपर्टी घए र्डू फ्रीडम टा रज्वाम टी था ये फर्टी को खेक वाटा 44th Amendment में ठीक दियान र्खना होते हैं एमिकाया फ्रीडम of movement में फ्रीडम of speech and expression फ्रीडम of speech and expression बी में है फ्रीडम टू एसेंबल पीसफुली एंड विदाउट आंज अले ऐसे ही लेकलो ठीक है कहने मतलब है आपको याद करने पड़ेंगे ठीक सीधी बात है पहले में ए में टू फ्रीडम ओफ स्पीच और एक्सपेशन बी में कहीं पहले मिल जाए तो जान जाना कि वो 97th Amendment में जोडा गया था चाहें वो उसमें हो कहां मतलब कहीं पहीं पहीं आपको दिख जाए ठीक और राइट तो मूफ फ्रीली थ्रोगाउट दी टेटरिटरी अफ इंडिया यह हमारे प्रोटेक्शन ओफ स्पीच और एक्सपेशन कुछ हमारे जो राइट से उनको प्रोटेक किया गया है लेकिन यह एक्सिल्यूट नहीं है इनकी रिस्टिक्शन जो हैं नीचे दो तीन चार पांच में दी हुई हैं ठीक है यह एक्सिल्यूट फ्रीडम और है यह नीचे टू में ठीक नपोगे डिफेमेशन का केस होगा या पब्लिक न्यूसेंस का होगा या इन सबके केस तुम्हारे पर होंगे अगर ऐसा कुछ करोगे तो ठीक है तो ठीक है तो भाई असेंबल पीस्फुली एंड विदावट आम यह हमारा राइट है नहीं अग लेकिन और पब्लिक और मोरालिटी को देखते हुए रिस्टिक्शन लगाए जा सकते हैं यह तीन में दिया हुआ है 19 के तीन में ठीक है तो फॉर्म एसोसियेशन यूनियन और कॉपरेटिफ सोसाइटी कोई भी एसोसियेशन आप बनाना चाहो कोई यूनियन बनाना चाहो क बना सकते हो ठीक है इसी लिए हम जल्दी जब तक हम लोग के पास कोई पुक्ता सबूद नहीं होते कोई भी एसोसियेशन को बन नहीं कर सकते जैसे पीएफाई की बात उठती है कि यह तो देश द्रोई है यह यह वैसी यह तो बैन क्यों कर देते हैं कैसे कर दोगे आर्ट पूरे भारत में हम कहीं पर फ्रीली घूम सकते हैं लेकिन इसमें भी रिस्टिक्शन है मान लो कोई मलब शिडियूल ट्राइबल एरिया है ठीक है तो ट्राइबल जैसे अन्वान निकोवार में कुछ ऐसे आईलेंड हैं जहां पर हम नहीं जा सकते परमीशन नहीं जाने की ठीक है तो उस पाग उस ग्राउंड पर रिस्टिक्शन हो सकती है आपके मूव्मेंट को भी लेकर या पब्लिक और मोरेल्टी में भी हो सकती है ठीक है अब जारा एक सचावालेस लगी हुई है है कोरोना काल में मतलब लोगडाउन लगा हुआ है आप कह रहे हैं हमें तो इंडिया हुआ हुआ राइट तो मूव फ्रीली त्रॉट जा ट्रीटरी ऑफ इंडिया है नहीं भाई टू रिसाइड एंड सैटिल इन अनी पार्ट ऑफ टेरिटरी ऑफ इंडिया तू प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन और करी और कोई भी और बिजनेस कर सकते हो लेकिन अध्यने ड्कटर साब हर्ये कॉलिज में एक कहाना दोप्रेश क clumsy ड्ट निक ड्रक्ट्र साब करता सम Humans डौक्टर तो ड्रक्र होतेते हैं आट अरे अधारो स्ताइक है मैमें मित्र फैसलबाई आध कि या हृ वह हृ ए उनका नाम दर्धार ड्रक्टर साब ओ कि चलो केस इसमें क्या देखोगे छोड़ो केस बावरा जाओगे केस देख केतने केस उन्हें सोगया 20 में आओ सहीरा नहीं लिख का फिर में टालना पड़ता कि आर्टिकल ट्वंटी में तीन बाके हैं वन टू थ्री वन क्या बोलता है एक्स पोस्ट्रेक्टो लोग कि दूसरा क्या बोलता है डबल जियो पार्डी कि तीसरा क्या बोलता है प्रोवीशन ओफ सेल्फ इंक्रिमिनेशन कि दूसरा क्या बोलता है यह बोलता है कि कोई भी लोग है उसका रेट्रोस्पेक्टिव रेट्रोस्पेक्टिव एफेक्ट होगा ठीक कि अगर्डी दिन से लौग आया है उसी के बाद से ही कोई लाइवल होगा कोई भी किमिनल लौ प्रोस्पेक्टिव इन नहीं हो सकता है ठीक है कोई भी किमिनल लौ प्रोस्पेक्टिव दो टर्म होते हैं एक रेट्रोस्पेक्टिव एक प्रोस्पेक्टिव जब से लौ आया है फॉर एक दिसंबर 2022 को कोई लौ अभी तो वो फेंस नहीं है अगर इस ट्रिकली देखा जाए ठीक है मेरिटल रिप क्या है मतलब हम अजमेंट वाइफ है और मतलब मान जानते हुई तुम तो गया उसका मन नहीं है फिर भी तो उसमें क्या हुआ तो अब मान लोग कल यह लौ पार्लिमेंट पास कर दीती है ठ यह होता है जिस दिन है उसके बास से ही वो अपलाई होगा उसी दिन से अपलाई होगा उसके पहले वाले केसिस में अपलाई नहीं हो सकता प्रोस्पेक्टिव इन नेचर यह होता है कि डेट से कोई मतलब नहीं है पिछले केसिस में भी वो अपलाई हो जाएगा ठीक है दुबारा उसे नहीं दुबारा उसे परिशान नहीं किया जाएगा पड़ो क्या बोलता है नो पर्शन सेल भी प्रॉजेकूटे एंड पनिस फॉल दा सेम ओफेंस मोर देन वन्स ठीक है इसका एक कॉंसेप्ट है सी आर पीसी में सेक्शन तीन सो अगर आपने मेरे सी आर पीस प्लेश नहीं मिलती इतना परिशान करते हैं तहां है वीडियो का अरे यार चैनल के प्लेलिस पर जाओ उसमें सी आर पीसी पड़ी हुई है अगर इसके लिए देखा जाए यूपी जोडिसरी के साब से तो पांस सब्जेक्ट पड़े हुए हैं सी आर पीसी पूरी पड़ हो जाके समझेंगी नहीं और उसके लावा में मेंस के साफ से भी कुछ है सारे है लिमिटेशन है यह सब भी सब्जेक्ट है टॉल्ट है टॉल्ट तो आता नहीं है यूपी जोड़ी सीरी में लेकिन है प्लेलिस्ट चेक कर लेना ठीक है कि किसी को भी अपने खिलाफ रोकता है ठीक है लेकिं इसका मतबब यह नहीं है कि उससे कुछ कहीं नहीं सकते हमें उसके अन्राइडिंग चाहिए लिखवा सकते हैं उससे लिखके दिखा हम उसके थमप्रेशन चाहिए हम ले सकते हैं समझेगे नहीं यह सब चीज है कि सब्सक्राइब नहीं आती हो गया 21 आप आप ए लाइफ पर्सनल लिबर्टी कि दस्वारा गंटे का वीडियो इसी पर बन जाएगा अगर आपकल किस को पड़ाने बैठ जा इसमें दो इसमें दो कॉंसेप्ट है है नो पर्सन सेल भी डिप्राइब फॉम इस लाइफ और पर्सनल लिबर्टी एक्सेप्ट प्रोसीजर ऑफ इस बाइलों ठीक जिसमें ये भी पूचा गया था और लगा हुआ ठीक एक बार किसी में कहुंसे पेपर में आया था ठीक है कि राइट टू लाइफ और पर्सनल ल कि आगे किस नो पर्सन सेल भी डिप्राइब ऑफ इस लाइफ और पर्सनल लिबर्टी एक्सेप्ट एक्सेप्ट अक्वर्डिंग तू दू दा प्रोसीजर एस लिए लिए लॉग ठीक है इसे बहुत सारे केसे हैं सबसे पहले केस आया था एक गोपालन वर्सी स्टेट और मदरास में कोड ने बहुत ने वह लिया था यह वह ला था कि भीया यह वह ला था कि आर्बिर एक्जिक्यूटिव एक्सेण अगर आपिट्रेरी है तो उसके खिलाफ तो यह आर्टिकल किस काम करेगा लेकिन अगर कोई भी डूप प्रोसीजर के थूप कोई भी लॉग आय कोई लॉग है कोई लॉग पास किया गया ठीक है अब वो प्राइमा फेसाई समझ में आ रहा है कि यह लॉग अर्बिट्रेरी इन नेचर है ठीक है लेकिन फिर भी वह सही है कोड यह बोलती थी क्यों कि वह जैसे लॉग इनेक्ट होना चाहिए तो जैसे बनना चाहिए था वैसे बना हुआ है ठीक उनने का अगर एक्जिक्यूटिव एक्शन कोई अर्बिट्रेरी इस्तमाल किया जाता है तो उसके खिलाफ हम आर्टिकल किसका एप्लाई कर देंगे एक गोपालन वसे स्टेट अमदरात में यह बोला गया था ठीक है लेकिन फिर आया केस खरक अग्सारी नहीं हो उसके बाद है मिंका गांधी में का गांधी केस में क्या बोलागे तब आफने पने वहीं कोछश आए उनके लिया Жात हौने करने करें हम गाउंड बताने के लिए हम बाउंड नहीं है हमाइप पावर है हम ने आपका पाउडर का लिया ने रही पाई बीना बताया हम पाई सकते हैं का इसे कई से लो हो सकता है का मतलब कि प्रॉसीजर सी लिलॉग परोसीजर अगर इसका मतलब Q gutes अप्रोसीजर के व्ह 2000 Нवा मुझा है इसका मतलब लॉ मस्ट भी ज़स्ट फेर ड्रीजनेवल कि ऐसा नहीं स्ऱीजनेवल जस्ट तो उसको नहीं मानेगी समझेगी नहीं चाहिए वह प्रोसीजर से वह इनट किया गया हो और उसके बाद बहुत सारे केसे जैसे इसमें राइट तू लाइफ राइट इंक्लूड राइट टू डाई यह केस था फहले पी दरतिनाम केस में यह बोल दिया गया तो लाइफ इंक प्राइट डाई फिर कॉमन कॉस वर्सेज यूनियों ऑफ इंडिया आया दो जाउनिस का दो जाठारा का दो जाठारा का उसमें यह बोला एक्टिव इस यह पैसे भी तो ने सिया की बात की गई जिसमें पैसे इस आलाओड किया गया लिविंग विल की बात की गई खीक है और जास्टिस के पुटा स्वामी वसे स्टेट ऑफ इस्ट ऊरी दिजवल फिट्स पोड़ा गया था वेरे गोड्प कि राइट टुए प्राइवेसी संदे कि नहीं सबसे पहले प्राइवेसी के बाद सर्पकत भी लेकिन तब कोड ने Não willen ना था कि आर्टिकल 21 इंक्लूड राइट टू प्राइवेसी लेकिन जस्टिस के अस्पुत्ता स्वामी वस्ट इन उन इंडिया में को ने बोल दिया कि राइट टू इंक्लूड आप टू राइवेसी हँलो यह भी हैं जैसे राइट टू Free Legal Aid, MH ratios code versus State of Maharashtra, लिख लो, तीक है, Right to Free Legal Aid, MH ratios code versus State of Maharashtra, Right to SPD Trial, Hushain Ar O'Khattun versus State of BR, Right to Health and Medical Assistant, Permanent Katara versus Union of India, Right to Population Free Environment, Subhas Kumar versus State of BR, Right to Education, Mohini Jain versus State of Kherla, Right to Sheltor, Right to Sheltor, Chamele Singh versus State of Uttabudir, कितने लिखवाओ लेकिन पूस्ट दिये जाते हैं दोस्ट ठीक है बेरेक में आउंगे उतार मारो सब चलो एक किसे राइट टू एजुकेशन ठीक राइट टू एजुकेशन पहले नहीं था जैसे नहीं भाही बात की भाहिया पहले पढ़ा देना चाहिए था चलो एक किसे राइट टू एजुकेशन भाहिया राइट टू एजुकेशन राइट टू एजुकेशन कब जोड़ा गया सब्सक्राइट टू सब्सक्राइट टू सब्सक्राइट यहां पर एबुन पूचा जाता zam if क्रेकर कोश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट डड़िले से आता है और गया लिडिंग केस का मोहिनी जैन वसे स्टेट ऑफ करनाटका है मोहिनी जैन वसे स्टेट ऑफ करनाटका में साफ साफ सप्रिंग कोड ने बोल दिया था कि रायट टू एजुकेशन जो है आर्टकल 21 में जीने के लिए जो चीज़ें चाहिए होती है अगर इंटरनेट है इंटरनेट तो नहीं है समझेकर इन इंटरनेट तो लाइफ का पार्ट बनी गया है अभी कल कोई के यहां पर ड्रामा हो जाया है जैसे बहाँ पर हुआ ते जमूवेंट कजमीर में लेकिन लाइफ से ज्य प्रणिनिस्टर जय संकर उनसे सवाल किया गया क्या आप इस पे क्या कहना चाहेंगे कि इतने एक साल तक जम्हुन कस्मीर में इंटरनेट बंद रखा आपने ठीक है क्या जवाब देंगे जब कि आज का टाइम पर इंटरनेट जो टुलाइफ का पार्ट है तो उन बोला राइट टू लाइफ का पार्ट जरूर है लेकिन लाइट टू लाइफ से बढ़के नहीं है क्या इंटरनेट वहाँ पर देके हम लोगों की जान ले लेते हैं बहुत करदा जबाब था यह तो हां अगर अन्नेसेसरी इंटरनेट हमारा डाउन किये मतलब लिए ले रहे ऐसी कोई बो भी जगुर्मेंट भी नहीं है तो कोट भाईया ऐसी तैसी कर देगा कोट हमेशा मेरा यह मानना है कि कोट को हमेशा गवर्मेंट के अगेंस्ट का मतलब कि थोड़ा आँख दिखा के रहो ठीक है तुम काम अच्छा कर रहे हो लेकिन हम तो अच्छाईयां किनाने के लिए थोड़े हैं कोट का काम जो अच्छा आदमी है उसे सावासी देना तो नहीं है लेकिन गलत काम कर दो सजा देना जरूर है तो बही बात है कि अच्छे काम की सावासी के लिए हम आपके लिए नहीं बैठे हैं ठीक है गलत काम के लिए आपको रोकने के लिए जरूर है दस बही दिखाना चाहिए कोट को चलो बाइस मां पोटेक्शन अगेंस अरेस्ट एंड डिटेंशन इस सर्टेन केसे ठीक है बाइस को देखें कैमरा चलाएंगे निए फिर शाबास से जाले चालेश मिनिट हो जाते हैं और इतना बस्ता चालूगी या था बाइस पहुंचा अभी बाइस में क्या है वाइस में पहले में दो बाते हैं क्या होगा कि ग्राउंड ओफरेस्ट Gound of Arrest, दूसरा, Right to Consult, Right to Consult Advocate, Advocate or Legal Practice, Right to Consult Advocate, ये बन में ये दो चीज का हुई है, बन में 22 के एक में, और दो में क्या है, फिख विख से आंदर, पीज सिद के पास, पेस का नहा है, तीन में, अगर कोई एलीन है, एलीन मतलब, जो कांट्री से या डेंचन में यह अनके उपर एपलाई होते और लेकिन कोई काम के नहीं है चलो अठाओ इसके वाल देश में आऊ अ कि इस क्या बोलता है फोर्स लेवर प्रफिक इन यूमन बिंग एट फोर्स लेवर ठीक है क्या क्या ट्राफिकिंग तीन जी जी रोपता है ट्राफिकिंग बैगिंग एड फोर्स लेवर टिक इन तीन चिज़ों को रोपता है टिक का बंध कि यह आप नहीं कर सकते बालेशन है थी दूसा यह बोलता है जी इस्टीट गवर्मेंट पास पावर है अलब स्टेट के पास पावर है कि वह अगर पब्लिक इन्ट्रेस्ट में पब्लिक इंट्रेस्ट में फो फोस कर सकता है कमपल्जन कर सकता है ठीक है बिदावट एनी डिस्टमिनेरशन ऑन दी ग्राउंड औफ स्ट नहीं है ठीक है सेक्षट नहीं है फ्लेस अब सब्सक्राइब कर सकते हैं आदमियों को चलो यह लड़ो चल के लेकिन विदाउड इनी ग्राउड विलीजियन यह नहीं कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं यह कैसे मेल मेल को जाना पड़ेगा भूमन नहीं जाएगी यह सभी है अगर ऐसी आ जाए तो यह बहुत द्रस्टी के साथ भाई कॉंस्ट्रीशन बनाए था समझें पड़ो तेश का दो सब्सक्राइब करेगी और ग्राउड ओल्लीजियन रेस कास्ट और अन्य अब देम सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो यह सब करते हैं यह 24 क्या बोलता है absolute यह कि भाईया हम जो है किसी उससे हजाडेयस वर्क नहीं कर नहीं के लेकिन सब इसमें साथ सव हजाडेंнес वर्क लिखा गया ऑड़्य इसमें प्रोभिशन और इंप्लॉइमेंट ऑफ चिल्टरीज एनी फैक्ट्री माइन और इंगेज इन एनी अदर हजाडियस इंप्लॉइमेंट ठीक है कोई फैक्ट्री है माइन है या हजाडियस इंप्लॉइमेंट है ठीक है वहाँ पर 14 साल से कम बच्चों को काम नहीं करवाए जाएगा क्यों यह टोटली नहीं करता है यह भी तो बोल सकते हैं कि 14 साल के बच्चे को किसी भी तरीके का काम नहीं करवाए जाएगा किसी भी होटल में कैसा भी कोई काम नहीं करवाए जाएगा ठीक है नहीं कह सकते क्यों मानलों कोई गरीबी में एकदम जी रहा है तो कम से कम कही क freedom of conscience and free profession practice propagation of religion 25 में क्या बोलता है कि subject to public order morality health and health and to other provisions of this right ठीक है चार चीज़ों को ध्यान में रखते हुए public order morality health and other provisions of this part इन चार चीज़ों को अगर violation नहीं हो रहा है इन चार चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सबके पास यह right है कि वो क्या करें all person are equally entitled to freedom of conscience and the right to freely to profess practice and propagate religion कि अपने भाई अपने धर्म को जो है जैसा धर्म तुम मानते उसे मानो ठीक है प्रोफेस करो प्रेक्टिस करो और प्रोपकेड भी करो फैलाओ भी ठीक है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अपने धर्म को फलाने के लि समझेगी नहीं कि जैसे कि पहले हुआ था ठीक है जैसे इसलाम में बहुत पहले हुआ था जब भाई जब उन्होंने जब अक्वायर किया जहां जहां इसमें कोई वोबत तो बात है नहीं कि भाईया कोई यह थोड़े कि अपनी इच्छा से सब लोग कर रहे थे राजाओं रिडंटु मैनेज लीजियस एफेयर जो भी कुछ है वो तुम तुम पर आजा दी है तुम उसको मैनेच का सकते हो ठीक है आप ने कोई इंस्ट्यूशन बनाना चाहते बनाओ कोई प्रॉपर्टी कोई झाते बनाओ फ्रीद हो एकदम फिरी हो थुम तुम कोई दिक्कत नह बोलता है सद्थाइस यह बोलता है कि बहिया किसी को भी किसी एक पर्टिकूल जिलीजन के लिए कोई भी टेक्स देने के लिए नहीं कर सकते समझें कि नहीं फॉर एक्जाम्पिल योग इतना लगा दें सबसे कोई भी चीज अगर कोई भी थ्रेटर में जाएगा तो तीन परसेंट टैक्स जो है वह आद्या मंदर के नाम से लिया जाएगा टिकट है चालीज रुपए गया बोटे तालीज रुपए की हो गई चालीज की टिकट होती नहीं है मालो टिकट है देखा होगा की यह साफ सफाइट एक हो गया उसमें ठीग है किस नाम से आया देखा तो यह तो यह सब किसी भी आप किसी भी प्रट्ट्र कोई श्रीज़न के नाम से कोई कंपलसरी टेक्स नहीं ले सकते हैं ठीक अठाइस यह बोलता है और कोई भी ज़ीज़श इंस्ट्रक्शन या रिलीज़ वर्शिप कोई एजूकेशन इस्ट्यूशन है कोई वहां पे आप कोई धर्म को लेकर को यह सब्जेक्ट नहीं चला सकते जिसमें कंबल सरी सबको जोइन करना पड़े हैं ठीक है आप कुछ कर रहो करो लेकिन कंबल नहीं हो सकता कि भाई या सभी लोग यह करेंगे ठीक कि समझ्वारेक नहीं आए रहे पढ़ लेना एक वाइस में है क्या याड कर्चर एन एजुकेशनल राइट मैं की चलो थोड़ा यार सोरी यार मैं तेस तक तो पहुंचाओ इसे आउस नाओ यार थाक जाए बोलत बोलत अंगिश यार मैं मैं ऐसे साफो करा हो ने तेस की पोलता है इसमें मैं आपन ऑनोरिटी है मोलेटी कैसी उहते है या तो है वह ब्लब करोर्ट disclosure इसमें जो है कोई भी ऐसा कोई भी कोई भी ऐसा सिटीजन है जिनकी आपनी लेंगवेज या स्क्रिप्ट या कल्चर इन तीनों के हिसाफ से मानविटी में आते हैं तो उनके पास राइट है कि उसको प्रोटक करके मनलब कंजर्ब कर सकते हैं यह नहीं है कि वो लुप्त कर दिये जाने ठीक है और और अगर नो सिटीजन सेल भी डिनाइड अडिसन इन्टू एन्टू एन्टू केशनल इंस्टूशन मेंटेंड बाइद एस्टेट और इस्टेविंगेट आउट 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 एस्टेट फंड उन तो उस पर डिस्टेविंशन नहीं हो सकता ओं लिए उन्ट ऑफ रिलीजियन कि तुम हिंदू तुम्हें एम्यू मेंट मेंशन नहीं मिलेगा मैं एक जगह था बहुत बड़े इंस्ट्यूशन में था मैं तो वहां पर मैंने बताए कि मैं यह मी उसे हूं ठीक है तो उन्हों का नाम क्या मैंने का विसाल सिंग तो उन्हों का यार मुस्लिम इनिवर्स्टी पर हिंदू भी पढ़ते हैं आरे साब तुमने आर्टिकल 22 का दो नहीं पढ़ा गया आपने आर्टिकल का 22 का दो नहीं पढ़ा गया ऐसा हो कैसे सकता है कि कोई इस्ट्यूशन में सिर्फ एक ही धन के लोग अलावड हो हूं हम मैं मैं मैजर्टी वहां पर है मसलिमों ज्यादा यह तो है लेकिन ऐसा थोड़े की क दिखना सेक्स नहीं है ठीक अगर कोई मैनला कालाज तो आप थोड़े का सकते तो भयाँ इसमें धियान देना सेक्स नहीं है ठीक है तो सेक्स के विश्चिसफे सकता है मैला इंटर कालीज है तो मैला हो अएं वहां पर होगा ठीख मैनल्टी इस एड्श्टा आज्यू के इ एक सरस्था था सभ्षिस्ट एक सकते हैं अंदर कोई जरुऑ नहीं है और कुछ नहीं पड़ना इसमें एक अतियस तो हड्य चुका है ठीक ध्यान रखना यह उसमें फोर्तिफॉर्ट अमेंडमेंड में भाट दिया गया था ठीक है और फोर्तिफॉर्ट में यह है धाइडिंग होगा सकते थी धाइडिंग्त उड़ा दी गई एक टी को फॉट लोग रिटॉटि भी जोड़ा इसके जो ए इस पर जो जाता है वह लोग मान पर तकाएंगे तब भाइब जोड़ा गया था ठीगा है ठीक है ठीक है है ठीक है डिक्कत है किसे में दो लाइन ये पहला जो है लिखा भी हो गाँ आपके बेरक में लिखा हुआ है और एप दे पर दाउन पार्ट फोर ये लाइन जो है और और अन्य ओफ दे प्रिंस्पल लेट डाउन पार्ट फॉर यह बोलता है कि अगर कोई कोई प्रोविजन को इंफोर्स कराने के लिए अगर वोलेशन नहीं माना जाएगा वोटा मोटा यह बात बोलता है ठीक उसमें कुछ अपेंडमेंट हुए तो इस में से पूरा यह नहीं हटा आएगा ठीक्टिवन सी ठीक है पूरा नहीं हटाएगा क्या अटाएगा सिर्फ और अप्र प्रिंस्पल लेट डाउन इन पार्ट फॉर यह अन्कॉंस्टिूशनल ह है एट नो लॉक इसन डेट इस फोर घीमिंग एफेक्ट और सच पॉलीशी यह वाला जो पार्ट है वह वह इंस्वेलिट किया गया था कि कैस बार्टी में ठीक है ऊपर वाला पार्ट मेंने बाव मिल्स में और वाला और जो इटालिक में है वो केस अंदर भार्ती केस में ठीक है चलो कि तुम द्यादा दोस्ट त्यान रखना है अब बाद मत का ना विजाल वाई आपने नहीं बता है 31D 43 में हटा दिया गया ठीक 32 Constitutional Remedies 32 का वन यह बोलता है कि भाई यह किसी का भी अगर है तो सब्सक्राइम कोट करना है तो है संब्सक्राइब कर सापने क्या है अंगर बॉंसे पूंचा जाए कि आपको सबसे अच्छा आप कौन सा लगा है तो उन्होंने बोला कि मैं हमें आटिकल ठीटीटू लगा यह हाट इंड्सोल अफ इंडिया है यह पूछा जाता है कभी बार ठैटीवन ठैटीटू का बन बोलता है कि किसी के भी रैट्स का बोलेशन होता है तो वो डारेक्ट सुप्रीम को जा सकता है ठीक है तूँ यह बोल कि favour कि वरंटेट्व में और हैं यह कुछों देशना मतलब पांच एह यह दो थीं चार और यह वर है Nawr जो कोट पास कर सकता है मंदा मास का मदब क्या होता है वी कमांड की कोई और पास कर रहा है ठीक है कोड ने बोला कैसा करो ऐसा का देशा सर्शियोरी तू सर्टिफाइए यह अपर कोड लोगर कोड से बोलती है मालोग लोगर कोड ने कोई जज्मेंट पास किया ऐसा कुछ भी प्रविशन तू प्रोहिबीट यह जो है यह क्या है यह लुवर को डूरिंग प्रोसीडिंग अगर कोई केस चल ला है मानलो कोई कोई कोड ने उसके पाद जो इडिक्स नहीं था फिर भी केस उठा लिया उसका चालू कर दिया उसने अपील कर दी वह जो है जेट में कोड से पूर्ण सकती है कि बता वाई मैं उसे रोक सकती है उस चीज को आभाए out a 30. सकती हैं कि किस अथर्थर्टी पर अगर उसे ऐसा लगता है किसी ने CC तो इसी ग्राउंट पर किया होगा कि वो नहीं होना चाहिए तो कोड्क कै 대해 कि बाएब थर्टी तुम्हें पर हो ठीक है याविश कॉर्पस वेरी गूड है यह घ्याज क्या है है यह तो इसे बाड़ी सम्झेए कि कोई भी आदमी है है यह कोई भी आदमी मिलना रहा हो यह एक पर इतेंशन में को तो इसको फिर डाली जाती है तो कोट और करता है पुलिस को कि जाओ उसे डून के लाओ सामने सामने पेस करो उसे जिन्दा या मुल्दा सबसे ज्यादा यह जो लड़का-लड़की भाग जाते हैं तब इसी रिट का इस्तमाल किया जाता है ठीक है घर वाले जो है विस कॉर्पस का केस डालते हैं कि यह हमारी के डड़की गाएव हुगई टो वह पेस करने की बोलते हैं वह होती है जो नहीं नहीं होती भाई साब तुम खुदी सोचों तुम्हारी केतनी तुम्हें कितनी अकल थी या हमें कितनी अकल थी माई लॉर्ड माई लॉर्ड तोड़े करेंगे चलो यह हो गया 32 का 3 यह बोलता है कि इसका कोई हाँ हाँ कि पार्लेमेंट अर्वी कोड को ही एक पावर दे सकती है लेकिन स्वप्रिम कोड की पावर को कटेल नहीं कर सकती उसके पास जिभे आए उसके लावा और भी किसी कोड को टिभर बना दे याँ पना दे उसको बीक सकते हैं कि वह फंडमेंटाल रडिय की बोलेесों ले सके ठीक है सुप्रीम कोड़ी आसानी है थोड़ा काम बढ़ जाएगा है कि नहीं चौथा यह बोलता है कि इस आर्टिकल जो इस आर्टिकल में 32 में जो राइट दिया गया है वो सेल नौट बिस सस्पेंड़ सस्पेंड नहीं हो सकता एक्सेप्ट एस अधरवाइस सामकाई नहीं है वो तो हट भी गया थेतिस पावर ऑफ पार्लेमेंट तो मोडिफाइदार राइट कंफर्ट बाइड इस पार्ट इंडियर एप्लिकेशन टू फोर्स इस ठीक है कि इस पार्ट में जो पार्ट थैड में जो राइट दिये हुए है वो लेकिन सकता है अब तुमको हमारे पार राइट है हम जा रहे है ऐसे कहीं से तुम बाउंडरी छोड़के भागा हुए क्या है नहीं तो यह सई भी है तो 33 पूछा जाता है दोस्त अब यह बहुत पूछे जाने लगए 334 33 में क्या है कि पार्लेमेंट जो है इसमें जो राइट जो जहां पर कि अधिया जा सकते हैं फीनिद तो कोई नहीं जानता है रहाँ पार आने के लिए कि है असपा याने के लिए असपा यह कि उसके लिए जो आनने सबस्क्राइब नली पढ़ी रहती फोटो मिला जिरोन धी ऍवर्य चलो 34 35 लेजलेशन लेजलेशन तो गिव एफेक्ट तु दे पोविजन अब दिस पार्ट 35 ये बोलता है केवल पार्लेमेंट पार्लेमेंट पावल नहीं है कि वो इसमें कोई लोग बना सके से पार्लेमेंट पर लोग बनाएगे ठीक है मैंतिर्स ये बोलता है वेरी गुड़ डीपीएसपी हम लोग अभी करेंगे है चाली है तो हम लोग कहां तक पहुंच गया थे हम लोग के पंडमेटल राइट्स हो गए था ठीक है पार्ट थर्थर्थ करें देखना आफ डाटिप इसपल ऑफ स्टेट पॉलिसी डीपीएसपी टिक कहां से लिए गया था यह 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 से लिया तम लोगों एरिस से टिक कहां तक दिया हुआ है 36 से लेकर उन तक 52 में चालो हो जाता है मतलब यूनियन आ जाता है चैप्टर अगला है यह चैप्टर कौन सा है पार्ट कौन सा यह पार्ट पोर है ठीक है चलो सबसे पहले से लिस भाट इच्छेप्शन 36 36 इस यह बात करता है कि यहां पड़ स्टेट की वही definition मानी जाएगी जो section 12 में दी हुई है वो article 12 में दी हुई है section नहीं article article 36 यह बोलता है कि state की वही definition मानी जाएगी जो 12 में दी हुई है तो अगर question pre में यह आ जाए क्या कि बताओ जो state है state की definition है वो किस पे fundamental लाइट के लिए दी हुई है तो अगर दोनों अप्सन हो एंड बी तो दोनों मान देना ठीक है स्टेट की सेम definition है fundamental लाइट के लिए भी और DPSP के लिए भी ठीक है चलो very good article 37 क्या बोलता है applicability applicability कि इसका जो DPSP जो chapter यह जो part है part 4 इसकी applicability कैसे होगी सबसे पहली बात not enforced by the court not enforceable by the court ठीक दूसरी बात लेकिन बट अबट fundamental in governance ठीक है fundamental in governance मतलब कहने का मतलब यह कि देखो enforce तो नहीं किये जा सकता यह court के द्वार इंफोस तो नहीं किया जा सकता इसमें जो राइट्स दिए हुए है यह क्या है यह क्या है डैक्टिपिस फॉल अलेमेंट कोई लोग बनाती है तो इनको धिहान में रखते हुए बनाएगी ठीक है अलतेस अलतेस में एक अमेंड्मेंड हुआ है कब 42nd amendment मैं ठीक है 42nd 44th 42nd 44th में 44th में से इसमें 38 का टू जोड़ा गया था ठीक है 38 यह बहुत करता है कि और यह बनाओ जिसके इनेक्वालिटी ठीक है इनेक्वालिटी जो है आपको मिनिमाईस करना है ठीक है ऐसा हो कि इकल डिस्टिब्यूशन हो सब चीजों का इस सब चीज है ठीक है फुर्टी फोर्ट में जोड़ा गया था देखो कोश्चन अगे पूर्ट दिया जाए कि फुर्टी सेकेंड सब्सक्राइब क्या हुआ था ये ठीक का टू जोड़ा गया था इसकी केबल डीपी एसपी में सिर्फ आप हैडिंग याद कर लेना काम चल जाएगा अमेंडमेंट कोई हो तो वह याद कर लेना ठीक है अंदर से कुछ नहीं पूचा जाता आर्टिकल 39 39 में क्या है कुछ प ए में है अडिक्वेट मीनस अव लेबलियोड अडिक्वेट मीनस अव लेबलियोड बी में क्या है हाँ बस्तो कमीरण और भी से बस्तु सब्सूभ कोमन गोड़ है अभी बता रहा हूं यह याद करने की ट्रैका भी स्टा रहा हूं common good C concentration of wealth नहीं होने देना C से concentration of wealth नहीं होने देना D से D से दोनो को एक्वल दो D से दोनो को एक्वल पे E से economic necessity की बज़ा से economic necessity की बज़ा से किसी को कोई ऐसे काम ना करने पड़े जो उसकी health के अगेंट हो E के बाद F F जोड़ा गया था कब 40 सेकंड में 40 सेकंड में चाइल्ड की बात करता है ठीक चाइल्ड के के लिए आपको क्या करना है यह हिंसे याद रखने क्योंकि पूशे थोड़े याते हैं यह प्री में ही आते हैं सीधे पूश दिया जाए कि इक्वल पे फॉर इक्वल बार्ग फॉर बोथ दोनों को मदलब फॉर बोथ मैन और बॉमेन कहां पे दिया हुआ है 39 B C D E यह ऑप्शन होंगे आपको पता होना चाहिए D में दिया हुआ ठीक है तो कैसे याद करना है ऐसे ही जैसे यह से adequate means of livelihood A for adequate means of livelihood कि भाईया आपको इस साफ से policies अपनी रगए The state's style in particular direct its policy towards securing उनकी policy कैसी होनी चाहिए कि यह सब चीज़ें secure कर सके है कि भाई सबको man and woman को adequate means of livelihood होना चाहिए ठीक है जित्ता भी material resources है तो B से best to serve the common good समझे की नहीं सी से concentration of wealth नहीं होने देना है ऐसा नहीं कि सारा पैसा कुछी लोगों के पास पहुंच जाए ठीक है तो इसका भी आपको ध्यान रखना है समझ रहे हैं कि D से दोनों को equal मतलब man and woman को equal E for economic necessity economic necessity के बजहार से यह नहीं कि अपने सरीर के अगेंस्ट में किसी को कोई काम करना पड़े ठीक है 39A क्या बोलता है 40 seconds ध्यान रखना यहां पर DPSP में जितने भी कोई बेमेंडमेंड में आ जाए ना टैचे 39A है ठीक 42A है और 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 भी कोई A आ जाए भी आंगे आएगा ठीक किसी भी आ जाए तो बाद समझ देना डी पीस बी बात कर रहा हूं कि वह 42ड में ही वाओ ठीक है यह वाला ठीक ध्यां रखना बात चेक कर लेना अ mają यह क्या है 39 यह में क्या है फिरी लिगलेड है यह तो फोर्टी में क्या है पंचायत है तो पंचायत कैसे जाद है जहां चालों बढ़ जांब पंचायत चालू हो जाती है इप्तारिस में क्या है राइट वर्क है तिक मैं टर्टी जिलीफ इसमें मैं टर्टी जिलीफ एक्ट जो पास हुआ है उसमें किते दिन की मैं टर्टी लीफ मिलती है 26 वी ठीक है जो नया पास हुआ है मादब नया जो अमेंड हुआ है उसके इंडेक्स ठीक है 43A 43A देख लो कब जोड़ा गया यह जोड़ा गया 42 में मैंने बोला रहा है यह वाले जित्ते भी हो सब समझ जाना कि वह 42 जोड़े गया है ठीक है 43A में क्या है पाटिसिपेशन अफ वर्कार मैनेजमेंट अफ इंड़स्ट्री फॉर्टि थ्री बी जो कि कॉप्रेटर सोसाइटिस उसमें जोड़ा गया था तो कॉप्रेटर सॉसाइटिज आपको पता यह 97 उमर्न में जोड़ा गया था ठीक है 44, 44 में क्या है Uniform Civil Code तो Uniform Civil Code क्या भोलता है Equality की बात करता है UCC की सबके लिए law common हो Uniform हो, तो 4-4 समझेगी नहीं, अपने आपी याद हो जाएगा, कि Uniform Civil Code कहाँ पे है, दोनों section इक्वल होने चाहिए, तो 4-4 44 में Uniform Civil Code है, ठीक है 45 में Amendment हुआ है कब हुआ, 45 86 में, 86 में और ध्यान रखना, इसमें जो Child की बात की गई है, up to age of 6 years, ठीक है, पूछा जाता है धनले से पूछा जाना वाला question है Amendment कब हुआ, 45 में 86 में, और इसमें जो Child की बात की गई, एज की वो 6 साल तक के बच्चों की बात की गई की, उनके care and production के लिए हमें law बनाने है, 45 ठीक है, 46 क्या बोलता है 46 बोलता है दिख रहा है, यहां से कितने नीचे तक दिख रहा है अरे पूरा board आ रहा 46 बात करता है यह airplane mode पे डालना भूल जिया कोई नहीं, सबड़ या हाँ चलो फोन भी कहता होगा, मालिक क्या प्राण लोग है, क्या मेरे कोई नहीं कभी अपना भी setup होगा दोस्त चलो कहां 46 में क्या है 46 में कि SCST जो है उनके promotion के लिए, उनके welfare के लिए में काम करना है, ठीक है जिसे लोग बहुत गिखना से नहीं देखते थे पहले SCST को, देखते ही कांची करने लगते थे ठीक है, तो 46 से 6 से 46, ठीक है, ध्यान रखना, समझें कि SCST का क्या है उनके promotion के लिए हमें काम करना है तो 46 में दिया हुआ है तो 6 से 46, ठीक है लोग बहुत बैसे मानते थे गर्णा से 47 में क्या है, कि आदमी के nutrition के लिए हमें काम करना है ठीक है, कि भाई, प्रॉपर nutrition सबको मिल सके इस हसाफ से हमें policies बनानी है तो 47 कैसे याद रहेगा कि भाईया, कैसे याद रहेगा ऐसे याद रहेगा कि 1947 में हम आजाद हुए थे तब क्या था, भुग मरीद ही हमारे पास इसलिए कुछ नहीं था तो क्या था 47 में, nutrition शीक है nutrition 48 में क्या है 48 में अनिमल हजबेंडरी है मुझे तो 48 लिए याद है कि जब मैं त्यारी चालू की थी तब दूद 48 रुपे लीटर था, समझेगी नहीं अब कित्ता होगे, अब तो 60 64 हो गया, उस समय 48 रुपे लीटर था तो उनने चास में कोई यार कोई सेक्षन ए भी तो नहीं आ गया बीच में चलो कोई नहीं आया 48 ए है यहीं पर रुप गया था 48 ए है तो 40 सेकंड में ही आया होगा देख लो, 40 सेकंड में आया अगर बढ़े आ लगा रहा हो तो कमेंट माल देना ठीक है, 40 सेकंड में इसमें जोडा गया इसमें नहीं के पर्टक्शन की बात की की इंप्रूब्मेंट ऑफ इंबार्मेंट और में सेफगार्डिंग और फॉरेस्ट एंट वाल लाइफ समझे कर नहीं यह इसलिए जोड़ दिये गया तो समय हम लोगों ने सेप्रेशन के लिए तो उनका प्रटक्शन के लिए भी हमें काम करना है ठीक है पचास में सेप्रेशन ऑफ जुडीशरी फ्रम एग्जिक्यूटिव ठीक है पचास में 50-50 समझे कर लिया तो सेप्रेशन का इसका जुडीशरी और एक डीक्यूटिव का 50 में 51 में 51 में हम लोग के कुछ लॉज आं मलब कुछ बो हैं International Peace Security के लिए रिख International Peace Security के लिए क्या दिया हुआ इसमें कुछ चीज़ें दे उई हुए तीन चार्व एए मिर्ट पूछ जाता था 51 के जा में progress क्या दिया हुआ हुआ है थी मिर्घस क्वर्गर फिम और अफिर टीव पोडिया वर्टिवें कर दिया हुए with one another and encourage settlement of international dispute by arbitration ये पढ़ लेना एक दो बार दो तीन बार रीडिंग माल लेना कभी कवर अब्जेक्टिक टाइब में ये पूछा जाता है कि हमें जो है प्रमोशन आफ इंटरनेशनल पीस से क्योर्टी के लिए हमें क्या क्या काम करने है ठीक है तो ये चार में से कोई तीन हो होंगे चौथा कुछ और डाल देंगे तो आप दो तीन में पढ़ लेंगे तो आपको धियान आ जाएगा कि हाँ उसमें 51 में ये चार चीज़ें दिवी थी हूं चाहता अब फंडामेटल ड्यूटीज देखते हैं किसकी कॉल आई थी चालिया ओट डेपीयसपी तक हम लोगडी का हो गया ता ही थीक है पार्ट फोर आजें जो है पार्ट फोर ए है थीक है फंडामेटल ड्यूटीज ठीक फिफ्ट्टीवन ये फंडामेटल ड्यूटीज किसकी है ये हम लोगों की रिस्पॉंसलिटी यहां कि जो मतलब सब्सक्राइब करना है क्या थ्यान जो ऐसे चारवं की स्क्रावियू डियुटी बताती जो जो डाल गया था पूछा जा एक किसे की सर्ड़न सिंग कमिटी कि स्वरेंसिंग कमिटी पूरा जो फुर्टी सेकंड एमिंडमेंट है ना वही स्वरेंसिंग कमिटी से ही आता है ठीक जैसे इमर्जेंसी होई तो उन्होंने इंदरा गांदी ने कमिटी डाल देकि जा वाई देखो क्या-क्या कॉंस्टिविजन में हमने अभी तक जो अभी अभी तक दिकते आ रही है तो स्वरेंसिंग कमीटी जो है लिए इंदरा गांदी के एडवाईजर थेYes और इन्होंने जो है फॉर्टी सेकंड अवेंडमेंट में इनकी रिक्मिनेशन जोड़ी गई तो इनीसिली इनी नहीं जोड़ी ग्यार्मी एक एड़ हो गई ठीक है जाला पर दो इसमें क्या ही देखो गई पड़ डालना पर एबी सीडी एफ जीर लास्ट वाली के जो है वो 66 एमेंडमेंट इने rival से सब्सक्राइब से सबसे पहले तो क्या करना है में बार नस्टिन की रिस्पेक करना है फ् landlord कोई ड्रामा नहीं दूसा, B, to cherish, follow and novel ideals and inspire our national struggle for freedom, ठीक है, national struggle for freedoms के रिए जो हमार आइडियल से सबते उनको cherish करना है, मतलब उनकी availना नहीं करनी है, तीसरा, C, C में तीन बाते है, sovereignty, unity and integrity, ठीक है, to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India, ठीक, D, D say defend, क्या है, ठीक है, D say defend, to defend the country and render national service when called upon to do so, अब्जेक्शित है, मैं सी दे पूँच दिया जाता है, तो ट्रिक से याद कर लिया करो, ठीक है, कि अगर मान लो, C से हमने याद कर लिया कि C में तीन, मलब तीन बाते है, sovereignty, unity, integrity, हमने आप्शन देखा, उसे पूछा गया कि 51 A के C में कहां, क् कहां, ऐसी हमारी ट्रेक है, D में, defend है, E में, E में पांच हो गए, पांच के मतलब कि कभी भी, women पे हाथ नहीं उठाना आए, ठीक है, तो ऐसी कोई प्रेक्टिस, डियुगरेटरी टू दे वूमेन हो, वो नहीं करनी है, देखो, E, टू प्रिमोर्ट हार्मारी एंड इस्प सब्सक्राइब, पांस, E से याद हो गया, F में, to value and preserve the rich heritage of composite culture, G में, to protect, G में वही सब बाते हैं कि environment, forest, lake, इन सब चीज़ों को protect करना नहीं, गार्डन हो जाता है, इसी चीज़ें देखके दिल गार्डन, गार्डन हो जाता है, G से, क्या environment को देखके, nature को देखके, lakes को देख के, यह सब चीज़ें देखके, आई, आई में यह है कि वाई कोई वी ऐसा violence वाला काम नहीं करना है, जे true strive towards excellence in all spheres of individual and collective activity, so that the nation consensus rises to higher level of endeavor and achievement, के जो सबसे last में जोड़ा गया था, ग्यार्मा है, जो की 86 amendment में child education की बात करता है, six लेके 14 years, यह एच के हमेशा ध्यान देना, ठीक है 45 में सिर्फ six years था, पूछा जाता है, इसलिए बार-बार आपसे बोलना हो, और तो कुछ है नहीं, पार्ट फाइव, दा यूनियूंग प्रेसिडेंट काउन है, अंद्र में है, कौन मुर्बूर, द्रॉपदी मुर्बूर, ठीक है, चलो, जार, सेक्शन, परेसेक्शन नहीं, आर्टिकल यार, इतनी बड़ी, इतने सेक्शन पढ़ा दिये है, इसलिए प्रेसिडेंट आफ इंडिया, आ जाता है, कि यह आर्टिकल, पूरे कॉन्स्टिक्शन का स्मॉलेस्ट आर्टिकल है, ठीक है, सबसे छोटा कोई आर्ट आर्टिकल है, तो यह है, कौन सा, 52, कि इसमें, प्रेसिडेंट आफ इंडिया, जा बी पैसिडेंट आफ इंडिया, ठीक, 53, एक्जिक्विट्टेव पावर ऑफ दा यूनियन, ठीक, 53, यह बोलता है, कि दो चीजें, कि एक्जिक्विट्टेव हैड कौन होगा, 51 में तो प पेज़िएंड अफ इंडिया आडिकल 53 कि वो एग्जेकुुटिफ हैड होगा को एक्जेकुटिफ हैडी अफ यूनिय। मैं दूसरा और हैड अफ और डिफेंस फोर्स टेक्ट डिफेंस पोस का भी हैड होगा टेक्ट डिफेंस पोसे तीनों आर्मी का चीफ कौन माना जाएगा बैसे तुम अलग अलग हैं लेकिन में जो हैं प्रेजडेंट साब माने जाएंगे आंगे बढ़ जाओ इलक्षन ओप्रेजडेंट 54 54 में क्या बोलता है इलक्षन ओप्रेजडेंट कैसे होगा समझे कि नहीं देखो इलक्षन होगा इलेक्ट्रोल कलिक होंगे इलेक्ट्रोल कलिक कंसिस्ट ओफ कौन कौन आएगा कौन कौन ये इंडारेक्ट होता है ठीक है इंडारेक्ट इलेक्शन होगा इंडारेक्ट का मतलब डारेक्ट पब्लिक जो है वो नहीं चुनती है ठीक है पब्लिक एंपीज को चुनती है एंपी पब्लिक MP और MLS को चुनती है MP MLS इने चुनती है ठीक है तो इनके वोटिंग में इनके एलक्षिन में कौन-कौन participate करता है all elected all elected members of both houses ठीक दूसरा all elected all कर लेना all elected members of state legislative state legislative कहने का मतलब है जित्ते भी MPs होंगे elected MPs वो बोट करेंगे और जित्ते भी सारे stat況 का हमेले होंगे वोड करेंगे घेगे उसके इलावा कैसे होगा वोट इनके पर्पोछनल सब्पुर्जी मैंटेशन पर्पोछनल रपेजेन करने कि क्या है इसका यह है कि फीपोछन आप्रिंटेशन होगा कैने विजित्DS इनकी चुल्ण पॉपलेशन है उनको रिप्रेजेंट करेंगे और हमें जहां तक कोशिश करनी है कि वह एक्वालिटी रहे पॉपलेशन के रिप्रेजेंटेशन में ठीक है कि मालों बहुत बड़ी पॉपलेशन होती है उनके बीच में पॉपलेशन है उसके हिसाफ से उसकी वोट की वैल्यू होगी ठीक और सिंगल ट्राफरेबल बोड क्या होता है कि मानलो हमें च्वाइस मानलो पांच लोग खड़े हुए है ठीक है ए भी और सी तीन लोग खड़े हुए है ठीक अब बोड देने वाले हैं वन टू थ्री फॉर 2560 इतलों बोर देने वाले च्छेंप यह दिरे इन तीन को तो कैसे होगा सबको प्रेफरेंस देने पड़ेude कि इस ने बोला कि मेरा फ़र्स्ट है है फस्परस्ट प्रेफरेंश ऑर फफरेंश है ठीक हिए होता है सिंगल ट्रांफरेबल बोर। चिया amazed कि आपको पहले यह पहली बार में जीत गया तो ठीक है ठीक है मैंनों फॉस वोट से ही जीत गया हुं इससे नहीं जीता तो फिर यह देखे गया कि कित्ते लोगों की जिसकी मतलब B Choice था ठीक है Second Choice यह था तो ऐसे ओता है ठीक Single Trafflor कभी हम लोग डीटेल में देखेंगे आज ये देखने टाइम नहीं है और नहीं ये पिरी में आएगा आपके इसमें अगर समझाने में लग गए तो फिर विगड़ा पार हो जाएगा धियां रखना सब्सक्राइब उनेटेड्स नहीं होते हैं अगर जासरा में जोमेड़ेटेड्ट बारान परकंट करता है वह बुर्ट नहीं देगा जैसे लोग सब पहले होते थे अब तो नहीं रहा वनेटट फोर्फ एक घाथ एक है और चलो ओ शॉरी इसमें सिर्फ इतना था 54 हो तो क्या है 54 ही तो है चलो 55 क्या बोलता है यह जो प्रपोर्शनल रेप्रेस्टेशन वाली बात है न यह मैनर ओफ एलेक्शन में है ठीक यह 55 मैनर ओफ एलेक्शन ठीक समझें कि नहीं क्या है मैनर ओफ एलेक्शन यहां पर सिर्फ 54 में सिर्फ यह वाली बात की गई है कि कौन-कौन बोर्ट देगा 55 में कैसे बोर्ट दिये जाएंगे यह पर पोस्टल एपरेंटेशन सिंगल टांफरेवल बोर्ट यह सब 55 में है ठ 56 कि बात करता है कि अगर वो रिजाइन करता है तो किसको देगा वैरी गूड वाइस प्रेसिडेंट को देगा ठीक है और उसे केवल इंपीच्मेंट से एक ही ग्राउंट पर हो सकता है निकाला मतलब रिमूबल रिमूबल और वाइलेशन आफ देगा इसके लाब है यह किसी आर्टिकल नहीं बताए गया और वाइस प्रेसिडेंट को जुझए ने सनाएगा वाइस प्रेसिडेंट जो है उसको स्पीकर को देखा जाके ठीक है छलो फिफ्टी सेविन यह वोलता है सिंपल के वाद कि कोई भी अगर येक बार है तो वो दुबारा भी रेलेक्ट को सकता है ठीक एक डॉक्टर राजेन परसाथ जो पहले पैस्टेंट थे बिहार के लाल वह कॉस् instant फिकर को अनुद नियगा को हुम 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 हुमस्तर हो ठीक बुर्टर outfits बाट पूंचा गाओ होनी चाहिए सबसे पहले आप इंडिया होना चाहिए दूसरा पैंते साल होनी चाहिए तीसरा आप एलिजिवल हो किसलिए फॉर इलेक्षिन ऑफ हाउस ऑफ प्यूपल ठीक है लोगसभा लोगसभा में कोई भी कंडेट के इलेक्षिन लड़ने के आप काबिल हो ठीक है जैसे कोई भी लोगसभा का मेंबर कोई भी काबिल होता है लोगसभा में इसके ती होती है पच्चेस साल लेकिन वह पच्चेस साल वाली बाद नहीं इसमें दो बातें शिटीजन ऑफ इंडिया हो 35 साल हो और लोगसभा में एलक्षिन करने के लिए आप एलिजिवल हो ठीक है या कांसिल ऑफ मिनिस्टर उसमें हो सकते हैं वो और फिस ओफिट नहीं माना जाएगा क्योंकि जैसे ही आप प्रेजिट अपॉइंट होगे वो पोस्ट आपके अपने चूड़ जाएगी ठीक है चलो 59 कंडिशन ओफिश कंडिशन ओफिश क्या होगी जैसे या प्रेजिट बनोगे तो फिर आप कोई भी हाउस के मेंबर नहीं माने जाओगे ठीक है लेकिन आप पार्लियमेंट के पार्ट हो क्योंकि पार्लियमेंट कंसिस्ट ओफ आर्टिकल 79 पढ़ेंगे हम लोग क्या मेंबल नहीं मारे जाओगे ठीक है दूसरी बात कोई ओफिस ओफिस होल्ड नहीं करोगे और कुछ नहीं किस्टी में क्या है ओधन आफरमेशन बाइद प्रेसिडेंट शिक्स्टी ओध कौन दिलाएगा प्रेसिडेंट को सीजे आई चीप जस्टिस ऑफ इंडिया ठीके पैस कब होगा ऑन दी वालेशन प्रेस्ट वाइव वालेशन अफ दी कॉन्टीशन को चॉसर्ण के वालेशन पर ही इंपीच्मेंट हो सकता है एक सड़ है ना सेक्षन आर्टिकल 61 61 क्या है impeachment of president यह impeachment हम लोग ने कहां से लिया था impeachment US से US Constitution से लिया था impeachment of president टिक क्या इसा impeachment होगा एक तो only on violation of Constitution अगर Constitution violation करते हैं थब ही आप कर सकते हैं दूसरा कोई ग्राउंड नहीं है केवल एक ही ग्राउंड है impeachment करना है तो कैसे करेंगे कम से कम one-fourth members एक चौथाई members जो है वो लेकर आएंगे कि इन्हें अठाना है ठीक है कोई भी हाउस के हूँ एदर हाउस ठीक कोई भी हाउस के members कोई भी हाउस चाहें लोग सभाव चाहदा सभाव उन दोनों में से कोई की one-fourth member अगर यह बात आंगे बढ़ाते हैं कि इनका impeachment जो है करवाना है तो काम बनेगा लेकिन 14 days notice देना पड़ेगा ठीक है 14 days पहले notice देना पड़ेगा उसके बाद में टू-3 द्वारा टू-3 अफ टोटल members जित्ते भी members हैं उनके टू-3 members का मतलब यहां के MPs की बात चल नहीं है ठीक है members मतलब पार्लेमेंट के members ठीक है टू-3 member द्वारा इनका होगा ठीक है बस इतना ही याद अपना इसे प्रीक है यह है और है भी नहीं कुछ तीसरा यह बोलता है कि भाई याप प्रेजडेंट के पास प्रेजडेंट जो है उसको जो investigation चल लेए मान लोग की मान लोग की लोग सबान ने start किया कि भाई लोग सबान बोला इन्हें अटाना है प्रेजडेंट को बन फोर्ड लोगों ने कि उन्होंने तो अदर हाउस जो होगा दूसरा अगर लोग सबान किया तो राज सबान किया तो लोग सबा दूसरा हाउस जो वो investigation करेगा ठीक है और उस investigation के दावारान इनके पास प्रेजडेंट के पास राइट टू एपियर का राइट है वो भी हो सकते हैं और कुछ पूछा होचा जाए तो अपनी बात रख सकते हैं ठीक टू थार्ड ने पास कर दिया चौथा तो फिर वो माल दिया जाएगा रिमूब हो गया ठीक है जैसे ही उनका टाइम प्रेट खतम होना उससे पहले ही लेक्शन करा लो जैसे वह से खाली ओफिस खाली हो तुरंत ही वह आकर बढ़ जाए ठीक है दूसरी बात यह बोलता है कि अगर डेस्ट के केस में रिमूबल के केस में या जैजाइन के केस में या किसी और केस में अग सबने केस्ट के के साथ और के सबने के की उससे प्रेट है रिमाइसअग वासी दूसरी केस सब्रसाभव में हुलते है कि वह सेब्स आप पास हाग अ तो जो दूसा करने के सब्साब और रिंश करिदे केस में वाइस सब्स करने क्जैन के का सबस्साइब है 10 30 yeah बोलता है 55 कि आगर कोई इसी बात हो जाकते कुछ दिजाइन कर देता या डेत हो जाती हुटा होता है तो अगर को आहले मी आप आईगे स्सेंग रूड not इसमें बताएं कि एलेक्षन कैसे होगा वाइस प्रेजटन में केवल बौथ हाउस ऑफ परलेमेंट ही बोड देते हैं ठीक एक एबल मले नहीं बोड देते हैं ठीक ध्यान रखना सब्जेगे नहीं वहाँ पर क्या था मेंप मेंबर्स और बध हाउस के साथ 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 सस्टेट असलेटि इसsınız लेंज वह यह थे लेकिन यह पर क्या है यहां पर सीफ एलेक्टिन मेंबर्स और पर्ल्लेमेंट ऊसके लावा मले नहीं है धिक क्या है रास्सभा में दरने के काशा चाहिए और उसको जिमूब करना तो कैसे होगा तो council of state मतलब राजसबा council of state का मतलब राजसबा होता है मालुमी होगा उसमें क्या है राजसबा ही केवल resolution लेके आ सकती है president के case में क्या था कोई भी house लेके आ जाए resolution कोई बात नहीं है ठीक है इसमें केवल राजसबा लेके आएगी और इनसे simple majority के साथ रिमूब कर दिया जाएगा इन्हें समझेंगे नहीं simple majority मतलब 50 प्लस 50% प्लस लोगों बोल दिया इन्हें अटाओ तो अटाओ ठीक है और कुछ नहीं चाहिए इन्हें अटाने के लिए लेकिन जो है वो council of ministers council of state की ओसे ही आना चाहिए ठीक है लोग सभा नहीं बोल सकता की नहीं अटाओ लोग सभा एग्री होगा उस पात पर ठीक है बोटिंग सब लोग करेंगे लेकिन जाइस वहां से आएगा ज्यान अखना और वहीं फूर्टीन डेस नोटिस वाली बात है और टाइम फॉल्डिंग एलेक्शन टूफिल वेकेंश टीक है अब वो क्या होगा 68 यह बोलता है कि यह जो है टाइम खतम होने से पहले ही वाइस प्रेजर्ट का भी लक्षन करवा लेना ठीक है और डेथ रिमूबल और इन सब के केस में एस सून आस पॉसिबल ऐसे छे मैने वाली बात नहीं है बस एस सून आस पॉसिबल जितनी चाला और कुछ है ओस है ओस कौन दिलाएगाइगा बाइस प्रेजरत को प्रेजरंट को कॉन दिलाता दा सी जीढी शर्ड फरेजर फंक्चन देन अधर कांटिजैंसी ठीक है कोई और ज़ूरत पड़ेगी पैस अंधान करने चाहिए का भी कुछ है वह पार्लीमें कुई बी ऐसा इलेक्षिन को लेके कोई डिस्प्यूट राइज होता है प्रेस्टेंट के लेक्षिन कोई इसा डिस्प्यूट करेगा कोई नहीं और उसी का डिसीजन final होगा समझे कि नहीं दूसरा ये बात बोलता है कि अगर मानलो Supreme Code ने ये भी बोल दिया कि उनका election जो है वो वाइड है बेकार हो गया या illegal है कुछ भी है तो उस case में जितने भी time period वो office में रहा और during those time period उसने कोई काम किया कोई act pass किया तो वो सब illegal नहीं हो जाएंगे वो सब सही माने जाएंगे सब वैलिड माने जाएंगे ठीक है अगर इलेक्शन वाइड सुप्रिम कोड ने कर दिया कि हाँ वह यह वह यह वह यह बस चौथा यह पॉइंट बोलता है कि कोई बी स्टेट मतलब कोई भी एमले या स्टेट यह नहीं बौल सकता मान लो कि बाई इलेक्शन और प्रेसिडेंट होने हैं और कोई स्टेट है जहां पर अभी सब्सक्राइब करने पाएंगे तो इस तो इस ग्राउंड पे आप चैनल नहीं कर सकते अरे अठाई से राज जया है यार हमारे पास किसी एकाद में अगर मेलेग सीट खाली भी है सब कोई बात नहीं यार कोई बात अब ऐसा तोड़े सब को बनने चक्कर में सब कर नहीं समझ सेवेंटी टू पावर टू ग्रांट पाड़न तो यार तोड़ा जल्दी हमें भागने पड़ेगा क्योंकि बाई सेवेंटी टू पे आये हैं और यह चापांच गंटे का लेक्चर हो चुका है पांस से उपर का हैं और नहीं बढ़ेंगे तो फिर क्या पचास गंटे लेक हैं अभी तो प्री के लिए नंबर के लिए फड़ो यार अभी अभी नॉलिश के लिए नहीं कोई चोटी बोड़ी चीज नहीं है जो ऐसे हो जाएगी लिखने वाले दो साल ग्यारा मैंने अठारा दिन लग गया है तुम चाहते हो बीद गया दस घंटे में पूरा हो सब्सक्राइब कर सकते हैं कौन-कौन से केसे में कोट मासल के केसे में कोई भी ऐसा ओफेंस अफेक्टिंग दा एफिर्स ऑफ द यूनियन और कोई बैसी डेथ पनलिटी हुई है तो उसमें और यह दोनों पावर्स जो हैं यह जो पावर्स जो है वो गवर्नर की पावर का सब्सक्राइब करेंगे किसको प्रेजडन को इसमें एक अवेंडमेंट हुआ था फुटि फॉर्थ अवेंडमेंट उसमें यह बहुत जोड़ा गया था कि अगर प्रेजडन को अइसा लगता है थोड़ी उन्हें उन्हें साही ना लगे तो दुवारा री कंसिडर के लिए काउंसिल अब मिनिस्टर को बोल सकते हैं ठी पुर्टिफोर्थ अमेंडमन जोड़ा गया था इसका प्रूभी दो बहुत बड़े आई यह कोश्चन है कि दा कोश्चन वैदर एनी और इफ सो वाट अडवाइस आटेंडर्ड वाइट मिनिस्टर तु दे पैसे लोट भी इनक्वाइड इन एनी कोट ठीक है इस पर कुछ जज्जमेंट भी है लेकिन वो यहाँ पर भी कोई काम के नहीं है 75 अधर प्रोविजन्स एस्टू मिनिस्टर्स 75 में बताता है कि अपॉइंट्मेंट ऑफ पी एंपी एंप को कौन अपॉइंट करेगा पैस्डेंट और कांसिल ऑफ मिनिस्टर्स को भी पैस्डेंट विद्द एडवाइस ओफ पी एंप ठीक दूसरा इसमें 91 अमेंटमेंट में बने बन भी जोड़ा गा ता वने यह बोलता था कि भाईया जो कांसिल ऑफ मिनिस्टर्स होंगे समझें मिनिस्टर्स नहीं देखते मिनिस्टर अगर आर्टिकल 75 का बन एगा इनों देखा होता जो 91 अमेंटमेंट में जोड़ा गया ठीक उसमें यह दिया हुआ है कि मिनिस्टर्स जो है पंदा परसेंट से ज्यादा आप नहीं करा सकते ठीक है मानलो कि 500 की सीट है तो अरे पांस हो तो ज्यादा मानलो 200 की है अरे एंप इसका पंदा परसेंटा हुआ 30 से ज्यादा कॉंसल और मिनिस्टर्स नहीं हो सकते ठीक मिनिस्ट्री का पॉट्फोलियो आप इससे ज्यादा नहीं बढ़ा सकते समझ रहें कि नहीं दूसरी बात बन बन भी यह बोलता है कि अगर एंटी डिफेक्शन लों में ठीक है जो टै और मिनिस्टर्स को कन दिलवाए प्रेजटेंट या किसी प्रेजट्न जिसको किसी और को नमीनिट कर देंगा उसके तोवारा हुआ है है फामे बात पांच में सबसे बढ़ा बात दीया है फाउस करन आदर अधिक सिख्ष का मतलब क्या है cent disparate की आकर कोई भी कॉयала मिनिष्टर तो मैंने बना दी यह लेकिन हुआ कोई भी हाऊस का मेंबर भी चली जाएगी समझेगे नहीं अब मान लोग कोई हार गया जैसे अरुन जेटली साब जो है दोजार्ट चौदा गिलक्सन हार गए थे फिर भी उन्हें मिनिस्ट्री दी थी तो उन्हें मिनिस्ट्री देने को राज सवासने मेंबर बना दिया गया था तो कहने मतलब यह है कि भी बिफोर मिनिस्ट्र एंटर अपने जब नए यह मिनिस्ट्र हूँ है फूफ और अनी पिरियोड ऑफ एदर हाउस ऑप परल्लेमंट किसी भी एक हाउस से आ जाओ तो भीग है कोई बात नहीं हम जीत के नहीं आ पाए लोग सवा में तो हम नॉमिनेट वह हम बहां से र तीर्स आफ ओल्ड पी एं अमल मेंशन चलो है में अफरमेशन था है चलो शचर्च शच्च जैविटी शिक्स में फिर्या यह थैंट शिक्स में अटावनी जनल फिंडिया है आटकल 76 अपट्वाइन करेंगे दूसरी बात क्या है वही जो सुप्रिंग कोट जज होने के लिए चाहिए कोई भी आदम अगर सकता है तो इसके बाद किस लिए है टू एडवाइस टू एडवाइस किसको देना है Central Government को टीक है Central Government काडवाइस के लिए ठीक उसके लाबा वो सारे पावर इनके पास होगी जो जो Government ने दे उसके लावा क्या है इनके पास किसी भी कोट में right to appear का है right to appear in any court बोट का राइट है ठीक यह वहाँ पर भी कांसिल में मलब यह पारलेमेंट में राइट टु एपियर हो सकते लेकिन बोट का राइट नहीं होता है नहीं लेमनेसर मेंसर बोस अब होंगे जो इन्हें दिये जाएंगे प्रेजडंट दोरा बहुत आता है कि इन्मेस एकाउंट्स आदमी जो है जो प्लेजर ऑफ दे प्रेजडंट पे जो है पोस्ट होल्ड करता है तो वहाँ जी आई ऑप्शन होता है टिक माल देना की ऑफिस तब तक इनके पास रहे अब तक प्लेजर ऑफ प्रेजडंट ठीक इस एककन्डेक्ट और बिजनेस अफ दी ृवर्णमें ऐफ इंडिया 77 की कोई भी काम होगा यूनियन का वह दिन के नाम से होगा ववनी के सील से होगा ठीक के नाम पर सारे काम होते हैं नाम के हेड होते हैं यह होता तो असली हड पी-जाइड पी-जाइम है 78 duty of PM as respects the furnishing of information to the president क्या होती है कि council of ministers जो भी कुछ कह रहे हैं वो बात PM तक पहुंचा है ठीक है मनलब council of ministers को represent करते हैं यह PM साफ प्रेजडेंट को ठीक है एक बुलाते हैं PM करता भी इसे नहीं बोला चाहिए PM साफ जो है प्रेजडेंट साफ से कहते हैं कि बाई council of ministers की या कह दो कि मेरी चाहिए है कि आप ऐसा काम करो रही है कि प्रेजडेंट साफ जो है सारे council of मिनिस्टर जैसे इंदरा गांदी ने फिन कियाँ चाई था प्रेजिडेंट साप को किया है कल से इमर्जेंसि है यह भी नहीं पूछा कि काउंसल군 मिनिस्टर कंग क्या है कि नहीं है जब कि यह है कि बा monstrous के साइन करके जब पहुंचना चाहिए वहाँ पर तब उन्हें और करना चाहिए ऐसे थोड़े जी जी जुरी करने के लिए थोड़े तुम्हें इतना उड़ापत की अद्दी दिया गया और कुछ रह गया और तो कुछ नहीं है सुआ हां तो यह बताओ पड़ा एक लीजिए रिकॉल कर लो कि मालब रिकॉल क्या कर लो अभी तो पूरा पड़ ही नहीं है जिकाल तो तब किया था जब सारह पढ़ लो सब Qalq करते रहा ना ठेक पुरा ना की पर चाहिए करता है देखो किस को करता है देखो प्रसिदेन सबसे पहले ए जिए तुम और जोटों डेखा ही ठीक है फीम और कॉंसिल ऑप मिनिस्टर भी देखा इडवाइस ऑफ दे पी-म ठीक है पी-म को भी अपाइंट करता है ठीक उसके बाद ने controller, auto-general को यही करता है, Supreme Code, High Code judges को भी यही करता है, ठीक है, और Finance Commission के members को भी यही करता है, और State Relations के case में जो members होते हैं, उनको भी यही करता है, और कुछ है, हाँ, UPSC और Joint Public Service Commission के members, chairman और members को भी यही करता है, governor को तो करता ही है, चौछ Chief Election Commissioner को करता है, ठीक, उसके इलावा तो और कुछ है ही नहीं, और कुछ के बारे में, और क्या है, कुछ भी नहीं है, राजिन प्रसाद आपको बताई दिये, दो बार बने थे, और एक, ये भी कविगार पूँच दिया जाता है, कि पूपल्स पैसिडेंट किन को कहते हैं, तो वो ड पहला मुस्लिम पैसिडेंट कौन है तो जाकिर हुसैन है जाकिर नाहीं द्यान आ रहा तो मुझे बता है, जाकिर हुसैन है, ठीक है, और कौन्से ऐसा पैसिडेंट है, जो ऑफिस में जिनकी डेत हो गई थी, तो वो फकुर्दीन अली अहमद और जाकिर हुसैन दोनों है, और परस्ट उयूज को पार्टे लें और और क्या है और कुछ है हाँ नीलम निलम संजीवा रैडी नीलम संजीवा रैडी पहले ऐसे पहले ऐसे पैसे फिस्टेंट थे जो अनपोस एलक्ट हुए थे कोई उनके आगेंस में खड़ाई नहीं हुआ था पहले और आखनी और हाँ फस्ट दालिट प्रेज़ेंट कोँ थे फस्ट दालिट प्रेज़ेंट वो थे की अनना, एक यही नाम था ठीक नाराइन नाम था अब यहीं आइन ay कैम यह देखे ही जाना और और कुछ नहीं बस और तो सब सही है चलो अब आंगे जाकते हैं शिट को यार पाच मेंट चलो यह तो आंगे बढ़ते हैं लोग तो आंगे अगे लिगए क्या तो गोगे अदम लोग का तो आगे 78 चलो आजाता है पार्लेमेंट हम बता भी है यह चेप्टर सेकंड स्टार्ड हो जाता है ठीक है इस पार्ट का कहां से कहां तक चले गई है पार्लेमेंट कहां से कहां तक गई है 79 से कहां तक 79 से चलेगा 122 तक मार करते चल नहीं रहा कैसे चलेगा अब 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 क्यों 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 अब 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 क्यों बोलता है कि भईया पार्लेमेंट होगा और पार्लेमेंट कंसिस्ट आफ प्रेसिडेंट लोकसभा और राजसभा ठीक है लोकसभा में अब अब तेखो जब भी मैं लोकसभा बोलूँ तो उसका मतलब लोवर हाउस होता है और क्या होता है और हाउस आफ प्यूपल होता है ठीक है हाउस आफ प्यूपल क्यों होता है हाउस आफ प्यूपल क्यों होता है क्योंकि यह तो बहुत फैली हुई है इसमों ठीक है मेरे फैमिली अटरम कौन से हैं लोग सबा और राज सबा क्योंकि यह सबसे जादा इस्तमाली होते हैं ठीक तो मेरे मूझ से यही निकलता है लेकिन आप समझा करें उसे हाउस आफ प्यूपल अगर लोग सबा बोलूं वैसे अगर राज सबा बोलूं तो बहुत ज़्यादा है फैली हुई है इसमें तो जिवाइस करते रहा है ठीक है प्री पॉइंट अब्यू से हम कोसिज कर रहा है कि सभी कुछ कबर कर लें हूं मेरे भाई संबिधान है पूरी जिंदगी पड़ोगे तब भी नहीं पूरा हो पाएगा ठीक है समझ नहीं पाओगा सुप्रिम कोर्ट भी समय के साफ से उसे उपर नीचे करती रहती है ठीक है कि क्या है पाल्लेमेंट तो पाल्लेमेंट में काउन कोन आएगा भहिया प्रेसिडेंट आएगा ठीक प्लस लोगसभा प्लस राजसभा ठीक यह इसी बात करता है सुनती नहीं एट्टी पताता है कंपोजीशन किसकी राजसभा की राजसभा पहले होता है न यह अपर हाउस है एट्टी में एट्टी बन में एट्टी बन में कंपोजीशन ओफ लोगसभा ठीक चलो ब्यारत निकालो देखो सबसे पहले तो constitution of parliament ठीक constitution of constitution of parliament में पढ़ लिया हम लोगों ने ठीक दूसरा composition यह में राजसभा में कौन कौन होंगे राजसभा में 12 nominated members होंगे ठीक nominated members कौन nominate करेगा president किस में से करेगा जैसे इस इस field में से किस किस field में से literature में से जिने literature की बहुत अच्छी knowledge होगी science में से art में से और civil दो तीन art science और service social service ठीक समझेगी नहीं और 238 जो होंगे वो elected होंगे elected के द्वारा elected यह भाईया जो ML होते हैं वो elect करते हैं ठीक है और इसका प्रोसीजर कहां पर दिया हुआ है फोर सेडूल में ठीक हम लोग ने क्या यह ट्रिक मालूम है टी ए आर आर का मतलब रास्षभा था ठीक है चौति नंबर पर ठीक तो फोर सेडूल में यह दिया हुआ देखो क्या इसमें दिया हुआ है कंपोजिशन अब दा कांसिल ओव स्टेट कांसिल अब स्टेट के मतलब रास्षभा आपर हाउस चचा लोग बैटते हैं समय समझें कि नहीं इनकी एज भी अब चलो आंगे देखेंगे भी आब यहां सब आ रहा है सब आ रहा है सब रहा ह हाय एंगे कासे हुआ किये जाएंगे जाएंगे कन एगड मेल अज कोशन ऑनी चाहिंश चाहिए इन मैंटनों क्या बेथ अठरह आंगे क्श्चेश फिल से होंगे लीटेछ अगि से शेंस लोगे आठ सम्झेगने ही आज बडा क्लियर हारा चालो और यूटी कैसे होंगे जैसे परिलिमेंट इसाइड कर दे ऐटी वन कमपोजिशन आफ दे हाउस आफ दे पीपल मतला लोग सब्सक्राइब लोग्स सभा में किते होंगे Metro लेकिन यह 104 यंडमेंस में हटा दिया नहीं होते हैँ और कुछ इसमें ऊड़क नहीं होगा इट्टू एप जी अज़ेस्मेंट आफ्टर इस सेंसस एट्टू एट्टू यह बताता था देखो यह तुम्हें थोड़ा समझाना पड़ेगा थोड़ा सा देख लो क्या होता था कैसे होता है कि भाई यह एंपी की सीट कहां से हैं भाई मालो 500 यह हैं 530 अब यह शाड़े 500 चीटे होंगी तो पॉपलेशन के साफ से होंगी मालो यह चार यह मालो पांच है ठीक है यह पांच डिस्टिक है यह पांच वह हैं स्टेट है ठीक है ज्यादा 28-28 थोड़े अग्जांपल लेंगे बाई मेरी मैत कमजोर है PCM से था मैं वैसे ट्रॉयल तक लेकिन फिर भी मा मालो पांच लेलो ठीक है अब पांच में मालो इसकी पॉपलेशन है बीस लाग इसकी पॉपलेशन है दस लाग इसकी पॉपलेशन है मालो पंद्रा लाग इसकी पॉपलेशन है पांच लाग ठीक है और इतनी रखो यार अब टोटल सीट इती है टोटल सीट मालो पचास ठी पचास शीट है तो बीस तीस चालेस पचास ठीक पचास सीट है और यह पॉपलेशन के साफ से इने बाण दिया जागे इसकी बीस लाग है तो इसका मतलब इन्हें चार सीट दे दी इनकी पंदालागहने स्टेट में बार्त मी है छहां प्रापलेशन ज्यादा होगी वहाँ ज्यादा सीटे दियाएंगे यहां पर बीस लाग इसे स्टेट की इसे चार सीट देदी यहांगी दस लाग इसे दो सीट देदी यहांगी पंदा लाग इसे तीन सीट देदी यहांगी पांस लाग एकी सीट देदी ठीक है तो पॉपलेशन के साफ से यह सीटे ब यह उनने सो इन गत्तर का लेते हैं क्यों लेते हैं क्यों कि भाईया उस समय पॉलिशी आई थी कि अपनी पॉपलेशन मदलब नहीं फैमिली फैमिली प्लैनिंग वाली आई थी जिसमें राजीव गांधी ने जवजस्ती लोगों के वो कराय थे कि या नहीं माना यूपी और जैसे उपर वाले नीचे जो मलब जो के लाएला वाले थे उन्होंने भाई इसको माना कि हाँ भाई फैमिली प्लैनिंग जैसी चीजह होनी चाहिए पॉपलेशन फालतुम नहीं बढ़नी चाहिए उनकी पॉपलेशन कम हो गई हम लोग की दो बढ़ती गई तो सब्सक्राइब कम हो गया तो अगर उसके बाद ने जब்गाई तो आया तो उन्हों देखा कि हमारी तो पक्लिसेंट हो जाएंगे तो ठीक है तो ऊसी बजा से फॉसलोग है उन्हारे मजलों का दो जार रहा है ठीक अब तो दोजार कि आने वाला होगा हूँ चलो स सबसे पहली बार राष सबा कभी डिजॉल नहीं हो सकती ठीक है कोई डिजॉल्व नहीं हो सकती ठीक है इसका कोई डियूरेशन नहीं है सब्सक्राइब बस यह है कि वन्हेंद में इसके टू इयर में रिटाइर होती है जिसकी वजासे यह चे साल तक चलती है ठीक है रिजॉल तो कभी नहीं हो थी कि आंगे भास लेंगे ट्रेशन और रिटाइर होते हैं जिससे इसका टायर करें कितता हो गया के टाइम में इम्रजनसी के टाइम में इम्रजनसी के टाइम में एत टाइम वन- सब्रास कर सकते हैं फिरिट इसमें आपको दिखुरा होगा ते जहां पर पंद्रा गांधिननी आप कर दिया गया तहीड कर दिदेंट मुझको वापस किया गया थी फ्रि किया गया चलो 83 हो गया 84 क्वालिफिकेस्टन ऑफ दे मेंबर्सिप ऑफ परल्लेमेंट क्वालिफिकेस्टन क्या नहीं चाहिए वही सिटीजिन अफ इंडिया हो और अगर कांसिल ऑफ स्टेट की बात है बन्लब कांसिल कौन साथ है आर्टिकल 84 की बात की ही सबसे पहले तो सिटीजिन अफ इंडिया होना चाहिए ठीक लोगा लड़ना चाहिए तो तो आकी एज 25 साल होनी चाहिए प्रेज़ेंट की केस में किती थी 35 साल थी और तो कुछ है नहीं है हुआ है चलो सैसन 85 सैसन और पर्लिमेंट प्रोर्रोगेसन डिसोल्यूशन ठीक है क्या है कि सबसे पहले जिए करता है प्रोरोगेसन कर सकता है बोत बोत हाउस का ठीक प्रोरोगेसन का सकता है तो संस करना है करना है घर स्टार्ट करना और लम अर्ट बीजो दूसरा जिव प्रोगेशन का सकता है पेस्डिर मतलब जो है जो स सेल्सन्ला उसको खतम करना है हैं तो देशियो उसकता है पिसव रिट को सकता है जो की लिटालो करो zuян से साथ होगे ठीक है मेंपीस के मतलब लोकशा अब दियान रखना डिजॉलिशन कभी भी डिजॉल का मतलब डिजॉल कभी भी रासवाग कभी डिजॉल नहीं होती है ठीक है चलो राइट और परेज़ेंट वेड्रेस और सेंड मैसेज़ टू बोथ हाउसेस ठीक अब दोनों हाउस को या किसी वी हाउस को समन भेश सकती है जाता है यह सब काम होते हैं इस पेशल एडर्स बात करता है जब भी जब बी कोई नय जब लोग सब बने गी मतलब फ्रेस फ्रेस स्लेक्शन हुए जैसे दोजा चौदा मोदी जी एकदम बनके आया उसके बाद सबसे पहला अडर्स कौन करता है ठीक जॉइंट मतलब दोनों हाउस को पुलाके ठीक और उसके बाद में और यली हर साल जब नया सेशन होगा तब भी वह है प्रेजेंट करेगा ठीक चलो वेरी गुड कुछ नहीं है ऐसा इसमें 88 right of members and attorney general as respect houses ठीक है जो ministers होंगे और attorney general of India होगा attorney general और ministers होंगे उनके पास right to vote नहीं होगा लेकिन वो वहाँ पर attend कर सकते हैं ठीक discuss कर सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं right to speak होता है बाई बोल सकते हैं लेकिन right to vote नहीं होता ठीक लेकिन जो ministers होते हैं council of ministers वो जिस house के members हैं वहाँ पर अपना बोड कर सकते हैं ठीक चलो 89 the chairman deputy chairman of council of state ठीक ध्यान रखना दो बाते हैं कौन सी बात कि जो chairman होता है chairman और vice deputy chairman ये होते हैं राज सबा में ठीक speaker और deputy speaker कहा होता है ये लोग सबा में कि अग्याब पाने देखो हमें इतना तक उनसे कम पढ़ लेना है कि प्री में पहली बात तो अब्जेक्टाइब लगाएं तो मैं पता हो कहां से question आ रहा है ठीक अंजित्ता मैं पढ़ा दूंगा ये समझों की मजा आ जाएगा आपको कैसे नहीं हावावाजी में लिखने के लिए तो कुछ भी आप में लिख देता है पूरा constitution भाई आप भी समझ सकते हैं कि अगर हम सिर्फ constitution पढ़ने में रह जाएंगे तो तो भाई कम से कम अच्छा खासा टाइम चाहिए ठीक है तो इसलिए अभी हमें क्या करना है अभी य तो इसलिए वाला कोई भी दिन नहीं है यह वह नाम के लिए ना अगल कि आप लोग देख रहे थे हैं मैं यह बता रहा था कि रास सबाव में लोग सबाव ठीक है यहां पर कौन होता है चेर्मेंन होता है चेर्मेंन कौन होगा वाइस प्रेसिडेंट होगा यहां पर कौन होता है स्पीकर होता है ठीक डिप्टी स्पीकर होता है ठीक यहां पर डिप्टी चेर्मेंन होता है डिप्टी ऍट्रे मेंबर्स दिट्रीं स्फिकर दोणों लेटेंगे वृट्वर्टी स्थी स्फिकर स्पेटि कैसे हैं ंवेगेजिए लिएरे बेदीन सफ Kerry Miss L AJrif injis 18 Kben ओंसलम आध मालूम है सब्सक्राइब करता है या अपना जिजाइन कर दिए किसको करसे देखा को देगा खरसी में खरसी करना तो इसको देगा यह किस पीकर करना हो, किस देगा को सपीकर को चलो तो और अगर जिमूप करना है तो जिसके हाउस का है मान लो यह नहीं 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 कोई काम की नहीं है थीक 93 आ जाओ सबसे पहले जैसे 23 आपाइंट कर दिया मलब चूज कर लिया अगर वो साइट सीट वेकंड करने के लिए और को चूज कर लो क्या दिखता है और इनका यह देखो वेकेशन जाइशन यह सब क्या होगा अगर वो जैडाइन करना चाहता है स्पीकर तो डिप्टी स्पीकर को देगा कहसे होगा कि लोग सबागरोज जो है मज़र्टी में चाहें तो पास करते है जैसरिशन की नहीं अठाव और वह चौदा दिनका नोटिस दिया जाएग और क्या है बस बहात कदम पावर इनकी भ इनके 96 भी कोई काम का नहीं है जैसे पर्लेमेंट फिक्स करें वैसा रहेगा जब तक फिक्स नहीं करते हैं सेक्टरेट और पर्लेमेंट कुछ नहीं बस हैडिंग याद करनी है 99 और फर्मेशन प्रेजडेंट वोट दिलवाएगा या तो फिर प्रेजडेंट किलाबा कोई औ प्रेजडेंट किसी और को नमिनट कर देता है तो उसके सामने वोत दी जाएगी ठीक सौभ में वोटिंग वोटिंग इन हाउस डीक सबस्वाट कर देते हैं ऐसे यात लेना ऐसा है है मैं मैजर्टी जिसमें होगी उसी में काम हो जाएगा इसमें बस दिहान रखने द्वी है कि कोरम कोई भी कोरम जो है वो कम से कम मलब इसकी कोरम तब मानी जाएगी ऐसा अक्चुली में यह हो था दिखो वोटिंग में क्या बूलता है आटीकल फिंट वोर्टीग इन पारल्यमेंटलमत यह ऐसे आतकलो ठीक डिंग क्या बोलता है जोत्ते भी। मैज एंट आंट स मोतों यंड करी से प्रिजर्फ यू बहुत ही डिसाइड होंगे ठीक है बस वहाला एमेंडमेंट को छोड़के 368 में उसमें जैसे प्रोसीजर दिया हुआ वैसे होगा ठीक है और कम से कम क्या मानी जाएगी कि चलाने के लिए ऐसा नहीं कि 10% से भी कम मतलब MPs वहां पर हैं और आप कुछ पास किये रहे हैं ऐसा नहीं चलेगा समझेगी नहीं चलो और 110 अगर नहीं है तो क्या करेंगे तो भाहिया अभी अभी के लिए सजब्सक्राइब हैं परूस्प्र वालिपाध इन आउगे बाद मेटेंटे कर देंगे और अगर कॉरम धियानक ना कोउरम का मतलब कम से कम लोग कित्यों हो कि बात्शित चालु की जाए पार्लेमेंट में समझेंगे नहीं नहीं बन रही है तो या तो अजन करने या सस्पेंड कर दें 101 vacation of seats की मतलब disqualification of members की बात करता है 101 102 अब ये कैसे होंगे seat कैसे खाली मानी जाएगी ठीक पहली बात तो कोई भी आदमी तब तक नहीं माना जाए जब तक वह चूज करके ना आया हो ठीक MP बनके ना आया हो जब तक MP नहीं बनों कैसे माना जाओगे दूसरा अगर कोई भी आदमी दोनों house का मेंबर है ठीक है मालो पार्लेमेंट का भी है और किसी किसी स्टेटलाइस लेचर का भी है स्टेटलाइस लेचर का मतलब साब पहले MLA थे MLA लड़ते लड़ते MP का election लड़े वो भी जीद गए ठीक है MP का भी जीद गए अब क्या है अगर इन्होंने MLA की seat नहीं छोड़ी resign नहीं किया इसमें से तो अपने आप ही ये मान लिया जाएगा सच पीरियड ऑफ टाइम जित्ता पार्लेमेंट फिक्स करेगी कि मतलब जित्ता रूल्स में दिया होगा उस पीरियड ऑफ टाइम के बाद यह माना जाएगा कि भाईया तुम्हारी MP खाली होगी अब तुम MLA ही रहोगे समझे कि नहीं ऐसा होता नहीं है क्यों कि अगर मान यह मैं तो बहुत इस सेट अपर्लेमेंट थे अचाल नहीं गेर में यह तो वो एक क्सौ दो के मलब एक सो दो में दे कोलिकेसं के केस्टों module सविखません या वो दूनों भूसक्तिया तो नहीं कि olduğu केस्ट या वो डिसक्वालिफाइई ही नहीं जाए या इसमें प्रोभी दो जोड़ा गया कि केस में अगर स्पीकर को ऐसा लगता या कोई भी इस पीकर है या चेर्मन उसको ऐसा लगता है कि जॉद्येशन वह आप्सेंट रहता है तो बहुं यह मान लिया जाएगा कि वह बस इतनी सी बात है इसमें 102 डिस्क्वालिफिकेशन कैसे होगा 102 डिस्क्वालिफिकेशन पहला कि या तो फिर वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है उसके पास ठीक है कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट जॉइन कर रखा है यह अन्साउंड डिकलियर अन्साउंड बाई कंपेटेंट कोट ठीक है बिकम इन्सॉल्वेंट और यह एंटी डिफेक्शन लोग में आ गया होगो ठीक है डिफेक्शन यह यह ना जब देखते हैं एक सब्सक्राइब क्या क्या है हाँ इफ ही होल्ड ऑफिस ऑफ प्रॉफिट ठीक इफ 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 उन्सॉंड मैं अन्स्टेंड बाई इस तेंड इंसल्उड इफ इफ सुन्ते इननफ इफ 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 ही गो इफ इस नॉइप इरो इस धीजाल८िर प्रॉलेमेंट एडो किया है दिस्कॉलिफाइड बार्लेमेंट और एनी अदर लो और और क्या था नॉट सिटीजन ओफ इंडिया महान लोग कोई एंपी था लेकिन भाग गया यहां से समझेग नहीं किसी और कंटरिम जाके बस गया तो वह उसकी सिटीजिशिब गई तो भी चला गया समझेग नहीं जैस अधर हाउस और पलेम इस सो डिस्कॉलिफाइड अंदर था टैन सीडूल में क्या है एंटी डिफेक्शन लोग की बात कि एंटी डिफेक्शन लोग मोटा माटी यह समझ लो कि जो दल बदलू थे एक पार्टी से दूसरी पार्टी भाग जाते इलक्सन जीते कहीं और भाग समयाई बात की नहीं है डिसीजन ओन कोश्चन एस्टू डिस्कॉलिफिकेशन ओफ मेंबर्स ठीक है अगर कोई भी कोश्चन डिस्कॉलिफिकेशन लेकर आता है तो किसका पैसिडेंड पैसिडेंड का डिसीजन फाइनल होगा लेकिन इसमें ठीक है अगर एंटी के वन में जो दिये हुए A, B, C, D, E ठीक है इन पॉइंट पे वो डिस्क्वालिफाई होता है तो कौन करके दिये हुए हैं तो उसमें प्रेश्डेंट करेगा लेकिन अगर एंटी डिफेक्शन लाउ में होता है फीक है इसमें आप सिक्स पॉइंट पे आओ सिक्स पॉइंट में पहला सिक्स का बन पढ़ लेना सब समझ में आ जाएगा तीक है क्या कहना चाहरा हूं मैं कि चलो और कुछ है हां दूसा ये बोलता है कि अगर इलेक्शन कमिशन के अगर ये प्रेसिजंट अगर ऊपीनियन लेना चाहता है तो आप इसाप से काम करना पड़ेगा एक सो चार यह बोलता है कि अगर आप मेंबर नहीं रहे फिर भी आप बैटते हैं या बोर्ट करते हैं तो आपके आपके आपर फाइन लगेगा फाइन किता लगे पांस रुपए पर ठीक कि अगर कोई भी जा रहे हैं कोई भी अटेंड करने जा रहे हैं मीटिंग इटिंग तो समय चालेस देश पूर्टी डेस तक उन्हें आजा जासकता है एक सो साथ में ओर्डिनरी बिल है 107 में और नदी बिल है 108 में joint setting है 109 में procedure for money bill है 110 में money bill है ठीक money bill की definition 110 में डी वो यह उसका procedure पहले ही दे दिया गया 109 में ठीक अब देखो ordinary बिल कैसे पास होगा अगर वो कोई भी बिल है अगर वो money बिल को छोड़ के कोई भी बिल है तो वो कैसे पास होगा पहले लोग सभा में पहले बात चली इसकी दोनों में से कहीं पर भी बात की जा सकती है और फिर वो कैसे पास होगा एगरीट भाई दी बोथ हाउसे ठीक तो डीटेल में पढ़ने मज़ा आता लेकिन डीटेल में पढ़ जाएंगे तो बहुत टाइम लग जाएंगे लेप्स का ज़राद देखो समझ लो ठोड़ा देखना पूड़ है हम बात करना ऑडनरी बिल के कॉड़नरी बहुत है है जो मनीद्फिल या फाइनेसील बिल नहां मनी या फाइनेसिल नहां इनको छोड़ के बाकि सारे ओर्द नरी बिल है ठीक समझ गारी कि नहीं है तो फ innych है कहा पे दिया हुआ है पहले आ सकते हैं ठीक है किसी भी हाउसमें ईडरॉंस ऐसा नहींुं मेहीं आईए या राष सवा मेहीं आए ठीक है और दोनों यह हाउस दारा बौतology दोर ऒर एंहें होना चाहिए ठीक पहलनब दोनों फ ideia अब कोई भी बिल है अगर कोई भी हाउ से प्रोडोगेशन के टाइम प्रोडोगेशन से कोई भी भी बल लेफ्स नहीं होगा तक मतलब खतम म LDO कोई बात चल ले थी यहां पर लेकिन एक और पॉइंट जानो फिर आंगे अभी समझ में आ जाएगा एक और पॉइंट जानो कि फॉर एक्जांपल कोई बिल है राजसभा से पास हो गया था लोगसभा में पढ़ा हुआ था ठीक है लेकिन लोगसभा क्या हो यह डिजॉल्व हो ग लेकिन टॉल्स नहीं चया टो किलर राजसभा में होगा है तो थीक लोगसभा भी नहीं नहीं किया हिए तो भी बिल लेप्स नहीं होगा. लेकिन अगर कोई Pill है, जो लोकसभा से पास हो गया था, ठीक, यहां लोकसभा में भी पड़ाई हुआ था, यह पास हो गया था, दौनों ही case में, और राजसभा भेज़ दिया गया था. यहां से पास नहीं हो फाया, जब तक तो बिल भी इनके साथ में लैप्स हो जाएगा अब नए आएंगे वह अपने साफ से बना के देंगे यह तो इनका काम तो भी है ठीक है यह काम करके यहां बेद दें नए लोग आ जाएं तो नए लोग देख लो तुम अपने साफ से पास कर दो लेकिन यह पुराने लोगों राजसभा को भेज दिया यह तो चल दिये अब राजसभा क्या करें यह नहीं पास होगा वो लैप्स हो जाएगा क्योंकि यह नए जो लोग सभा वारे नए मेंबर्स आएंगे वो मानेंगे ही नहीं इसलिए बस दे दिया पढ़ो ए बिल तीन चार पांच यह तीन बात हमन विच यह नाट बीन पस्वा फॉप प्षाप वाज आवाष फ्फ प्फ पॉपल अप्र नहीं किया है चैल नॉट लेफ्ट अनड इसलिए उप्ट आप आउस आप दे-प्फॉपल फॉप इंड हो जाती है बिल लेफ्ट नहीं होगा ए बिल विच इस पनिंग इन तीन बात करता है कोई बिल है एक ने पास कर दिया दूसरे को भीजा दूसरे को दिया तो फिर क्या होगा अब मानलो हमने आपको दिया और आप कहले है यह जाद आपने पास रखें यह नहीं रहा संदेंगे तो भी दें नहीं रहा तो ऐसे बोल ले लिया हो कुछ नहीं बाई मतलब कुछ बोली नहीं है उस पर क्या करना है तो जॉइंट सेटिंग बुलाओ एक साथ बाइट हो कराओ इसे चलो इफ लेकिन यह ध्यान अखना जॉइंट सेटिंग अभी मनी बिल में नहीं होता ठीक है वेरी गोड इफ आफ्टर बिल हैस बीन पास्ट बाइब वन हाउस एंड इफ आधर हाउस एंड गभाए ट आँडर हाउस यह जी जैक्टिट बिल इफ डिया गया एक हाउस का दोरह कि दे हाउस है फाईलिल डिसग्रीट डियमेंटर हुग्स को ला गया है उस पर डिसग्रीः इसवें अग्रिया मोख नियुक्र दिश्ध्रण कर दिया गएगा अ कर देते हो से ने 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 नेन और प्रॉबिपन में टाइट टेरी दोन एंग प्रॉबबू टो जैटे वार्टि अमगा जने इस आजिए पहर जाजब दोन प्रॉबर्टी और फिरलाओ स्वे करे देते चाहरा है उले पूरॉब इंट तो आज तो देरो जोब्स आजब का सब्सक्राइब करते हैं सम्झग नहीं क्या है यह देख नहीं धिक दिमाग में थी इसके नहीं भी तुन यह आइए बंदेगी विदर जो जित्ते भी लोग है से पास हो गया ठीक है इसका प्रोवीदों है प्रोवीदों भी पड़ लेना एक बाट थीक है इसमें यह एंड डे डिसिजन आप करेगा इस्पीकर करेगा कहां पर दिया हुआ है यह आंगे कही दिया हुआ 114 अधाम दिया हुआ देखो जगा एक सो चौदा में नहीं हां एक सोट हारा में ठीक है एक सोट हारा का देखो आप फोर एक सोट हारा का फोर ज़रा देख लो एट जूशन शेटिंग अप टू हाउसेस दा स्पीकर अगर जॉइंट सेटिंग होगी तो यह स्पीकर जो है वह प्रिसाइट करेगा ठीक करता है बड़े रहा वांगे इस पेसल पोस्टिंग इस रिस्पेक्ट आफ मनी बिल वह या मनी बिल को लेगे प्रोसीजर एक सो नौ में दिया हुआ है डेफिनिशन ऑप मनी बिल 110 में दियुए है पर एक बहुत बड़ा कोश्चन है आतरा था धड़िले से चलो इस मनी मेल सेल बी इंट्रड्यूज इन दा कांसल आफ स्टेट सबसे पहली बात मनी बिल कहां आएगा कांसल आफ स्टेट में अब यह अगर ध्यान न दे पाता ना इतने कमेंट आते इस बात पर गरत पड़ा दो तुरंद कमेंट आने लगते हैं यह क्या बता दिया चलो क्या है मनी बिल का ध्यान रखना मनी बिल कभी भी राजसवा में नहीं इंट्रोड्यूज होता रहे ठीक है बहां से तो होगा ठीक है क्यों मनी बिल किस चीज़ के बात करता है मनी के बारे में और यह रासभाग मेंबर कौन होते हैं यह रेप्रेन्टेटेटिव और स्टेट होते हैं तो यह मनीविल उन्हें दे दिया जाएगा या उन्हें aur यहां तर भी नहीं हो ठीक है क्या है सबसे पहरी लाइन यह लिख दी कि ए मनी विल सेल नॉट बी इंट्रोड्यूज इन कांसिल आफ इस्टेट मनी विल के केस में क्या होता है देख रहे हैं लोग 109 मनी विल सबसे पहले तो यह कहां नहीं इंट्रोड्यूज होगा कहां से इंट्रोड्यूज नहीं होगा सबसे पहले थे राजसभास से इंट्रोड्यूज नहीं होगा छिक दूसरी बात यह लोगसभास होगा पास होने के बाद किसक Ой पास जहार बापस भीजना पड़ेगा इनके पास ठीक है अब लोगसभा जह है चाहे इनका अमेंट्मेंट काने न माने वर पास कर दे इतनी सी बात है और कुछ नहींगे पड़ो पड़ देना ठीक और कुछ नहींगे इक सो दस में कौन कौन से बिल जो है मनी बिल माने जाएंगे ठीक अगर कोई भी ऐसा कोशन होता है इसका सब सेक्षन एक सो दस का तीन यह बोलता है कि कॉन कौन से यह पर भो तो इससे हैं कि कंटीजन्सेंशी ell हो won't च्पक कंटीजन आई हूं यह सब तो रहे दौस्य relatively माने जाएंग कोई भी ऐसा कोशन होता है कि मैं的 ही कि नहीं आई तो सपीकर का डिशीजन qualify नहीं होगा wire money bill है कि नहीं है, money bill हमेशा president के concern के साथ ठीक है, president के concern लेके फिर पास किया जाता है कभी भी president मान लो क्या होता ये इसके बाद में 12 में 111 में कोई भी bill अगर पास हो जाता है ना मान लो general bill था 108 ordinary bill कोई भी हुआ या joint sitting के बाद कोई bill हुआ या money bill हुआ ठीक है, money bill हुआ कोई bill है जब यहां से दोनों हाउस से पास हो जाते हैं जब दोनों हाउस से पास हो जाएंगे फिर वो president के पास जाते हैं उसके मोहर के लिए ठीक, मोहर ही बस लगती है, इसमें present क्या कर सकता है, बापत भी बेश सकता है फिर बापत इनके पास आएगा, फिर इनके पास करना पड़ेगा ठीक है, कभी कभार अपने पास भी रख लेता है pocket veto का इस्तेमाल करते हुए लेकिन money bill के case में यह ऐसा नहीं कर सकते ठीक, अपने पास नहीं रख सकते क्यों? क्योंकि money bill जो है, इनकी ascent के बाद ही, लोग सवा में introduce ही होता है, समझेगी नहीं? समझेगी नहीं? very good चलो, 111 में ascent to bill, ascent to bill में देख लेना पढ़ लेना, एक बाद रीडिंग माल लेना ठीक है, पेसिडेंट साब के पास जाता है और 112 annual financial statement, इसको budget बोलते हैं, ठीक है, budget लिखा नहीं है, लेकिन budget बोलते हैं 111 पढ़ लेना, एक बाद रीडिंग माल लेना, समझ में आ जाएगा बता दिया मैंना उसके बाद में financial bill 117 में दिया गया हो, special position as to financial bill ठीक 118 में दिया हूँ, एक बाद रीडिंग माल लेना, पूचा नहीं जाता है 120 में language दिया है, language to be used in parliament कौन से language पार्लेमें में यूज़ होगी? या तो हिंदी या इंगलिस ठीक है और अगर कोई भी ऐसा आदमी है, कोई भी MP है, जो हिंदी या इंगलिस में comfortable नहीं है तो वो speaker या chairman की permission से अपनी mother tongue में भी बात कर से मनलब अपनी बात रख सकता है ठीक है? और इसमें ये बात बोले गए थी, 15 साल बाद हम इंगलिस अठा देंगे लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, ठीक है, अभी तक दोनों ही है restriction 121, 122 इंपोर्टन्ट है, 121 ये बोलता है restriction on discussion in parliament कि आप parliament में किसी भी high court या supreme court judge के बारे में कोई भी उसने function discharge किया, उस उस बारे में आप discussion नहीं कर सकते अभी मैं कली देख रहा था, उसमें law minister किरन जिजुजु साब जो है, वो उसके बारे में बोल लाए थे appointment of supreme court judges के बारे में कि अभी तक कितने tribal judges जो है, supreme court के judge रहे हैं और ये सब बोल लाए थे कि साफ साफ ये हमारे पास power तो है नहीं, लेकिन constitution maker ये चाहते थे ये constitution maker का intention था, कि appointment of supreme court judges जो है, वो parliament की ही power में आना चाहिए ठीक है, college system की बात कर रहे थे, ये सब बोल लाए थे, लेकिन वो बच रहे थे, बहुत सी चीज़ें बोल लाए, वो उनने खुदी कहा कि हम ज्यादा कुछ supreme court judges को लेके नहीं बोल सकते हैं, ठीक है, तो ये एक सो एक किस के बारे में, जे इस्टिक्शन है, आप उनके discharge और फंक्शन और कुछ बिन चीज को लेकर हाई आजी नहीं कर सकते हूं, ठीक, एक सो तेस, ओर्डिनेंस मेकिंग पावर, वन टू थी, पैसिज़ेंट के बस एक दो तीन बोलने से ही लोग बन जाता है, ठीक, ओर्डिनेंस पास कर देते हैं, समझे कि नहीं, पैसिज़ेंट के आर्टिकल, वान टू थी, बस इतना बोल ल सेशन में नहीं है, ठीक है, जैसे ही सेशन में आएंगे, तो सिक्स वीक, ध्यान दखना बहुत पूचा जाता है, सिक्स वीक, कब से सिक्स वीक, जैसे ही वो सेशन में आएगा, ठीक है, जैसे ही सेटिंग होगी इनकी हाउस की, तो जैस दिन से हाउस बैठा है, उस दिन के स खत्म हो जाएगा अगर पास कर दिया तो यह एक्ट बन जाएगा तमझेंगे इसकी सेम वेल्यू यह होती है आर्टिकल ठाटीन में पड़ा था हम लोगों ने कि लोग क्या क्या होगा लोग भी होगा बस इतनी वाद द्यान लगको इसके अगर कोई भी ऐसा दो यह बोलता है कि अगर कोई भी ऐसा ओर्डिनेंस प्रेसिजंट ने पास कर दिया जो पार्लेमेंट के पास ही पावल नहीं दिया उस पे लग बनाने गी तो फिर्वों बॉइड माना जाएगा चलो अब उसके बाद सुप्रिम कोड आएगा हम देख ले इंग चलिए तो कहां तक हो गया थंग्लोक का हो गया था 123 तक है 124 से क्या है सुप्रिम कोड है ठीक है कौनशी कोड़े समें दी खाल इंग्ली कोड Tale कॉंस्तूटेशन में किसके प्रोवीजन दिये हुए हैं इन तीन कोट दिए में पता है आपको सुप्रीम कोड माई बाफ हैं हाई कोड बाफ हैं सब परनेट कोड काऊना कूछ ए है मैं कुछ रहे हैं कहा से कहा तक दिया हुआ है यह 124 से 147 ठीक है आर्टिकल 124 से 147 हाई से 237 ठीक सब्सक्राइब कोर्ट 238 से दिये हुए है ठीकर 238 से तीन चारी सेक्षिन है पास सेक्षिन है देख लेंगो भी है चलो अभी हम लोग किसकी बात कर रहे हैं सुप्रेम कोड की कहां से कहां थक 124 से 147 तो आर्टिकल 124 क्या बोलता है सबसे इंपॉर्टेंट तो यह है ठीक है इसमें एक सुप्रेम कोड क्या होगा कौन कौन जज़ेस होंगे कितने नंबर अफ ज़ेस होंगे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होगा उसका अपाइंट्मेंट कैसे होगा सबसे पहले में तो 124 का बन यह बोलता है कि एक सुप्रेम कोड होगी जिसमें सीजी आई होंगे और सच नंबर अफ जज़ेस दो ज़ेस के बास से 33 होगा है सीजी आई प्लस 33 अदर ज़ेस ऑफ सुप्रेम कोड ठीक है यह समय समय से चेंज होते रहे जब कॉंस्विशन बना था तब सास थे आज 33 ह कितने होते हैं वेरी गोड 33 नहीं 34 समझे कर नहीं अरे सीजी आई साफ थोड़े सीजी आई साफ भी तो है इनको क्या छोड़ दोगे समझे कर नहीं दूसरा अपॉंट्मेंट की बात की जाती है कि इनको अपॉंट कैसे किया जाएगा किसको सुप्रीम कोड जजेस को इसके सबसे पहली क्या है सिटीजन ओफ इंडिया हूँ सबसे पहली बार तो आप सिटीजन हो ठीक है और हाइं कोड में अगर आप हाइं कोड में जाज रहे हैं हो ठीक है या आप एड़ोकेट रहे हो हाई कोर्ट के कम से कम दस साल ठीक है एड़ोकेट ऑफ हाई कोर्ट कम से कम टैनियर्स ठीक या आप डिस्टिंगुईश जूरिस टो है इल डिस्टिंग्विस जूरिस्ट ऑन होग ऑगहुट से लोग होते हैं तो यह ऐता है क्वालिफिकेशन क्या-क्या है कि आप याभी बात हो सिटिजन रिटीजन उंप इंडिया हो थाई कोट के जज रहे हो पाँच such courts in succession or has been at least 10 years an advocate of a high court of two or more such courts in succession ठीक है और is in the opinion of the president, एक distinguished jurist, ठीक है चलो, चार पे आजाओ चार क्या बोलता है कि हाँ, रिमूबल चार बताता है रिमूबल रिमूबल कैसे होगा रिमूबल भाहिया के बल एक ही ground पे हो सकता है, बलब जो दो ही ground है, एक तो misbehavior misbehavior और incapacity ठीक है अब इस सिर्फ इन ही ground पे इनका रिमूबल, पेस्डेंट का रिमूबल किस ground पे हो रखता है, जल्दी कमेंट करके बता दो रिमूबल, सुप्रिम कोड जाज का misbehavior या incapacity कैसे होगा by special majority ठीक है special majority के ठीक होगा जैसे special majority जब resolution पास कर देगी, उसके बाद president उसको रिमूब कर देगा ठीक, अभी तक ऐसा कोई नहीं है जिसको रिमूबल किया या कोई भी सुप्रिम कोड जज को या और हाई कोड के जज का भी यही है ठीक है सेम प्रोसीजर सुप्रिम कोड और हाई कोड जज जज का सेम प्रोसीजर है जिमूबल का पूछा जाता है कि कौन से ग्राउंड प्रोसे रिमूब किया जा सकता है इसमें दो चीज़े हैं या तो फिर कंफ्यूज मत हो दो चीज़े हैं या तो टोटल नंबर ऑफ दा MPs ऑफ दा हाउस ठीक है जितने विए टोटल नंबर हैं उन में से मेजर्टी में या एंड इस पेसल मेजर्टी टू थेर्ड ठीक है चलो पांचमा क्या बोलता है इसके लिए रूल्स की कैसे इन्वेस्टिगेशन होगी इसी रूल्स में इन्होंने ये बताए कि कोई भी मोशन है तब आंगे बढ़ेगा पैस्डेंट के वो सुप्रिम कोड एर हाई कोड जस्ट के रिमूबल के लिए जब अगर लोग सभा की बात है तो कम से कम सो 500 MPs उस रेज़एशन को साइन करके आएंगे बढ़ाएं और अगर रास्स्भाह की बात है तो कम से कम 50 means को साइन करके आऊँगे बढ़ाएं इसमें नहीं दिया हुआ है ए यह रूल्स में दिया हुआ है जो पार्लयमंट ने रूल्स में था है इनकोAll इनके investigation को लेकि कि कैसे investigation होगी और यह वो ठीक है और छटा क्या बोलता है ओद कौन दिलाएगा प्रेस्डेंट दिलाएगा छटा ओद बताता है सातमा यह बताता है कि भाईया यह जो है एक वार आप सुप्रीम कोर्ट के जज़वन गए तो आप किसी भी कोर्ट में आप प्रेक्टिस नहीं कर सकते समझे कि अरे आप तो फिर नियाय मूर्ती हो चुक प्रेस्ट का नो पसंड वू हैसे ज़व ज़व प्रेस्ट प्लीड और एक्ट इन एनी चुट और विफोर एनी अथर्टी विदिन टेर्टरी ओफ इंडिया चलो हम लोग अपाइंटमेंट की बात कर रहे थे कि दूसरे में अपाइंटमेंट दिया है अपाइंटमेंट कै अपाइंटमेंट का देखो कैसे अपाइंटमेंट होता है कुछ आपके दिमाग में जो लिखा है को सब बोल जाओ चलब इसमें टू में आप ये बात देखो पहला है है फर्स्ट जैजिस केस है फर्स्ट जैजिस केस इसका नाम क्या है स्पी गुप्ता वर्सिस यूंशन ओफ इंडिया इसमें क्या हुआ था इसमें यह बोला गया था कि भाईया यह जो है इसमें जैसे पैसिडेंट विद दा कंसल्टेशन जैसे सीजी आई के इलावा कोई और जो जगा सुप्रीम कोड का पॉइंट होगा तो कैसे होगा पैसिडेंट विद दा कंसल्टेशन ऑफ इछीजी आई की पैसिडेंट विद दा कंसल्टेशन ओफ पैसिडेंट के साथ एस पी गुपता वसे उन उफ इंडिया में ये बात बोल दी गई थी दूसरा आया दूसरा कौन सा आया सेकंड जजस ट्रांफर केस वह सेकंड जजस केस वही सुप्रीम कोट बार सुप्रीम कोट बार एड़ोकेट एसोसियेशन वसे इन उफ इंडिया इसमें क्या बोला गया इसमें ये बोला गया कि भाया नहीं cgi की जो वहोगी cgi से कंसल्ट किया जाएगा और cgi का decision जो होगा वह final होगा ऐसा नहीं है president बिना उसके आगे चले जाएं और cgi अपना decision वह cgi अपना जो वह है जब consultation जब CDIS करेगा CGI किस से करेगा two senior most just से CGI two senior most just से consult कर गए फिर नाम बेजेगा किसको appoint करना है तो यहां से क्या हुआ इनों ने एस्पी गुपता केस को overrule कर दिया Supreme Court Advocate on Record Association है ठीक है ठीक कर लिए Supreme Court Advocate on Record Association versus Union of India ठीक इसमें क्या वो लग गया तो कंसल्ट किया जाएगा यह नहीं है र्खेंट फांट कर सकता है कि सीजिजन जोंगी वह यहां पर यह बोला गया सब्सक्राइब कर लेगा तीसरा आया इसका नाम है जी पैसिदेंशियल पैसिदेंशियल केस इसमें क्या बोला गया था इसमें यह बोला गया था कि बाई कोलोजियम सिस्टम क्या है कि पैसिदेंट करेगा विद दा कंसल्टेशन ओफ सीजे आई सीजे आई जो है किस से कंसल्ट करेगा तू सीनियर मोस जजज यहां पर बोला गया था लेकिन जी पैसिदेंशियल केस में हो गया था फोर सीनियर मोस जजजेश ठीक है तो आज के टाइम पे जो है हाई कोट और सुप्रिम कोट की जजजेंश कैसे अपॉइंट होते हैं पैसिदेंट विद दा कंसल्टेशन ओफ सीजे आई विस फोर सीनियर मोस जजजेश ठीक है CGI चार सी नेमो से कंसल करके प्रेजंट देगा तब वो अपॉइंट करेगा ठीक है और CGI जो नाम देगा वही फाइनल होंगे समझेगी नहीं क्वैरी गोड़ इतनी से बात द्यान लगको और कुछ नहीं जानना आपको इसमा पढ़ाने के लिए तो बहुत कुछ है इसमें यहां लोगको एक्जाम पॉइंट और व्यू से अभी आंगे बढ़ जाना है ठीक और इसमें एक बात और गही थी कि अगर ट्रांस्फर की बात आ जाए अगर ट्रांस्फर की बात हो तो इसके इलावा और क्या हो जाएगा इसके इलावा आपको उस हाई कोड की जज़से कंसल करना पड़ेगा जहां से उसको ट्रांस्फर किया जा रहा है चीफ ज़स्टिस चलो कि यह सब का लोजियों सिस्टम का पार्ट है एंजैक के बुलता था इन्होंने एंजैक पास कि यादन इसमें पार्लेमेंट ने ठीक अपॉइंटमेंट आफ जैजस को लेकर ठीक है इसलिए क्योंकि भाई साथ सुप्रीम कोड का काम है पार्लेमेंट के लौ चेक करना ठ कोडेमेंट देखा भी गया इत्यास बहुता है ठीक है पहले के डिसीजन वह पार्लेमेंट के फेवर में होते थे इसलिए नहीं होते थे यह बाइस थी सुप्रीम को न वह जानते थे कि भाई उस समय जो से कौन थे अंपी सब फ्रीडम फाइटर थे भाई वह हमेशा सब्सक्राइब करने के लिए तो अच्छा ही कर रही होगी लेकिन समय चेंज लोगों ने ऐसे आसे काम किये कि परसनल अपना वेब बेंड डेटा साधने के लिए जो है एक्ट पास किये लौड बैंक अपना खीचने के लिए पास कीए बोड बैंक रोखने कोड के रूलिंग को रूल करने के लिए आप पास कर तो यह सब थोड़े पहले होता था पहले तो उन्हों का या एंपी जो है वो सब फ्रीडम फाइटर्स हैं देश की आजादी के लिए लड़े हैं हमें साब वेलफेर की बात करते हैं स्टेट की कैसे और अच्छा किया अगर रहे हैं है हमने डौरी प्रोविशन एक्ट भी पढ़ा आए था थी कि पेड को सुन तो एक बच्ची का फोन आया ऊप उसमें मैंने डौरी प्रोविशन एक में यह बोल दिया था कि मतब दहजा इसको लेके ही वो तो दहज को लेकर मैंने भूल दिया था का मोटा दह नहीं लो गए तो बीबी दबके रहे गी pounds ब humano को मैरे नहीं हमने का इसा नहीं है त्यां सकते हम ठाल कि झिलैए कि यमारों इसेkelnों कुटोंगे को और पर्लेगे नहीं मतलब मावाप धहज नहीं कि पहला से हैं। प्ढ़त परते दिमाग उदर बहुत घुम जाता पता नहीं चुस शार पता है पटा नहीं किया सोथ है मैं थोड़े दिन पहले मैं कुछ पढ़ा दात्ता हुआ तरफर पतानि का हो गयाजा है ह생 और अब को आपको बताम हो तौह सी हो रहना है पता ही क 있으면 अगर yearहां पर लाइबरेरी मेर टाक औप आतन्वाद ही आके हमला करते हैं, आपर एक ताम धॉझा छले लिए नग घर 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 घर, तो हम कैसे बचेंगे मैं यहां छुप जाओंगा, यह पिंगे उठा के उठा के प्रते परते, फिर ध्यन आया तुट किया सुच लहा है ? भाई साब दिमांग को मैंने इतना गरिया आया लब ले का अबे चोटा था तब भी यह यह सुचता था फिट्थ किलास में पड़ रहा हूँ तो यह बेंज पर बैठा कि अगर ही हाँ पाटक हो जाए अतंग यहा गा सुचता और आज जब इतना बड़ा हो गया तब यह ही तो मैं दिमाग से पूछा, ने भाई तु ऐसा क्यों करता है यारे, कि मैं कुछ पढ़ ला हूँ, तो मुझे गन्सेंटरेट करने दोस में, क्यों डिस्टाइब करता है, कि इदर सोचने, कुछ आओ, सोचने लेगे, कुछ आओ, वो बोला है, मालिक जे बता हो, कि हमें सोचन कि आओ, तो मैं सोचनी पाता, बस दिमाग सानती से आप पढ़ते समय ही रहता हुगी, सानती माग अब मुझे सोचने का मन करता हूँ, श्लेह मुझे सोचने का टायम दिया बहुत, मैं दो ही समय nYou be a time मिलता हूँ, सोचने का कि तुम्हारी बात सही है कि तुम्हें तो अपना काम कर नहीं है सोचना तो ही तुम्हें तो काईदे का सोचा करो कि future में क्या करना है और क्या क्या करें यह पाद दूए कि अब देखो यह सब बोलने में इतना time waste कर दिया कुछ चूटा उटात नहीं 24 में वेरी गुड एंज्यक जो है वो अनकॉंसल हो गया कौन से केस में सुप्रीम कोड एडवोकेट यही ऐसा ही केस का नाम था सेम लेकिन वो 2016 का है साइथ थी कि देख लेना चेक कर लेना एक बार हम उसे एंज्यक को अनकॉंसल कर दीका एंज्यक सब कुछ नहीं माना जाएगा कुछ सुप्रिंग कोड नेकार नहीं सिस्टम में माना जाएगा अपनी रिपोर्ट बनागे प्रेजिडेंट साब आप बना दो हाँ क्यों क्यों नहीं चाहते सेप्रेशन ऑफ पावर है समझेगी नहीं आप आप मान लो अपना आदी बढ़ अपने चीफ जडिया जाएगा अपने जूल से में पताएंगा ठीक है सॉर्री अपटिंग चीफ जस्टिस कैसे अपाउइंट होगा प्रेस्टेंट दोहरा पाउइंट होगा अपाउइंट मेंट एड होग जजजिस यह आर्टिकल याद करेना दोस्त पूछे जाते हूं अपाउइंटमेंट ऑफ एड होग जजजिस ठीक है कभी अगर कोरम ऑफ जजजिस पूरी नहीं है ठीक है या केसे ज्यादा है तो क्या है कोई भी जजज ऑफ दा हाइग कोड जो एलिजिबल है कॉलिफाइड है सुप्रीम कोड जजज अपाउइंट होने के लिए ठीक है तो उसको जो है सुप्रीम कोड जज बना देंगे ठीक है एड होग हम चलो अटेंडेंस ऑफ जेटाइड जज़िस सेटिंग ऑफ दस सुप्रीम कोड 128 बोलता है कि जेटाइड जज़िस भी होंगे जो उनको भी आप पाइंट कर सकते हो जो एलिजिबल है सुप्रीम कोड में पाइंट होने के लिए चाहिए वो हाई कोड या सुप्रीम कोड के कैसे भी जज़िस हो ठीक है उनको जो है आप बना सकते हो अगर केसे ज़्यादा है लेकिन कंसेंट आप प्रेज़िडन बहुत इंपॉर्टन है सम्में चलो अपॉइंट वैसे ही होंगे एंजेक द्वार को लोजियन सिस्टम द्वारा 139 वह बोलता है सुप्रीम कोड जो है वह कोड अपने स्टेट में सुप्रीम कोड पूरे भारत में कोड अप रिकॉर्ड का मतलब क्या होता है कि सुप्रीम कोड ने कोई भी जज़िज्मेंट पास किया तो उसे एज़े एविडेंस आप ठीक है एज़े एविडेंस आप दे सकते हो और वो बाइंडिंग होगा बाकि सारी कोड मानेंगी ठीक है और सुप्रीम कोड जो है कंटेम्ट के लिए भी प्रानिस्ट कर सकती है इसको चाहें अपने कंटेम्ट के लिए चाहें लोटर जूडी से मदलब लोगर कोड के चंसर्ट केस में बहुत ड्रामा हुआ है, प्र्रुप प्राइट बैटे हुए तो महिगी वाली है मोटर साइकल पर खड़ी होगी लेकिन सवकारियां बैट गए उसके ओपर फोटो खिजवाली तो फ्यूटर डाल दी तो उस पर टूइट कर दिया ठीक है और बहुत देस टूइट करते रहते थे कि जो जुडिसली जो है सही से काम नहीं कर र सुप्रीम कोड को जो खाड नहीं बाई-बाई उसका मजा तुत्ता बाता जब यह गुर्पा फाइन लगा भो भी नहीं देते हैं यहां हम जेल चले जाएंग बताओ तो सुप्रीम कोड ने बहुत बार का कि ऐसा है माफी मांग लो छोड़ देंगे माफी मांग लो काफी एजट्ट थे वो तो नहीं रहिवति नहीं कोई जजबन के आ था था तो उन्हों ने समझा रहता हो तो आ जड़ेक्केमादी जच्छ साबके केस देख लेना माईपाल सिंह राना वर्से यून ऐफ इंडिया स्टेट ऑफ इपी माईपाल सिंह राना वर्से स्टेट ऑफ यूपी गैडलाइन्स उसमें पास हुई थी कि भाई एडवोकेट्स तक्स में कुछ वह होना चाहिए जून परफ़ी तो उन्होंने उनका क्यों मैंने जिक लिया उनसे वी एक आ गया तो माफी मागलो या जेल जाओ उन्हें नहीं नहीं इवाट समय वहां नहीं जेल काता है थीक है बादी अब आबादाम ऑदा शुप्रिम कोट सीट कहां बहुंपी आपने वह और शुक्राइल थे से कि डेली में तो हई हई लेकिन CGI with the consultation of President कहीं और पे भी सीट कहीं और पे भी सुप्रीम कोड लगा सकते हैं और इनल जुदिक्शन ऑफ दे सुप्रीम गोर्ड एक सो एक त्यस कुछ भी समझ में ना आये तो कमेंट कर देना ठीक है काई देख आगर होगा तो फिर मैं उसको जरूर आपका रिप्लाई करूंगा अब ये भी एकदम आदमी सुचता है कि बिल्कुल मेरे कमेंट आए तुरंती रिप्लाई मुले जैसे कोश्चन है तुरंत जवाब मिले ऐसा पॉसिबल नहीं होता है भाई साब नहीं हकीकत में जिया करो हां हां 131 ओरिजिनल जो डिक्षन ओरिजिनल जो डिक्षन क्या बोलता है कि सुप्रीम कोर्ड के लावा कोई और वो केस नहीं उठा सकता कौन सा कि अगर गौर्मेंट ओफ इंडिया वर्सिस किसी स्टेट के बीच में है कोई और स्टेट के बीच में है एसे कोई भी केस होंगे तो वह सीधा ट्राइल और इंजल जो इडिक्शन सबसे पहले कहा होगा किजी आई-ाई-ाई-कोड पास थोड़े होगा एक स्टेट यूपी और बिहार में लेकर कोई ड्रामा आई दोनों स्टेट के बीच में ठीक है कोई केस चला आए कोई भी टरिटरी को लेके या कुछ भी यह अर्या मेरे अंडर आता है या यह नदी का पानी हमारा या कुछ भी ऐसा तो वह केस किसी हाई-कोड नहीं सीधर वह सिधे का आएगे उनसकी अपील सुप्रिम कोड आएगी चलो कुछ नहीं 133 applied jurisdiction of supreme code in appeal from high code in regards to civil matter 132 में क्या था applied jurisdiction in certain cases क्या है उसमें कि कोई भी ऐसा case है जो high code रिजाट दिए या उसमें इस अप्लेट jurisdiction in civil cases civil cases में कौन-कौन उसमें दो चीजे हैं या तो substantial question of law of general importance या in the opinion of the high court such questions shall be decided by the supreme court दो बाते हैं या तो substantial question of law involved हो रहा है उसमें कोई भी civil matter में या in the opinion of the high court such questions shall be decided by the supreme court civil cases में का 134 में applied jurisdiction in criminal cases criminal cases में कब आएंगे कोई भी ऐसा case जिसमें high court ने किसी कोई accutal था लेकिन उसे क्या कर दिया है death penalty दे दी ठीक है पहला कोई भी ऐसा case जिसमें high court ने किसी एक accutal को कि lower court में तो अक्यूटल था लेकिन वहाँ पर उने high court में क्या कर दिया है सुप्रिम कोट ठीक है उसके इलाभा यह दिया हुआ है कि पार्लेमेंट चाहे तो और भी लॉस में जो और भी अपील है जो है वो जा सकती है तो इससाब से डेट पनलिटी जित्ती भी है सब सुप्रिम कोट अपील जाती है तीक लेकिन यहां पर ध्यान रगेगा यहां पर दो पॉइंट दिये हुँए के बल क्या क्या ए एक्सो चौतेस परदाव्या है मोग या सी 144 में हाई कोर्ट ने सटैटिफिकेट दे दिया हो साथिकेट टू फाइल अपील में जा सकते हो तीगा अगर हाईकोट सटैटिफिकेट दे दे एक्सोंट चौतेस में कोई भी केस में तो वो लिया तो आ जाएगा सुप्रिम कोर्ट ठीक है वहाई कोड ऐसे थोड़ी देदेगा चलो एक सो चौते से सर्टिफिकेट की बात करता है कब जुड़ा था फूर्थ अमेंडमेंट में ध्यान रखना ठीक है यह आर्टिकल याद करने है आपको जो पर इस से पहले क्या थी अख रखना ठीक है तो उसी का जिस सक्सेशरी तो है उनकी जगांप अब यह हो गए ठीक है सुप्रिम कोड हो गए ठीक तो उनके सारे जो है इनके पास आगए सब्सक्राइब करता है इस पेशल लिट प्रिटिशन क्या है कि आपके पास अपील का राइट तो नहीं था लेकिन फिर भी आप यहां पर लेके आ ठीक है अब आपर क्या है जाहता डिस में सी कर देते हैं लेकिन अगर कोई बिएसा एक प्रूजियों तो एसा होना चाहिए पील को नहीं है लेकिन फिर भी हम हाई कोड को समझ में नहीं आ रहा है साइस सुप्रीम कोड को मेरी बास समझ में आ जाए तो वहां पर कम देखर बोले का तो मुझे मुझे तो यह 136 देता है अच्छे जज्जमेंट भी आए हैं ठीक है इतना ही ध्यान रखो कि 136 में अच आप से उपर तो कोई है नहीं तो एक रिव्यू करके साइब नहीं है नहीं तो एक रिव्यू करके साइब पहली बार में नहीं सही से बास समझ में आई हो दुवारा रिव्यू कर लो साइब मेरी बास समझ में आ जाए तो भी अपनी जज्ज्मेंट को रिव्यू कर सकते हैं ठीक है अनलाजमेंट ऑफ दे जो अब दे सुप्रिम कोर्ट अगर जो पारलेमेंट जो है इसके सिलावा पारलेमेंट जो है और भी जो इडिक्सन दे सकती है शुप्रिम कोर्ट को कि आप यह भी केस आप डिसाइड कर लो यह भी केस आप डिसाइड कर लो ठीक है चलो चलो का इसके बात करता है तो यह इसमें भी आप इसु कर सकते हो या कोई भी ओडर या कोई भी डिग्री पास कर सकते हो तो हाइ कोट में सिर्फ एक ही सेक्शन में सब कुछ है ठीक विश्व चाहिए और यहां पर ठीट ना जयां जब हाई कोट में सिर्फ 226 में जितनी पावर है ना हाई कोट के पास सुप्रीम कोट के पास दो आर्टिकल मिला गे उतनी पावर है एक तो 32 प्लस 139 समझेगे नहीं अब जब आप पढ़ लोगे तब आपको यह बाद समझ में आएगी मेरी क्यों मैं कहला हूँ ठीक चला 139A एगर दो तीन हाई कोट बी इस पास पर केस देख रहे है और सुप्रेंग कोट भी देख रही है है तो वो क्या करें एक हाई कोड़ा जो उठा लिया थे कि अब थे खुझ देख रहे थे तब खुझ जब डेसाइड कर देंगे तब हाई को गाइडलाइन भेज देंगे चलो ऐसा है अब तो इस पे अपना काम करो यह है इसकी रूलिंग लौट कोट्स कि बहुता है कि बहुता है कि बहुते हैं कोई बी केस में कोई गाइडलाइंज दिया है कोई पास किया है तो बैंडिंग ओन ओल कोट्स है तो वह एदे लौ ट्रीट किया जाएगा समझेगी नहीं पर मालमी होगा या परसमें क्या है चलो एक सो ब्यालेज कंपलीट जस्टिस की बात करता है 142 142 से बहुत लीडिंग कैसे साई हैं ठीक है कंपलीट जस्टिस की बात करता है कि कोई बी ऐसा इसस पास करना चाहिए या कुछ भी करना चाहिए तो वह 142 में ही करती है ठीक है 142 में 142 of the constitution of India बहुत पावर देता है Supreme Court को ठीक है इसमें बहुत सारी guidelines रिसू की है जिस पे law नहीं है इसी में वो guidelines pass करते हैं ठीक है कि complete justice के लिए में क्या क्या करना है law नहीं है तो क्या हुआ हम guidelines बनाएंगे जब तक ये parliament act नहीं बना रही है क्या parliament को ये enforce कर सकते हैं कि तुम law बनाओ इस चीज पर नहीं कर सकते है law बनाना उनका काम है समझेगे नहीं लेकिन हम तक तक कि लिए guidelines तो इसू कर सकते हैं ये कौन देता है 142 जो गिंदर कुमार में guidelines दी दी कि आपको arrest में क्या-क्या ध्यान रखन ह्वार इसए हैं चलो ऐसा एसा जब तक law नहीं पास हो रहा एसे ऐसे होगा है कि कि निपुन सक्षेना वर्स renewalी यूनिन ऑफ इंडिया में कि कि कम्पन्सेशन टूभ विक्टिम हुँगे या वे बिटिम है रेप रेफ टीम है गैंग रेप विक्टिम है यह जब कोई लॉव नहीं है तब तक के लिए उनको कम्पन्सेशन किस रसाफ से दिया जाएगा वह हम बता रहे हैं और वह बता देते हैं सुप्रीम कोड और हाई कि क्या क्या होंगी बाद में लो बना दिया उसी पर्लेमेंट ने ठीक है वो पर्लेमेंट का काम है बाद में लो बनाओ ना बनाओ जब तक के लिए हम गाइडलाइन इसु किये दिर जैसाब 142 में होता हुँ चलो 143 पावर पेजज़न टू कंसल्ट सुप्रीम कोड 143 कभी भी पेज़ज़न का मन हो जाएगा तो एक होता है न बच्चों वाला की 143 का कोड़ वर्ड हो था आई लव यू तो वही वाला है ठीक है तो पेज़ज़न जो है कि कभी भी सुप्रीम कोड से बोल सकता है कि भाईया यह है 143 में कि 123 123 बोलने उसके लौ बन जाता था ओडिनेस पास हो जाता पेज़ज़न के 143 बोलने से सुप्रीम कोड आ जाती है कि उनसे कंसल्ट करने किसी बात को ले के तो अगर उन्हें लगता है कोई भी ऐसा कोश्चन ओफ फैक्ट या कोश्चन ओफ लौ द लेकिन एक बाद ध्यान रखिएगा यह कंसल्टेशन है कोई जज्जमेंट पास नहीं कर रहे हैं जो सुप्रीम कोड प्रेज़न बाउंड हो जाएगा प्रेज़न की इच्छा है चाहें आप उसको माने चाहें ना माने आ हम से पूचा गे हमने बता दिया ती वेरी गूट सबसे पहली जो कंसल्टेशन थी वो इन जी दा डैली लॉस एक्ट नाइंटीन फिप्टीवन में मांगी गई थी ठीक है केस का नाम है चलो 144 सेविल एंड जुडिशेल अथर्टीज तो एक्ट इन एड एड अड अप दे सुप्रीम कोड जितनी वे थर्टीज होंगी चाह आप से ने काम करना पड़ेगा है एक्सोप्रेंटालेश रूल ओफ कोड की भाईया रूल जो है जो प्रेक्टिस करेंगे उनके लिए क्या रूल होंगे अपील कैसे आएगी ये सब चीज़ें दी हुई है इसमें इंपॉर्टेंट जो है वो तीन है तीन ये बोलता है कि दो चीज़ें या तो इंटर्प्रेटेशन ऑफ दा कॉंस्टिशन ठीक है इसमें सब दिया हुगा टू में सिंगल और डिवीजन की बात की गई है और तीन में कॉंस्टिशनल बैंच की बात की गई है चलो और कोई काम का नहीं 145 में 146 में ऑफिसर एंड सर्वेंट एंड एक्स्पेंस्ट अफ्रीम कोड कि बहीं ऑफिसर और सर्वेंट की जाएंगे सुप्रीम कोड में यह सब विद दे कंसलिटेशन अफ पॉब्लिक सर्विस कमिशन यू जूनियन पॉब्लिक सर्विस कमिशन और इनका फंडिंग अई इनका खलचा कहां सब्चाएगा कंसलिटेट फंड ऑफ इंडिया से ठीक है कंसलिटेट फंड ऑफ इंडिया से इनका खल्चा उठाएगा और कोई भी अगर फाइन या कुछ भी कोईबी कोड इंपोस्ट करती है ना तो वो फंड मेहीं जाता है फालतू के डिटेट डाल देते हैं, SLP फालतू के लेके जाते हैं, तो उनके ओपर fine impose हो जाता है, फालतू के case ले आते हैं, तो फाइन कहां जाता है, वो सब consolidated fund में ही जाता है, ठीक है, वहीं पर जाता है, वहीं से उनका खर्चा भी आता है, अगर high court है या वो है, अगर lower courts हैं, तो उनका state का होता है, consolidated fund of state, supreme code है, तो वो consolidated fund of India होता है, 147 interpretation क्या है, कि अगर कोई भी interpretation के में जरूरत पड़े तो हम कहां से लेंगे, government of India acts से लेंगे, और य है, हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, चलिए, कहां तक हम लोग पहुंच गये थे, हम लोग पहुंच गये थे, सुप्रिम कोड खतम हो गया था, है, चला, यह 147 तक हो गया था, अब कौन है, अब भीया, controller and auditor general, CAD, क्या बात पिट्ट, हम, control order general कहां था गया, से लेके, 151, 152, 151, चलिए, क्या है, 146 में, आर्टिकल 148 में, यह दिया हुआ, कि controller order general होगा, ठीक है, controller order general का काम क्या है, जैसे नाम है, कि audit करना, ठीक है, कितना भी consolidated fund of India, consolidated fund of states से कोई पैसा कहां पर किता खर्च हो रहा है, उस सब की report बना के president साब को देना, इतना सखाम है, ठीक है, एक question आता है, कि कौन कौन सी constitutional bodies होती है, constitutional bodies, ठीक, constitutional bodies कौन कौन सी है, जो वो सारी bodies, जो direct, वो सारी bodies, जो direct constitution से power drive करते हैं, कहने का मतलब है, जिस भी body के बारे में, constitution में direct provision दिये हुए हैं, वो constitutional bodies होती है, जैसे controller, order general, finance commission, commission, और UPSC, union public service commission, और, और कौन कौन है, attorney general of India, advocate general of India, और election commission, जिसके बारे में भी हम लोग constitution में direct पढ़ेंगे, ठीक है कि constitution में उसके बारे में direct provision दिये हुए हैं, वो सारी constitutional bodies होती हैं, एक हम लोग कहते हैं, extra constitutional bodies, extra constitutional bodies क्या, कि जिसमें parliament ने constitution से power drive करके उसको establish किया, और किसी act के थूँ, जैसे national human right commission, NHRC, ठीक है, जैसे national commission for women, जैसे national commission for children, ठीक है, national commission for SC, national commission for ST, यह सब constitutional bodies हैं, क्यों, क्योंकि इनका direct provision constitution में दिया हुए है, दो बाते बस simple समझ लो, अगर आप कोई भी चीज पूर दिया जागी, यह constitutional bodies हैं कि नहीं हैं, अगर आपने उसे constitution में उसके बारे में पढ़ा है, अगर आपने नहीं पढ़ा है, तो वो constitutional body नहीं है, तो वो extra constitutional bodies है, extra constitutional bodies इसे parliament by law establish करती है, ठीक है, national human rights commission किससे हुआ है, human rights commission जो 1991 पास हुआ था, उससे power drive करता है, ठीक है, जो किसी act से power drive करते हैं, extra constitutional, जो constitution ने power drive करते हैं, वो constitutional bodies, ठीक, very good, क्या होगा, 140 की भईया, controller, outer general होगा, ठीक, और क्या, president द्वारा point होगा, और क्या, design करना है, तो president को करेगा, qualification क्या चाहिए, as a, qualification नहीं, और इसका removal कैसे होगा, removal कैसे होगा, as a judge of supreme court, जैसे supreme court judge का removal होगा, तो वही same ground, कौन कौन से थे, misbehavior, और incapacity, है, कोई दिकत, बस, इतना सा ही, 148, देखो भाई, क्या दिया हुआ है, 141, क्या है, there shall be a controller, outer general of India, who shall be appointed by the president, and by the under the man, seal and remove from his office, like ground of the supreme court judge, every person appointed as a controller, oath कौन दिलाएगा, present दिलाएगा, दूसरा ये बोलता है, तीसरा, Stanley I launch, जैसे parliament fix करें, जब तक नहीं fix करें, setting schedule के साफ से दिया जाएगा, ठीक है, और चौथा, हाँ, एक वाय कोई controller, outer general, shall not be eligible for further office, either under the government of India, or government of any state, after he cease to hold his office, ठीक है, कोई भी controller, outer general, retirement के बाद, कोई government job, या कुछ भी नहीं कर सकता, मतलब उसमें नहीं आ सकता, ठीक है, और और, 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 हाँ, और, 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 हाँ, और, कुछ नहीं काम का, ठीक है, सब फालतुख चीज़ें, ठीक, और जब rules कम लोग देखेंगे, इसमें नहीं दिया हुआ है, कि इसका time period किता है, 65 साल, या 6 years, ठीक है, जो पहले आ जाए, ठीक है, एक बार कोई पॉइंट हो कि कितने साल के लिए जाए सकता है, 6 साल के लिए है, और, या 65 साल, ठीक है, जो पहले आ जाओ, समय बहुर, रेटार हो जाएगा, 149, इतनी ब्लंदर मिस्टेट करता हूँ, इतनी सी बात है, और, कुछ नहीं पढ़ना है, जियाक कर लेना, बस 145 में कहा है, 149 में ड्यूडीज है, और फिन, 150 में फॉर्म आगा अकाउंट है, या और एक से क्याउंट में, रिपोर्ट है, और रिपोर्ट, चलो, अब आजाओ, पार्ट 6, स्टेट, ठीक है, स्टेट, स्टेट में क्या दिया हुआ है, सबसे पहले तो स्टेट बता रहा हुआ है, कि स्टेट कौन कौन से होंगे, जम्मू और कश्मीर को छोड़ के सारे स्टेट होंगे, स्टेट में क्या होगा, गवर्नर होगा, ठीक, इसमें एक प्रोवीजो है, जो की जोड़ा गया था, सेविंथ अमेंडमेंट में, की एक गवर्नर टू और मॉरस के लिए हो सकता है, ठीक, एक ही गवर्नर टू और मॉरस स्टेट के लिए हो सकता है, 154 क्या होगा, एक्जेक्जेटेव हैड अफ स्टेट होगा, क्या ही लिख रहाय हूं ऐसे ही समझा दूंग, 152 में kan ignorant जैसे दिया हुआ, गवननर ऑफ स्टेट क्या होगा दिया सल्वी गवननर फॉर इच स्टेट वी दो देख लो सेविन्थ टीक वन फिप्टी फॉर एक्जिगुटे पावर ऑफ स्टेट एक्जिगुटेव हैड कौन होगा गवननर होगा 155 अपॉर गवननर कौन अपॉर प्रेसिडेंट करेगा 156 टर्म ऑफ ऑफ स्टेट दो बाते हैं एक तो फाइव यह और दूसरा होल्ड ऑफिस प्लेजर अफ प्रेसिडेंट ठीक है दो बाते हैं अगर टर्म पूर्ट पीया जाए तो वो और किसके उसके प्लेजर पे तो प् किया है ठीक है और प्वाससेडेंट के केस में वे किसको रिजाइन करता है दंग प्रेजर लगेंकेश को सब्सक्तिज कए करा 157 क्वाइशन क्या है 157 में कвैलिफिकेश नहीं है बस दो बात kalo सटेंटेशे साल से ज़्यादा यह जो बस एक सट थाउन कंडिशन ऑफ गवर्नर्स ऑफिस 158 बताता है कंडिशन ऑफिस क्या होगा कंडिशन यह है कि कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट ना होल्ड कर रखा हो और आप किसी भी हाउस के पार्लेमेंट के या किसी भी हाउस के मेंबर ना हो बस चलो गवर्नर को ओफ कौन दिलाएगा चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोट समझेगी नहीं ध्यान रखना ठीक अपॉइंट जरूर प्रेसडेंट कर रहा है लेकिन गवर्नर को ओफ कौन दिला रहा है चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोट वेरी गोड एक सो साथ डिश्चार्ज ऑफ करेगा यह सब तो इसमें दो रूल हैं आगर गवर्नर के अपसेंस में या तो चीफ जस्टिस ऑफ डेट हाई कोट जहां का वो गवर्नर है वो फंक्शन परफॉर्म कर सकता है उसके या या कोई नेबरिंग स्टेट का कोई गवर्नर है उसको दे सकते हैं ठीक है पैसिडें को मालों MP के कि गवर्नर को इन-चार्ज दे दिया या चीफ जस्टिस ऑफ Thunder को पास है जैसे प्रेजर्ट के पास है वैसे गवर्णर के पास है वहां पर 72 में है वहां यहां पर 161 में है ठीक है इंपोर्टन आटिकल है याद कर लेना extent of duty power of the state अब यहां पर council of ministers होगे एक सो त्रेसेट में कि council of minister होगे to aid and advice to governor ठीक है वैसे ही है कि council of minister headed by the cm to aid and advise the governor general जैसे वहां पर article 74 75 थे यहां पर 163 164 है ठीक है 164 में क्या है आदर प्रोविजन says to ministers कि भाई या chief chief minister होगा council of ministers होगे और दोनों को पॉइंट governor करेगा ठीक है cm को तो पॉइंट governor करेगा council of ministers को जो है with the advice of the cm ठीक इसमें प्रोवीदो जोड़ा गया है कब जोड़ा प्रोवाइड डैड़ है जोड़ा उड़ा नहीं गया पहले से ही है कौन सामल बात करने 164 क्या है इसमें है एक ठीक ध्यान करना cjmo ठीक है cjmo कौन होता है cjm साब होता है cjmo है जार्खंट महारास्ट्रा और उड़ीशा इन चार में क्या होगा इन चार्ज में minister of tribal affairs भी होंगे कि मिस्टर आफ ट्राइबल एफियर्स ठीक कि महारास्ट्रा नहीं MP है cjmo ठीक 36 जार्खंट MP और उड़ीशा इन चार स्टेट में क्या होंगे minister of tribal affairs भी होंगे ठीक है बाकी सब में तो सारे मिनिस्टर तो होंगी होंगे लेकिन इसमें minister of tribal affairs भी होना चाहिए उसके बाद वही सारी चीज़ें कि 91 में यह जोड़ दिया गया था कि वहाँ पर आर्टिकल 75 में वहने बन भी जोड़ दिया है जिसमें यह वह लगा था 15% से ज्यादा आपके council of ministers नहीं होंगा मतलब जित्ती आपकी में collective में दो में क्लेक्टिव जे इस्पांसरिटी की बात की गई है ठीक है तीन में वह यह वह तो तो की बात की गई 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 गवर्नर दिलाएगा चार में कि अगर six consecutive months से माल अच्छे मैंने वह बात करते हैं ठीक है जो पहले थी चलो दुबारा उसको repeat करने से क्या होगा कि एक सब्सक्राइब एडवोकेट जनरल फॉर स्टेट है ठीक है यहां पर टॉनी जनरल ऑफ इंडिया था वहां पर वहां पर शेयत्तर में और यहां पर एक सब्सक्राइब में क्या है एडवोकेट क्या होता है बहुत से लोगों का अबजेक्ट टाइब कोश्चन ऐसे गलत हो जाते हैं कि वह सौफते हैं यह गवाट टिक मार दी अ फिर भी यकीन नहीं है अरे यार चैतर नहीं पर पर शेयत्तर में अरे यार कोश्चन चलो कर इस पर आओ कहां चलो हां एडवोकेट जनरल और अफ स्टेट कौन होगा एडवोकेट जनरल ओप सस्टेट कौन अपउंट करेगा गवर्नर अपॉंट करेगा वह वह उसके बाद में और कुछ नहीं है इसमां Кब तक होड करेगा दुरिंग धन कसा आप भुवर्नार duties of chief ministers as respect for furnishing the information to the governor state legislature constitution of legislature in state 168 constitution of legislature state का मतलब क्या है कि क्या होगा state legislature होगा ठीक है और मजबूर हो जाता हूँ लिखने के लिए 168 क्या होगा यह बताता है constitution of state legislature कि हर state में क्या होगा एक state legislature होगा governor होगा ठीक है और कुछ state में seven states दिये हुए है जिसमें क्या होंगे state council state legislative council ठीक है mlc जिसमें होते हैं ठीक है यह तो mla होगा यहां पर mlc कौन कौन से साथ state हैं देखो महराष्ट्रा आंद्रप्रदेश बिहार यहाद अर्कना साथ कुछ दिया जाए कि mlc कहां कहां पर हैं member of legislative council कहां कहां पर भी होते हैं यूपी में तो हैं हैं ठीक है उसके लावार कहां कहां अंध्रप्रदेश बिहार महरास्थ्वा करनाठका तमिलनाडू तेलंगना यहां यहां पर दोसक्रणने हैं बटते हैं इक होता है बहुत शाय इस ऍहां पर यह दोनों हाउसे हैं जनरली एक ही हाउस होता है ठीक है कौन सा मेले वाला इस्टेट लाइसलेटिव असेंबली वाला कौन कौन से साथ है यह देखो आंत्रपडेश बियार भारास्ट्रा करनाटका तमिलनाडू तिलंगना और उत्तरपडेश ठीक चलो यह दो मेन के नाम दिए हुए है कि उसको जो लाइस्टैडटीव काण्सिल को एंगे है इसको लाइस्टैटिव अगर लाना चाहती है तो वो अपने यहां से अपनी legislative assembly से उसे majority, special majority में pass करके parliament को बेज़ दे, parliament जो है कर देगी और जिसके state में है उसको हटाना, abolish करना है तो फिर वो legislative assembly में जो है उसको pass करके special majority से, special majority मतलब two-third और वो parliament को बेज़ दे, parliament कर देगी इतनी सी बात है, composition of legislative assemblies, 170, article 170, composition क्या होगा, कम से कम 60 ज्यादा ज्यादा 500, ठीक है, किसमे, MLA, किसी भी state में कम से कम दित्ते होंगे, 60 होंगे, ज्यादा ज्यादा 500 होंगे, अब इसी हिसाफ से, वो जब लोग महाँ पर पढ़ रहे थे, इसी हिसाफ से, इसका 15% वाला, 15% से ज council of ministers नहीं होंगे, तो इसी के 15% जितने होंगे, मान लोग किसी एक state में 100 हैं, ठीक है, तो उसी हिसाफ से हो जाएगा, और कुछ दिया हुआ है, और कुछ नहीं दिया है, दो ऐसे state है, मिजोरम और गोवा, जहां पर जो आपके ML है, ठीक है, 40 ही है, समझेक नहीं, वैसे कम से of legislative council, इसमें बहुत ड्रामा है, कि एतने percent यहां से लिए जाएंगे, इतने percent यहां से दे रहे हैं, लेकिन आप यह देखिए, जहां पर जितने MLA है, जिस state में, अगर उसी में MLC भी है, तो वो MLA के one third ही होंगे, समझेक नहीं, one third है, not not exceeding one third, ठीक है, for example, किसी एक state में 300 MLA की seat हैं, ठीक है, अब वहाँ पर legislative council भी है, MLC भी है, तो यह इस साब से कितने हो जाएंगे, सौ से जादा नहीं होने चाहिए, समझेक नहीं, सीदी सी बास, one third, duration of state legislature, duration वही है, अगर MLA वाली बात है, मतलब state assembly वाली बात है, तो state assembly पांस साल के लिए होगी, अगर emergency, emergency state में लगी होई है, तो एक साल तक extend हो सकती है, लेकिन जब से emergency खतम होई है, उसके 6 मैने ज्यादा तक continue नहीं रहेगी, अगर expire हो चुकी है, ठीक है, और दूसरी बात, और अगर MLCs है, legislative council भी है वहाँ पर, तो legislative council के case में वो कभी dissolve नहीं होती, हर दो साल में one third जो है, retire होते हैं, तो इस आप से 6 साल हो जाती है, वैसे ही जैसे, upper house, lower house वाला होता है, वैसे यह साब किताब होता है, इसका, ठीक है, qualification for membership of the state legislature qualification क्या है, qualification वही है, citizen of India हो, MLA के case में, legislative legislative assembly के case में, 25 साल है जोनी चाहिए, legislative council के case में, 30 साल है जोनी चाहिए, कम से कम, बस, 114, session of state legislature, prorogation, resolution, बिल्कुल similar है, ठीक है, पढ़ लेना, कुछ नहीं है, इसमें, पूछे भी नहीं जाते हैं, ठीक, आपकी किस्मती खराब हो, तभी इसमें से आजा बना नहीं आता है, ठीक, अभी तक जितना बता दिया है, उतना तो याद कर लेना, ठीक है, starting के देड़ इन आप ही, जैसे घर का रास्तै, किसी को याद नहीं करना होता है, वो इतना आता जाता है, कि वो याद होई जाता है, ठीक है, बिना देखे, बिना सोचे, वे पने आप ही, उसकी बाइक वाहां पर मूड़ती रहती है, या, साइकल ю, पैदल, अपने आप पैर, वाहां कि बरोसा रखो कोई दिक्कत वाली बाद 213 याद रखना ओर्डनेस मेकिंग पावर ओफ गवर्नर गवर्नर के ओर्डनेस मेकिंग पावर 213 में है और वहाँ पर प्रेज़न किती दी वेरी गोड 123 है 123 चलो अब आजाओ हाई कोट पे चैप्टर फाइव कि हाई कोट होगा 214 में 214 से 237 तक है ना एक्जाम देने के बाद बताने जरूर आना ठीक है कि कैसा हुआ एक्जाम देने के बाद लोग भूल जाते हैं ठीक है नहीं ऐसा नहीं है बहुत से लोगों कमेंट की है एक्जाम देने के बाद ही वाट्सेप पे कमेंट आते हैं कि सार्व हमारा पेपर बहुत अच्छा हुआ हुआ अपना रेजल्ट भेजते हैं ठीक पहले तुम्हें शेयर नहीं करता है लेकिन अब इंस्टाग्राम पे शेयर भी करता हूं ठीक जो भी मुझे कुछ भी बेजता है जी बनाके भेजता है या कुछ भी ऐसा तो इंस्टाग्राम पे अब है करता हूं ह। हाइक पोट कहां से कहां तक है ह। लॕ सट्वु conve गए हॉrió मारा ऑर्टिकल neighbors ईत्वड़ कोर्ट क्या होगा हरी कोट हुआ हरिस्टेट में अइक्यु एक ओपर ही कोड़ होगा आर्टिकल तू-फिप्टे इन क्या होगा दिनले होगा क्या कि आपको मालूमी है 216 आफ हाई कोड क्या होगा कि कॉंस्ट्यूशन कैसे होगा कि वह एक सी जी आई होगा वह चीफ चीफ जस्टिक आफ हाई कोड और उसके लावस्टा चदर जैसे आफ पॉंटेट वाई दी कि सत्रा अपोंट्मेंट और कंडिशन आफ ओफिस जजज आफ दा हाई कोड क्या होगा बहुत कौन आपनेंट मैंने बताया था हाई कोड हो चाह सुप्रिम कोड दोनों का सेम भाई एक अलोगियम स्टम कौन कौन सीजिए आई पैस्ट्रेंट विद्दा कंसल्टेशन आफ द होगा ठीक है अलब उसमें चेंज नहीं कर सकते जो बोलेगा भई पैस्टेंट्स आपको मानना पड़ेगा ठीक है ऐसा नहीं है अपनी मर्जिस किसी को बनाने और क्या है एज इनकी 217 में एज किती है 63 साल 65 साल सोरी 62 यह ठीक है और उसमें 65 साल थी ठीक और कौन कॉन कॉलिफिकेशन क्या है क्वालिफिकेशन यह या तो वह 10 साल से ज्यादा ज़्य रहा हो ठीक है चुडिशियल ओफिसर्स यह दस साल से ज्यादा प्रैक्टेस कर रहे हो हाई को होड में टीक इस्में डिस्टिंग्यूश जूरिस्ट नाम की कोई का होता है ठीक हो वही कि रेजलुशन पास होगा दोनों हाउसे से मज़र्टी से उसके बाद प्रेस्टेंट उसको करेगा ग्राउंड वही होंगे मिस बीएबियर और इनकैपेसिटी वैले गोट एक बस है तो इसका सबसेक्शन 3 देखिए कि 217 का सबसेक्शन 3 क्या है वो यह बोलता है कि एज एज ओफ दा हाई कोड जज वहाँ पर एज ओफ दा हाई कोड जज जो था एक सो चौविस के दो में टूय में 124 के टूय में यह था कि पार्लेमेंट होगा यहां पर यहां पर क्या है यहां पर यह है क्या होगा if any question arises as to the age of the judge of the high court the question shall be decided by the president after consultation with the chief justice of India and the decision of the president shall be final application of the certain provisions relating to the supreme court to high court सब्सक्राइब करेंगे वही 124 का पांच और छे क्या है कैसे किया जाएगा और इंक्वाइरी कैसी होंगी 124 के छे में जो दिया हुआ था ठीक है तो चार और पांच सड़ी चार और पांच ओट जरूर प्रेसेंट करता है लेकिन ओध कौन दिलाएगा गवर्नर दिलाएगा ओड़ागे जो जाते हैं तो आप जान जाया है उसके लोड में नहीं कर सकते उसके इलावा अधर हाइग कोड में करो जाके या सुप्रिम कोड में करो जाके कोई दिक्कत नहीं हमें क्यों सा केस था उसी के साफ से होगा ठीक है ट्रांफर कैसे याद रखना है कि दो मेरे पीछे आओ दो इदर जाओ दो इदर जाओ और दो मेरे पीछे आओ ठीक है यहाद करेगा कैसे करेगा कैसे करेगा कैसे करेगा कालोजीयम सिस्टम में कौन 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 सीजी आइए हैं और ट्रांफर के केस में जिस हाई कोट से ट्रांफर हो रहा है उसका चीफ जस्टिस और जिसमें ट्रांफर होके जा रहा है उसका चीफ जस्टिस इन से और बूचा जाएगा ठीक बस ट्रांफर हो गया कौन सा केस था जी परेसिदेंजियल हुआ करे अब करे ङक जीस करोड़ेगा एक्टिंग चीब जस्टिस आप पॉइंट कर्सक्तेयरं क्रेंट करेंगें के सकते हैं आप दो साल मसे ज़्분 प्यूएंट करेगा ट्री कॉइंट करेंगे केस में आक्टिंग जजि उसी को यह अपॉइंट का सकते हैं जो कवालिफाइड है यह एस जजज आब सुप्रिम कोड की वो है जजज आफ अफ दा सुप्रिम कोड पॉइंट होने के लिए क्वालिफाइड है । वो जो थी जिन्होंने skin-to-skin touch में जो दिया था ना skin-to-skin touch में judgment दिया था state of वो सतीस सतीस वसे state of maharashtra कि भाई section 7 of prevention protection of children from sexual offenses act में वो नहीं आएगा कि उसने क्योंकि skin-to-skin touch नहीं हुआ था यसलिए उनों judgment दिया था वो यही थिंग वो अधिशनल जस्तिंग अधिशनल जैज आप दा हाई कोट थी का फिर उनका टाइन एक्टेंट नहीं किया गया अगर उनकी जर्मिंट सही रहते तो फिर वो पर्मानेंट भी हो जाती है आंगे जाके अधिशनल थी टाइम नहीं बढ़ाएगे बस करो कि इसमें तीन में नो पर्सन अपांटेट अधिशनल और एक्टिंग जैज ऑफ हाई कोट सैल होल्ड ऑफिस आफ्टर अटेनिंग डाइज ऑफ सिक्स्टी टू इस कोई भी अधिशनल एक्टिंग जैज कोई अपांट हो रहा है तो इसके जाज़ता है वो नहीं रहेग ठीक है अपांटमेंट ऑफ रिटाइट जैज एस एट सेटिंग ऑफ हाई कोट ठीक है दो सचोबिस ए में कि रिटाइट जो होंगे हाई कोड के अगर केसे ज्यादा है कुछ भी ऐसा है तो फिर रिटाइट जैज इसको भी हम ले सकते हैं फॉर नंबर ऑफ के लिए या लेकिन एक्टिंग और अप्लाई होता है जो एडिक्शन अपने ट्रेटोरियल एरिया में होगा या जहां जहां तक दिया होगा वहां वहां तक होगा 226 पावर आप लोग को है दीगा मैंने कल एक बाद बताई दी क्या कि 32 प्लस 139 137 139 32 और सुप्रिम कोड की 32 और 139 इलाके एक्वल पावर हैं किसकी हाई कोड की सिर्फ 226 में ठीक है कैसे यह मैं रिच्छे बताया था है की उसान आफ डिरेनफोर्समेंट अफ फंदमेंट्रूर tari को अरर्व पाट ठैट ठीए और अधर मेंतर्स अधर में धिर दोनों में ही दोसके पावर है यह यह लाप लाइन देखो इसकी 226 की पर दा इन्फोर्समेंट आफ दा राइट कंफर्ट बाइपार थेर्ड एंड फॉर एनिय अदर पर्पस फॉर एनिज पर्पस में यहां पर फॉर एनिज पर्पस में इनके पास पावर आती है बंट इनाइन में ठीक चलो को तो यह वह कंफर यह भी कुश्चन आ जाता है कि क्सके पास ज्यादा पावर है आर्टिकल 222 पास पास कि आर्टिकल 222 में नहीं चाहिए आर-टिकल 227 में आई कोmitt पावर 227 power of superintendents over all court by the high court पता ही है high court है तो जितनी subordinate courts है उसके सब के पास सबको जो है superintendents करने का power इनहीं के पास ही है 228 transfer of certain cases to high court अधा गंटाई ही हुआ है लगा है इसा है पता नहीं किता है हो गया एक्चुली में लड़ चलीगी तो लेक्चर लेट रिकॉर्ड करने स्टाट किया ठीक टाइमिंग होती है आप द्यान देना जिप्ति आपके पढ़ने के टाइमिंग होगी इस टाइमिंग में आपको जैसे मान लो कि मेरा टाइम है पढ़ने का सुबह नौ बुझे से और एक वजे तक तो बारा बुझे के बाद ही मुझे ऐसा लगने लगता रियार बाउट टाइम होगया बाउट टाइम होगया और बाई मैं दफ बजे स्टार्ट करूं तो भी म but passport of certain cases to high court hai quote क्या करेंग कुछ इस हृoi code कऊसे अफुद उठा लेगा कैसे अगर वो kill should here substantial question of law important substantial such question involved substantial question of law yeah do yeah substantial question of as to the interpretation of the constitution ठीक है substantial question of law को या होते है वो question of law जिसके एक तो वो public importance के लिए होते है ठीक है general public importance की वो question decide करना वो जो question होता है general public importance का होता है दूसरा उस पे कोई भी strict law लग कोई भी specific law या high court की कोई guidelines नहीं है तो उस cases में क्या होता है तो फिर वो यह high court जो है उसे खुद उठाता है वो question decide करता है वो question decide करके बापत बेज़ देता है या case उठाता है पूरा case ही dispose of करता है पूरा case ही खुद decide करता है ठीक है चलो कि दोसोनतिस officers and servants and the expenses of the high court 230 extension of jurisdiction of high court to unit territories कि भाई या parliament चाहे तो कि युन territory पे भी वही high court को पावर दे सकता है ठीक है एसब्लेश्मेंट और common high court for two and more states 231 पार्लेमेंट चाहे तो एक high court जो है दो या दो स्टेट पे भी jurisdiction बना सकता है ठीक है कि एक ही high court के दो या दो से ज्यादा high court मतलब स्टेट्स में है अप्लाई होती है उसका जो जो डिक्सन पेगा व्यादी गूड दो सबत्रेश्मेंट तक क्यों लिख दिया था मैंने हाँ कि अरे सबाडिनेट कोर्स भी ले गया इसी में है इसी लिए सबाडिनेट कोर्स जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं ठीक है सबाडिनेट कोर्स के बारे में भी कॉंस्टिशन प्रोविजन्स हैं ठीक है कहां से 233 से 207 तक ठीक 233 में डिस्टिक जजज साब की बात करते हैं 233 में डिस्टिक जज क्या होता है डे टाको कों करेगा ज़नेर करेंगा करेंगा ठीक या तो वह लेडी उसमें set वूर्विस क्यों सेवीनेट सब नोगे जिए जटे भी होते हैं सबको गवनर पाइंट करता है ठीक या सेविन ये इस प्रैक्टिस एज एड़ोकेट या प्लीडर ये है विए ये है क्रमोचन हो के आए हो पेरमोट हो के ठीक या तो अब आपका किससे होगा सिवील जाज डीज़न्द ठीक ऐब बनेंगे सीवेल जाज सीनिर डीजन्द मनलब जे-म सेकंड क्लास अगर उसमें CRPC देख लें तो फिर जे-म फिर फिर A-C-J-M फिर C-J-M फिर additional session judge फिर assistant session judge फिर session judge appointment of district judge appointment of person 2b and the posting and promotion of district judge in any state shall be made by the governor of the state in consultation with high court governor with consultation of high court high court chief justice of high court consultation of high court लिखा हुआ है ठीक है ये भी ध्यान दीजेगा दूसरे में ये है कि a person not already in the service of the union or the state shall only be able to be appointed at the decision if he has been for not less than seven years and advocate or a pleader or recommended by the high court for appointment ठीक है ये तो साथ साल से प्रेक्टिस हो और रेक्मेंड़ वाई धी हाई कोट हो इसको तो खतम करी लेते हैं यार कुछ नहीं है नहीं है ये अपनी काम की बात है दोसो चौतिस इसी में तो हमारा होगा आपका होगा हमारा मतलब सबका पढ़ने वालों का समझे की नहीं दोसो चौतिस क्या बोलता है दोसो चौतिस बताता है क्या है रिकूर्ट्मेंट ऑपसंडर देंडिस्टिज़ जुदिशल सब्सक्राइश कैसे होगा गवर्नर और इसे आपका मतलब नाम हो जाता है फिर उसके बाद की ओसे एक आपका अपॉंट्मेंट लेटर आता है खटाक सीना समझे के नहीं घर के पते पे कंट्रोल ओवर सवर्ड डेट कोट्स दो सपैतेज किसका होगा कंट्रोल भाईया हाई कोड का होगा और किसका होगा इंटर्प्रेशन अब दो सब्सक्राइशन को बताता है कि डिस्टिक जज में कौन कौन आएगा ठीक है इसमें देखो, काम का है, कभी का पूर दिया जाता है, district judge में कौन कौन आएगा, judge office city civil court, ठीक, पहला, judge office city civil court, दूसरा, additional district judge, तीसरा, joint district judge, तीसरा, चौथा, assistant district judge, ठीक है, additional assistant and joint, ये तीनों district judge, district judge है, और judge office city civil court, भी ध्यान रखना, ठीक है, chief judge office small cause court, ठीक है, chief judge of small cause court, chief presidency magistrate, additional chief presidency magistrate, session judge, additional session judge, और assistant session judge, समझेगे, ये ये, आपके district judge में आएगे, ठीक, district judge में कौन कौन आएगा, ये बस ध्यान रखना, city civil court, एक आपको confuse कर सकता है, और ये district judge जहां जहां पर लगा हुआ है, चाने additional हो, चाने assistant हो, चाने joint हो, वो सब, और chief judge of small cause court, और chief presidency magistrate, additional chief presidency magistrate, session judge, additional session judge, और assistant session judge, तीन चार वाँ इसको पढ़ लेना, दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक है, चलो, application of the provision of this charter to certain class of classes of magistrate, पारड़ेना, कुछ नहीं है, तो सब्सक्राइब, पढ़ते जाएगे, ऐसा थोड़े सारा पढ़ाना, क्या फाइदा जब उसमें से आता ना हो, समझे कि नहीं, मेरा ये काम है, कि आपके समय जो आपका PCS टाइम है, उसमें अच्छे मलब जितना ज्यादा आपके questions आ जाएगे, फस जाएगे, ये भी नहीं छोड़ना है, कि जहां से आते हैं, वो छोड़े जारें, जल्दी जल्दी चक्कर में, ऐसा भी नहीं, लेकि जहां से आता ही न चलिए, तो कहां तक हो गया तम लोग का को गया तहां पार्ट 6 संदोग का सटेटंटक टेक है गवरनर था और और हाई पॉझसांब quéर था सबाइड कोर्स्स था कोकॉट समझे हाथ typically था ? तो यह साथ जो है अब यह स्टेट है यह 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 है यह समझे खने तो यह साथ जो है एक ही इसमें था 236 वह खाली है पहले क्या था कि जो पिंसली स्टेट्स थे राजा माराजा वाले ठीक है जोदपुर के राजा जी है यहां के हैं मद्ध भारत के हैं इधर के उदर के वो सब जो है तो उन्हें भी स्टेट का दरजा दिया हुआ था वो भी अपनी आर्टिलरी बना सकते थे ठीक है वो भी अपने इंफोर्समेंट के लिए उनके पर भी यह कि अपने जो एरिया है वहां पर कैसे रूलिंग करें वह सब उनको दिया हुआ था पिंसली स्टेट कि उन्हें पैसा दिया जाता था वह सब जब संभीदान जब भी है ठीक है माधर आउशंदिया करके ध्यान लगना में पिंसली स्टेट का यह ठीक है उन्होंने केस किया देख सकते है चलो पार्ट येट यूनिन टेटरी टीक है युनिनेटरी में कुछ देखना है कुछ नहीं देखना टू तू थाटिनाइड आइडिस्टेशन आफ ऄप्रेस्टेंट छे वहां पर कोई ड्मिसेटर करेंगे तडीनाने करेंगे जोएनिंग कोई फ्रिक मैं इंस्थेटर और तो थार्टी नाइन ए ए रिएशन ऑफ लोकल लेश्लेटर और कांसल ऑब मिनिस्टर्स और बोट फॉर सर्टेन उनिन टेर्टरीज ठीक हम की है टू थार्टी नाइन बोलता है कि कुछ यूनिन टेर्टरीज में क्या है कि हम वो कर सकते हैं वहाँ पर क्या होगा स्टेट लेश्लेटिव एसेंबली मतलब लेश्लेटिव एसेंबली और कांसल ऑफ मिनिस्टर्स का भी प्रोविजन डाल सकते हैं ठीक है जैसे आप इस समय दो स्टेट हैं मतलब दो यूनिन टेर्टरी ऐसी हैं वैसे तो डेली भी है लेकिन डेली के लिए अलग से दिया प्रोविजन फॉर डेली कब जोड़ा गया था सिक्स्टी नाइंटमेंट में ठीक है चलो तो टू टू ठाटीनाइट में क्या था कि बाइक कुछ ऐसे पॉंडिचरी है और वह है जम्मू कस्मीर भी अब हो गया है ठीक है यह दो हैं और बस यह आर्टिकल याद अखना ठी यह दिया हुआ है टू ठाटिनाइट डवल ए में इस पेशल प्रोविजन फॉर डेली दिया हुआ है जो की जोड़ा गया था सिक्स्टीनाइटमेंट में वस अंदर कुछ नहीं है उसमें कोई काम का नहीं है कि या तो हाई कोट अलग से बना सकते हैं या कोई एडज्वाइनिंग स्टेट के हाई कोट है उसे पावर इंचाद दे सकते हैं कि वह यह यह है यूनिटेट्री आपके अंडर आएगा समझे की नहीं जैसे डेली का अपना है बहुत से का इसका किसी ने किसी अड़्वाइनिंग स्टेट जो होता है उसके हाई कोट के पास पावर होती है हूं दो सो एक तालेस दो सो ब्यालेस यह तो हटी गया ठीक है पंचायत आगय पंचायत काय की बात करता है लोकल सेर्फ गर्मेंट की बात करता है ठीक हमें मालूम है अल्टिकल फूर्टी में इसके लिए इसपेशल लौ बना सकती है तो उसी पावर के इस्तिमाल करते उए 73rd में में क्या किया इन्होंने नाइन चैप्टंव पाट-9 जोड़ा पाट-9 में क्या किया हुख उन्होंने पंचायत के वारे में बता आया पंचायत के है अद यह लोकल सेल्फ गवर्मेंट कि बात करता है ठ्यक्वli क्या फफ़å लोक Ol सेल्फ गवर्मेंट के खार किसे एंडिया में तो लॉर्ड रिपन्थ सबसे पहले इसकी शुरूआट जो है लोकल सेर्फ गवर्मेंट की मुनसिपलिटी के फिर्म में किसने कि लेकिन फादर ओफ लोकल गवर्मेंट लॉर्ड विपन्स आपको माना जाता है थिक है दो अमेंडमेंट हुए था 73rd 74th दोनों 1992 में हुए थे ठीक है दोनों 73rd 74th दोनों 1992 में हुए थे थीक है 9b है जिसमें कोपरेटिव सोसाइटी की बात की यह बोच जोड़ा गया 97th अमेंट में वेरी गूड तो इसमें क्या है कुछ कमिटीज हैं ऐसे ही नहीं बन गया ठीक है लोग कुछ लोगों का मानना है कि अगर मात्मा गांदी के अगर कॉंस्ट्विशन बनने से पहले डैथ ना ही हो थी ठीक है इनफोस्मेंट तो यह पंचाय सिस्टम जो है वो पार्ट मलब यह डीपीस पिमना डाला जाता वो पहल सबसे पहले बलबन्तराय महता कमेटी में ही सिस्टं की बात की गयी ठीक है ठीडीर सिस्तम की बात स्विख कैसे कि टीन विल्य गजिख ठीक पहला तो रिविलिश लेविल पे थींपा कूरें ए एक और कमिटी थी जी एम वी जील वी क्या नाम था यार एक मुझे आ रहा है कि नहीं आ रहा है ज्यादा भाई नहीं गया भाई जी वी के राओ समीटी कमिटी जी वी के राओ कमिटी पूस दिया जाता है कि बाई पंचाइटी रास से कौन कौन सी कमिटी जिलेटेड है और एलम सिंग भी कमिटी यह कब आई थी है 1952 के आसपास की है यह असोग महिता कमिटी 1977 के आसपास की है 1957 77 और यह दोनों 86 की है यह दो यह जैसे कि हम लोग को देखी रहे है किसमें पार्ट 9 में है ठीक पार्ट 9 पहले खाली था इसमें वह थे जो पार्ट डी में जो स्टेर्स वहijn उनके भारे में दिया वह था ठीक जैसे स समयाल लों लोगी died website उसमें कुछ है थोड़े तो आंगे चलिक हम इको जोड़ना पड़ै तो हम part satisf bonito से डाल सकते हैं ठीक ६ैसे पार्ट 9 खाली था था तो उसी में यह 73 अजरे लिए Baptist देखते हैं क्या है इसमें पार्ट नाइन भी जो था पहले उसमें सब्सक्राइब बाटा दिया गया था ठीक है उसके बाद में इसमें सब्सक्राइब में पंचायद किला डाल गया ठीक है दूसो क्या सब्सक्राइब ज Hayab Patman 233 में आप सब्सक्राइब में क्राइब ऑ सब्सक्राइब cash है इसमें डुमेंटसक्राइब बोलता है कि जहां पर है पीस लाग से ज्यादा पॉपलेशन नहीं है तो इंटर्मीडियेट डेविल पर बनाने की जरूरत नहीं है सी में कमपोजिशन पंचायत की बात करता है ठीक है इसके लिए अलग से एक्ट है ठीक है एस फोर्मेन और चीन बोलता है डिका से रेस्ट चीजिए अश्टी वूमन टीके रहा है एक दो बोलता है सिस्वार एस्छाय। वुमिन और तीन बोलता है बश्य खेंट सेठ न होगी वुमिन के लिए हम लोग सुनते रहते हैं वो tel चाहर की हम si है एस टी की तो अपना नहएं होती उसने सांद कुछ निक्रूश आ ता इस है सच हाष्ट kepfk मरलब जो टाइम प्रियोड जो पांस साल तो हाई हाई ठीक है पांस साल कब से काउंट होगा उस दिन से जब से ही एंटर्स इन इस ओफिस ठीक है पड़ो 243 ए का पहला एवरी पंचाइथ अनलस दसुनल डिजॉल्व अंडर एनी लॉव पॉर ताम इंफोर्स इल कंटिनुवर फाइव यह फ्रस्ट मीटिंग होई उस दिन से काउंट होगा ठीक है पांस साल डिस्क्वालिफिकेशन अब मेंबर से 243 एफ इसमें एक इंपॉर्टन चीज यह है कि इसमें डिस्क्वालिफिकेशन नहीं माना जाएगा उसकी एच 25 साल से तो काम है लेकिन 21 साल से ज़्यादा है तो इस हिसाब से पांचायत कितनी यह जोनी चाहिए 21 साल से ज्यादा है 25 साल से कम है कोई दिक्कत नहीं अब डिस्क्वालिफाई नहीं हो सकते 243 जी पाबर अथर्टि एफ पांचायत पाबर अथर्टि क्या है इनको वो दिया हुआ है हम लोग ने कांस है कि 11 से डियूल में पांचायत के वारे में दिया हुआ है कि किन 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 सब्जेक्ट पर यह काम करेंगे ठीक है किस किस पर काम करेंगे जड़ा देख लो कितने हैं कितने हैं अठारा अठारा थे कुछ कि 11 से डियूल 243 कितने हैं अठारा जो है ट्वैल से डियूल में थे ठीक है उन्तिस सब्जेक्ट मेंटर दिये हुए इसमें ठीक है कभी गार पूर्फ दिया जा था दोस्त यह भी ध्यान लगना किते में दिया हुआ हुआ किस किस पर यह पंचायत मलब पंचायत जो है किस में काम कर सकती है ठीक है समझेंगे तो आई में क्या दिया हुआ है मुंसे परेटी दिया हुआ है कि अ नगेज़ों चुछा जाता है तौन बताता जा रहा हुँ त्व चैसमें कुछ भी याद करने जोह नहीं है बहुत पूचा जाता वस्य मालूम होना चाहिए कब जोड़ा गया था और इसके साथ साथ 12 सेडियूल जिसमें 12 सब्जक्ट में दिये हुए कहां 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 का सकता है 12 नहीं इठारा अठारा दिये हुए यहां पर 29 दिये हुए ठीक है और मालूम तो ही कब जोड़े गयती है इसके साथ ही जोड़े गयते हैं तैंट में का एंटी डिफेक्टनल अफ फिप्की सेगेंड में आया था नाइन्थ में फस्ट आवेंड में में आया था वह जो लेंड लोग उसमें डाल दिये गया थे ठीक आठ तक तो पहले से थे ही आठ में क्या है आठ में मनिश कश्यप मनिश कश्यप की राम है हाँ है अग्रेसिव बात करते हैं रेपोर्टिंग नहीं करने जा रहा है युद्ध लड़ने जा रहा है है हमारे बिहार के बहुत बड़े नेता तेज प्रिता व्यादव से पूछ रहे थे कि आप बताए कि बोचपुरी भाई आठ डालने चाहिए सकते gusto में जालने जाए कि डालने पंसके वी तो उन्हें लग रहा की पहले मिर साथ में यहीं साथ की और गाला हुआ आप कि आदमें तेज पिताव अपने ताज दासू है वाईसा अगा चलो नाइन भी कोपरेटिफ सोसाइटीज कब जोड़ा गया था नैंटिस सब्सक्राइब में कुछ भी नहीं है इसमें पड़ने को मौ जाए आप लोग यह सब फड़वाई दे रहा हूं आरे नहीं आता इसमे सब्सक्राइब में क्या है सब्सक्राइब कुछ नहीं 2424 से बस दो यह आर्टिकल है कुछ पड़ने को इसा नहीं है चलो जिलेशन आ गया 11 टीक है पार्ट 11 याद करने तो बहुत आसा नहीं 11 एक का एक से जिलेशन मतलब एक स्टेर का दूसरे यूनियन से देले सिर अब ख आतम हो जाएगा जल्दी आप कुछ नहीं रहा है दो तीन टॉपिक बड़े बड़े रहेगा ना आप कुछ है लिए अंदर चिज़मे को हुआ दो देखो क्या प्लागा बड़ें शक्राइब लो पार्ट 11 टीक immer इसका इस mm गइ Śबले सिर इसन नकी की बात करताई रिले फाइनिसयल ही कि वांट लिये कि फाइनिंश ठीक है ये यूंइन के स्टेट के साथ यूंट के स्टेट के सा द congratulations to पार्ट ग्यारा में ही दीये हुएं ये पार्ट 14 में धी फानिंसियल ठीक है श्म Hayır मैं चलो भारणуют व्रटिकलrist पूर्टी फाई यह बताता है टैर्टोरल जुन टैरीन टूरेयल जुरिटिक्शन पार्लेमेंट जो है वो पार्लेमेंड कि婆्ट के लिए पार्ट के लिए आट या पोल In思緬 पार्ट के लिए या पूरे स्टेट के लिए पार्ट या होल इस्टेट एक मैडेश का वोलता है कि कि कोई भी लोग अगर पार्लेमेंट बनाया है वो इसलिए वायड नहीं होगा कि उसका अपर्लेमेंक के पास एसकूसिव राइट है कोई भी चीज यूनियन लिस्ट में दी वह है उसके बारे बनाने गी ठीक लिस्ट के बारे में दिया हुआ है लिस्ट बन भी इसे बोलते हैं ठीक है और स्टेट टे पास पूरा राइट है कोई बीची स्टेट लिस्ट में दी हुई है तो वो बनाने उसके ओपर लॉग बनाए लिस्ट है सब्सक्राइब को बनाएगा बनाएगा इस सब चीज़ेज उसमें पनाय किस्में कि दिया हुआ о दिया वा पंचायद स्टेट लिस्ट में आता है पार्लेमेंट एस्टेट और एक है जिसमें दोनों लौब बना सकते हैं बोथ वो कौन सी है कनकरेंट लिस्ट ठीक है समझे कि नहीं तो लिस्ट बन लिस्ट सेकंड और लिस्ट थर्ड समझे कि नहीं समझा कि बात को समय क्या जानने के लिए कि खोलो जाद सेविन सीडियोल रखाओ जैसे आप साई सीडियोल खो लेंगे 246 लिखा भी होता है ठीक सेविन सीडियोल नीचे आर्टिकल 246 लिखा हुआ है तो सबसे पहले लिस्ट बन दिया यूनियन सेट लिस्ट अब यह जैसे डिफेंस ऑफ इंडिया नेवल मिलेटरी यह सब डौलमेंट आफ एनी आन्व फोर्स शैं और यह शब नेवल दिया हुआ है ले सेकंड दूसरा स्टेट लिस्ट है ठीक है तो इसमें जो भी काम दिये पाबलिक और मोरालिटी और यह प्रिजन और यह सब चीज़ों को लेके कौन बनाएगा इस पे इस्टेट लॉग बनाएगी ठीक है लिस्ट थेर्ड कंकरेंड लिस्ट में दोनों ही ल होता है अब मांनों जैसे कोई लिस्ट में लॉडु बनाया दूरें बनाया तो इसमें यह भी तो सकता है कि भीया का लोग कंट्रेंट लिस्ट में तो हो नहीं होना है कि एक ही सब्जक्ट पर दोन लोग बना रहा है तो यह कौन सा प्रिवेल करेगा जन्रल रूल यह है कि पार्लेमेंट के दोरा जो लौ बनाये गया होगा वही प्रिवेल करेगा फिर भी कोड ने बहुत सारी इसमें आई हैं ठीक कैसी एक होता है डॉक्ताइन और पेतेंट सबस्टांस टीक यह डॉक्ताइन इमार जोई है जब कोड ने जब केसिस देखे जब दोनों में कंट्रिक्षन वाली आए ना कि तुमने भी लोग बना दिया हमने बना दिया ओपर में आपस में और लेप हो रह दूसरा हर्मोनियस कंस्ट्रक्षन तीसरा और कलरेवल लेजिस्ट्रेशन ठीक है यह तीन डॉक्त्राइन है पेतेंट सबस्टांस क्या होता है कि जो एसेंस ओफ लॉग होगा ठीक है कि में उसका एसेंस क्या है कोई भी एक पास करने मालों कोई ओवरलैक कर रहा है तो उसका एसेंस है अगर एसेंस निकाल के यह लगता है कि भाई वह ओवरलैंपिंग दूर की जा सकती है तो वह दूर कर दो समझे हार्मोनियस कंस्ट्रक्षन क्या है कुछ ऐसा करो कि दोनों ही एक साथ चल पाए ठीक है विना एक दूसरे को इंफरिंच किये हुए क्या ब कार्ड में बात कर रहा है समझेगी नहीं कुछ नहीं है इसमें डारेक्ष दिया जाता है ठीक है थोड़ा भी अगर आपका बेसिक कॉंसेप्ट इसमें है तो आप टिक माल जाओगा हां दोसर चैलिस ए जोड़ा गया था जियस्ती इस्पैसल प्रिजन बिध रिस्पेक्ट टू गोड्स सर्विस्त्थ जिस्तीजी गब जोड़ा गया था एक सोएक अम लोग अमेंडमेंट जब पढ़ेंगे तो इंपोर्टन अमेंडमेंट भी अभी पढ़ेंगे ठीक है चिंता मत करिया तो 247 पावर और पार्लिमेंट तो प्रोवाइड फॉर्वाइड एस्टेन अडिशनल कोड देता है कि सर्टेन अडिशनल कोड्स वो बना सकती है ठीक ह कोई भी यूनियन लिस्ट में ऐसा सब्जेक मेंटर है जिसके डिश्पोजल के लिए हमने अलग से कोड बना दिया समझेंगे ने फॉर एक्जामपिल लेवर कोड हमने बना दिया ठीक है कि कोई भी लेवर डिस्प्यूट होंगे कंजूमर फोरम कोड बना दिया ठीक है राचली न यहां अधिक्ड़ी में क्या होता है न रुटिश न रही डिक रिकोर्डिंग घॉत कट्म करता हूं कोई हैत्व है ने अपने आपको कॉन देखे कर प्लाते हूं कुछ रम उता त्या रिसा जिले पर तो ओन आर्टिकल टू फुर्टीएट बहुता है जो कहीं पे नहीं दिया हुआ है उस पर कहीं पर लौप इन्ही बनाएगा है उस मिलें धिया हुआ हूँ पर कौन बनाएगा innovations fois हो इए दो सो अनचास पावर ओपारलेमेंट टू इस्टेश्ट इस्टेश्ट इन नेशनल इंट्रस्ट ठीक है उननचास पचास एक्याउन पुर्टिनाइन, 50 और 51 वो सिचुएशन बताती है जब स्टेट लिस्ट में दिया हुआ है तो कौन लाँ बनाएगा स्टेट लाइस लेचर बनाएगी लेकिन उननचास पचास क्या हों यह तीन आर्टिकल यह बताते हैं कि कब स्टेट लिस्ट में चीज़े दियु हुई है लेकिन फिर भी पार्लिमेंट लॉग बना रही है तो सबसे पहले उननचास नेशनल इंट्रेस्ट में अगर रास सबा भी करना चाहें फिर से एक साल के लिए उसके बाद उसके नहीं चुआ तो जब से उसके उसके चौलि था नहीं लेंगा उसके पाणसा नहीं किया फैसे तो फिर दियान लग नहीं आप खतम मान दिया जाएगा अगर उसे एक्षन नहीं किया गया तो यह बोलता है दोसों उनंचास लेकिन नेशनल इंटरस्पेस कब बनाएंगे जब राजसभाई यह बात बोलेगी इस पर नेशनल इंटरस्पेस पर लौ बनाओ ठीक है छे मैने बाद इसकी सब सौ्फ यह स्चैब्लिंसी के सब्सक्राइंगे जैसे ही वो खतम होगी इमर्जैंसि उसके छे महने में वो एक्षपायर हो जाएगा ठीक है चलो दो सो क्या on in consistency between love made by the Parliament under section अदर article 292 पचास and laws made by the legislature of the state 200 क्यां साफ-साफ यह क्लिर कर डेता है कि कोई बी inconsistency है मतलब the dependency है कैसी कि state law में state में जो लौ थे और जो 294 पचास ने जो Parliament लौ बनाए तो पर्लेमेंट ने जो लौ बनाए वह प्रिवेल करेगा सापसी बात क्या है कैसे याद रहेगा टू फाइब टू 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 है यह तो में प्रोविजन मालूमी है दो सब्सक्राइब प्रोविजन में इस टूपेग चाहिए हो तो जिससे में अपने आपको चेक कर पाएं कि यह आर्टिकल सही जा रहा है कि नहीं टू फिफ्टी टू क्या बोलता है अगर दो यह दो से ज्यादा स्टेट आपस मिलके पार्लेमेंट से यह कहें कि वह यह इस मैटर पर आप लौ वह बना दो जो हम सब पर 2 इन स्टेट है जो तो नहीं थे हो आता ही नहीं हमारे पास पर ले कर दो थीन स्टेट जो है वह हूं अपने पाखलिभ पहुंचा कि हमारे इस मेंटर पर आप लौ बनाओ जो हम दो तीन ठीक जए हो जो दो स्टेट उप एप्लाई होता है तो बात में उस पर अमेंट करना है तो यह नहीं कि स्टेट खुद अमेंड करने तो आमेंड भी पार्लेमेंट से ही होगा ठीक है चलो लैसेशन फॉर गिविंग अफेक्ट टू इंटरनेशनल एग्रिमेंट ठीक है दो सो त्रेपन यह कि वह आता है क्या होता है समझेगें लॉब मेड़ बाइद पार्लेमेंट लॉड मेड़ में बनाओ दूसरी बात लेकिन अगर मालो स्टेट ने लॉब बनाया उस पे और पहले से पार्लेमेंट के लॉग साथ हमारा इंकंसिस्टेंट होगा तो इस मतलब डारेक्ट याद कर लेना यार आर्टिकल कॉंसेट क्लियर हो गया समझ में आरी मुडी मुडी बात क्या इसमें गने गोत्रो जाना है पूरा समझेगे नहीं अगर कहीं से कोश्चन आते हैं यहाले पॉस्टन जे टू फुर्टी फाइफ से और टू टू फिप्टी फॉर तक समझेगे इसमें से आते हैं रेक्वार्मेंट एस टू दर्जेक्मेंडेशन प्रीवेस सेक्शन तू रिगार्ड इस अ मैटर आफ पो सीजल उनली कोई बात हूं अ हुआ है चाली है कहा तक हो गया तम लोग का दो सब पच्पन तक अले यार हजार प्रोब्लम में होती है अगर यह सोचोगे कि जब प्रोब्लम खतम हो पाएंगी तब काम करेंगे तो तो बाई वो समय तो कभी आना नहीं है बहुत सारी प्रोब्लम है क्या करूं यह है दिन तो ऐसा कोई कभी आएगा नहीं कोई काम यह कोई प्रोब्लम ना हो सब जिए चलो है कि दो सो पच्पंतिक हो गया था बिल्कुल हो गया था चैप्टर थ्री एड्मिस्टेटिव रिलेशन कुछ नहीं है इसमें ठीक है एड्मिस्टेटिव रिलेशन में कुछ में 261 पर आ जाओ सीधे है कुछ नहीं आता है इसमें समत्टू एक सट्वाइब सट्रेसर्ट यह तीन सेक्स तीन आर्टिकल सें जो पूछ दिये जाते हैं ठीक है यह फूल फेट एंड केड़ेट ऐसे पूल आएगा कि क्या है कि भाईया फुल फेट एंड करेड़ेट कि को कि कोई भी पब्लिक एक्ट है ठीक है वह सब्सक्तूइब इसको फूल फेट ऑंकरेट दिया जाएगा कोई भी जुदिसेल डिसीजन है ठीक है उसको चाहे वो यूनियन का चाहिए स्टेट का उसको फुल फेट एंगेडिट किया जाएगा विदिन टैर्टरी आफ इंडिया तो यह सीधे यह लाए जाती है कि फुल फेट एंगेडिट कहां पर दिया हुआ आर्टिकल दोसो एक्सेट में ठीक बीडेट्री तो वहां पर नौशेट में पर्लेमंट के पास पार्वर है ठीक है इन इन्टर स्टेटंट वाटर को लेके तो वह पारलेमेंट के बास पावर है ठीक इसका सब सेक्षेन टू यह बोलता है यह बनाईगी यह इन्होंने पेसिडेंट ने इंटर स्टेट कांसिल बनाईगी जिसमें क्या होता है सब्सक्राइब बनाईगी बाई कोई भी आगर आपस वह है कोई भी आपस में कोई डिस्प्यूट तक कोई बीजी तीक कोई भी आपस में डिस्प्यूट है है कोई कोई एक प्लेटफॉर्म ऐसा भी तो जहां पर सारे सीम सारे स्टेट के मिलके कोई बात अपनी रखनी हो कोई है कुछ भी ऐसी चीज़ आ रहे हैं तो उसको सॉल कर सकें ठीक है तो इस इंट्रेस्टेट कहां पर दिया हुआ है तो सो त्रेसर में कभी मौका मिलेगा इसको मिले गाई तो दीटेल में भी फढ़ेंगे ठीक है नॉलिज के लिए यह तो ऌकले के लिए बहुत अले होता है ऊप्ताय करने करने पथी है जो पूछा जाता है अतना अतना देखह और जहां से पूचह जाने को उमीद है बहुद देखके ठीक है और ऐसे तो पर जाब एक टोपिक पे बहुत पढ़ सकते हैं बहुत चीज़ है चलो तीसरा इसलेशन जो है फाइनेंस हम लोग का पार्ट ट्वैल में है ठीक है इसमें इसमें भी बस दो इतीन आर्टिकल काम के हैं कि 264 कुछ नहीं है 264 265 पूंच जया तक आपको प्रॉपर एक्ट पास करना पड़ेगा तभी आप किसी चीज पर टैक्स ले सकते हैं किसी डीम एम के ओडर पर नहीं टैक्स लिया जाएगा बस हुदा जाएगा कुछ नहीं पूछा जाता है इसमें 279A जाएगा जाएगा जाएगाँ जाता है Finance Commission 200C में इसलिए 279A में JST Council डाल दिये Union Finance Minister इसका Chairman होगा और दो ये Members और दिये हुए है ठीक है चलो उनका वो भी दिया हुआ है कि ये Make recommendation क्या इनका काम होगा Tax Existence related काम है सब 280C में Finance Commission है चलो पढ़ो The President देखो क्या था इसमें 280C Finance Commission पूछा जाता है इसमें कौन साथी का 279A 279A क्या था GST Council 280C Finance Commission Finance Commission क्या हो गया ये Constitutional Body हो गई कि नहीं हो गई Very Good तो क्या है पांस साल के लिए होगी ये बोला गया था इसमें ये बोला प्रेज़न की दो साल का इंदरी Constitution अनिक दो साल का इंदरी वो Finance Commission बनाएं कि जो पांस साल का टैनियर होगा ठीक है चलो पड़ते हैं इसमें ऐसा कुछ दिया नहीं है ठीक है qualification और इसका काम क्या होगा Finance Commission का ये सब बताना कि बाई इस्टिब्यूशन ओफ डिस्टिब्यूशन ओफ रेवन्यू बिट्वीन यूनियन और स्टेट्स ठीक है कॉन्स स्टेट को किता रुप्या दिया जाएगा इसा Finance Commission Finance Minister जब आता है तो इनकी रेकमेंडेशन से वह सारी चीज़ें होती है कहां पर कितना खर्चा होना यह सब चीज़ें ठीक है हाँ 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 और इसमें क्योंकि यहां पर कोई आना ही तो है नहीं कि यह कोई भी Finance Commission का मेंबर वो दुबारा पॉइंट नहीं हो सकता है वो दुबारा पॉइंट हो सकता है ठीक है जहाँ पर मना नहीं है कि और कुछ नहीं इसमें कि दोस्व एक्यासिम रेकमेंडेशन आफ दा फाइनेंस कमिशन है ठीक है यह भी देख लेना अलब याद रखना कि चुट उट नहीं को कोई काम करें है ठीक है आते रहो आंगे बढ़ते रहो टू-Night-2 बॉर्ट्वेंट ऑफ इंडिया टू-Night-3 बॉर्ट्वेंग बाइश्टेट्स ठीक है यह दोनों आर्टिकल भी देख लिए ना बॉर्ट्वेंट ऑफ इंडिया टू-Night-2 और टू-Night-3 बॉर्ट्वेंग बाइश्टेट्स ठीक है यह बस आपको मालूम होने चाहिए कि डारेक पूछा जाए तो आपको यह भी नहीं पता कहां पर दिया हुआ है ठीक है एक दम सिर्क हो जा रहा है ऐसा नहीं जो पूछ दिये जाते हैं वह मैं बता दे रहा हूँ अब यहां सिर्फ टू-Night-7 से देख लो 97-98-99-300 और आंगे तो देख नहीं है भी ठेक है यह क्या है कि भाईया सबसे पहले 297-297 क्या बोलता है यह बोलता है कि भाईया हमारे जो वह है टेरिटोरियल वाटर अब यहां पर ऐसे ही चीज़े हैं ठीक पूरा पूरा नहीं देखना है क्यों भाई जब आता नहीं तो फालता हूं यहां तो इतना टाइम हो आपके पास चलो आर्टिकल 297 यह बोलता है देखो मालों कोई भी यह हम लोग का लेंड है ठीक है यहां समानलों वाटर चलो हो गया ठीक यह इंडिया का पार्ट है यहां वाटर चलो हो गया तो एक होता है है टरिटोरि यल भाटर कि ये हैं य॥ रोलíre य॥ निजा माईल होता है ठीक फिर होता है का य॥े बीडक जोन यह भी फ्याहिट होगयास इस्टॉल टो यहां से ही तक हो गया चोविस हो गया ठीक अभी यहां से e-point होता है जाके एक स्कुलूजीव एकॉनामिक जोन यह तीन सवन्यू ंउट Right इसके आंगे जो एरिया होता है वू समुद्र में ठीक समुद्र तक इस दो समुद्र में यहां की मचलियां को और सॉर्से दय कुछ और निकल रहा है तेनल निकल है कुछ भी निकाल आए समुद्र में यह सब हमारा तक कोई और नहीं काल सकता सिर्फ हम निकाल सकते हैं ठीक है ऐसे यह लेंड के अंदर है जोन में यह आंगे जाते-जाते कम होते जाते हैं यहां के बाद 24 न입 के बाद सिर्फ आपको यहां रिसोर्स इस्तिमाल करने का राइट होता है ठीक कर यहां पर को इंटर्य सेविड्रा वाटर daar और कॉंटेनेंटल सेल्फ और अस्टिलिव एकोनोमिक जोन और इंडिया सेल्वी वेस्ट इन दे यूनियन सेल्वे परपस अब दी यूनियन ठीक ऐसे माना जाएगा जैसे यूनियन का ही सब है ठीक है और ही और पावर टू कैरी ओन ट्रेड हुए कि भया स्टेट गोðरमेंट onda पावर है इन आव कोई यह रेट से लेटेड वेश काम कर सकते हैंटी त्पुन की नटीन नंटीन और की उतू यह है कš इस टेइडबर काट्रेक्ट टीकर इस टेडब में 295 यह कॉंट्रेक्टर यूनि भी कॉंट्रेक्ट कर सकती है कि यूनियन के नाम से करेगी इस टेट करेगा कोई बेन करना हो कोई भी लायबल नहीं होता है उसके लिए इन के नाम से जरूर होगे लेकिन यह पूसंटी करना होगा आपको यहींप केस होगा 300 सूट ठीक है अब कोई भी केस होगा या कि कुछ भी होगा तो किसके नाम से होगा थीक है अगर Union Government को पर या Central Government को पर हो रहा है तो वेडी जूद Union ऑफ इंडिया किसी स्टेट के ऊपर हो रहा है तो से स्टेट के नाम से स्टेट इस्टेट और पर ऐसे जैसे हम लोग देखते आ रहे हैं ठीक कोई भी केस होता है जैसे केस अंदर भालती वसे स्टेट ऑफ के ला ठीक है पता ही होगा यार आपको क्या ही होता ना आप 3010 कब जोड़ा गया फुर्टी फॉर्टी फॉर्टे फॉर्क में है उननिस एफ और फैर्टी वटी वन ये दोनों वड़ा दिये गए ठीक के अपर आ गए तीन सो एमें आ गए उने इस एफ में था यहांपर क्या राइट्टू प्रॉपर्टी था राइट्टू प्रॉ क्या है नाइटीन एफ थर्टीवन अटाके उड़ा दिए यहां पला दिए गए का फॉर्टी फॉर्ट अमेंडमेंट में तीन सो ए में जोड़ दिया अब राइट टू प्रपर्टी क्या होगे अब यह फंडामेटल राइड नहीं यह कॉंस्टिट्यूशनल राइट है ठीक सब्सक्राइब बहुत इंपॉर्टन है 301 302 303 301 यह बोलता है कि subject to the provisions of this part इस पार्ट पर जो प्रोविजन दिये हुए उनको ध्यान में रखते हुए कि कोई भी ट्रेड या कॉमस से एंटल कॉछ लेके आ रहे हाँ और यहाँ पर हम बेच रहे हैं कोई रोक नहीं है कोई लौग नहीं है अगर उस सकते हैं unless रहा नहीं है 301 यह हो गया 302 पार्लिमंट को पार्लिमेंट को पावर देता है क्या कि आपको को इस पर पावर अच्रिक्सिन लगाना चाहो टीक इस डिर्सिक्षिन किस नाम देगा दो या कोई आपके पास पावर ऑफ पार्लेमेंट जो दी हुई है उसके भी डिस्टिक्शन है ऐसे नहीं कि अन्नेसेसरी है आपने कोई भी लॉब बना दिया समझेगे नहीं अब मान लो हमारे आलू ज्यादा होता है यूपी में ठीक अब यूपी मालू ज्यादा होता है तो हम यह रिस अच्छा आता है इसमें से सर्विसेस सर्विसेस अंडर दा यूनियन अन्दी स्टेट यह तो इंपोर्टेंट है क्या है वह यह आई इसमें आज भी टाइम पे रिकॉड कर रहा हूं यह ऐसा कुछ नहीं होता भी टाइम है टाइम ही तो सब पार्ट हो टीन सर्विसेस ठीक है इसी में यूपी एससी आएगा स्टेट पब्लिस सर्विस कमिशन आएगा छलो सबसे पहले इंटर्प्रेशन इंटर्प्रेशन वही इस्टेट वाली बात की गई है कि स्टेट ड़ना इस ब्लूर जम्मो एंड कस्मीर तीन सबनों रिस्ट रिकूट्मेंट एंड कंडिशन और सर्विस आफ परसं सर्विंग दि यूनियन और एस्टेट ठीक है तीन सबों सीरीज बात ये बोलता है कि भगया रिकूट्मेंट को लेके रिक्रूट्मेंट एंड कंडिशन और सरविस को लेके कौन लव बनेगा अगर यूनियन के अदर आती है सर्विस तो यूनियन शेंटर गुबर्मेंट बनाएगी इस्टेट के अंदर आती है तो इस्टेट अपना बनाएगी इत्ती सी बात बोलता है नीचे प्रोवीदो दिया हुए लेकिन अब वो काम का नहीं कि जब तक यह नहीं बना रहे है तब तक प्रेस्डेंड बनाएगा ठीका प्रेस्डेंड जो है के पास लॉव मेकिंग पाव क्या question आता है 310 में लिख लो कि doctrine of pleasure कहां पर दिया हुआ है कहां पर दिया हुआ है 3010 में क्या बोलता है शर्विसंता है योनियन और स्ट टेट के अंडर ठीक है पब्लिक सर्विस दिया हुआ है उन्हें हटाने का तो उनको छोड़ के फ़र एक्जामपल जैसे सुप्रीम कोड हाई कोड जजेसे हैं क्या वो अपने प्लेजर से प्रेजेंट हटा सकता है नहीं हटा सकता है लेकिन अन्दी ग्राउंड ऑफ मिस्पीएवियर और इनकैपिसिटी तब वो भी जब पार्लेमेंट से टू-थर्ड से पास होके आएगा तब वो अठा सकता है कंट्रोल अवार्टर जन्रल क्या हटा सकता है पैसरें नहीं हटा सकता समझेगे निक वैसे ही अटेगा जैसे सुप्रीम कोड जजर्ज अच्टा दा इलक्षन कमिशन के मेंबर हटा सकते हो नह कोडते हुए एव्री पर्सन हो इसे मेंबर अफिसे सब्सेर जिस इए इसमपल सा कुष्छन है गार दॉक्ता प्लेजर कहा हुए तीं तुदास मार के चले आना ठीक कोई दिक्त कर नहीं है इसमें बहुत बड़ा रूल दिया हुआ तीन सो ग्यारा रूल ऑफ नैचल जस्टिस भी ही है क्या बोलता है तीन सो ग्यारा कि भाईया जिस रेंग के ऑफिसर्स ने उससे अपॉइंट किया है तीक है उससे सबर्डिनेट कोई उससे डिस्मिस या और हमाय को बननें तो पोगंट किया तो गवंणर से नीचे आपको कोई हटा नहीं सकता गवंनर ही इंचा जिसस नेट है वह जो ऊंचपर चोड़ दो कोई भी है。」 में जिसके जिस कोई भी हो सिंपल सी बाता समलों जिस ऑफर्टी दौरा वह अपॉइंटेड है उससे वह उससे उपर वाली हटा सकते उसके नीचे सब्णुड्रेट सकता है ना इस में कर सकता है यह कॉंसेप कहां पर दिया हुआ यह सी में तीन तो ग्यारा में दिया हुआ ठ यह यह है कि तब तक उसे और कई अटा जाएगा ठीक आप वह जो जो ऑफिसर जिसके पउइंटर किया बढुता सकता यह यह निए अब टिर्फ को लेके सहजस्गी इंक्वारी में शंगी यह दीए चलो 312 cuidado कि कौन राइंगे में कौन आएंगे इंडियाइबिस्टेटार्ट सर्वेस इंडियन पुलियस सर्वेस ब्रू warranty जुनिशियल तेइंगा लेकिन आज तक अभी तक ऐसा कोई कॉंसेप्ट आया नहीं है ठीक है चाहर बार उठती है कि अब आ जाएगा अब आ जाएगा जैसे आई-ई-पी-एस के एक्जाम जो एसे यू-पी-एस से कंटक कराती है उनको फूरू एक्जाम होते हैं ऐसे ही इसे भी हुआ करेंगे ठीक आघनलेन ही या तो लेंग्वीश का बार होता है या कुछ ना कुछ बार होते हैं उसमें ठीक है या यह होता है कि सेमी इन्पव होता है हमें यूपीन-धे ढक्रविस तॉ आधनी सारी नहीं दे पाता है तो इसलबसें से जो है कम हो यह दून खाली हUNG-झापनेु और आप या सर्विसिस यह होगा यह है कि कोई भी सर्विसिस ऐसा है तो किसकी और से पास होता है यह ध्यान रखना कि रास्वा रास्वा पास करती है कैसी कोई सर्विसिस होनी चाहिए या लानी चाहिए कुछ भी है जैसा ऑल इंडिया जुडियल सर्विस लानी है तो कैसे पास होगा स्टार्ड होगा राजसभा से राजसभा पहले पास करीगी फिर बोथ हाउस से पार्लिमेंट से पास होगा ठीक है राजसभा क्यों क्योंकि यह स्टेट को एफेक्ट करते है पावर दी गई ज़रा सबागो ठीक है राजसभा को पावर दी गई यह 312 ऑये पार्लेमेंट को पावर देता है कि वह कंडीशन आप सर्विस ओफिसर सथन सां कि वह कंडीशन सर्विसें उसको चैंज कर सकते हैं पंसन है इस में दोनों ही पावर रहे प्रस्पेक्टिव भी लोग बना सकते हैं श्रूत दोना सकते हैं कुछ नहीं है जैसे यह वाड रीडिंग माल लेना पब्लिक सर्विस कमिशन ठीक है पब्लिक सर्विस कमिशन कहा चैप्टर टू में 315 में 315 क्या बोलता है पब्लिक सर्विस कमिशन यह पूरी वीडियो कंपाइल करके अपलोड की जाएगे आप लोग के लिए देखिएगा और उनका भी बला कीजेगा उनने सेर करिएगा जितने भी इस्ट्यूएंट से मेरी बात होती है पता नहीं उनको कभी सर्च करने मेरा चैनल नहीं मिलता वैसे अगर सी आर्पीसी सर्च करेंगे तो मेरी सबसे पहले वीडियो आते मुलब पहले दूसरे में आ ज अवस्त्रकें एक बट बड़े इंov कोंता है से समने तो येंट पॉब्लिक सर्फिस कि मिस अ कर थैद का तो स्टेट के लिए ही घुता lets कि कि हम सकता है ठीक है और Patricia अपाइंट करता है ने दोनों मेंнакомें स्टेट पॉब्लिक स्टेट पॉब्लिक सर्विस कमिशन इसमें दोनों में जॉइंट पॉब्लिक सर्विस कमिशन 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 पॉब्लिक सर्वि अगर इस गवर्नर को यह है request करता है पैस्ज़न्ट से तो युनिय पब्लिक सर्विस कमिशन भी स्टेट के लिए काम कर सकते है ठीक हो उनके पास पुब्लिक सर्विस कमिशन नहीं है तो युनियन को ही पूरा सौप दिय कि आप ही हमारे देखा करो इनका काम क्या है कंड़क क हाँ जी तो कहां पर थे हम लोग हम लोग पब्लिक सर्विस कमिशन देख रहे थे तभी लाइट चले गई थे हैं चलो 315 से 320 तक है कहां तक है कि 315 से 320 रेखां सबसे पहले क्वाब्स लिएयुंड या ज्यादा लोग से वायोग सबका अपना अपना लोग से वायोग होता है ठीक है बेसिकली आपको पता भी इसका काम क्या होता है कि एक्जाम कंटक्क कराना हूं चलो देखो भाई 315 यह हो गया था अच्छा 316 पर थे हम लोग है अपॉइंट कौन करेगा इनके चेर्मेन को इनके मेंबर्स को ठीक है स्टेट पॉइंशन में करेगा गवलनर करेगा ठीक है धूब दोनों सब्सक्राइब है यह और जूइंट पॉपलिक सर्विस के लिए 12 साल है वैसे six years है ठीक अगर कारकाल पूर्थ दिया जाए तो कितना है छे साल चलो पड़ो इसमें बस यह बात की हुई है कि जितने मेंबर सोंगे जितने मेंबर सोंगे जो और यह से जो स्टेट गवर्मेंट में जो जॉब कर रहे हैं उन में से लिए जाएंगे है ठीक है पूछा नहीं जाएगा जैंगा वन है यह बोलता है कि अगर चेर्मेंट हो जाती है चेर्द मेंट तो पैसडंड और अगर स्टेट पब्लिक सर्विस कमिश्ण का चेर्मेंड है उसकी सिट हो जाती है मालोग कि एल विल की वजहाद से किसी और तरीके से अगर सीट वेकंट होती है तो गवर्नर किसी और मेंबर को जो कोई और मेंबर होगा उसे चेर्मेन बना देंगे तब तक के लिए टीक है वने यह बोलता है टू में वही बात की हो यह एज वाली कि क्या है कि वैसे तो छे साल है सबका ठीक है वैसे छे साल है लेकिन यूनें प्रविक कमिशन में 65 साल है और जॉइंट में और सर्विस पहसे साल है तो रेजनेशन, रेजाइन किसको देंगे, भाईया जो अपॉइंट कर रहा हो, उसी को ही रेजनेशन देंगे, तो Union Public Service Commission, Joint Public Service Commission, President को देंगे, ठीक है, और State Public Service Commission कोई मेंबर हो, या चेर्मेन हो, कोई भी हो, वो गवर्नर को देगा, ठीक है, जिद्मूबल कैसे होगा, अगले में दिया हुआ, तीन सो, सत्रा में, ये बाद ध्यान रखिएगा, अपॉइंट कोई भी कर रहा हो, रिमूफ के वल, पैस्डेंट कर सकता है, ठीक है, चाहे, वो State Public Service Commission का मेंबर हो, चाहे, चेर्मेन हो, चाहे, Union Public Service Commission का मेंबर हो, या चेर्मेन हो, अपॉइंट कौन कर रहा था, सब्सक्राइब धार, गवर्नर कर रहा था, लेकिंट रिमूफ कौन कर सकता है, शिर्फ और सिर्फ पैस्डेंट कर सकता है, ठीक है, इसमें भी, तीन सो, सत्रा में भी, दो बाते हैं, ठीक है, अगर भी एवियवियर, मतलब, ग्राउन्ड ऑुफ झिया है, अगर मिश स्टेट पब्लिक सर्विस कमिशन हो यह कंफ्यूजिंग है आप बूल जाओगे आप यह सोचों जिसने पॉइंट किया है वही रिमूब करेगा इसा नहीं है करेंगें में कैसे किया जाएगा इसके किसके द्वारा सुप्रिम कोड जाएगी उस भियाप पर नहीं खटाये जाएगा ठीक है समझ्म्याई कि नहीं मिस्वीवर्ग्राउंड में सीधे प्रेजडेंट ऐसे नहीं कि बस सीधे अटा दिया अलात माल दी ना पहले इंक्वाइरी कराएंगे इंक्वाइरी कौन करेगा सुप्रिम कोड करेगा और सुप्रेम कोड की जिपोर्ट के अधार पे ही उसे मि और से पैसा कमा रहा है ठीक या अन्फिट है यह ग्राउंड होंगे इन पे तो वह खुदी हटा सकता है कोई इंक्वाइरी की जरूरत नहीं है ठीक है बस मिस्वीवर्ग्र केस में इंक्वाइरी की जरूरत है बाकि अब सब जानी गए कि हटाएगा कौन से प्रेजडेंट आँगा एक बात और हैसे यह है सब्षपेंड का मतलब यह होता है सब्सक्राइं के लिए थोड़े है माद लोग मिस्वीवर्ग्राउंड पे जब तक इंक्वाइरी चल लई है तब तक सब्सक्राइब करना है तो उप एसके केस में और करेगा और इस्टेट्स्रेट्ट् यह यहां पर सस्पेंट हो रहा है जिमूब नहीं हो ठीक है सस्पेंशन के के से सस्पेंशन तो तभी होगा ना फॉल टाइमिंग के लिए मालम मिस्पेंश का केस चला जब तक इंक्वारी चल ले ही तब तक उसे सस्पेंट करना चाहते हैं तो कौन करेगा तो यूपीए सी औ पढ़ एना ठीक है यह 317 यह दिया हुआ है और तो कुछ इसमें है नहीं 318 पावर तो मेंक रेगुलेशन टू कंडिशन और सर्विस ऑफ मेंबर स्टाफ और कमिशन वहीं चीज है कि वह अपक्र यह है कि किसके पास पावर है कि वह रेगुलेशन जो मेंबर सोंगे और सब स् कौन दोनों है यह दोनों बनाएगा अगर स्टेट कमिशन है तो कौन बनाएगा रेगुलेशन गवर्नर बनाएगा 319 प्रोहिबीशन एस टू होल्डिंग ओफिस्वाइज मेंबर कमिशन और सीजिंग टू बी सच मेंबर 319 जैसे ही जैसे बाकी सब लोग रोके जाते हैं सभस्राइब कि आप एक बार इस पोस्ट पे आ गए तो गर्वर्रमेंट जोब में नहीं हैं आ सकते हैं सब्सक्राइब अबimate 395 आर्टिकल आए जिसमें 319 पड़ा रहा हूं समझें अब तो खुस हो जाओ कातम हो ही गया वत समझो क्या है यह बता रहा है कि प्रोभी वीशन है कि और कोई जॉब नहीं कर सकते तो क्या कर सकते हैं कि ठलुआ बैटे घर पे नहीं भाई देखो अगर मान लो कोई की State Public Service Commission का Member है, ठीक है, Member है, तो यह क्या नहीं कर सकता, कुछी भी गौवर्नन जॉब में नहीं आ सकता, Except, क्या काम कर सकता है, यह Member से Chairmen जरूर बन सकता है, कि State Public Service Commission का Chairmen बना दो उसे, Eligible है, ठीक है, या UPSC का member बना दो इसी में पहले चैप्लिक सर्विस कमिशन कैंप एकी уже बिलकुल हो सकता है इन सब चीजों के लिए है रहे बन सकता है जैसे प्रमोंजेसिन से जोंट सका का मेंबर बन सकता है बन सकता है कि नहीं बन सकता है तो आप इसी में ही उपर जा सकते है उसके लावा कोई और जॉब नहीं का सकते यही बाए प्रोइबिशन 319 सवंगाई बात की नहीं आए चलो और कोछ नहीं है ठीक है 319 में देख लेना फंक्शन और पब्लिक सब्सक्राइब कराना ठीक है और उसमें और कोई ग्राउंड है कि यह कोई चीटिंग इटिंग करता हुँ पकड़ा जाता है तो कैसे करवाई करनी है यह सब करना यही सब उसके फंक्शन है और क्या फंक्शन है और रिपोर्ट एक और तैयार करता है कि हमने कितनी जॉब दी क्या है कैसे हम देख रहे हैं और सब चीजें क्यों क्यों एक्जाम हमारे आफोट इस्टेट का यह उस-उस-गवर्णर को देगा दो फंक्शन की तो ऐसी बात नहीं एक बार लीडिंग मांग ले ना और कुछ है निया में power to extend function of public service commission Parliament to have public service commission function or extend कर सकती और भी काम दे सकती उसे expenses of public service commission इनका खल्चा कहां से उठाए जाए गा भगया इनका fund खल्चा जो है Consolidated fund of India से दिया जाएगा ठीक है जिपोर्ट पप्लिक सर्विस कमिशन यह personality है इसी रिपोट की तो मैं बात कर रहा था थीन सो तेज ठीक है क्या रिपोर्ट रिपोर्टिन की कौन देगा मला कहा सब्मिट होगी प्रेजटेंट के पास ठीक है वैरे गोड वन दोनों की पैज़ेंट पास उसकी गवर्णर के पास उन दोनों के नहीं यूनियन पबिक सर्विस कमिशन की प्रेज़ेंट के पास जॉइंट की जिस्टेट का है उन उन गवर्नर के पास पार्ट चौदा ए कब जोड़ा गया था फुर्टी सेकेंड एमेंड में जोड़ा गया था ट्रिबनल्स की बात करता है ठीक है तीन सो सर्विस मेंटर होता है वह पहले इसमें जाता है ठीक है दूसरा क्या है तीन तो थेज़ बी ट्रिबनल्स बना सकते हैं इसमें कुछ नहीं है बस एक केस है ल चंदकुमार वसी यून ऑफ इंडिया जिसमें यह बोला गया था यह ट्रिबनल्स जो है वो जो है वो जो दिक् आते हैं और कुछ है कुछ नहीं है पार्ट फिफ्टीन इलक्षन इलक्षन में आ जाओ हुआ है इस लेक्षन का तो मालमी है आपको चलो पाड़ लो पिर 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 मालुम तो सब है आपको आता इलक्षन में थे देखो क्या बोला गया है कि सुपर्टेंडेंज डारेक्षन कंट्रोल आफ लेक्षन टू वेश्टेड इन इलक्षन कमिशन क्या है किसकि क्या कराना एक तो पारलेमेंट के एलक्षिन करा ना ठीक है पार्लेमेंट में तीनों ही हो गये लोकसबह राश्षभा और पैसिडेंट ठीक है अभी देखते हैं का क्या है आपनदर रटिक अर्टिकल की सौ्शोच किस 1324 ऐ हां थिसर इस रचाबर से बता था उपता है किसका क्या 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 कौन कॉन सेलेक्षिन करांद देखो प्रेसेडेंट का ये कराएगा ठीक वाइसप्रेस्ड और का ये कराएगा और नीचे के लिए बाक्ही सब जैसे यह होते ना पनचायती लख सनु सबके लिए गाइडलाइन सारु करता है यहाँ परugs नहीं है यहाँ पार सिर्फ इंचार के लिए ये हों है, पैस्टेंट, वाइस पैस्टेंट बोथ हॉसेज और स्टेट लेशलेचर पड़ो दिस सुप्रेटेंडेंटेंट्स डिरेक्षिन इंड कंट्रोल अफ प्रिपरेशन फेलेटरल रोल फॉर जिसको हम election commission काएंगे अब election commission में कौन कौन होगा? एक तो election chief election commissioner होगा और सच अधर members as the president think fit ठीक है, तो इसमें कितने होगा? इसमें आज के time पर एक तो chief election commissioner होता है और two other election commissioner होते हैं ठीक है, ये त्री member body है लिख लेना और सकते हैं माल पूरे इंडिया में लक्षन होने है तो यह तीन भी क्या करेंगे तो फिर पिर मैंसे इसा होता है थीग और रेजनल कमिशनर अपोइंट करने पढ़ते हैं हो जी मूवल इनका वैसे यह जैसे जाज आद अप्धा सुप्रीम कोड ठीक है हा प्रडश पॉरड़ प्रॉडर यह एनी एलक्सिशन कमिशनर एनी अधा इलक्सिण कमिशनर और रिजिनल में दोर्ट रीजिनल कमिशनर से लॉट रिजिनल कमिशंटनर और कोच नहीं है सब्सक्राइब कि 305 एथ बात बोलता है कि किसी वी जेली जन डेश कास्ट या सेक्स के आधार पे आप किसी को मतलब इलक्ट्रोल डोल में इन्रोल करने से नहीं मना कर सकते ठीक बलेज ऑफ वर्थ इसमें नहीं है ठीक है प्लेज़ सब्सक्राइब क्या प्लेकिन गिस कास्ट और प्लेशों रिजन रेस कास्ट और सेक्स ठीक इन चार के अधार पे आप उसे इलेक्ट्रो रोल में यह निए भाई के तो डिस्कमेशन हो जाएगा ना सीधे एकदम मोदी जी का है ऐसा है मुसलिम सब बाहर नहीं करें बोटी नहीं डाल सकते बोट का राइटी घतम कर दिया ऐसा नहीं कर सकते क्यों क्यों तीन सब पच्चिस डारेक्ट रोकता है ठीक है चलो 326 elections to the house of the people and legislative assembly of the state to be on the basis of the adult suffrage साफ साफ यह पूल देता है कि adult suffrage के बाद में कहां पर दिया हुआ है 326 में दिया हुआ है इसमें कमेंडमेंट हुआ था 61st amendment किस ने किया था राजी गांधी ने किया था जहां पे बोटिंग राइट पहले 21 साल यह थी उसको अठाके 18 साल कर दिया गया था ठीक है 18 पहले बोट डालने के इस कित्ती थी इसमेंडमेंट से पहले वह 21 साल थी अब कित्ती कर दिगी 18 यह खुब पूछा जाता है कौन्स अमेंडमेंट की गई तो फिर वह नहीं डाल सकता वनना वह कोई बोट डाल सकता है ठीक है पावर ऑफ फॉलियम तो मेंग प्रोविजन विस रिस्पेक्ट तुदा एलक्शन और टू लेस्ट लेचर यह ठीक है 28 में अगर पारलेमेंट ने यह स्टेट कोई लॉव बनाया है तो उसमें इंटरफेर नहीं कर सकते कौन कोर्ट दूसरी बात कि आगर कोई बी उलक्शन को लेके कोई डिस्प्यूट है ठीक है किसी बीलक्सन को लेके कोई चेलेंज किया जाता है तो वह प्रोरी किया चलो और तो कुछ इसमें है नहीं कोई दिकत क्या ही दिकत होगी आ जाओ पार्ट 16 इस पेसल पूजन डेंग टू सर्टेन क्लासिस अब क्या है हमने 16 में इस पेसल पूजन दिया है कुछ सर्टेन क्लासिस को ठीक है जैसे की अब उनका कोई कामी नहीं कोई तो 330 क्या बोलता है जिजर्बेशन ऑफ सीट फॉर सी एस्टी इन दा हाउस ऑफ दो प्यूपल ठीक है यह बोलता है कि हाउस ऑफ दो प्यूपल में मतलब लोग सवा में लोग सवा में इम पी में सब्सक्राइब किसका सी का कितना होगा कितना होगा इन प्रपोर्शन जितनी उनकी पॉपलेशन ऑस एरिया में किस पर यूपोर्शन में होगा जितनी उनकी पॉपलेशन से उनके शीट्रिजर्व होगी मान लो किसी यूप Ragalow किसको यह स्टेट एंड़ो जो रेखें। तो इन 80 सीटों में 16 सीटें उनकी रिजर्व हो जाएंगी समझें ने तो जितनी वहां की पॉपलेशन है जिस प्रपोर्शन में उसी साफसे सीटें रिजर्व होंगी उनकी लोगसभा में कोई दिकत एसटी केस में भी एसटी केवी केस में रिजुए फिर सब्सक्राइब है लेकिन अब यह एक्सेंटी नहीं किया गया तो यह अपनी आप इंगलो इंडेंस क्सेंड़र फोर्त अमेंडमेंट में जास कित्नी थी लोगसभा जिरापकी सीट हैं पांको तीस तो थी स्टेड की प्लस बीच यूनियन्ट टरी की प्लस दो एंगलोब इंडियन अब इंगलोब इंदियन तो रही नहीं ठीक सौत हुअ इनका एक्सेंट नहीं किया गई है यह सब यह सब एक्सेंट होने की शीट में दे रहे थे हां पर अमेले की सीट में कितना दे रहे हैं बिल्कुल वही स्टी गोत्राही देंगे उसी प्रपोर्शन में जित्ती उनकी पॉपलेशन है उस एरिया में कोई दिकत नहीं होनी चाहिए कितना इसमें एक है यहां पर कितनी थी दो हैं यह कोश्चन अभी बरकरा रहे हैं ठीक है पूछे जा सकते हैं यह जरूर अट गया है कि हाउस ओफ दे प्यूपल में मतलब लोख सभा में कितनी एंगुल इंडियन की सीट हैं दो मतलब थीं कितनी थीं दो और स्टेट में एक ठीक है 334 यह बोलता है रिजर्वेशन ऑफ सीट्स एंड स्पेशल पोजिजन टू सीज आफ्टर सर्टेन पीरियर्ड तीन सो चौतिस यह बोलता था कि कुछ टाइम बाद दस साल बाद यह उसमें बोला था कि दस साल बाद जो जो रिजर्वेशन है इनकी सीटों पर वो हट जाए सबस्क मैं हमें कॉल्ब का लगशी लडबना तो यह कबfeit आपसर पॉर्ट अमेंड में इसको एक्सटेंट किया डिए तो इसमें लोगों ने था इस एक्सट्स एक्स और ल violy और चुट खता हो गया यहां पर कि ठीक है कौन से वन रट फॉर्थ अमेंडमेंट में तीन सो पैसिस क्लेम ऑफ दे सीस्टी टू सर्विसेस एंड पोस्ट ठीक है अब यह है तीन सो पैसिस से बोलता है कि कोई भी सर्विस क्या है कोई काम का नहीं है तीन सौ्ट इस प्लै आजाओ ने सल्ट फॉर सीट देखो अब इसमें क्या क्या दिया हुआ है तीन सौ अड़े यह नेस्टनल कमीशन फॉर स्ट थीन सो अड़े але ये नेशनल कमिशन फॉर स्टी स्टी यह ना हाँ स्टी यह कि बैकवर्ड क्लासिस है हम स्टी और 333 भी नेशनल कमिशन फॉर बैकवर्ड क्लासिस ठीक है देखो यह अब क्या है यह क्या होता है यह क्या होता है यह की बार में सब्सक्राइब जान ले ना कहां गया वह लुग क्या है चलिए तो हम लोग क्या नेशनल कमिशन की बात कर रहे थे जब लाइट चली गई थी हूं कि अब ने कर्रेकार्ड क है नहीं किया क्या अगली दिन से करेंगे हैं दो बार हो गया शुत है चलो काया थे हम लोग हम लोग बात कर लिए थे नेशनल कमिशन है किसकि के लिए एस्टी एस्टी के लिए और लिए थीग है यह पहले तो स्ट के एक साथी दिद्ध नेशनल कमिशन फॉर स्टी पहले एक साथ थी फिर एक्टी नाइट्टमेंड में दोनों को अलग-अलग कर दिया गे गिए दो नेशनल कमिशन होंगी एक स्ट के लिए ही केबल देखेगी दूसरा कौन कौन होता है सबका अपने हाप ही पता चल जाएगा ले सब्पे पहल गया पानूंग कौन कौन होगा एक चेर्मेन होगा टिक एक वाइस चेर्मेन होगा चेर्मेन हो गया वाइस चेर्मेन हो गया प्लस थ्री मेंबर्स होंगे कि कित्ते होगा पूरे पांच मेंबर्स की कमिटी होती है यह ठीक है अब जैसे एक का बोलता जाओं वैसे ही सब का सोच लें ठीक है कि इसमें भी यह है एक ऐए वाइसमें लोगा वाइस चेर्मन होगा जैसे इसे इनके काम करेंगे यह किलिए किलिए क्या करेंगे गांट लाग से कभ वह प्र वाहसे नाओगा आपने णेन कर्मिशन फॉल चिल्टरन ठीक है कहें यह सब क्या हो गई यहई सब देख यू पीजिए क्लिजानल ना कमिशन फॉर्ट झाइख युटो थै सुब्जक्ट दिया कुझे औरफ तेघल मेर विए इतन ze रिस्टरीज दो है विल्स फोटाएंनि आपटेज़ुल यह सब दूरा सब्सक्राइब करता है उनकी रूल से निलीशन कौन भर कनायता है प्रोसीजर इनके पास पावर है कि अपने हसाथ से प्रोसीजर कैसे आपके उनके वैलफेर के लिए करेंगे ठीक है वहाँ पर इनको ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा वहाँ के लिए इनके लिए बना सकते हैं ठीक है वहाँ के लिए इनके लिए बना सकते हैं ठीक है जो अगर क्राइम अगर क्राइम वहाँ पर सिडूल कास के अगेंस में ज़्यादा होते हैं ठीक है तो वहाँ के लिए special courts होती हैं के लिए ठीक है special courts किया मतलब एक court को केवल यही काम दे दिया जाता है EDJ सापको यही यही एक काम दे दिया EDJ ranking court को एक special court बना दिया जाता है जो जैसे SCST Act है उसमें कोई case RSCST Act में special court का provision है ठीक है तो ऐसे और इनके पास बही civil court की power होती है मान लो कहीं पर कुछ हो रहा है किसी ने कोई ऐसा बयान दे दिया तो उसको समन बेजना ठीक investigation करना यह सब इनके power होती है civil court की तरह सारी power होती है इनके पास ठीक पास मेंबर सोते हैं पुछा जाए कौन पॉइंट करता है पैसे पॉइंट करता है बस ठीक है यह रीडिंग वान ले ना आंग भड़ जाना कि कभी कोई कहीं पर पूंस दिया जाए लिखना पड़ जाए तो हमें मालूम तो है ठीक है कि चलो थी 38 से हमें पता है कि 89 अमर्ण हां गलती होने पर कमेंट तो डर शानता द हमएंग कोई कोई करता है लोगां करता है जिसनसे जोवएrada कमेंट अने लग नहीं एक यूमन अरेस से हो जाता होगा जो आइसे ले काम करेंगी और वो आइसे धी सब चीजे हैं ट chunk कि अब क्या है यह इसके लिए अब यह तो हो गई वह कि नेशन कमिशन ठीक है इसके लिए क्या है हाँ 339 यह बोलता है प्रेश्डेंट जो है इसके कॉंस्ट्यूशन के दस साल हो जाने के बाद क्या करेंगे वो कि थोड़ा टाइम बीच जाएगा ना तो स्टेस्ट के लिए क्या प्रमोशन हुआ है ठीका सिडियूल एडिया एंड ट्राइवल एरियास में वहां के लिए कम कमिशन जो है वहां पर देखेगी जाके क्या है उनका मतलब कैसे हो रहा है और उसकी रिपोर्ट प्रेश्डेंट को देगी ठीक चलो अपॉइंट्मेंट ऑप कमिशन टू इन्वेस्टेट कंडिशन आप बेक्वर्ड क्लासिस तीन सो चालिस वही बात करती है बैकवर्ड क में आएगा वह पृश्डेंट जो है प्रेजिछंट बाइन बताएंगे कि में कौन खेडियू कास में आएगा पेज़र बताएंगे और या Parliament by notification add or subtract कर सकती है ठीक है तो schedule cast में कौन-कौन आएगा कौन बताएगा या तो President बताएगे या Parliament बताएगे पहले वाले हमें President है 341 का ये बताता है schedule cast कौन-कौन होंगे कौन बताएगा कौन-कौन होंगे 341 का पहला बोलता है President साब बताएगे और 341 का दूसरा बोलता कि पार्लेमेट भी बता सकती है ठीक है अब 342 ये बताता है कि powerful लोगे ठीक है पहले परिजिकशन सबसक्ता जाएंगे उन के लाभा पार्लेमेट बता सकती ठीक है चलो कहने के मतलब इस्टेट लाइस लेचर के पास पावल नहीं थी है फिर आया तीन सो ब्यालेस ए ठीक तीन सो ब्यालेस एक जोड़ा गया था वो भी वन नेट सेकंड अमेंडमेंट में जोड़ा गया था एक सोचली एन एक एक सोद्वेंडमेंडमेंट में क्या हुआ थे एक सोद्वेंडमेंडमेंड में चौदाख अच्छे जोड़े गए तो तैन पसंट पैसे से गरीब हैं ठीक है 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 तो अपर कास्ट के कास्ट से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ पैसे से लेना देना है, ठीक है, समझे कि नहीं, जो जन्रल में आते हैं, और जो एकनोमिकली बैकवर्ड है, पैसे से बैकवर्ड है, उनकी बात की, 10% जे जर्वेशन की बात की गई थी, 100 सेकंड एमेंट्मेंट में, ठीक, उसी मे यह यह था अब इसमें क्या हुआ एक ड्रामा हो गया ड्रामा क्या हुआ कि मराथा रिजर्वेशन दिया गया ठीक है महरास्टा में मराथा रिजर्वेशन दिया गया तो उसमें क्या हुआ उन्हें एकनोमिकली बैक्वर्ड क्लासेस में डाल दिया गया अब क्या हुगा वो गया सुप्रीम कोड मुक्स को चैलेंज किया गया कौन से केस्स में जैसरी लक्षमन राव पाटिल जैसरी लक्षमन राव पाटिल वर्सिस चीफ मिनिस्टर सीम एन अदर्स इसमें क्या हुआ था पॉपलर्ली नोन है मराथा रिजर्वेशन केस का त elimina क्या हुआ ses एन्होंने मराथा को रिदर्वेशन दिया महरास्त्रा गवर्म savings ने मराथा कोटा में ठीक है मराथा को रिदर्वेशन दिया या आपश तोस से और जॉन का से से लिटी से लीन है कि एकनोमीकली तेपर government के पास पावरी नहीं है यह decide करने की कि कौन कौन इसमें आएगा क्यों क्यों कि 100 second amendment के बाद 100 second amendment के बाद socially और economically backward classes कौन होंगे उसमें दो ही लोग बता सकते हैं या तो 342 एक के पहले में president बता है या 342 के एक के second में parliament उसमें add या subject करें ठीक है तो उसमें state government के पास पावरी नहीं हैं तो यह ज़र्वेशन उन्होंने क्या बता दिया अन constitutional बता दिया अन constitutional बता दिया ठीक है लेकिन जिए सव में इसमें एक explanation जोड दिया देखो इसका explanation जो six है नो कब जोड़ा गया वन एट फित इसमें बोला, for the purpose of clause one and two, the section central list means the list of socially economic backward classes prepared and maintained by and for the central government. And three, notwithstanding anything contained in clause one and two, every state or union territory may by law prepare and maintain for its own purpose a list of socially educationally backward classes and trees in which may be different from the central list. ठीक है, तो इसमें जो है, तीन एक जोड़ दिया गया, जिसमें जो है, पावर दे दी गई, state को और unit territory को, कि तुम भी अपनी एक socially और economic backward class के list त्यार कर लो, ठीक है, जिसके बाद से इमराठा रिजर्शन सही हो गया, चलो, और कोई दिकत, अगला chapter, वो part 17, official language, official language से question आते हैं है, हो जाएगा, शाइद इसी बार में, एक ये बार में अब निप्टा दें, कोशित तो यही रहेगी, बार सब कुछ सही रहा तो, निप्टा देंगा है, देवर दो गूंटे का और रहे गया, टेक है, अब क्या आती निकल गया से पूछ रहे है उसकी सुझेग नहीं अब बड़े बड़े टॉपिक है अभी अभी तो इमर्जेंसी है अमेंडमेंड है अभी तो बड़े बड़े टॉपिक है कितने बड़े हैं आप से बड़े थोड़े हैं तीन तो ते थालिस कौन सा है पार्ट कि सोला है कि सत्रा कि सत्रा सोला कहां से हो गया है सुख जाओ यार एक तुछ पार्ट सत्रा स्थ्रा में लेंगोज है और लेंगोज में गाली के लगज होने से इमेजेंसी लगा देते हैं अठारा में याद कनेक्टरेब्स अमंजिए नहीं है हां आर्टिकल 343 ठीक है ओफिस्यल लेंग्विज क्या है यह दिया हुआ है कि गीला होने को जहां नहीं चलना है अरे अब सर्दिया आ गए या सुपता भी नहीं है कि आज सूब आउट के देखा इतना कोहरा निगरे या सर्दिया रही क्यों है अडिया हिए ए यूनियन की ऑफिसल लेंग्विज क्या होगी ऐसे मुझे लिखना अ 사용stone है हराम हराम है क्या होगी लखेंगी हं और देवनगरी स्क्रेप्ट अ आःएEEEE कि कम से कम हजार बार यह कोश्चन आया होगा ठीक है कि ऑफिशल लेंग्विज क्या है हिंदी इंग्लिज इंग्लिज इंदेव नगरी स्क्रिप्ट पता नहीं के कर टिक माल देते हैं कि यूनियन की ओफिशल लेंग्विज क्या है इसमें तीन सो टेटलेश तीन सो पैंट आलेश है critical ट्यान रखना डेका यह इसमें स्टेट की इसमें सुप्रीम कोट एंड हाई कोट संजे कि यूणियन की क्या है हिंदिन देवडनगारी स्टेट की क्या है जो इस्टेट अपनी बनाना चाहे हाई कोट एंगलेस बस याद होगे हैं सब इसमें क्या है इननों बहुत साथ है सबसे ज़्यादा बहस किसी चीज पर अगर हुई थी पार्लेमेंट में तो लेंग्विश को ही लेके हुई ठीक है कि ऑफिसल लेंग्विश क्या होने चाहिए बहुत से लोग बोलते दिंग्लिस होनी चाहिए कि इ बंगाली होनी चाहिए बरंगाली क्यों पंजामी होनी चाहिए वहां पर क्या होनी चाहिए क्या होनी चाहिए उस चक्कर में यह चाहते तो यह थे कि एक जो हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी हिंदी बोली जाती है कि हिंदी का मतलब एकदम प्योर हिंदी नहीं जैसे तो मेरी लेंग्विज यह थोड़ी सी अलग है मुझे नहीं पता चलती है जो बोलता हुसे थोड़ी लगती है दूसरे लोग सुनते उन्हें लगती है जैसे मैंने का कि आप लग जैसा गेट बंद कर दो हमारे बोलते हैं गेट बेड़ दो समझें नहीं तो गेट बेड़ द इसी लिए बहुत ज्यादा प्रोविजेंस में डाले गए ठीक है बैसे तो कोई दिक्कती ना होती अगर इतनी बहुती एक दो आटिकस ज्यादा थोड़े चाहिए थे इसमें यही तीन चाहिए होते कि यूनियन क्या होगी और हाई कोड कोड की क्या होगी बस लेकिं इतनी बहुत ही हुई कि इसमें बहुत दुनिया बढ़ की चीज़ें डालनी पड़ें तो दा ओफिसल लेंग्विज ऑफ दा यूनियन सैल भी हिंदी इंडेव नगरी स्क्रिप्ट ठीक है उसके बाद में बागी सब चीज़ेंस में काम की नहीं है यह बोला गया था कि इंग्लि еся ठीक है कि Dazu की अ 345 क्या बोलते प्रेश्य पोलता रिफ्ट sketchesle अग्यान साय्व ए यह द्यूनिंदेश्च थी ए खंस में दॉटाइँ 10 year, 5 congress June 50 сез Paso 10 일 वाद क्या करेंगे constitution मनलब 1950 के 5 साथ साल बाद 10 साल बाद उनने क्या करना है वो भी इसमें बोल दिया ला ठीक है कि अभी यह बात को छोड़ दो अभी बहुत ज्यादा hot topic है अभी इसको छोड़ को थो आंगे देखेंगे 10 साल बाद इसे 5 साल या 10 साल बाद देखेंगे जैसे रशाद कस्तवाह होगा क्या कमिशन का क्या होगा और क्या होगा त Dynamics का official purpose of union union official purpose के लिए हिंदी इस्तमाल कर सके हैं restriction on the use of English language for all or any of the following purpose of the union ठीक है कि कैसे English को रोका जाए the language to be used for all or any of the purpose mentioned in article 348 340 में जो दी हुई है वो जैसे 340 में High Court और Supreme Code में उसमें हम लोग उसके लावा इस्तमाल कर सकते हैं को सारी का में होता है ठीक है अब उसमें में जल्दी छेड़ चाड़ नहीं कर सकते तो दस साल बात का मनें पांस साल बात का मनें इसमें काम डाल दिया ठीक है कोई काम कर नहीं है कि इंग्लेस के चक्कर में तो किसी भी कॉलेज में जाता था मतलब एक आध जा देना दिया नहीं नेट कॉलिफाई होने के बाद फिर मैं तैयारी में रहा तैयारी के बाद फिर मैंने एक आध बाद सोचा कि चलो किसी कॉलेज में पढ़ाते हैं चलके एक कॉलीज में तो पढ़ाई भी था तो वही व्यां एक उसमें और पर ओप्र रहां कॉलीज जैसा भी हो इस्टुडेंट नहीं नहीं हो रहां वहा पर तुछ नहीं हो उद्धेख नहीं कि इने ले लोने की तो बात छोड़ा जो ड़ें जो समझाने की एक ट्रेक है जैसे मैंने कुछ आपको समझाई को टिकपड़ी करके जैसे कोई भी टिकपड़ी करके जैसे यह मैं लगेगी तो यह बात मैं कैसे मतलब कंप्रोमाइस के साथ आप अपना बैस्ट नहीं दे सकते ठीक है मैं अपना बैस्ट कैसे दे सकता हूं जब मुझे बिल्कुल खुली छूट मिली हो पड़ाने की ठीक है यह भी नहीं कि आप एक्दम कोट्पेंट में पड़ा रहे हैं कि मतलब प्रॉपर ड्रेस तो बहुत हो मानता हूं ठीक है उससे कोई फर्क मिनी पड़ेगा लेकिन जो मेरा एक्स्प्रेस करने का तरीखा है ठीक है जैसे मेरा बॉड़ी लेंगविज है जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से बहुत बार मौके आए उन्होंने कहा बहुत ए लेंगविज उसमें आईगी नहीं बहुत सी चीज़ें होती है एक्स्प्रेसंस होती है समझ में आती है जो है कंप्रॉमाइज के साथ चीज़ें नहीं उपाती है क्या बात करने लगता हूं यार कैसे यह बात चुड़ी है चलो इस पर आजाओ दूसरा जीजनल लेंगवि है कि एक यह बढ़ा हो घाली अपने चला रहे थे मरा भाना यह बना वह बना और प्रणने अपने इस्टेट में यूँं ठीक है अब क्या थे तुर्माद लो इस में तीन चालीन दूसरे बोलता कि एक state से दूसरे state में या state से union से बात करने में कौन सी language का इस्तमाल होगा ठीक है state से state और state से union मानलो यह चला आते हैं Maratha यह चला आते हैं बंगाली और यह तो इनकी तो मानलो हिंदी है तो कई से बात चीद होगी ठीक है और इसकी बात करते हैं 346 कैसे होगी the language for the time being authorized by union for official purpose shall be the official language for the communication between one state and another state and between a state and a union ठीक है जो union द्वारा authorized language होगी ठीक है या तो English या इंदी ठीक है कोई भी authorized language जो उसी में ही दोनों state से state में बात होगी या state से union में बात होगी ठीक है official language for communication one state another between a union हो गया 37 special position relation to the language spoken by a section of the population of a state ठीक है अब क्या है 3040 से बोलता है कि अगर कुछी एक state में majority कोई एक language बोलती है ठीक मान लो बंगाल में majority जो बंगाली बोलती है तो फिर वो president से request करके अपने state की वो official language बना सकते हैं ठीक चलो हम अब आजा आप language of the supreme court and high court 340 language to be used in the supreme code and high court and for app bill and notification ordinance कोई supreme court में high court में 344 बोलता है यह important article है ठीक है यह तीनो तीन तो तेताले पताले सब्सक्राइब तो दिमाग में बैठे होने चाहिए किसकी बात कर रहा है ओफिसर लेंगविज की supreme court की लोगर कोड की हम लोग बात नहीं कर रहे है ठीक है कोई भी एक्ट पास होना है कोई प्रवाइब होना है जाद्ध possible सब्सक्राइब करोंगी यह सब किस प्रद्धनेड कोई और कुछ नहीं कर रही है कोई और बात नहीं बोल रही है या कोई और लौ नहीं बना रही है और प्रोसीदिंग इन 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 एवरी हाई कोट दा अथर्टेटिटिटिफ टेस्ट इपर देखने चला है कि नहीं कोई को डल लगने लगता है यार सब कुछ बोल वाज यहां इसा लगता है कि बाद में रिकॉर्डी नहीं हुआ है और पुदिंग इन इंग्लिस लैंग्विज ठीक है आंगे सब बेकार बेकार क्या है कुछ नहीं होता इस पेसल पॉसर फोड़ एन अग्मेंट अव सटें लॉस लेटिंग इन लेंग्वेज इसमाइए 349 में यह बोल दिया था कि ठीक है बात में जो है अगर कांसिल ओफ एस्टेट जो है कॉंसिल एस्टेट ही था ना नए वो कोई भी लॉइव बतलब पार्लेमेंट जो है तीन सो ननचास यह बोलता है थ्री फुर्टी नाइन की देखो आँगे जाके एक तुद्द दस साल तक 15 साल तक क्या था 15 यह यह बोल दिया गया पार्लेमेंट में इन्होंने कॉंस्ट्रीशन भी यह बोल दिया कि देखो 15 साल बाद ठीक पंदरा साल बाद पार्लेमेंट में बोथ हाउस में से कोई भी कोई भी अगर लो लेके आएगा तो उस पर फिर देखा जाएगा प्रेसिदेंट को आप देना कि कैसे लेकर क्या करना है ठीक है लेकिन 15 साल तक आप कोई भी ऐसा नहीं ला सकते ठीक उसके बाद ही हम देखेंगे अभी हम कुछ नहीं देखेंगे लेंग्विश को लेके ठीक है तो समझ लोग किती बड़ी जाड़प रही होगी उस समय लेंग्विश को लेके पड़ो दिरिंग दा पीरिएड और फिफ्टीन एस फॉर्म दा कमेंस्मेंट आप दा कॉंस्टिएट नो बिल और अमेंडमेंड मेंकिंग प्रोविजन फॉर्ड लेंग्विश्ट वी उस फॉर एनी अब परपस मेंशन इन क्लाउज वन ऑगा ती तीन तॉर तालेट शैल बिंटोड्यूज अ मूव इन एदर आहुस पार्लेमेंट विदाव दा प्रेविश सेंक्शन आप प्रेशिडेंट कि पंदरा साल तक कोई बिल या कुछ भी ऐसा पार्लेमेंट में नहीं इंटोड्यूज होगा या कुछ भी नहीं होगा पार्लेमेंट में ही सबसे आता भाइस थी पचास एंपी बोले नहीं इंदी होनी चाहिए तो वह तीन सो और तालिस में कि यह बिल एक नोटिफिकेसन यह सब सुप्रीम कोड कि यह लगी वह हरें हाल में तीन साल में फफिल नहीं राइंगस कोई कर दो कोई नहीं आएगा लोगा सब्सक्राइज्ट से पहले परूफ नहीं को चलो अच्छा उसके बार भी और फिर लिशand yeah तीनतों पचास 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 एक इसन एक पिन त्याउन तक और हम 노래방 डालने पड़े language के आप तीन से पचास language to be used in representation for address of grievance ठीक है address और grievance ठीक है कोई भी अगर कुछ address of grievance के लिए अगर कोई भी application दे रहा है या कुछ भी अगर letter दे रहा है किसी को भी दे रहा है किसी भी authority को DM को SP को PM को प्रेजडेंट को पार्लेमेंट को किसी को भी कोई भी CM को PM को किसी को भी तो वो जिस अपनी language में चाहिए उस language में लिखके बेच सकता है ठीक है इसा नहीं है कि वह से boundaries कि वह इंग्लिस इनकी ऑफिसर लेंग्वेज यूनियन की हिंदी है तो हिंदी में लिखें या कोई भी में लिखेंट क्यों आप जो की लेंग्वेज और जो की बात करते हैं ये बोलते है कि मदठ अग कोई को भी मान लो कि लिखिस्ट्रिक मैं एक ब्रोट्स कोई है doğORY मान लो की मान लोटा कोई है ठीक है लिंग्विस्टिक मैनोर्टिर्ट क्या होते हैं वो कम्यूटी जिनकी यह लग भासा है और वो मानोर्टी में है बहुत कम है ठीक है तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ठीक है कि वो भी सर्वाइब कर पाएं कैसे वो खतम हो जाए अपने अमान लोगे लिंग्विस स्कूल पढ़ने जाएगा स्कूल में क्या चल लई होगी इंग्लिस चल लई होगी या हिंदी से मानलो नौर्थी इस रहला हम उदा क कया से सब बोली जाती कि हैемा इन यह बोन्डो, डोगडी, घसी यह सब बोली जाती है तो वहाँ पर वहाँ बच्चा मानलो घर से बाहर निकलेगा, स्कूल जाएगा, स्कूल में तो इंगलिस बोली जाएगी इंगलिस बोली जाएगी तो वह इंगलिस सीखेगा और एक time period बात अगली generation में लेंग्विज खतम हो जाएगी तो वह बिलकुल खतम हो जाएगी तो उनके protection के लिए क्या किया गया 350 यह डाला गया कि जो mother-tank language होगी primary education में mother-tank language आप डाल सकते हो ठीक है primary education में mother-tank language डाल दो for the protection of linguistic minorities 350 से 350 भी special officers for linguistic minorities ठीक है अब जैसे यह होते ना वो थे national commission थे national commission से पहले उसमें special officers ही होते थे ठीक है कि special officers होंगे वो यह सब देखेंगे SC को ST को यह सब ठीक है ऐसे ही special officers appoint होंगे किसके लिए linguistic minorities को protect करने के लिए ठीक है कि उनको कैसे protect किया जाए उनका मतलब उनका जो है वो खतम तो नहीं हो रहे हैं ठीक है कैसे उनके protect किया जाए तो उसके बारे में यह होगा इसपेसल officers यह भी कैसे द्वार अपाइंट होगा ठीक है 350 भी डारेक्टेव फॉडबलमेंट ओफ हिंदी लेंगवेज थी यह लोग मानने कोई तयार नहीं ते मैं मैं जाए लेंगवेज कि दी महां पर पार्लेमेंट में अरे यार इंदी को या हम तुम कहते हो पार्लेमे मैंल कोई तयार नहीं था ठीक है महराथा अपने एक नेतागो लेकर चलना है रायस्थानी अपने एक नेताग seen बंगाली अपने लेकर चलने सब लोग अपने अपने तहब राजा महाराज आना बैसा मीं सब यह आई अई सब लोग निपड़ गये से अगर किसी यह लेंग्विज को अपनी औफिसल लेंग्विज मान के उसको फैलाय जाता पूरे में यहां भासा होगी हुआ है है अब लेकिन कैसे फैलाय जाए लालू जी बोलिंग बोच्पूरी करो भाई कोई और करो सब्सक्राइब बाइब कोई बढ़ाना चाहता है ठीक है लेगन किसी एक को वर्ड लेकर जाना पड़ेगा किसी एक बासा को इंगले संपेतनी आभी कैसे हो गई कि चलो 300 एक क्या उन्य बोलता है कि ये यूनियन के ड्यूटी है कि जो है प्रमोट करें किसको हिंदी लेंगविज को ठीक है उसके लिए देखो कैसे क्या हो सकता है ठीक हिसमें हिंदुस्तानी टर्म्स भी एक इस्तमाल हुआ है जो मैं फूरे बेरिक में एक जंगा में करते हैं हाँ है जालिए तो इसका आंगे दिखते हैं क्या है इमर्जन्सी क्या है क्या से कहां तक 352 से 360 इसमें भी तीन आर्टिकल बहुत इंपोर्टेंट हैं तीन ने चार पांच है ठीक है सबसे पहले तो 352 फिर 356 फिर 358 359 और 360 ये तो कभी मत बोलना इसमें क्या है इसमें नैशनल इमर्जन्सी है इसमें स्टेट इमर्जन्सी है इसमें स्टेट इमर्जन्सी या पैसिडेंट रूल ठीक है एक ही बात है या इसमें सबस्टेट इमर्जन्सी इसमें सबस्टेट इमर्जन्सी और यहां पर अधर फंडमेंटल पार्ट थेर्ड और सबसे पहले 352 352 क्या बोलता है कि भाईया कब national emergency लगा सकते हैं ठीक है तीन ground है सबसे पहला war दूसरा external aggression external external aggression तीसरा आम रेविलियन ठीक है इन तीन ground पे national emergency लग सकती है आम रेविलियन पहले इसा internal disturbance ठीक है यह कब 44th amendment में internal disturbance हठा के इसको arm rebellion कर दिया गया क्यों क्योंकि internal disturbance के नाम पे 1975 में इंदरा गांदी ने national emergency लगा दी ठीक 1975 में जब इंदरा गांदी ने internal disturbance के नाम से emergency लगा दी थी तो उसमें हम लोग को बहुत कुछ सीखने को मिला था उसमें 44th amendment में मतलब 1978 44th amendment का भाय था 1978 में बहुत सारे changes किये गए जब दूसरी government आ इंदरा गांदी के अटके तो हम लोगोंने constitution बहुत सारे changes किये उसमें ठीक है क्योंकि उससे उन्हें सीख मिली थी बहुत सारी क्यों क्या हुआ था ऐसे ही बस इंदरा गांदी को ऐसा लगा लगा दो सीधे प्रेज़ेंट साब को फोन किया हां जी कल से national emergency है on the ground of internal disturbance बस emergency लग गए प्रेज़ेंट साब ने council of ministers की क्या राय है नहीं है उनसे कुछ नहीं पूछा ना इंदरा गांदी से ना पी-म से पूछा नाम लेना बारबास सही नहीं है काम अच्य भी बहुत किये उनों में ठीक है पी-म प्रेज़ेंट साबने से प्रेज़ेंग साब ने पिम से यह भी नहीं बाइब इतको किसे जोड़े गए रीक है तो तौक्यां से ग्राउट है वार होगा या चांसिस हो एक प्रोवीजों में जोड़ा गया था एक वार इमर्जेंसी लग गई ठीक है प्रेजडन साब ने प्रोग्लेम कर दिया प्रेजडन साब है जब on written write-in में किसने दिया हो union ministers ने union ministers में कौन-कौन हो गए union ministers में आपके PM प्लस council of ministers ठीक दोनों ने writing में सबके writing में जब present पास आएगा कि हमें इसा लगाने तब ही हम लगा सकते हैं में इसा नहीं हुआ तो हमने यह प्रोविजन डाला ठीक इतनी बात हो गई एक बार पेस्जेंट साब ने अगर जारी कर दिया तो वह किसके वन मंत के लिए हो जाएगा ठीक है यह बन मंत भी पहले टू मंत था यह 44 अमेंटमेंट में इसको बन मंत किया गया एक मंत के लिए वह इमर्जेंसी चालू रहेगी ठीक है अब एक मंत में क्या होना होगा बोथ हाउसे बोथ हाउसे को पास करना पड़ेगा ठीक है अगर बोथ हाउसे ने पास कर दिया तो यह 6 मंत के लिए एक्सेंट हो जाएगी ठीक, उसके बाद मैं फिर से जरूरत पड़ी, फिर से पास कर दो, six month के लिए फिर extend हो जाएगी, बोथ houses पास करेंगे, ठीक है, for example, एक situation यह आ सकती है, कि जब one month की लगाई, उस समय क्या हुआ, बोथ houses session में नहीं थे, council of ministers, council of state, तो हमें से ही होते है, राज सभा, तो है, राज सभा ने पास भी कर दी, लेकिन क्या हुआ, लोग सभा session में नहीं है, ठीक है, dissolve है, तो जिस दिन से लोग सभा session आएगी, जिस दिन से वो sit करेगी, उसी दिन से, जिस दिन से वो बैठेगी, उस दिन से 30 days के इंडर पा पास करना होगा, अगर जब मान लो कि वन मन्त में तो वो समय तो नहीं थी session में, ठीक है, लोग सभा, तो council of state, राज सभा ने तो पास कर दिया, तो जिस दिन लोग सभा बैठेगी, उसके 30 days के अंदर इन्होंने decision लेना पड़ाएगा कि पास करनी है कि नहीं, अगर पास नह नहीं है, अब क्या होगा, तो यहाँ पर भी जिस दिन से वो sit करेगी, उस दिन से 30 days के अंडर पास करना पड़ेगा, कोई दिक्त, कोई दिक्त दरिवात तो नहीं है, ठीक है, इसे ही 6-6 मैने के लिए हमां accident कर सकते है, ठीक है, अब dissolve करानी है, मतलब अब यह हटाने है, प् emergency, तो क्या करना है, 110, 110 member of लोकसभा, वो क्या करेंगे, वो speaker को लिखके देंगे, अगर session में तो, अगर लोकसभा session में तो 110 member speaker को देंगे, ठीक, और यह पास भी कैसे होगा, यह special majority से होगा, ठीक है, पास कैसे होगे, यह जो resolution pass हो रहे है, proclamation के, कैसे पास होगे, special majority से होगे, म अगर इसको खतम करानी है, जिवोक करानी है, तो कैसे होगा, 110 members, speaker को, अगर session में है, session में नहीं है, तो, पैस्जेंट्स आपको लिखके देंगे, कि भाईया, बैठालो, बोथ houses को, बैठालो, यह emergency से चल ले, इसको खतम करानी है, और उसके बाद में, यह majority से खतम कर दी जा इसके खती है, फिर से 6 मेंने के लिए हो सकती है, ठीक है, अगर लोग सबा, session में नहीं है, तो जिस दिन से बैठेगी, उस दिन से 30 days के अंडर पास करना होगा, नहीं पास किया गया, तो फिर वोग कराना है, बीच में कहीं पर भी, कहीं पर भी, कभी भी, तो क्या, 110 of लोग अटम कराई जाएगी, इतनी सी बात है, पढ़ लो, आम रिवीलेन मैंने आगो बताई, पहले इंटर्नल डिस्टर्मेंस था, अब आम रिवीलेन हो गया, 44th amendment बार, 1975, ठीक है? explanation, a proclamation of enfinji declaring the security of India, any part of the territory, they have been threatened by war, external aggression or by armed rebellion, may be made before the actual occurrence of the war, ठीक, before the actual occurrence of the war, भी ये लुबसकति है, or of such aggression, rebellion, if the present are satisfied that there is a imminent danger there, of, dúsra, a proclamation issued under clause 1 may be varied or revoked by the subsequent proclamation, very good. The present shall not issue a proclamation under clause 1, or a proclamation varying such proclamation unless the decision of the union cabinet that is to say the council consistent of the prime minister or the minister of the cabinet rank appointed under article 75 that a such proclamation may be issued has been communicated to him in writing every proclamation issued under this article shall be laid before each house of parliament and shall except where is the proclamation revoking a previous proclamation evoke cease to operate at the expiration of one month unless before the expiration of debt period it has been approved by the resolution of both house of parliament provided that if any such proclamation is issued at the time when the house of the the people has been dissolved or the dissolution of the house of the people takes place during the period of one month referred to in clause on this clause if a resolution approving the production has been passed by the council of state but no resolution with respect to such program has been passed by the house of the people before the expiration of that period the proclamation says cease to operate at the expiration of 30 days from the date on which the house of the people first sits after its reconstitution unless before the expiration of the set period of 30 days a resolution approving the proclamation has been also passed by the house of the people कि 30 दिन के अंदर उन्होंन पास नहीं किया तो वो cease हो जाएगा फिल वो आंगे नहीं एक्टेंट हो सकता अगर 30 दिन में पास कर दिया तो क्या होगा वो छे मैने के लिए एक्टेंट हो जाएगा अगर तीस दिन के बीजे फिर से डिजल्व हो जाती है तो क्या करना है जी अच्छे मैने के बाद फिर से उसको एक्टेंट करना है तो क्या करना है ठीक है चलो पढ़ लेना एक बासोन में आजाएगा अब इस पेशल मजोर्टी वाली जो आमने बात की थी चौथा छटा पॉइंट यह है यह जन बीभी पास्ट बाइद एदर हाउस अब बैच वानली बाई such proclamation ठीक है house of the people अगर बोलें के तो खतम कर दिक बोलें कैसे अगला point है where a notice in writing signed by the not less than one-tenth of the total total number of members of the house of the people has been given of their intention to move as an illusion of disapproving or as the case may be for disapproving the continuous in force of a proclamation or issued under clause one or proclamation varying such proclamation to the speaker if the house of the session is session or to the president if the house is not in session a special a special sitting of the house shall be held within 14 days यह बात होते हैं कि यह कित्ते दिन कहनता होगा जैसे यह notice दे दिया ना no notice के 14 days के इसलिए पढ़ना जरूरी होता है दोस्त हर चीजे दिवान में नहीं नमा दा पावर कंफर्वां दा प्रेजेंट बाइस आर्डिकल सहले इंक्लूड दा पावर तो इसू डिफरेंट प्रोक्लेमेशन डॉन डिफरेंट ग्राउंड बीइंग वार एक्ष्ण लगेशन ठीक है उसके लाव और और पास कर सकते हैं ठीक है पूछा क्या जाएगा एक बाद नोटिस किस्ति लोग दे सकते हैं वन टायर कम से कम जब चाहें तो दे सकते हैं किसको देंगे और किस्ते दिन के इंजर सिट करना होगा ठीक है बैड़ना होगा बस इतनी बात है कौन कौन से ग्राउंड पर इमजन सी लग सकती है ठीक कौन सा अमेंडमेंड हुआ इसके साथ साथ अभी 358-359 और पढ़ लूँआ है शाती हम पढ़ लेंगे पढ़ डालो अभी सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि यहां पढ़ोगे तूपर वाली चीज भूल जाओ इतनी जल्दी है बूल जाओ गए ऐसे बूलें पर तो काम होगा दोस्त कि इसका effect क्या होगा 303 पन यह बोलता है 303 पन एफेक्ट सेफ इतना होगा कि जब भी प्रोक्लेमिशन एमर्जैने इन अप्रेशन होगी ठीक है तो जो स्टेट की जित्ती पाबर होंगी वो किसके पास आ जाएंगी वो पार्लेमेंट के पास आ जाएंगी ठीक है पार्लेमेंट उस पे लौ जित्ती भी स्टेट लिस्ट में लौ है वो सब बना सकता है बस इतना सा अफेक्ट होगा तीन से अपन में यह ध्यान रखना कि एफेक्ट और प्रोक्लमेशन अफ एमजेंसी क्या होगा कि जब भी प्रोक जरूरी नहीं है मान लें जैसे स्टेट में इमर्जेंसी जैस अरिया में इमर्जेंसी लगी होई है वहाँ पर ही यह लौ आगर आस पास के इस्टेट अंजने पंडलेमेंट को ऐसा लगता है कि वह भी एक्ट कर सकते हैं तो उनको भी चंटोल में ले सकती है ठीक है जरूर of revenue between union and state ठीक है कहां से 268 से 279 तक कि कैसे revenue union से state क्यों जाएगा यह important नहीं है लेकिन फिर भी आप जान लो उसके लिए उसको जो है उसके लिए अलग lobby वो कर सकते हैं ठीक है यहाले provisions काम नहीं करेंगे अगर उन्हें ऐसा लगा तो क्या है कि application of the provisions relating to distribution of revenue while a proclamation of emergency is in operation distribution of revenue between home union and state ठीक है तो उसमें इसको भी अलग कर सकते हैं ठीक पच्पन duty of the union to protect the state against external aggression and internal disturbance तीन से पच्पन यह बोलता है कि यह union की duty है कि state को कि से external aggression and internal disturbance से प्रोटेक करें ठीक है इस रिस्पॉंसिलिटी आप दे यूनियन तीन सो चापन state emergency थोड़ा इस पर पाइंट आलना पड़ता है थोड़ा अपने अंदर डालना पड़ता है जाप आल चाहता है जब की मजें बुझे बॉलने के बहुत आढ़ता है तो भी आढ़ता है कि मैं आए कि नहीं आया आए मत्तो गया होगा जैना क्यों नहीं आहिए बीपैली वार थोटे प्लाद है मुमसा जो लोग पाहली वार प्लाद है भू भी समझ जाएंगा कि ही हैं जस्टारबा है… है उट हैं? कर जाले कर दो झाले कर दोला कर दोला कर दोड़ार है क्या कड़े कड़े अतरा है अच्छा लगता है नहीं क्या है इस्टेट इमजेंसी ठक गया हूं इसलिए दीमा थोड़ा हो गया और कॉंस्टिट्यूशनल इमजेंसी क्यों बोलते हैं अन्दिवालेशन अफ दे कॉंस्टिट्यूशन मतलब वो कि फेल्यूर अफ दे कॉंस्टिशन होता है इसमें इसलिए है और पैसिदेंट रूर इसमें भी बिल्कुल बैसे ही प्रोवीजन है ठीक है कब होगा पैसिदेंट सा भी लगाएंगे कब लगाएंगे या तो खुद उन्हें ऐसा लगे सू मोटो या ओन दे रिपोर्ट आफ रिपोर्ट आफ गवर्ना ठीक एक बान लगा दिया कब तक के लिए रहेगा तू मंत के बीच में क्या करना होगा वही तू इसी टू मंत के बीच में क्या बोथ ईसस को पास करना पड़ेगा फिर वो छे मंत के लिए एक्सेंट हो जाएगी फिर से छे मंद के लिए कर सकते हैं लेकिन नौट मोर देन लेकिन नौट थेन थी यह तीन साल से जादा नहीं बड़ा सकते हैं कि है समझें नहीं हां वही बात है कि हैगे लोगसभा अगर लोगसमा से नहीं है तो जिस से इसंट होगी उस दिन के ठीस्ट के एंटर पास ठीक है उसके लाबा और क्या है और यह एक और एक साल से जादा कर रहा है ठीक है नले बट यह लगाया दो दो मैने का टाइम है, फिर शे मैने हो गया, फिर शे मैने हो गया, अगर वन येर से ज्यादा अगर emergency लग रही है किसी state में, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, उसमें दो ground आपको satisfy करने पड़ेंगे, ठीक, या तो उस समय national emergency लगी हुई है, इस लिए वो accent हो रहा है, ठीक या दूसरा election commission ये report दे रही है election commission का ये मानना है कि वहाँ पे अभी general election नहीं हो सकते ठीक इसके इलावा क्या है कि दो चीज़ें और होंगी कि एक तो सारी power president के पास आ जाएगी ठीक सारी power president के पास आ जाएगी दूसरा जो वहाँ पर जो assembly है state assembly है उसको या तो फिर suspend कर सकते हैं या dissolve कर सकते हैं खथम कर सकते हैं डिजॉल्व हो गई तो नए election होंगे ठीक है सस्पेंड या dissolve कर सकते हैं बस इतनी इसी बात है इसमें ठीक स्पाना है थोड़ो हुए जिनसोच्पण प्रोविजन इन केस ओफ फेलियर आफ इपकोंस्टूशनल में सेंडी इन इसकी लिए इसको पैस्टूशनल आजाता है कि इस्टेट में इसको पैस्टूशनल जूल भी बूलते हैं ठीक है और और इस्टेट इमर्जेंसी तो ही क्योंकि यह स्टेट पर लगती है इसका मिस्यूज बहुत हुआ ठीक है बहुत वाल लग चुकी है लगए सव देड़ सवा एक सो पच्छेस या चबिस वाल लग चुकी है ठीक है इसको लेकिन अमेटगार साब ने जब यह कॉंस्टिशन प के गवर्मेंट है इसी स्टेट में कोई और लोकल गवर्मेंट आ गए कोई स्टेट की आ गई अब क्या है फिर्ष से एलेक्शन कराने की लिए उस पर स्टेट इमर्जेंसी लगा दी पर पैशिन के पास पावर आगे और जो वहां की जो इलेक्टिड जो थी उसको डिजॉ करा दिया है ठीक है जबकि यह कॉंस्ट्यूशन का बॉलेशन है तो इस पर केस भी आए थे दो एक तो एसार बो मही दूसरा रामेश्वर प्रसाद बसे स्टेट ऑफ बिहार ठीक दो इसके लेडिंग केस है एसार बो मही पसिजिए आफ इंडिया रामेश्वर प्रसाद पर से श्टेट ऑब है छला है पढ़ा हो पी से एस तो परसेट ऑप आ तो इस एजैए पर्सेट ऑफ रिपोर्ट ऑब लिया है ओफिस्ट इससेट इसार और क्रोट बहुत एरजन इन विस द गूर्वर्मेट of the state cannot be carried in accordance with the provision of the constitution किस ग्राउंड पर की फेल्यूर अफ व कंसिशनल मसीन जी एस state cannot be carried on in accordance with the provision of the constitution the President में प्रूक्लीमेशन क्या करेगा यह तीन काम करेगा थे पाम करेगा नर्किया और कुछ भीज़ बाय सबने उपले लेगा धूसरा डिक्लेर देल से पावर दावर अथर्यकर ौस ला भाय एंडर देल अधॉर्य के इ हूँ पर्ली से भूरेंट परसुर्म कलेगी थीसरा में सच इन्सिदेंचल ऑं इंध्री बीने सीचिंटरल फिर और विए पा सम्झेंग नहीं प्रोवीदो ये बोलता है कि इसमें कोई भी पावर यह नहीं देता कि वह हाई पावर अपने पास ले ले थीक है को इस प्रोग्रेम में भी जिवोग वेरिग वायिये सब्सेक्वेंट प्रोक्लमेशन वेरी गुर्ट बीज्ट के यह ते कि पार्लेमेंट की की खुछ जाय तो कर सकता है लेकिन पेस्जन कुछ करता भी है उच नहीं करता जैसा सिक्का उचाला जाएगा वैसे ही प्रस्जन काम करेगा थी वोलना चाहिए ऐसा क्यों नहीं बोलना चाहिए एक्सेट वहाई बात एंडर थाटी डेस्ट चे मेने तक से अक्षेंट हो जाएगा फिर से चे मैंने एक्सेंट हो जाएगा लेकिन देखना चार का प्रोवीजो ये बोलता है कि not more than 3 years, 3 years से ज्यादा extend नहीं होगा, एक proviso है, इसमें provided that वो काम का नहीं है, ठीक है, provided also that in case of proclamation issued in the clause 1 on 11th day of May 1987 with respect to the state of Punjab, the reference to the first proviso to this clause 3 years shall be constitute as a reference to the 5 years, ठीक है, कि पंजाब में जब 1987 विजा इमरजन्सी लगाई गई थी, वहाँ पे 3 साल का मतलब 5 साल माना जाएगा, वो तो 1987 की बात थी न, आप थोड़े कोई लिए न देना, इसको अटा दो, हटा थे यसली है, नहीं है, मान लो, कभी किसी और state में हमें काम पढ़ जाए, मान लो, बंगाल अंगाल में इसाब किताब नहीं बैठ रहा सही, union government का, ये president साब को ऐसा लगा, कि वहाँ emergency लगा दो, तो emergency लगा देंगे, और यहीं पर, 11 day of माई के जगा, 11 day of माई 2023 लिख देंगे, और state of Punjab के जगा, स्टेट और बंगाल लिख देंगे, यहीं काम कर जाएगा, ठाई इसलिए नाटा है हो, हो सकता है, हाँ, पांच मी यह बात बोलता है, एक साल से ज्यादा कोई भी हाउस अपरलेमेंट से पास नहीं कराएगी, अनलेश एप्रोक्लमेशन अफ़ एमरजेंसी इन अपरेशन, या तो प्रोक्लमेशन अफ़ एमरजेंसी का मतलब, लगी होई है, या the election commission certified that, बैठ या त बात है, दूरिए प्रियोड प्रियोड स्पेसिफाइड इंसे नेसरी ओन अगाउंट अफ डिफिकल्टीज इन होल्डिंग जनल एलक्षन तू जनल आसेंब्ली आप देस्टेट कंसर्ण थीक है इतनी सी बात है कि अधिक पस इसमें क्या अंतर इसमें पहले टू मन्त है उसमें शिक्स मन्त है और यह सब रपास सब इलकुल वही है नौट मोर दें साल इसमें दिया हुआ है उसमें ऐसा कोई टाइम पीरिड नहीं दिया हुआ था ठीक है इसमें पैजन साब कुछ डिजॉल्व करना है तो वह खुद भी डिजॉल्व कर सकते बिदाओ डेनिया जैस जैसे लिशन ऑफ दा हाउस ठीक है अलब बन टैंद अंट वाला इसा कोई प्रूविजन इसमें नहीं दिया हुआ है ठीक है उसके बाद आ जाता है तीन तर ताओं और गया अगला से आर्टिकल केस दो है एसार व दो महीं वर से युनियन ऑफ इंडिया में यह बाद बोली गई देखो दो चीजें हैं इसका मिस्यूज नहीं किया जाएगा ठीक है इसका जूडियसियल रिव्यू हो सकता है जूडियसियल लिव्यू कैसे प्रेज़ेंट साब ने इमर्जेंसी लगा दी तीन तर शपन में कोई एक पार्टी पहुंच गी सुप्रिम कोड कि भहिया इमर्जेंसी से फिसलिये लगाई गई है क्योंकि हम यहां पर जीत क्या है और यूनियन में दूसरी गवर्मेंट है मेरी गवर्मेंट गिराने के लिए फिर से इलक्षन कराने के लिए यह सब किया गया है ठीक है कि तो उसका जुडिशल रिव्यू हो सकता है ठीक है अब अगर कोई भी अगर मैला फाइडली लगाई गई है और प्रेज़ेंट साहब ने जो है वहां की स्टेट सेम्ब्ली डिजॉल्व कर दी ठीक डिजॉल्व करने का फ्रेस सेलेक्षन होंगे डिजॉल्व कर दी तो इंडिया में भी बोली थी कि जुडिशल भी हो सकता है यहां पर तो पहले मेलाफाइड बोला गया तो बात है मेलाफाइड हो या एकदम इस्रेगुलर हो समझ में नहीं आ रहा क्यों लगाई इमर्जेंसी ठीक मैलाफाइड या इस्रेगुलर तो दिकत कहांगे 37 ताउन exercise of legislative power under proclamation issued under article 356 यही है कि legislative power कौन perform करेगा परलेमेंट करेगा बस इसमें यही दिया हुआ है अगर इमर्जेंसी लग गई तो कौन perform करेगा परलेमेंट करेगे 300 ठाउन suspension of प्रोविजन ओफ आर्टिकल नांटीन दूरिंग इमर्जेंसी ठीक है 358 साफ साफ यह बोलता है कि जैसे इमर्जेंसी लगेगी नेशनल इमर्जेंसी जैसे इमर्जेंसी लगेगी आर्टिकल न आप कुछ नहीं कर सकते, ढिर नहीं जा सकते, ओसके बाद भी अगर इमर्जेंसी खताम होने बाद भी उन cases के लिए आप जो है supreme court नहीं जा सकते, ऊश दौरान आर्टिकल नंडिंग का जिए जो violation हुआ है उस दौरान तो case नहीं कर सकते आप, उस समय law बना है वो baik and crime कर निक केस नहीं कर सकते हैं लेकिन खतम होने के बाद भी उस पीरियड के लिए आप केस नहीं कर सकते हैं तो अधिकत और यह आटोमेटिकली हो जाएगी सस्पेंड थीक है आटिकल 19 आटोमेटिकली भी जाता है ठीक कि suspension of fundamental rights during emergency, suspension of fundamental rights during emergency हम लोगों ने कहां से लिया था, जर्मनी से लिया था, ठीक, चलो, 359 क्या बोलता है, कि दो चीजें, दो आर्टिकल छोड़ के, 359 क्या बोलता है, 359 कि पूरे part third को suspend कर सकते हैं, by proclamation, कोई order pass करके, ठीक, कोई notification, order, proclamation करके, हम part third को suspend कर सकते हैं, accept article 20 and 21, 20 और 21 को छोड़ के, हजारों बार ये question पूछा गया होगा, कौन से, कि emergency में part third, पूरे fundamental right का जो है, वो कर सकते हैं, खतम कर सकते हैं, उस समय के लिए suspend कर सकते हैं, accept article 20 and 21, 20 और 21 को छोड़ के, सब कर सकते हो, ठीक है, लेकिन इसके लिए automatically नहीं होंगे, इसके लिए order pass करना पड़ेगा, ठीक है, प्रेजन को, और इसके violation के लिए, जैसे emergency खतम होगी न, इत्य टाइम में रही, उस समय, उनने सो बीस का, बीस और 21 का, तो आप उस समय भी violation नहीं कर सकते, ठीक है, तो कि जान से मार दोगे आदमी को, जैसे लाइफ को दोगे, यह detain करके फालतु में पड़े डाले रहोगे, उस दोरान भी 20 और 21 का नहीं कर सकते, लेकिन उसके बाद, अगर किसी violation हुआ है, किसी भी इसमें यह है कि right to move the court, ठीक है, for violation of any of the fundamental right, right to move the court, आपके availability नहीं रहेगा, ठीक है, खत्म हो जाएगा, अरे fundamental right कैसे रहते हैं, क्योंकि मेरे पास enforcement का उसका right होता है, ठीक है, उसको enforce कराने के लिए हम court जा सकते हैं, जब enforce कराने के court ही नहीं जा सकते हैं, तो उन्हाइट का कर चलना रहा हो, ठीक, वैसे ही है, पढ़ लेना दोस्त, और कुछ नहीं है इसमें, चलो, अब देख रहें, तीन सो साट क्या है, तीन सो साट, financial emergency की बात करता है, financial emergency में ध्यान लखना, two month वाला period है, ठीक है, two month की एक बार present ने पास कर दी, तो दो मैने तक रहेगा, दो मैने ब बार में, यह six month के लिए नहीं होगा, यह बार पास कर दिया, indefinite period of time, जब तक उसे खतम होगा, यह एक आखरी, इसे फ्तार मार दो, और यह अपना, खतम हो जाएगा, एनर्जी तो बिल्कुल भी नहीं है दोस्त, लेकिन बस उसी चीज यह कि खतम हो रहा है, तो खतम कर दो आवाज आरी हो, अभी आया ही यह नहीं आरी होगी तो, पैसे भी अभी चकम ने कुछ काम का नहीं बोला, ठीक हमको बढ़वनाते रहते हैं, इमर्जन्सी हो चुकी है, ठीक है, इमर्जन्सी हो कोई, अब क्या करना है, हम लोग को, आँगे गया, ठीकर हो, पार्ट उन्यस पार्ट उन्निस में क्या था, मिसलेनियस, मिसलेनियस लेक लेना है, ठीक है, क्या स्पैलिंग पर ध्यान दे, चलो, आर्टिकल, तीन सो एक साट, साट तक तो इमर्जन्सी थी, एक साट में यह आए, कहां तक चलेगा यह, ठीकर हो, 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 ठीकर और राजपरमुक राजपरमुक तब होते नहीं है लेकिन 361 में अब भी राजपरमुक लिखा हुआ है ठीक है अगर पूश दिया जाए 371 में किस-किस को प्रोटेक्शन दी हुई है तो आप धिहान रखना पेसजंट भी है गवर्नर भी है राजपरमुक भी है ठीक है अब उसी में किंग होता था मतलब रूलर होता था तो उनकी जो काउंसिल होती थी वो एक आदमी को राजपरमुक अपॉइंट करते थे ठीक है इसकी बात कर रहा है इन लोग को प्रोटेक्शन देने की बात कर रहा है बेसिकली आप तो दो ही लोग है प्रेजडन और गवर्नर क्योंकि इनों अभी तक यह रिपील नहीं किया है तो फिर यह भी है ठीक है आप तो कोई राज इनके उपर नहीं आएगी ठीक है कोई भी सिभी लैक लाइगिल जब तक पर दिया और बता रहे हैं जैसे एक जस्साप थे अभी थोड़े दिन पहले कलकρत्ता हाइए कोड के उन्होंने व़ेंड जारू कर दिया सुप्रिम कोड जजच के खिलाप संजे कि नहीं क्या जारू कर दिया वारेंड सु परिम कोड जजच के खिलाफ ठीक है क्कशिव कड़ Link दिया कलकर यह कोड की जजच साब ने तो सका जो है ऊस समय और गगोई में जो थे वो वुष्स में चीफ जस्टिस थे ठीक है गगोई तब की बात है कि इसका नाम नए आए केस से कोई नाम था ठीक है देख लेना सच मालना तो उनका तो जहता पता नहीं है ठीक है तो क्या कर दे Sylman तो इसमें जो किया प्रोटक्षन ना किसी एक आंजरेबल है और नहीं कोई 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 उनके उपर कोश्ण उठाय जाएगा समझेगे लेकिन प्रोवीजों दिया हुआ है कि एक सथ में एक सथ में इंपीचमेंट दिया हुओ है आगर इंपीचमेंट को लेके कोई चीज़ चल लई है तो फिर देख सकते हैं हुँँ तो फिक जो है अब सारा काम तो आपका प्रेस्डेंट के नाम पर कोई भी कॉंट्रेक्ट हम लोग ने पढ़ा था अब्याहिभा फैजन्ट ऑफ इंडिया के नाम से होगा या गवंणर के थोगार्व कॉछ भी आपने तो गवर्नर के नाम से कर दिया मैंगा आप बोल लिह विल devoir भूरण का सकते शीटेट के और नीठे। during the term of office इस मैं से इनों राजपर्मुक वख खता दिया ठीक है . अब है्टिज राजपर्मुक रहे गया उसके बाद राजपर्मुक नहीं है तो क्या क्या बॉलता है कि कोई भी किसिज य्म्री होगी तीसरा क्या बोलता है कि भाईयर्ष्ट औरम्परंत नहीं सकते हैं अगर कोई ऐसी बात हो जाती है ठीक तो पहले तो उनसे लिया जाएगा आप रिजाइन करें उसके बाद आपका अरेस्टिया कुछ भी हो सकता है अब एक चीज अब ध्यान आ रही है एक नौटीस्ट में गवर्नर साब थे यहीं कहीं के थे अपने UP MPBR के आसपास की रहने वाले थे ठीक है गवर्नर क्या होते हैं गवर्नर तो जो जिसकी पार्टी होती है उन्हें के जो बड़े निता एता हो जाते हैं ठीक है जो पॉलिट से दूर करने के लिए और दूसरा कि चलो अब आपने जो काम की है उसका फल बटोरो तो गवर्नर बना बनाग भी ढाल देते हैं उदर यह तो आप देखते ही रहते होंगे कि जो जातर गवर्नर है वो कोई ना कोई पॉलिटिकल जो मतलब गवर्मेंट है उसी कई पॉलिट साथ थे थोड़ा वैसे मिजाज के थे अंतलब की वह हूं सारे जित्ता भी महां पर गवर्नर हास पर जित्ता भी लेडी इस स्टाफ था सब परिसान हो गया उससे जिसा भी स्टाफ था सब बिद्रोह पर आगए बाई साब सब सब स्ट्राइक करने लगे उनके खिलाफ उनसे जैगनेशन लिया गया जिदाइन करो घर वैटो आगे तुछ आप सांती है ज्यादा तुम बुड़ा पे सटे आ रहे हो तो चलो यह है नो प्रोसेस फॉर अरेस्ट और इंप्रिजमेंट अब प्रेजडेन और गवर्नर ऑफ ए स्टेट साल इसू फ्रॉम एनी कोल द भी वो नहीं उनके खिराफ इसू हुआ है तो वो ऐसे तो पर नहीं होगा पहले टू मन का नोटिस दिया जाएगा ठीक है कोई प्रेजडेंट या गवर्नर के बाहर एकदम कुड़की वाला एकदम नोटिल गूम रहा है नोटिस चिपका हुआ है इनके उपर इतनी लावि है ठीक है चलो पढ़ लेना कुछ नहीं अंदास नहीं पूचा था ठीक मलब कॉंसेप्ट मालों होना ही चाहिए आपको कि कोई किमिनल पोसेडिंग नहीं हो सकती और एस्ट एम्पेजमेंट नहीं हो सकते अगर सिविल प्रोसीडिंग है तो वह कोई बीजिलीफ अगर इसक करता है तो उसके ओपर कोई नहीं आएगी लेकिन हो रही है तो या प्रोविजो दिया हुआ है कोई सीक्रेट मीटिंग हो रही है उसका आपने नहीं कर सकते समझेंगे कोई मानलों को ऐसी बात हो गए मानलों हमें स्ट्राइक करनी है तो कुछ लीडर ऑफ अपोजिएशन म अब हैं रहाएं लीडर ऑफ अपोजीशन है एक्स टेंडर मिनिस्टर है एं और हो मिनिस्टर है डि इफेंस से क्रेटरी है ऐसे लोगों को बैठाल की भाए मीटिंग की जा रही है लेकिन आपने जो पब्लिश कर दिया तो शीक्रेट मीटिंग उसको पब्लिश नहीं कर सक गुवा कि अगर कोई बी अगर डिस्क्वालिफाइड हो जाता है तो कोई उसके पास जिमिन्रेटरी पोस्ट है ठीक है जिसका जो है funding जो है कहीं और से state government के state fund से की जा रही है या central fund से की जा रही है तो वो भी post उसके पास से आड़ जाएगी ठीक है और 362 जो right and privileges of rulers of Indian states जो दिये गए थे वो 26 amendment में हटा दिये गए ठीक है दो amendment हुए थे एक तो 7th amendment जिसमें पिंसली state पारड ऐङा है पार्ट ओ पार्ट भी और पार्ट डी पिर 26th amendment हुआ जिसमें सब्हें कुछ था दिये गया जितने और इन्हें प्रीक पर्स दिये गया यिद्स दिये हुए थे जितने बैनिफिट से को लेके हुए थे थे उसके बास सब बढबर वोग समझेगे नहीं, प्रीवी पर्स भी इसी मटाए गया तो 26 अमेंडमन में धियान रखना 363, वार्ट टो इंटेफर बाइ कोर्ट इंटेफ्यर नहीं करेगी, ठीक है यह किसका, गौर्वर्मेंट तो गौर्वर्मेंट बात होगी, ठीक है उसमें यह इंटेफर नहीं करेंगे, 363 यह, अंदर से कुछ भी नहीं पूछता, ठीक है जातरिन के सिर्फ हैडिंग पूछी जाती है, अगर पूछी जाएगी तो पूछी जाती है कभी और इसलिए मैं पढ़ा भी रहा हूँ, नहीं पूछी जाती है बिल्कुल ही तो, कुछ बात ही नहीं होती है बटा के यह, पर राइट्स और पिल्वेजिस से बटा दिये, दूसा 303 सटे में और किलियर कर दिया, कि भाईया मैं बॉलिस कर रहा है, और जो भी कुछ है सबसीस हो रहा है, तुमारा टिक, effect of failure to comply with or to give effect to the direction given by the union, 365 important है, 365 क्या बोलता है, 365 यह बोलता है कि अगर भाईया, state government सही से नहीं चली, जैसे union बोल लाई है, मतलब अगर आपने constitution, जो भी कुछ है, प्रोविजन, उसको ऐसे ही, मतलब सही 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 से नहीं लिया, तो हमें देर नहीं लगेगी, 365 को 356 करने में, क्या है, 356 में, state emergency, constitution, failure of constitution mechanism का ground लेके, लगा देंगे, 365 कब 356 कर देंगे, पता नहीं चलेगा तुम्हें, समझेगी नहीं, पढ़ लेना, 366 में definitions हैं, definition किसकी, सभी चीज़ों की, ठीक है, कोई भी ऐसा, जैसे हमने मान लो, कुछ भी बोला हो, जो आपको समझ मेंने आ रहा हो, इसमें देख लेना, ठीक है, जारना है, इसका, 306 में definitions दी हुई है, definition की क्या है, ठीक है, या कुछ भी, हाई code क्या है, SC, ST, सबकुछ इसमें दिया हुआ, ठीक है, चलो, पड़ लेना, ठीक है, 306, 37, interpretation की, अगर कुछ भी इसमें ना दिया हुआ, जनरल क्लाउस है, या कोई और इसमें दिया हुआ, रीडिंग मान लेना, ठीक है, 368 पे सीरे आते हैं, amendment, part 20, part 20 में क्या है, amendment, amendment कहां से लिया गया, दोस्त, साथ अफ्रीका से, चेक कर लेना, स्टार्टिंग में लिखवा है थे हम लोगों, ठीक है, साथ अफ्रीका से ही लिया गया, जहां तक है, चलो, यह की आर्टिकल है, आर्टिकल, 368, ठीक, प्रोसीजर, पर, amendment, क्या है भईया, देखो, इसमें सबसे पहले बन था, फिर टू था, फिर थ्री था, तिर तीन आया, कव आया, 24th amendment में, ठीक है, 24th amendment में ही, यहां पर क्या यह मैंने संह नके लिखा ए प्रोसीजर, ठीक है, 24th amendment में, पावर यहां पर जोड़ दिये कया, पावर AND प्रोसीजर, ठीक है, पावर यहां पर कब जोड़ा गया, 24th amendment में, उसकर बार 4 और 5, ठीक है सब से पहलव तो यहाँ पर यह दिया हुआ है कि पर्लेमन के पास पावर है जहां पर यहां पर जो प्रोसीजर दिया यहां पर में कर सकते हां कि एमेंट्मन करने के लिए दो प्रोसीजर दिये ओवा है है ठीक है 368 में दो हुए है एक तो इस स्पेसल मिज़ूर्टी कि दूसरा इस स्पेशल मज़ूर्टी बाइड सिसेटीएपधीड का मतलब होता है और यहां का का मतलब क्या है special majority का मतलब क्या होता है two third two third member of present and voting ठीक जित्ते भी मेंबर से उनके two third अगर वोट कर रहे है तो इस पेसल majority मारा जाएगा इसके इलाबा एक होता है simple amendment कोई कहीं और कॉंस्ट्यूशन में three sixty eight के लावा कहीं और amendment करना पड़ेगा three sixty eight में जो चीज़े amendment के लिए उसमें तो यही आपको प्रोसीज़ इस्तमाल करना पड़ेगा उसके इलाबा कहीं पे भी अगर पार्लेमेंट पावल दी हुए amendment करने की तो वो simple majority का मतलब fifty plus fifty plus का मतलब fifty percent plus ठीक है कि वन हाफ चाहिए होगा मैं कहने का मतलब यह है अगर आधे ज्यादा लोग बोल दें कि हाँ यह ठीक है तो ठीक है यहाँ पर two-third लोग बोलें यहाँ पर two-third बोलें उसके बाद भी इसिटिट्ट्ट स Criminal Cart 좋아하 वी रिटीफाई हो ठीक है जिस इस Forces अड़ना सारे स्टेटों से 1-2 सम्झे कि नहींसिम्पल ममजरिटी किया है सिम्पल बजाविटी इसमें नहीं आता इसमें जो अमेंडमेंट होता है उससे हम लोग क्या बोलते हैं क्या गांसित्यूसटिशनल अमेंडमेंट बिल को सिमीं अगर कोई अमेंडमेंड करना होताइज दो समय दो दो वाते दिए हुई है कि एक तो में सबसे पहले कि सब चीजे स्पेशल मजोर्टी से होंगी अगर कॉंस्टीजन को इसका प्रोवीजों एक जुड़ा हुआ है कि इन चीजों में अगर करना है ठीक है जैसे आर्टिक फिप्टी ठीक है कि क्या है एलक्षन ऑफ मैथड ऑफ प्रेश्डेंट ठीक है मैनर ऑफ एलक्षन ऑफ प्रेश्डेंट यह सब चीजे कोई भी चीज जनरली आप जनरली यह समझ लो जो भी कोई चीज अगर स्टेट को एफेक्ट कर रही है ठीक है तो उसमें रैटिटिफिकेशन चाहिए होगा ठीक है और इस्पेशली प्रोव प्रोविश्ड प्रोविश्ड था पहले क्या था प्रोविश्ड फॉर अमेंडमेंट का मतलब क्या है कुछ भी इसमें एड करना कुछ भी वैरी करना या कुछ भी की रिपील करना हटाना जोडना या कुछ भी कम जादा करना ठीक है यह सभी अमेंडमेंट में आ जाएगा दूसरा अंट मेंडमेंट अब इस कांशन में इनिटर अट इंटोड़क्षन फिर फॉर पर्पस इन यह इंडर हांस अफ परलिमन एंड धन बिल who shall give his assent to the bill and there upon, ठीक, यहाँ से पास होने गवाद फिर वो पैस्टेंट पास दिये जाएगा, पैस्टेंट उसे साइन कर देंगा, वो लौ बन जाएगा, ठीक the constitution shall stand amended in accordance with the terms of the bill, उसी इसाफ से constitution जो है, अमेंड मान लिया जाएगा provided that if such amendment seeks to make any charge change in अगर आटिकल 54, 55, 73, 162, 242, 79A, chapter 4 of part 5 सुप्रेम कोर्ट है, क्या है, सुप्रेम कोर्ट ही होगा, देखा सुप्रेम कोर्ट, ठीक है, अगर तो समझ गया है, कि सुप्रेम कोर्ट की होगा, कि सुप्रेम कोर्ट भी भाई तो मुझकी पावर अगर कल टेल कर रहा है, तो भी इसका मतलब state effect हो रहा है, ठीक है और यह पढ़ ले ना, ठीक है, अगर यह प्रोवीदों में जो जो दिये हैं, उनमें amendment करना है तो state का ratification भी चाहिए अब यहाँ पर क्या था, पहले यह कितना था, पहले सिर्फ इतना था, जब 24th amendment नहीं आया था, कितना था? वन और टू, ऐसा भी नहीं था, वो केबल दोनों यह बाते एक ही पर लिख्ख्यों नहीं थी, ठीक है, मानलो इतना था, ठीक है अब इसका क्या मतलब है, कि इसका मतलब यह है कि क्या मतलब है इसका, कि केसिज आये, सबसे पहले आया संकरी पर साथ ठीक है, इसमें ये बात उठी क्या का पार्लिमेटें पाßen पावर है, ठीक है, क्या सकाथ पावर है, कि सब को शेंच कर सकती हैं स्टिब्सन में इन्होंने के ठीक सिंपल से वार में समझे लो फिर आया सज्शन इनिया चिलों कि है बसे इने फंडिया इसमें पर भांप की गई कि हां है टीक फिर आया गुलट्द जो लगनाथ में क्या हुआ गोलकनाथ में नों नों ने बोला यह जो यहां पर पर प्रोसीजर फोल जो लगनाथ केस में बोला गया और आर्टिकल आपको पावर दी हुए है 368 से प्रोसीजर बताता है यह साब से आप पार्ट थैड और देखाशन आफ इंडिया अमेंड नहीं कर सकते दिनी पाट थैड को आप छूनी सकते समझें कि नहीं क्योंकि आपके पास अनलिम्टेट पावर नहीं है ठीक आपके पास अनलिम्टेट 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 आपके पास यह पावर ने कोई भी आप पोस्सक्राइशन लोग आइसा नहीं बना सकते जो वालेट कर ला हो तो इन्होंने का अच्छा नहीं बना सकते तो फिर नहीं क्या कहा इन्होंने 24 अमेंडमेंट लाय और तीसरा क्लाउस जोड़ा ठीक वो आर्टिकल 13 को अफेक्ट नहीं करेगा ठीक है इतनी बात अब भाईया इसकी वालेटी चैक हुई केस अंदा भालती केस में केस अंदा भालती वर्सिस यूनियन ऑफ इंडिया वो स्टेट ऑफ केरला इसमें इस्टी वैलेटी चैक हुई क्या दो बाते निकल के आएं व दूसरा क्या इनके पास पावर है कि यह अमेंड कर सकते हैं ठीक है यह दो बाते सामनी आई तो केस अंदा भालती वर्सिस्टेट ऑफ के लिला में यह बोला गया कि यह जो है इसका तीन 368 का तीन और आर्टिकल 13 में भी जोमेंड हुआ है यह दोनों ही वैलेड है दोनों से τι वán på.. आमंड्मेंड वाइलिड है ठीक पहली बात दूसरी बात कॉंस्टरिशं प्राइलेम्ट पास पावर है कि राटिकल 13 के इंदिन्म कर सकती है लेकिन वह सके बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं चेंज कर सकते हैं जो इसके में में बेसिक स्ट्रक्चर मतलब जो इसका में जीस्ट है ठीक उसको आप चेंज नहीं कर सकते कि अब कर कुछ भी सकते हो क्यों आकर मान लो हमेशा यही थोड़े हो था कि इसको खराब करने के लिए अच्छा करने के लिए अगर हम पार्ट थेर्ड को बिलकुल अमेंडी नहीं कर पातें तो क्या average से कभी जोड़ा पाते हैं जाइट एजू किसन कभी जोड़ा पाते हैं स समझे कि नहीं कब जोड़ा गया था कमेंड करके बता हूं तो यह हो गया समझे कि नहीं लेकिन इसके बाद भी उनका अच्छा कोई बाद नहीं थोड़े टाइम तक चलता रहा चलता रहा लेकिन एक समय आया कि जब इंद्रा गांधी है कि उन्हें बोला ऐसा है अपने टाइप राइटर को पनलब जो अपना टाइप इस था उसे बुला है इज़र आओ उसे का लिखो क्या लिखना है आपको कि तिही 68 क्लाउस 4 तीन तो ही चाओथा डालो और चाओथे में लिखो नो अमेंडमेंडमेंड अफ दिस कॉंस्टिशन इंक्लूदिंग दे प्रोवीजन अफ पार्ट थेर्ड मेर और परपोर्टिंग तु हैव बीन मेंड अंडर इस अर्टिकल वैदर बिफोर और आफ्टर दा कमेंस्मेंट अफ दा सेक्शन 55 अफ दा कॉंस्टिशन 42 अमेंडमेंडमेंड एक 1976 जो की होने वाला है कल सुभेरे से सैल भी कॉल्ड इन कोश्चन इन एनी कोट और एनी ग्राउंड उन्ने का पीम साहिवा तो इसका क्या करें उनका देखो इसे कॉंस्टिशन में जोड़ दो जाके उनका साब इसके लिए तो टू सब्सक्राइब अजन्हें सब्सक्राइब उन्हें में जैकर चाहिए होगी और है तो अधर आपने पहले बाइटो एक चीज और किलियर करो इसमें 368 में 5 हो जोड़ो उसमें कहा लिख है कि for the removal of doubt it is hereby declared that there shall be no limitation whatever on the constitutional power of the parliament to amend by way of addition variation or repeal the provision of this constitution under this article टेक है doubt के लिए करने के लिए ये भी बता दें कि कोई भी limitation नहीं है parliament के उपर constitution में कुछ भी amend करने के लिए टेक है अब जाओ अगले दिन ये constitution में ये दोने चीज़ें आड़ो के आगई क्या हुआ अगर उसमें अगर उसमें कोट इस इनका बैठ गया अगर उसमें कोट सुप्रेम कोट भी अगर इनके कहे पे चल जाती कोई भी लिडर होता मेरे अच्छे लगने खराब होने से किसी को क्या फर्क पड़ता है किस तफाक से मैं अपने सब्दों को कंट्रोल करने कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि आज ही मैंने कमेंट पड़ा जो कोई बोल ला था कमेंट तो पूरे दिन बहुत अच्छे अच्छे आते हैं दो नो डाउट वो अगर कमेंट ना आए तो मेरी मजाल नहीं है कि मैं कभी इतना आज रिकॉर्ड कर पाँ आपके कमेंट ही है जो मैं इतनी पावर देते हैं कि मैं रिकॉर्ड कर पाँ चलो तो क्या था कमेंट आए था थोड़ा हिसाब से बोला करी है किसी दिन नाब दिये जाएंगे नाप दिये-जाएंगे, यह मेरे टर्म है, जो माइ इस्तिम्हाल करता हूं. बहुत सारे लेक्ट्रस में मैंने बोलाओ रिप्रिस, किسकी के भी खिलाब कि उसने उसे नाप दिया, यह कर दिया, वो कर दिया. ऑख मजागम ही बोला होगा किसीने. मैं सोचा कि reply तो कर दूँ कि तुमको क्या लगता है लोग क्या यहां पसे मैंने पढ़ाने के लिए किया था तो कहा थे यह थे कि भाईया वो आ गया अब आया यह दुनों यह दुनों आये 40 सेकेंड में यह था 42 अमेंट में यह दोनों जोड दिये गए ठीक है 1975 में इमर्जेंसी लगी और चैतर में आया यह अब क्या हुआ अब इसको चैलेंज तो हो नहीं था उस समय सुप्रिम कोर्ट भी अपनी उस पर थी समझे कि निए सुप्रिम कोर्ट भी अपने उस पर थी उस समय ऐसा हुआ था जो सिनियर मोस जजय हो और सुप्रिम कोर्ट रोट होता था गी हमेसा क्या बनता था सेनियर मोस जज़ अँव्य सुप्रिम कोड भी अमेसा Siji Ben 10 अब भी बनता है उस समय क्या हुआ और तीनों को छोड़ते हुए तो चौते नुमर वाले को CGI बना दिया आप क्यों बनाए गया वोगार यह आप खुर समझ सकते हूं ठीक है यह वहाँ पर यह भी गड़बड हुई तो बहुत से लोगों ने लेकिन चैलेंज तो यह होना था तो मैनिरवाद मिपिंस में चैलेंज हुआ मिनलवाद मिंस में और इसको अनकांशी को दिया गया ठीक है four or five unconstitutionally ही है ठीक है कौन से केस में किया गया मैंने रवा मिल्स में ठीक है उसके बाद बहुत सारे के वामन राओ आया ठीक है आई यार को लो आया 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 को लो वर से state of केला इसमें यह बोला गया था जिस दिन से को यह आया बेसिक स्टिक्चर की बात मतलब जिस दिन केसे अंदर बाती का जज्जमेंट आया था चौबिस अप्रैल 1973 इस दिन के बास से इस दिन के बास से कोई बी ऐसा लो है चाहेँ कोई coal वर शेट औफे में बोला गया था ठीक है उस लेंड लॉज को कोई भी एक्ट को अगर डाल देते पहले तो उसका जुडिशल लिव्यू नहीं हो सकता था यह अपने आप में ही एक ऐसा था कि जिसमें प्रोविजन डाला गया कि उस असे व अक्थ को खुदी कॉंस्ट्यूूशन से बचाने के लिए ठीक है उस एक्ट को उसमें प्रोविजन डाला गया गया, कैसा किता भी यह था कि कोई भी चीज अकर नई डाल दी हो जाएगा हो जाएगा पानी पीते हैं पानी कहां गया डल लगता है बन न न हो जाए सारी मैनत बेकार हमें लगता है एरप्लेंड मोर्ट पे भी नहीं डाला मैनत यह तम सही एरप्लेंड मोर्ट पे भी नहीं था फोन चलो जाए बचतने एसमें ठीक है एक और केस था भी 2021 का यूनिन और अफ इंडिया वसिर राजेंदर साह यह देख लो पॉर्टंट जैसे एल चंद कुमार एक केस था बताता हूं किया दो नमात दो केसे एक चंद कुमार वसिस यूनिया दूसरा यूनियन अफ इंडिया वसिस राजेंदर साह देखो इसमें यह बोला गया था कि एंटी डिफेक्शन लॉग का एंटी डिफेक्शन लॉग जो टैंच इडियूल में डाला गया है उसका साइथ पैरा सेबिन चेक कर देना है ठीक है इसामने लिखा हुगा नहीं है दियान आया भी है एंटी डिफेक्शन लॉग का जो टैंच इडियूल में डाला गया है उसका पैरा सेबिस सेबिन जो है उसमें राटिफिकेशन ऑफ स्टेट भी चाहिए होती है ऐसी प्रोवीजन कुछ है ठीक है तो क्योंकि राटिफिकेशन और वेस्टेट नहीं इसलिए पैर नहीं किया ठीक है एक केस आया यूनिन आफ इंडिया वासी राजे इंद्रसा दोजार इकिस का है इसमें क्या हुआ इसमें भी यही बात हुटी कि जो एक नैंटी सेकंड नैंटी सेविंट मेंड में जो कॉपरेटिफ सोसाइटी जोड़ी गई है जगह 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 पे और जग पार्ट नाइन बी जो जो जोड़ा गया है इसको पूरा चैलेंज किया गया किस ग्राउंड पर किसको पास करा क्योंकि कॉपरेटिफ सोसाइटी जिदा सब्जेक्ट ऑफ स्टेड लिस्ट ठीक है यह एंट्री मतलब यह स्टेड लिस्ट में आता है और आपने पार्ल करक्री जाएंटायी कि यह सफेसल्स मेजॉर्टी वाइटिफिकेशन चाहिए तो इसमें रेटिफिकेशन हुआ नहीं तो इसलिए को यह उनकॉंस्टिप्शन कर दिया है सब्सक्राइब कर दिया है लेकिन कोई बात नहीं किसका है यह बात में यह प्रोसीजर से फिर से सही हो जाएगा लेकिन दिशान रखना अब आंगे बढ़ते हैं यह काम का नहीं है 369 यह बताता है कि 5 साल तक जब से Constitution commencement में आया है 26 January 1950 से 5 साल तक पार्लेमेंट के पास पावर है कि वो बना दे स्टेट लिस्ट में भी कोई काम हो तो भी उस पर भी बना सकती लेकिन 5 साल तक उसके बाद नहीं तो जमाने बीद गया क्यों इसको रख चलो 370 अरे नहीं भाई कब Constitution के काम पर आजा हमें क्या पता है हम तो एक नाकून बरावर नहीं है जो से समझ पाए इसमें क्या हुआ था इसमें जो है प्रेसिडेंट को पावर दी गई थी उसी पावर का इस्तमाल करते हुए उन्होंने क्या किया जम्मू एंड कर्समीर रियागनाईजेशन एक 2019 पास कर दिया ठीक है जो एक 36 अक्टूबर 2019 से जो है इन फोर्स में आ गया बस इतनी इसी ब इंदर से पूछ पूछ suffering ऑपको देखनी है ठीक है इनकी सिर्फ इर सिर्फ हैडिंग कर अंतर कुछ नहीं देखना थेक कोई एक अच्छा नि'm का पास नांदर से कूच पूछा जाना उसके बाद में ये 300 सब हो गए ये भी उसी समय के हैं जब constitution in force में आये था ना तो for the time being के लिए क्या क्या करें power of president to adopt laws power of president to make order in respect of person preventive detention in certain cases ये सब उसी समय के हैं until the provision is made by the parliament under clause 7 of article 200 बाई जब तक law बन नहीं बना रही parliament तब तक president क्या करेगा ये सब हैं और ये कोई काम के नहीं है बहुत सारे रिपील भी कर दिये गए इसमें ठीक है ये 379 से देखो सब रिपील कर दिये गए लाइन से power of president to remove difficulties ये सब ये बहुत पार्ट ट्वंटी टू कुशी अब तो कुश हो जाओ दो आखरी पार्ट चला है आखर टाइटल कमेंस्मेंट और थरिटेटिव टेस्ट इन हिंदी देखो इसमें जो हिंदी में होगी ये क्या है 3394 ए 394 ए कब जोड़ा गया ये जोड़ा गया आपका 58 अमेंटमेंट में 58 अमेंटमेंट में कोई भी आप से पूल दे जो ह än जो आटिकल ये जो है और आप text में इर Зंट करने किलक्वत नहीं है ये जो है सब जो हैं वो 26 जनवरी 1950 में आएंगे अथरिटी टेस्ट इन हिंदी लेंग्वेज ठीक 58 अमेंडमेंड में यह बोला गया कि प्रेज़ेंट सेल कॉस्ट पब्लिश एंडरिस अथर्टी इसी का कॉंस्ट्रिशन का जो हिंदी लेंग्वेज में एक ऑफिशियल टेस्ट एक प सब्सक्राइब कभी और क्या मतलब कुछ छोड़ के जाओगे तभी तुम दुबारा होगे समझेगी नहीं तो हम लोग को मालूमी है क्या है टियस ऑफ ओल्ड पी हम और कुस्तों है नहीं चालो उमीद करता हूँ आपको यह लगा होगा ठीक अच्छा तो लगई होगा कम स से कम अच्छा लगे तो भाई क्योंकि जनरली में वीडियो में ऐसे बोलता नहीं अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लिया अगरो ठीक ऐसे ही नहीं कि बस एकदम पूरा देख लिए तीर गंटे पूरे वीडियो देखने के बाद आदमी एक ठैंक्यू लिखके जाएंगे तो कम से कम याद रहें तो कैसे आप कर सकते हैं आप और लोगों को सेयर करें इतनी मेहनत करने के बाद भी हमाई चैनल पित्ते कम सब्सक्राइबर्स हैं अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा चलो कुछ ना कुछ कोई और सब्सक्राइब लेकर आएंगे फिर जैसे ही टाइम मिलेगा कमेंट करते रहेगा प्यार देते रहेगा थैंक्यू